ताजा तरीन अपलोट्स की नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिये गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें एक दिन उप्यूप्त चारो ब्रहमन सन्यासी किसी परकार घूमते घामते मध्या के समय तुम्हारे घर आए उस समय उन्हें भूक और प्यास सता रही थी बली वेश्व देव के पस्चात तुमने उन्हें अपने घर के आंगन में उपस्तिक देखा उन पर दिरिस्टी पड़ते ही तुम्हारे नेत्रों में आनंद के आशु छलक आए तुम्हारी वानी गदगद हो गई तुमने बड़े वेग से दोड़कर उनके चरणों में सा स्टांग प्रणाम किया फिर बड़े आदरभाव के साथ दोनों हाथ जोड़कर मधुरवानी से उन सब का अभिनंदन करते हुए कहा हे महानुभव आज मेरा जनम और जीवन सफल हो गया आज मुझ पर भगवान शिरी विश्णु जी पर सन है मैं सनाथ और पवित्र हो गय आज मैं मेरा घर तथा मेरे सभी कटुंबी धन्य हो गए आज मेरे पित्तर धन्य है मेरी गउए धन्य है मेरा शास्त्र अध्यन तथा धन भी धन्य है क्योंकि इस समय आप लोगों के इन चरणों का दर्शन हुआ जो तीनों तापों का विनाश करने वाला है भगवान शिरी विश्णु जी की भाती आप लोगों का दर्शन भी किसी धन्य व्यक्ति को ही होता है इस परकार उनका पूजन करके तुमने आतिधियों के पाम पकारे और चरणों दक लेकर बड़ी शर्धा के साथ अपने मस्तक पर चड़ाया फिर चंदन फूल आशक्त धूप और दीप आदी के द्वारा भक्ति भाव के साथ उन यतियों की पूजा करके उन्हें उत्तम अन भोजन कराया वे चारों परमहन सत्रिप्त होकर रात को तुम्हारे भावन में विशराम और सूर्य आदी के भी परकाशक पारभ्रम का ध्यान करते रहे उनका अतिथ्य सत्कार करने से जो पुन्य तुम्हें प्राप्त हुआ है उसका एक हजार मुखों से भी वर्नन करने में मैं आसमर्थ हूँ भूतों में प्राणधारी स्रेष्ट हैं, उन में भी बुध्धी जीवी, बुध्धी जीवियों में भी मनुश्य और मनुश्यों में भी ब्रहमन स्रेष्ट हैं, ब्रहमनों में विद्वान, विद्वानों में पवित्र बुध्धी वाले पुरुष, उन में भी करम करने वा आने गए हैं अतह सब के परम पूज्य हैं उनका संग महान पातकों का नाश करने वाला है यदि कभी किसी घरस्त के घर पर ब्रह्म ज्यानी महात्मा आकर संतोश पूर्वक विश्राम करें तो वे उसके जनम भर के पापों का अपने दृष्टी पात मात्र से नाश कर डालते ह एक रात घरस्त के घर पर विश्राम करने वाला सन्यासी उसके जीवन भर के सारे पापों को भसम कर देता है ये वेश्याए वही पुन्य तुम अपने भाई को दे दो जिसके द्वारा उसका नर्क से उद्धार हो जाए देवदूत की यह बात सुनकर बेकुंडन ने ततका ही वह पुन्य अपने भाई को दे दिया तब उसका भाई भी परसन्न होकर नर्क से निकल आया फिर तो देवताओं ने उन दोनों पर पुष्पों की वरिस्टी करते हुए उनका पूजन किया तथा वे दोनों भाई स्वर्ग लोक में चले गए तदनंतर दोनों से सम्मानि होकर देव दूत यम लोक में लोट आई नारज जी कहते हैं हे राजन देव दूत का बजन वेदवाक्य के समान था उसमें संपूरन लोक का ग्यान भरा था उसे वेश्य पुत्र विकुंडल ने सुना और अपने किये हुए पुन्य का दान देकर अपने भाई को भी तार द या तत्पस्चात वह भाई के साथ ही देव राज इंद्र के स्रेष्ट लोक में गया जो इस इतिहास को पढ़ेगा या सुनेगा वह शोक रहित होकर सहस्तर गवदान का फल प्राप्त होगा सारे बोलो भगवान शिरी नराण जी की जै सुवर्ग खंड अध्याए तिरासी सुगंध आदी तीर्थों की महिमा तथा काशी पूरी का महत्मे नारज जी कहते हैं हे राजिंद्र तदनंतर तीर्थ यात्री पुरुष विश्व विख्यात सुगंध नामक तीर्थ की या करें वहां सब पापों से चित शुद्ध हो जाने पर वह ब्रह्म लोक में परतिस्ठित होता है तत्पस्चात रुद्रा व्रत तीर्थ में जाए वहां सनान करके मनुश्य स्वर्ग लोक में समानित होता है हे नर्सरेष्ट माता गंगा और सरस्वती के संगम में सनान करने वाला प्रुष आश्वमेद यग्यकाफल प्राप्त करता है वहां करण हरलद में सनान और भगवान शंकर जी की पूजा करके मनुश्य कभी दुर्गती में नहीं पड़ता इसके बाद करम्शह कुपजा मर करतीर्थ को प्रस्थान करना चाहिए वहां सनान करने से सहस्तर गववदान का फल मिलता है और मनुश्य स्वर्ग लोक में जाता है है राजन इसके बाद अरुंध धती वट में जाना चाहिए वहां समुंदर के जल में सनान करके तीन रात तक उपवास करने वाला मनुश्य सहस्तर गवदानों का फल पाता और स्वर्ग लोक को जाता है तदनंतर ब्रह्म वर्त तीर्थ की यात्रा करें वहां ब्रह्म चर्य का पालन करते हुए एकाग्र चित हो सनान करने से मनुश्य आश्व मेद यग्य का फल पाता और स्वर्ग लोक में जाता है उसके बाद यमुना प्रभव नामक तीर्थ में जाए वहां यमुना जल में सनान करने से मनुश्य आश्व मेद यग्य का फल पाकर ब्रह्म लोक में परतिस्थित होता है दरवी, संक्रमन, नामक तीर्थ तीनों लोगों में विख्यात है वहाँ पहुँच कर सनान करने से अश्व मेदयग्य के फल और स्वर्ग लोक की प्राप्ति होती है ब्रिगुतुंग तीर्थ में जाने से भी अश्व मेदयग्य का फल मिलता है वीर परमोक्ष नामक तीर्थ की यात्रा करके मनुश्य सब पापों से छुटकारा पा जाता है कृती का और मागह के दुरलब तीर्थ में जाकर पुन्य करने वाला पुरुष अगनिस्टोम और अतीरात्र यक्यों का फल पाता है तत्पस्चात संध्या तीर्थ में जाकर जो परम उत्तम विद्या तीर्थ में सनान करता है वह संपूरण विद्याओं में प्रांगत होता है महा आश्रम तीर्थ सब पापों से छुटकारा दिलाने वाला है वहां रातरी में निवास करना चाहिए जो मनुश्य वहाँ एक समय भी उपवास करता है, उसे उत्तम लोकों में निवास प्राब्त होता है जो तीन दिन पर एक समय उपवास करते हुए एक मास तक मह आश्रम तीर्थ में निवास करता है वह स्वयम तो भव सागर के पार हो ही जाता है अपने आगे पीछे की दस दस पीडियों को भी तार देता है परम पवित्र देव वंदित महिश्वर का दर्शन करके मनुश्य सब करतव्यों से उरिण हो जाता है उसके बाद पिताहमा दवारा सेवित वेत्र सी का तीर्थ के लिए परस्थान करें वहाँ जाने से मनुश्य आश्व मेध यग्य का फल पाता और परम गती को प्राप्त होता है तत्पस्चात ब्रह्मनी का तीर्थ में जाकर ब्रह्म चारे का पालन करते हुए एकाग्र चित हो सनान आदी करने से मनुश्य कमल के समान रंगवाले विमान पर बैठकर ब्रह्म लोग को जाता है उसके बाद दिविजो द्वारा सेवित पुन्यमई नेमिश तीर्थ की यात्रा करें वहां भगवान ब्रह्मा जी देवताओं के साथ सदा निवास करते हैं नेमिश तीर्थ में जाने की इच्छा करने वाले का ही आधा पाप नस्ट हो जाता है तथा उसमें परविश्थ हुआ मनुश्य सब पापों से मुक्त हो जाता है हे भारत धीर पुरुष को उचित है कि वह तीर्थ सेवन में तत पर हो एक मास तक नेमिशारणय में निवास करें भूमंडल में जितने तीर्थ हैं वे सभी नेमिशारणय में विद्यमान रहते हैं जो वहां सनान करके नियम पूर्वक रहते हुए नियमा अनुकूल आहार ग्रहन करता है वह मानव राज सुय यग्य का फल पाता है इतना ही नहीं वह अपने कुल की साथ पीडियों तक को पवित्र कर देता है गंगो भेद तीर्थ में जाकर तीन रात तक उपवास करने वाला मुनुश्य बाज पैय यग्य का फल पाता और सदा के लिए ब्रह्म सबरूप हो जाता है सारस्वती जी के तट पर जाकर देवता और पित्रों का तरपन करना चाहिए ऐसा करने वाला प्रोश सारस्वत लोकों में जाकर अनंद भोगता है इसमें तनिक भी संदेह नहीं है तत पस्चात बाहुदा नदी की यात्रा करें वहां एक रात निवास करने वाला मनुश्य स्वर्ग लोक में परतिस्ठित होता है और उसे देवसत्र नामक यग्य का फल मिलता है इसके बाद सरैयू नदी के उत्तम तीर्थ ग्रोपरतार अर्थात गुपतार घाट पर जाना चाहिए जो मनुश्य उस तीर्थ में सनान करता है वह सब पापों से शुद्ध होकर स्वर्ग लोक में पूजित होता है है कुरुनंदन गौमती नदी के राम तीर्थ में सनान करके मनुश्य आश्वमेद यग्य का फल पाता और अपने कुल का उध्धार कर देता है वहीं शात सहस्त्रक नामक तीर्थ है जो वहाँ सनान करके नियम से रहता और नियमा अनुकूल भोजन करता है उसे सहस्त्र गवदानों का पुन्यफल प्राप्त होता है धर्मग्या हेज युदिस्ठर वहाँ से उधर्व स्थान नामक उत्तम तीर्थ में जाना चाहिए वहाँ कोटी तीर्थ में सनान करके कार्तिक यजी का पूजन करने से मनुश्य को सहस्त्र गवदानों का फल मिलता है तथा वह तेजस्वी होता है उसके बाद काशी में जाकर भगवान शंकर जी की पूजा और कपिला कुंड में सनान करने से राज सुया यज्य का फल प्राप्त होता है युदिस्ठर बोले हे मुने आपने काशी का महात्मे बहुत थोड़े में बताया है उसे कुछ विस्तार के साथ कहिए नारज जी ने कहा हे राजन मैं इस विशे में एक समवाद सुनाओंगा जो वारणा नसी के गुणों से संबंद रखने वाला है उस समवाद के शरवन मात्र से मनुश्य भ्रम हत्य के पाप से छोटकारा पा जाता है पूर्वकाल की बात है भगवान शंकर जी मेरु गिरी के शेखर पर विराज मान थे तथा माता पारवती जी भी वही दिव्य सिहासन पर बैठी थी उन्होंने महादेव जी से पूछा भगतों के दुख दूर करने वाले है देवाधी देव मनुश्य शिग्र ही आपका दर्शन कैसे पा सकता है समस्त पराणियों के हित के लिए यह बात मुझे बताईए भगवान शंकर जी बोले हे देवी काशी पूरी मेरा परम गुवा तम श्चेत्र है वह संपूरन भूतों को संसार सागर से पार उतारने वाली है वहाँ महात्मा पुरुष भक्ती पूर्वक मेरी भक्ती का आश्रय ले उत्तम नियमों का पालन करते हुए निवास करते हैं वह समस्त तीर्थों और संपूरन स्थानों में उत्तम है इतना ही नहीं अवी मुक्त छेत्र मेरा परम ग्यान है वह समस्त ग्यानों में उत्तम है हे देवी यह वारा नसी सम्पूरण गोपनिय स्थानों में स्रेष्ट तथा मुझे अत्यंत प्रिय है मेरे भक्त वहां जाते तथा मुझ में ही परवेश करते हैं वारा नसी में किया हुआ दान जप, होम, यग्य, तपस्या, ध्यान, अध्यन और ग्यान सब अक्षे होता है पहले के हजारों जन्वों में जो पाप संचित किया गया हो वह सब अवी मुक्त छेतर में परवेश करते ही नस्ट हो जाता है हे वरानने, ब्रहमन, शत्रिय, वेशय, शुद्र, वरण, संकर, इस्त्री जाती, मलेच, तथा अन्य-अन्य मिश्रित जातियों के मनुश्य, चंडाल आदी, पाप, योनी में उत्पन, जीव, कीडे, चीटियां, तथा अन्य पशु, पक्षी, आदी, जितने भी जीव हैं वे सब समय अनुसार अभी मुक्त चेतर में मरने पर, मेरे अनुग्रह से परंगती को प्राप्त होते हैं, मोक्ष को अत्यंत दुरलब और संसार को अत्यंत भ्यानक समझ कर, मुझ को काशी पूरी में निवास करना चाहिए, जहां तहां मरने वाले को संसार बंधन से ताने वाली सद गती तपस्या से भी मिलनी कठिन है किन्तू वारणा नसीपुरी में बिना तपस्या के ही ऐसी गती अनयास प्राप्त हो जाती है जो विद्वान शैकळो बिगनों से आहत होने पर भी काशिपुरी में निवास करता है। वह उस परमपद को प्राप्त होता है जहां जाने पर शोक से पिंड छूट जाता है काशी पूरी में रहने वाले जीव जनम मृत्यू और व्रिधा अवस्था से रहित परमधाम को प्राप्त होते हैं उन्हें वही गती प्राप्त होती है जो पुन्हे मृत्यू के बंधन में ना आने वाले मोक्ष अभिलाशी पुरूशों को मिलती है तथा जिसे पाकर जीव करतार्थ हो जाता है अवी मुक्त छेत्र में जो उत्कृष्च गती प्राप्त होती है वह अनियंत्र, दान, तपस् और विद्या से भी नहीं मिल सकती जो चंडाल आदी घरनित जातियों में उत्पन है तथा जिनकी देहे विसिष्ट पातकों और पापों से परिपूरण है उन सब की शुद्धी के लिए विद्वान पुरुष अभी मुक्त छेतर को ही स्रेष्ट और शद मानते हैं अवी मुक्त छेतर परम ज्यान है अवी मुक्त छेतर परम पद्ध है अवी मुक्त छेतर परम तत्व है और अवी मुक्त छेतर परम शिव परम कल्यान मैं है जो मरण प्रियंत रहने का नियम लेकर अवी मुक्त छेतर में निवास करते हैं उन्हें अंत में मैं परम ज्यान परवेश करके बहने वाली त्रीपथ गामनी गंगा जी विशेश रूप से सैकड़ो जन्मों का पापनस्ट कर देती है अनियंत्र माता गंगा जी का सनान शराद दान तप जप और वरत सुलब है किन्तु वारणा नसी पूरी में रहते हुए इन सब का अपसर मिलना अत्यन्त दुरलब है वारणा नसी पूरी में निवास करने वाला मनुश्य जब होमदान एवं देवताओं का लित्य प्रती पूजन करने का तथा निरंतर वायू पीकर रहने का फल प्राप्त कर लेता है पापी छट और आधर्मिक मनुश्य भी यदि वारणा नसी में चला जाए तो वह अपने समूचे कुल को पवित्र कर देता है जो वारणा नसी पूरी में मेरी पूजा और स्तूती करते हैं वे सब पापों से मुक्त हो जाते हैं हे देव दिवेश्वरी जो मेरे भक्त जन वारणा नसी पूरी में निवास करते हैं वे एक ही जनम में परम्मोक्ष को पा जाते हैं परमानंद की इच्छा रखने वाले ज्यानिस्ट पूरुशों के लिए शास्तरों में जो गती पर सिद्ध है वही अभी मुक्त छेतर में मरने वाले को प्राप्त हो जाती है अभी मुक्त छेतर में देहा वसान होने पर साक्षात परमेश्वर जी मैं स्वयम ही जीव को तार कर ब्रह्म अर्थात राम नाम का उपदेश करता हूं वारणा और असी नदियों के वीच में वारणा नसी पूरी स्थित है तथा उस पूरी में ही नित्य विमुक्त ततब की स्थिती है वारणा नसी से उत्तम दूसरा कोई स्थान ना हुआ है और ना हुगा जहां सुवयम भगवान नरायन जी और दिवेश्वर मैं विराजमान हूँ हे देवी जो महापातकी है तथा जो उनसे भी बढ़कर पापाचारी है वे सभी वारणा नसी में जाने से परमगती को प्राप्त होते हैं इसलिए मुमुक्षु पुरुष को मृत्यु प्रयंत नियम पूर्वक वारणा नसी पूरी में निवास करना चाहिए वहां मुझ से ज्ञान पाकर पहमुक्त हो जाता है किन्तु जिसका चित पाप से दूशित होगा उसके सामने नाना परकार के बिघन उपस्तित होंगे अतहे मन वानी और शरीर के द्वारा कभी पाप नहीं करना चाहिए नारजी कहते हैं हे राजन जैसे देवताओं में परशोत्तम नरायन स्रेष्ट है जिस परकार इश्वरों में महादेव जी स्रेष्ट है उसी परकार समस्त तीर्थ स्थानों में यह काशी पूरी उत्तम है जो लोग सदा इस पूरी का समरण और नाम उचारण करते हैं उनका इस जनम और पूर्व जनम कभी सारा पातक ततकाल नस्ट हो जाता है इसी लिए योगी हो या योग रहित महान पुन्य आत्मा हो अथ्वा पापी परतेक मुनुष्य को पूरण प्रयतन करके वारणा नसी पूरी में निवास करना चाहिए सारे वोलो भगवान महादेव जी की जय स्वर्ग खंड अध्याय 84 पिशाच मोचन कुंड एवं कपरदीश्वर का महात्मय पिशाच तथा शंकु करण मुनी के मुक्त होने की कथा और गया आदी तीर्थों की महिमा नारज जी कहते हैं हे युधिस्ठर वारणा नसी में कपरदीश्वर के नाम से परसिद एक शिवलिंग है जो अविनाशी माना किया है वहां सनान करके पित्रों का विधिवत तरपन करने से मनुष्य समस्त पापों से मुक्त हो जाता है तथा भोग और मोक्ष प्राप्त कर लेता है काशी पूरी में निवास करने वाले पुरुषों के काम क्रोध आदी दोश तथा संपूरण बिगन कपरदीश्वर के पूजन से नस्त हो जाते है इसलिए परम उत्तम कपरदीश्वर जी का सदेव दर्शन करना चाहिए यतन पूरवक उनका पूजन तथा व्यदुक्त इस्तोत्रों द्वारा उनका सत्वन भी करना चाहिए कपरदीश्वर के स्थान में नियम पूर्वक ध्यान लगाने वाले शांत चित योगियों को छे मास में ही योग सिध्धी प्राप्त होती है इसमें तनिक भी संदेह नहीं है प्रिशाच मोचन कुंड में नहाकर कपरदीश्वर के पूजन से मनुष्य के ब्रहम हत्या आदि पाप नस्ट हो जाते हैं पूर्वकाल की बात है कपरदीश्वर छेत्र में उत्तम व्रत का पालन करने वाले एक तपस्वी ब्रहमण रहते थे उनका नाम था शंकूकरण वे प्रते दिन भगवान शंकरजी का पूजन रूद्र का पाठ तथा निरंतर भ्रहम सबरूप परणव का जप करते थे उनका चित योग में लगा हुआ था वे मरण प्रियंत काशी में रहने का नियम लेकर पुष्प धूप आदी उपचार इस्तोत्र नमस्कार और प्रिक्रमा आदी के द्वारा भगवान का परतीश्वर जी की अराधना करते थे एक दिन उन्होंने देखा एक भूका प्रेत सामने आकर खड़ा है उसे देख मुनिस रेष्ट शंकू करण जी को बड़िश्ट दिया आई उन्होंने पूछा तुम कोन हो और किस देश से यहां आई है पिशाच भूक से पीडित हो रहा था उसने शंकू करण से कहा हे मुने मैं पूर्व जनम में धन धान्य से संपन ब्रहमन था मेरा घर पुत्र पोत्र आदी से भरा था किन्तु मैंने केवल कुटुम्ब के भरण पोशन में आसक्त रहने के कारण कभी देवताओं गउओं तथा अतितियों का पूजन नहीं किया कभी थोड़ा बहुत भी पुन्य का कार्य नहीं किया अतहे इस समय भूग प्यास से व्याकल होने के कारण मैं हिता हित का ग्यान खो बैठा हूं हे प्रभो यदि आप मेरे उद्धार का कोई उपाय जानते हों तो कहिए आपको नमस्कार है मैं आपकी शरण में आया हूं शंकू करण ने कहा तुम शीग्र ही एकाकर चित होकर इस कुंड में सनान करो इससे शीग्र ही इस घृणित योनी से छोटकारा पा जाओगे द्यालू मुनी के इस परकार कहने पर पिशाच ने त्री नेत्रधारी देववर भगवान कपरदीशवर जी का समरण किया और चित को एकागर करके उस कुंड में गोता लगाया मुनी के समेप गोता लगाते ही उसने पिशाच का शेरिर त्याग दिया भगवान शंकर जी की किरपा से उसे ततकाल बोध प्राप्त हुआ और मुनीशवरों का समूदाय उसकी स्तूती करने लगा तक पस्चात जहां भगवान शंकर जी विराजते हैं उस त्री मई स्रेष्ट धाम में वह परवेश कर गिया पिशाच को इस परकार मुक्त हुआ देख मुनी को बड़ी परसन्नता हुई उन्होंने मन ही मन भगवान महेशवर जी का चिंतन करके कपरदीशवर जी को परणाम किया तथा उनकी इस परकार स्तूती करने लगे हे भगवन आप जटा जूट धारन करने के कारण कपरदी कहलाते हैं आप परात पर सब के रक्षक एक अधित्य पुरान प्रोश योगेशवर इशवर अधित्य और अगनी रूप तथा कपिल वरण के व्रिशव नंदीशवर पर आरूड हैं मैं आपकी शरण में आया हूँ आप सब के हिरदय में स्थित सारभूत ब्रह्म है हिरण मैं पुरुष है योगी है तथा सब के आदी और अंत हैं आप रूप दुख को दूर करने वाले हैं अतहे आपको रूद्र कहते हैं आप आकाश में व्यापक रूप से स्थित महामु ब्रह्म सब रूप एवं परम पवित्र हैं मैं आपकी शरण में आया हूँ आप सहस्त्रों चरण सहस्त्रों नेत्र तथा सहस्त्रों मस्तकों से युग्त हैं आपके सहस्त्रों रूप हैं आप अंधकार से परे और वेदों की भी पहुँच के बाहर हैं कल्यानों पादक हो से आपको शंभू कहते हैं आप हिरणय गर्व आदी देवताओं के स्वामिंग तथा तीन नेतरों से सुशोवित हैं मैं आपको प्रणाम करता हूं जिन में इस जगत की उत्पत्ति और लए होते हैं जिन शिव सवरूप परमातमा जी ने इस समस्त द्रिश्य परपंच को व् वेदों की सीमा से भी परे हैं उन भगवान शंकर जी को प्रणाम करके मैं सदा के लिए उनकी शरण में आपड़ा हूं जो लिंग रहित अर्थात किसी की पहचान में ना आने वाले अलोक शुन्य अर्थात जिन्हें कोई परकाशित नहीं कर सकता जो सव्यम परकाश हैं व्यम प्रभु चेतना के स्वामी एक रूप तथा भगवान भ्रमा जी से भी उतक्रिष्ट परमेश्वर हैं जिनके सिवा दूसरी कोई वस्तु है ही नहीं तथा जो वेद से भी परे हैं उन्हीं आप भगवान का परदीश्वर जी को मैं नमस्कार करता हूं सबीज समाधी का त्याग करके निर्बीज समाधी को सिद्ध कर परमपिता परमात्मा रूप हुए योगी जन जिनका साक्षात कार करते हैं और जो वेद से भी परे है वह आपका ही सबरूप है मैं आपको सदा परणाम करता हूँ जहां नाम आदी विशेशनों की कलपना नहीं है जिनका सबरूप इन चरम चक्षियों का विशय नहीं होता तथा जो स्वयम भू कारण हीन तथा वेद से परे हैं उन्हीं आप भगवान शिरी शंकर जी की मैं शरण में हूँ और सदा आपको परणाम करता हूँ जो देह से रहित ब्रह्म अर्थात व्यापक विज्ञानमै भेद शुन्य और एक अधित्य है तथा पी वेद वाद में आसक्त मनुश्य जिसमें अनेकता देखते हैं उस आपके भेदातीत सबरूप को मैं नित्य परणाम करता हूँ जिससे प्राकर्ती की उत्पत्ती हुई है सवेम कुरान प्रोश आप जिसे तेज के रूप में धारन करते हैं जिसे देवगन सदा नमस्कार करते हैं तथा जो आपकी ज्योती में सन्नीहित है उस आपके सबरूप भूत ब्रहत काल को मैं नमस्कार करता हूँ मैं सदा के लिए कार्तिक्य के स्वामी की शरण जाता हूँ स्थानू का आश्रय लेता हूँ के लाश परवत पर शेयन करने वाले पुरान प्रूश भगवान शंकर जी की शरण में पड़ा हूँ हे भगवन आप कस्ट हरने के कारण हर कहलाते है आपके मस्तक में चंदर्मा का मुकुट शोभा पा रहा है तथा आप पिनाक नाम से परसिद धनूश धारण करने वाले हैं मैं आपकी शरण ग्रहन करता हूँ इस परकार भगवान कपर दीशवर जी की स्तूति करके शंकु करण परणव का उचारण करते हुए पृत्वी परदंड की भाती पड़ गई उसी समय शिव सवरूप उतक्रिस्ट लिंग का प्रादू भाव हुआ जो ज्यान मैंत था अनंत अनंत सवरूप था आग की भाती उससे करोडो लप्टे निकल रही थी महात्मा शंकु करण मुक्त होकर सर्व व्यापी निर्मल शिव सवरूप हो गए और उस विमल लिंग में समा गए हे राजन यह मैंने तुम्हें कपरदी का गूड महात्मे बतलाया है जो प्रती दिन इस पाप नाशनी कथा का शिरवन करता है वह निशपाप एवं शुद्ध चित होकर भगवान शंकर जी के समीप जाता है जो प्रतहकाल और मध्या के समय शुद्ध होकर सदा ब्रह्म पारनाम किस महास्तोत्र का पाठ करता है उसे परम योग की पराप्ती होती है तदनंतर ग्या में जाकर भ्रहम चर्य का पालन करते हुए एकागर चित होकर सनान करें हे भारत वहाँ जाने मात्र से मनुश्य को आश्वमेद यग्य का फल पराप्त होता है वहाँ अक्षय बट नाम का बट ब्रिक्ष है जो तीनों लोकों में विख्यात है हे राजन वहाँ पितरों के लिए जो पिंडदान किया जाता है वह अक्षय होता है उसके बाद महा नदी में सनान करके देवताओं और पितरों का थरपन करें इससे मनुश्य अक्षय लोकों को पराप्त होता तथा अपने कुल का भी उद्धार कर देता है तत्पस्चात ब्रह्म आरणय में स्थित ब्रह्म सर की यात्रा करें वहां जाने से पुंडरिक यग्य का फल प्राप्त होता है हे राजिंद्र वहां से विश्व विख्यात धेनुक तीर्थ को प्रस्थान करें और वहां एक रात रहकर तिल की धेनु दान करें ऐसा करने वाला प्रुष सब पापों से शुद्ध हो निस्चय की सोम लोक में जाता है वहां बच्छडे सहित कपिला गव के पद्चिन आज भी देखे जाते हैं उन पद्चिनों में से जल लेकर आचमन करने से जो कुछ घोर पाप होता है वह नस्ट हो जाता है वहां से ग्रिदर बट की यात्रा करें वह शूल धारी भगवान शंकर जी का स्थान है वहां शंकर जी का दर्शन करके भसम सनान करें सारे अंगों में भसम लगाएं ऐसा करने वाला यदी ब्रहमन हो तो उसे बारह वर्षों तक वरत करने का फल प्राप्त होता है और अन्य वरण के मनुश्यों का सारा पाप नस्ट हो जाता है तत्पस्चात उदै परवत पर जाएं वहां सवित्री के चरण चिन्हों का दर्शन होता है उस तीर्थ में संध्यों पासन करना चाहिए इससे एक ही समय में बारह वर्षों तक संध्या करने का फल प्राप्त होता है तत्पस्चात वही योनी द्वार के पास जाएं वह विख्यात स्थान है उसके पास जाने मात्र से मनुश्या गर्ववास के कस्ट से छुटकार अपा जाता है हे राजन जो मनुश्या शुकल और क्रिशन दोनों पक्षों में ग्या में निवास करता है वह अपने कुल की साथ पीडियों का उधार कर देता है इसमें तनिक भी संदेह नहीं है हे राजन तत्पस्चात तीर्थ सेवी मनुश्या फगू नदी के किनारे जाएं वह जाने से वह अशवमेद यग्य का फल पाता और परमसिद्धी को प्राप्त होता है तदनंतर एकाग्रचित हो धरम प्रिष्ट की यातरा करें जहां धरम का नित्य निवास है वह धरम के समीप जाने से अशवमेद यग्य का फल मिलता है वहां से ब्रह्मा जी के उत्तम तीर्थ को प्रस्थान करें और वहां पहुँचकर वृत का पालन करते हुए भगवान ब्रह्मा जी की पूजा करें इससे राज सुय और आश्ममेद यग्यों का फल मिलता है इसके बाद मनी नाग तीर्थ में जाएं वहां सहस्तर गवदानों का फल प्राप्त होता है उस तीर्थ में एक रात निवास करने पर सब पापों से छुटकारा मिल जाता है इसके बाद ब्रह्म रिशी गोतम जी के बन में जाएं वहां अहल्यकुंड में सनान करने से परमगती की प्राप्ती होती है उसके बाद राज रिशी जनक का कूप है जो देवताओं द्वारभी पूजित है वहां सनान करके मनुश्य विश्नु लोग को प्राप्त कर लेता है वहां से विनाशन तीर्थ को जाए जो सब पापों से मुक्त करने वाला है वहां की यातरा से मनुश्य आश्व मेद यग्य का फल पाता और सोम लोग को जाता है ततपस्चात संपूरन तीर्थों के जल से परकट हुए गंड की नदी की यातरा करें वहां जाने से मनुश्य बाजपय यग्य का फल पाता और सूरे लोक को जाता है धर्मग्य हे युदिस्थर वहां से धुरूब के तपोवन में परवेश करें हे महाभाग वहां जाने से मनुश्य यक्ष लोग में अनंद का अनुभव करता है तदनंतर सिद सेवित करमदा नदी की यातरा करें वहां जाने वाला मनुश्य पुंडरिक यग्य का फल पाता और सोम लोक को जाता है राजा हे युदिस्ठर तक पस्चात महेश्वरी धारा के समेप जाना चाहिए वहां यातरी को आश्व मेद यग्य का फल मिलता है और वह अपने कुल का उद्धार कर देता है देवपुषकरणी तीर्थ में जाकर सनान से पवित्र हुआ मनुश्य कभी दुरगती में नहीं पड़ता और बाजपय यग्य का फल पाता है इसके बाद ब्रहमचर्य का पालन करते हुए एकाग्रचित हो महेश्वर पद की यत्रा करें वहाँ सनान करने से आश्वमेध यग्य का फल मिलता है हे भरत स्रेष्ट महेश्वर पद में एक करोड तीर्थ सुने गए हैं उन में सनान करना चाहिए इससे पुंडरिक यग्य के फल और विश्णू लोक की प्राप्ती होती है तदनंतर भगवान नरायन जी के स्थान को जाना चाहिए जहां सदा ही भगवान शेरी हरी जी निवास करते हैं ब्रह्म आदी देवता तपोधन रिशी बारहों अदित्य आठों वसू और ग्यारहों रुद्र वहां उपस्तित होकर भगवान शीरी जनार्दन जी की उपासना करते हैं वहां अदभुद कर्मा भगवान शीरी विश्नु जी का विग्र है शाल ग्राम के नाम से विख्यात है उस तीर्थ में अपनी महिमा से कभी रहित ना होने वाले और भक्तों को वर परदान करने वाले तिरलोकी पती शीरी विश्नु जी का दर्शन करने से मनुश्य विश् होता है वहां एक कुवा है जो सब पापों को हरने वाला है उसमें सदा चारों समंदरों के जल मौजूद रहते हैं वहां सनान करने से मनुश्य कभी दुरगती में नहीं पड़ता और अविनाशी एवं महान देवता वरदाइक विश्णु जी के पास पहुँचकर तीनों रिणों से मुक्त हो चंधरमा जी की भाती शोभा पाता है जाती समर तीर्थ में सनान करके पवित्र एवं शुद्चित हुआ मनुश्य पूर्व जनम के समरण की शक्ति प्राप्त करता है बटेश्वर पूर में जाकर उपवास पूर्वक भगवान केशब जी की पूजा करने से मनुश्य मनौवांचित लोकों को प्राप्त होता है तत्पश्चात सब पापों से च्छुटकारा दिलाने वाले वामनतीर्थ में जाकर भगवान शिरी हری जी को परणाम करने से मनुश्य कभी दुर्गति को नहीं प्राप्त होता भःत का अर्थात कोसी नदी का सेवन करना चाहिए ऐसा करने वाला मानव राज सुय यग्य का फल पाता है तदनंतर परम उत्तम चंपक आरणय अर्थात चंपारन की यात्रा करें वहां एक रात उपवास करने से मनुश्य सहेस्त्र गवदान का फल पाता है तक पस्चात कन्या सन्वेद्य नामक तीर्थ में जाकर नियम से रहें और नियमा अनुकूल भोजन करें इससे प्रजापती मनु के लोकों की प्राप्ती होती है जो कन्या तीर्थ में थोड़ा सा भी दान करते हैं उनका वहधान अक्षय होता है निस्ठा वास नामक तीर्थ में जाने से मनुष्य आश्व मेध यग्य का फल पाता और विश्नु लोक को जाता है हे नर्सरेष्ट जो मनुष्य निस्ठा के संगम में दान करते हैं वे रोग शोग से रहित ब्रहम लोक में जाते हैं निस्ठा संगम पर महारिशी वसेष्ट जी का आश्रम है देव पूट तीर्थ की यात्रा करने से मनुष्य आश्व मेध यग्य का फल पाता और अपने कुल का उधार कर देता है वहां से कोशिक मुनी के उंड पर जाना चाहिए जहां कोशिक गोतर में उत्पन महारिशी विश्वा मित्र जी ने परमसिधी प्राप्त की थी है भरत सरेश्ट वहां धीर पुरुष को कोशिक की नदी के तठ पर एक मास तक निवास करना चाहिए एक ही मास में वहां अश्व मेत यग्य का पुन्य प्राप्त हो जाता है काली का संगम एवं कोशी की तथा अरुना के संगम में सनान करके तीन रात तक उपवास करने वाला विद्वान सब पापों से मुक्त हो जाता है सक्र नदी नामक तीर्थ में जाने से धुज किर्तार्थ हो जाता है तथा सब पापों से शुद्ध हो स्वर्ग लोक को प्राप्त होता है मुनी जन सेवित और धानक तीर्थ में जाकर सनान करना चाहिए इससे सब पाप छूट जाते हैं तदनंतर चंपा पूरी में जाकर माता गंगा जी के तट पर तरपन करना चाहिए वहां से दंड अरपन में जाकर मनुश्य सहस्त्र गवदानों का फल प्राप्त करता है तदनंतर संध्या में जाकर सद विद्या नामकुत्तम तीर्थ में सनान करने से मनुश्य विद्वान होता है उसके बाद माता गंगा सागर संगम में सनान करना चाहिए इससे विद्वान लोग दस अश्व में द्यग्यों के फल की प्राप्ती बतलाते हैं ततपस्चात पाप दूर करने वाली वैतरणी नदी में जाकर विरज तीर्थ में सनान करें इससे मनुष्य चंद्रमा की भाती शोभा पाता है प्रभाव छेतर के भीतर कुल नामक्तीर्थ में जाकर मनुष्य सब पापों से छूट जाता है तथा सहस्तर गवदानों का फल पाकर अपने कुल का भी उद्धार कर देता है सोन नदी और जोती रथी के संगम पर निवास करने वाला पवित्र मनुष्य देवताओं और पित्रों का तरपन करके अगनी स्टोम यग्य का फल प्राप्त करता है सोन और नर्मदा के उद्गम स्थान पर वंच गुल्म तीर्थ में आजमन करके मनुष्य आश्व मेद यग्य का फल प्राप्त करता है कोशला के तट पर रिशब तीर्थ में जाकर तीन रात उपवास करने वाला मनुष्य आश्व मेद यग्य का फल पाता है कोशला के किनारे काल तीर्थ में जाकर सनान करें तो ग्यारह बैल दान करने का पुन्य प्राप्त होता है पुष्पवती में सनान करके तीन रात उपवास करने वाला मनुश्य सहस्त्र गवदानों का फल पाता और अपने कुल का भी उद्धार कर देता है तदनंतर जहां परशु राम जी निवास करते हैं उस महिंदर परवत पर जाकर राम तीरत में सनान करने से मनुश्य आश्व मेद यग्य का फल पाता है वहीं मतंग का छेतर है जहां सनान करने से सहस्त्र गवदानों का फल मिलता है उसके बाद शिरी परवत पर जाकर नदी के किनारे सनान करें वहां देव हल्द में सनान करने से मनुश्य पवित्र एवं शुद्ध चित हो आश्व मेद यग्य का फल पाता और परमसिधी को प्राप्त होता है तदनंतर कावेरी नदी की यात्रा करें वहां सनान करके मनुश्य सहस्त्र गवदानों का फल पाता है वहां से आगे समुंदर के तट वर्ती तीर्थ में जिसे कन्या तीर्थ कहते हैं जाकर सनान करें वहां सनान करने से मनुश्य सब पापों से मुप्त हो जाता है तदनंतर समुंदर मध्य वर्ती गोकरण तीर्थ में जा भगवान शंकर जी की पूजा करके तीन रात उपवास करने वाला मनुश्य दस अश्व मेध यग्यों का फल पाता और गणपती पद को प्राप्त होता है बारहे रात तक वहाँ उपवास करने वाला मनुश्य करतार्थ हो जाता है उसे कुछ भी पाना शेश नहीं रहता उसी तीर्थ में गायतरी देवी का भी स्थान है वहाँ तीन रात उपवास करने वाले को सहस्तर गवदान का फल मिलता है तक पस्चात सदा सिद्ध प्रूशों द्वारा सेवित गुदावरी की यात्रा करने से मनुश्य गव्यमय यग्य का फल पाता और वायू लोक को जाता है वेना के संगम में सनान करने से बाजपय यग्य का फल प्रात होता है और वर्दा संगम में नहाने से सहस्तर गवदान का फल मिलता है सारे बोलो भगवान शिरी नरायन जी की जै स्वर्ग खंड अध्याय पिचासी ब्रह्म स्थूना कादी तीर्थों तथा प्रियाग की महिमा इस परसंग के पाठ का महत्मे नारज्जी कहते हैं हे युदिस्थर ब्रह्म स्थूना नामत तीर्थ में जाकर तीन रात तक उपवास करने वाला मनुश्या सहस्तर गवदानों का फल पाता और स्वर्ग लोक को जाता है कूजा बन में जाकर ब्रह्म चर्य का पालन करते हुए एक काग्रचित हो सनान करके तीन रात उपवास करने वाले को सहस्तर गवदानों का फल मिलता है इसके बाद देव हल्द में जहां से क्रिशन वेना नदी निकलती है सनान करें फिर जोती मात्र अर्थात जाती मात्र हल्द में तथा कन्य आश्रम में सनान करें कन्य आश्रम में जाने मात्र से सो अगनी स्टोम यग्यों का फल मिलता है सर्व देव हल्द में सनान करने से सहस्त्र गवदानों का फल प्राप्त होता है तथा जाती मात्र हल्द में दहाने से मनुश्य को पूर्व जनम का समरण हो जाता है इसके बाद परम पुन्य बैवानी तथा नदियों में स्रेष्ट पियोशनी अर्थात मंदाकनी में जाकर देवताओं तथा पित्रों का पूजन करने वाला मनुश्य सहस्त्र गवदानों का फल पाता है हे महाराज तदनंतर दंड कारणे में जाकर गुदावरी में सनान करना चाहिए वहां शर्भंग मुनी तथा महात्मा शुक के आश्रम की यात्रा करने से मनुश्य कभी दुरगती में नहीं पढ़ता और अपने कुल को पवित्र कर देता है तत्पस्चात सब्त गुदावरी में सनान करके नियमों का पालन करते हुए नियमा अनुकूल भोजन करने वाला पुरुष महान पुन्य को प्राप्त होता और देव लोक को जाता है वहां से देवपत की यात्रा करें इस से मानव देवसत्र का पुन्य प्राप्त कर लेता है तुंग कारणे में जाकर ब्रह्मचरे का पालन करते हुए जितेंद्र या भाव से रहें हे युदिस्थर तुंग कारणे में परवेश करने वाले पुरुष अथवा इस्तरी का सारा पाप ततकाल नस्ट हो जाता है धीर पुरुष को उचित है कि वह नियमों का पालन तथा नियमा अनुकूल भोजन करते रहें एक मास तक वहा निवास करें इससे वह ब्रह्म लोक को जाता है अपने कुल को भी पवित्र कर देता है मेधा बन में जाकर देवताओं और पित्रों का तरपन करना चाहिए इससे अगनिस्तोम यग्य का फल मिलता तथा समरण शक्ति और मेधा की प्राप्ती होती है वही कालंजर तीर्थ में जाने से सहस्त्र गवदानों का फल मिलता है हे महराज ततपस्चात परवत स्रेष्ट चित्र कूट पर मंदाकनी नदी की यात्रा करें वह सब पापों को दूर करने वाली है उसमें सनान करके देवताओं तथा पित्रों के पूजन में ततपर रहने वाला मनुश्य आश्व मेध यग्य का फल पाता और परम गती को प् होता है वहां से परम उत्तम भरतर स्थान नामक तीर्थ में जाना चाहिए वहां जाने मात्र से ही मनुश्य को सिध्धी प्राप्त होती है उस तीर्थ की प्रदिक्षणा करके शिव स्थान की यात्रा करनी चाहिए वहां एक विख्यात कूप है जिसमें चारों समुंदरों का निवास है वहां सनान करके उस कूप की परदेख्षणा करें इससे पवित्र हुआ जीतात्मा पुरुष परमगती को प्राप्त होता है तदनंतर महान श्रिंग वैरपूर की यात्रा करें वहां माता गंगाजी में सनान करके भ्रमचरय का पालन करते हुए इंद्रियों को स प्या यग्य कफल पाता है वहां से परंबुद्धिमान भगवान शंकर जी के मुझवट नामक स्थान की यात्रा करें वहां जाकर महादेव जी की पूजा और परदिक्षणा करने से मनुश्य गणपती पद को प्राप्त होता है इसके बाद रिश्यों द्वारा परशंसि प्रियाग तीर्थ की यात्रा करें जहां भगवान भ्रम्मा जी के साथ साक्षात भगवान माधव विराजमान है माता गंगा जी सब तीर्थों के साथ प्रियाग में आई है और वहां तीनों लोकों में विख्यात तथा संपूरण जगत को पवित्र करने वाली सूर्य नं यमुना माता गंगा जी के साथ मिली है। माता गंगा जी और माता यमुना जी के बीच की भूमी पृत्वी का जंगन अर्थात कटी से नीचे का भाग मानी गई है। और प्रियाग जंगन के बीच का उपस्त भाग है ऐसी रिशियों की मान्यता है। वहाँ प्रियाग उत्तम पृत्ति स्थान पूर अर्थात जूसी, कंबल और अश्वतर नामक नागो का स्थान भोगवर्ती तीर्थ तथा प्रजापती की वेदी आदी पवित्र स्थान बता प्रियाग से बढ़कर पवित्र तीर्थ तीनों लोकों में नहीं है। प्रियाग अपने परभाव के कारण सब तीर्थों से बढ़कर है। प्रियाग तीर्थ के नाम को सुनने कीर्थन करने तथा उसे मस्तक जुकाने से भी मनुश्य सब पापों से मुक्त हो जाता है। ज से महान पुन्य की प्राप्ति होती है क्योंकि प्रियाग देवताओं की भी यग्यभूमी है वहां थोड़े से दान का भी महान पल होता है है कुरुनंदन प्रियाग में साथ करोड और दस हजार तीर्थों का निवास बताया गया है चारो विद्याओं के अध्यन से जो पुन्य होता है तथा सत्यवादी पुरुशों को जिस पुन्य की प्राप्ति होती है वहें वहां माता गंगा जी माता यमुना जी के संगम में सनान करने से ही मिल जाता है प्रियाग में भोगवती नामक उत्तम बावली है जो वासु की नाग का उत्तम स्थान माना गया है जो वहां सनान करता है उसे आश्व मेध यग्य का फल मिलता है वहां हंस परपंतन तथा दश्व आश्व मेध नामक तीर्थ है माता गंगा जी में कहीं भी सनान करने पर कुरुछेत्र में सनान करने के समान पुन्य होता है माता गंगा जी का जल सारे पापों को उसी परकार भसम कर देता है जैसे आग रूई के धेर को जला डालती है सत्य युग में सभी तीर्थ तरेता में पुषकर दुआपर में कुरुछेत्र तथा कल युग में माता गंगा जी ही सबसे पवित्र तीर्थ मानी गई है पुषकर जी में तपस्या करें महाले में दान दें और भ्रिगू तुंग पर उपवास करें तो विशेश पुन्य होता है किन्तु पुषकर कुरुछेत्र और गंगा जी के जल में सनान करने मात्र से प्राणी अपनी साथ पहले की तथा साथ पीछे की पीडियों को भी ततकाल ही तार देता है माता गंगा जी नाम लेने मात्र से पापों को धो देती है दर्शन करने पर कल्यान परदान करती है तथा सनान करने और जल पीने पर साथ पीडियों तक को पवित्र कर देती है हे राजन जब तक मनुश्य की हड़ी का माता गंगा जल से इसपर्ष बना रहता है तब तक वह पुरुष स्वर्ग लोक में परतिस्थित रहता है ब्रहमा जी का कथन है कि माता गंगा जी के समान तीर्थ शीरी विश्नु जी से बढ़कर देवता तथा ब्रहमनों से बढ़कर पूझे कोई नहीं है हे महाराज जहां माता गंगा बहती है वहां उनके किनारे पर जो जो देश और तपोवन होते हैं उन्हें सिद्ध छेतर समझना चाहिए जो मनुश्य प्रते दिन तीर्थों के इस पुन्य पर संग का शिरवन करता है वह सदा पवित्र होकर स्वर्ग लोक में अनंद का अनुभव करता है तथा उसे अनेको जन्मों की बाते याद आ जाती है जहां की यात्रा की जा सकती है और जहां जाना असंभव है उन्हें सभी परकार के तीर्थों का मैंने वर्नन किया है यदि परत्यक्ष संभव ना हो तो मांसिक इच्छा के द्वारा भी इन सभी तीर्थों की यात्रा करनी चाहिए पुन्य की इच्छा रखने वाले देवुपम रिशियों ने भी इन तीर्थों का आश्रा दिया है वसिस्ट जी मुनी बोले राजा हे दिलीप तुम भी उपयुक्त विधी के अनुसार मन को वश्म करके तीर्थों की यात्रा करो क्योंकि पुन्य पुन्य से ही बढ़ता है पहले के बने हुए कारणों से आस्तिक्ता से और शुरूतियों को देखने से सिस्ट पुरुशों के मार्ग पर चलने वाले सचनों को उन तीर्थों की प्राप्ति होती है नारज जी कहते हैं राजा है युदिस्ठर इस परकार दिलीप को तीर्थों की महिमा बताकर मुनी वसिस्ट जी उन से विदा ले प्रतहकाल परसन हिर्दय से वही अंतरधान हो गए राजा दिलीप ने शास्तरों के तात्विक अर्थ का ज्यान हो जाने और वसिस्ट जी के कहने से सारी प्रिथ्वी पर तीर्थ यात्रा के लिए ब्रहमन किया हे महाभाग इस परकार सब पापों से छुडाने वाली यह परम पुन्यमै तीर्थ यात्रा परतिस्थान पुर अर्थात जूसी में आकर परतिस्थित समाप्त होती है जो मनुश्य इस विधी से पृत्वी की परक्रमा करेगा वह मृत्यू के पस्चात सो आश्व में ध्यग्यों का फल प्राप्त करेगा हे युदिस्थर तुम रिश्यों को भी साथ ले जाओगे इसलिए तुम्हें औरों की आपेक्षा आठ गुणा फल होगा सूत जी कहते हैं समस्त तीर्थों के वर्नन से संबंद रखने वाले धेवरिशी नारज जी के इस चरित्र का जो सवेरे उठकर पाठ करता है वह सब पापों से मुख्त हो जाता है नारज जी ने यह भी कहा है राजन बाल में की कश्यप अत्रिय कोंडीने विश्वा मित्र गोतम अस्सीत देवल मारकंडे जी गालव भरद्वाज शिष्य उदालक मुनी शोनक उत्रसहित महान तपस्वी व्यास जी मुनी स्रेष्ट दुर्वासा जी और महा तपस्वी वाली इन सभी तपस्वी रिशियों की तुम पर्तिक्षा करो तथा इन सब को साथ लेकर उप्यूक्त तीर्थों की यात्रा करो राजा युदिस्थर से यूं कहकर देव रिशी नारज जी उन से विदाले वहीं अंतरधान हो गए तपस्चात उत्तम व्रत का पालन करने व मेरी कही हुई इस तीर्थ यात्रा की कथा का जो पाठ ये शरावन करता है वह सब पातकों से मुक्त हो जाता है सुवर्ग खंड अध्याई छ्यासी महामुनी मारकंडे जी तथा भगवान शिरी क्रिशन जी का युदिस्थर को प्रियाग की महिमा सुनाना सूत जी कहते हैं हे महारिशियों पाप राशी का निवारन करने के लिए तीर्थों की महिमा का शरावन स्रेश्च है तथा तीर्थों का सेवन भी परशस्त है जो मनुश्य प्रती दिन ये कहता है कि मैं तीर्थों में निवास करूँ और तीर्थों में सनान करूँ वह परंपद को प्राप्त होता है तीर्थों की चर्चा करने मातर से उसके सारे पाप नस्ट हो जाते हैं अतहे तीर्थ धन्य है तीर्थ सेवी पुरूशों के द्वारा जगत करता भगवान शिरी नराण जी का सेवन होता है ब्रहमन तुलसी पीपल तीर्थ समूदाय तथा परमेश्वर शिरी विष्णु जी ये सदा ही मनुश्यों के लिए सेव्य है पीपल तुलसी गव तथा सूर्य की परकिर्मा करने से मनुश्य सब तीर्थों का फल पाकर विष्णु लोक में परतिस्ठित होता है इसलिए द्वान प्रुष निश्चा ही पुन्य तीर्थों का सेवन करें रिशी बोले है सूत जी हमने महात्मय सहित समस्त तीर्थों का शरवन किया किन्तु आपने प्रियाग की महिमा को पहले थोड़े में बताया है उसे हम लोग विस्तार के साथ सुनना चाहते हैं अतहे आप किर पूर्वक उसका वर्नन कीजिए सूत जी बोले है महारिशियों बड़े हर्ष की बात है मैं अवश्य ही प्रियाग की महिमा का वर्नन करूंगा पूर्वकाल में महा भारत युद्ध समाप्त हो जाने पर जब कुंती नंदन युद्धिस्थर को अपना राज्य पराप्त हो था वही परसंग मैं आप लोगों को सुनाता हूं राज्य प्राप्त हो जाने पर उन्ती पुत्र युद्धिस्थर को बारंबार चिंता होने लगी उन्होंने सोचा राजा दुर्योदन ग्यारा अक्षोहिनी सैना का स्वामी था उसने हम लोगों को अनेको बारकस्ट पुचाया किन्तु अब वे सब के सब मोत के मुह में चले गए भगवान वासु देव जी का आश्रय लेने के कारण हम पांच पांडव शेष रह गए हैं दुरोणाचार्य भिशम जी महाबली करण ब्राता और पुत्रों सहित राजा दुर्योधन तथा अन्य अन्य जितने वीर राजा मारे गए हैं उन सब के बिना यह राज्य भोग अत्वा जीवन लेकर क्या करना है हाई धिकार है इस सुख को मेरे लिए यह परसंग बड़ा कस्ट दाइक है यह विचार कर राजा व्याकुल हो उठे वे उत्साहीन होकर नीचे मुह की यह बैठे रहते थे उन् मैं किस योग नियम एवं तीर्थ का सेवन करूं जिससे महापातकों की राशी से मुझे शिक्र ही छुटकारा मिले कौन सा ऐसा तीर्थ है जहां सनान करके मनुश्य परम उत्तम विश्णू लोक को प्राप्त होता है इस परकार सोचते हुए धरम पुत्र युदिस्ठर अत प्राशी में थे उन्हें युदिस्ठर की अवस्था का ज्यान हो गया इसलिए वे तुरंत ही हस्तिनापूर में जा पहुचे और राजमहल के द्वार पर खड़े हो गए द्वारपाल ने जब उन्हें देखा तो शिक्र ही महाराज के पास जाकर कहा हे राजन मारकंडे मु यह समाचार सुनते ही धरम पुत्र युदिस्ठर तुरंत राज द्वार पर आ पहुचे और उनके शरणगत होकर बोले हे महामुने आपका स्वागत है हे महाप्रागय आपका स्वागत है आज मेरा जनम सफल हुआ आज मेरा कुल पवित्र हो गया आज आपका दर्शन होने से मेरे पित्तर क्रिप्त हो गए यू कहकर युदिस्थर ने मुनी जी को सिहासन पर बिठाया और पैर धोकर पूजन समगरियों से उनकी पूजा की तब महामुनी मारकंडे जी ने कहा हे राजन तुम व्याकुल क्यों हो रहे हो मेरे सामने अपना मनोभाव पर कट करो युद जो वर्ताब हुआ है उस सारे परसंग को जानकर ही आप यहां पधारे हैं फिर आप से क्या कहना है महामुनी मारकंडे जी ने कहा हे महाबाहो सुनो जहां धरम की विवस्था है उस शास्त्र में संगराम में युद्ध करने वाले किसी भी बुद्धिमान पुरुष के है फिर विशेस्तह शत्रियों के लिए जो राजधरम के अनुसार युद्ध में परवत हुआ है पाप की आशंका कैसे हो सकती है अतहे इस भात को हिर्दय में रखकर पाप की चिंता नहीं करने चाहिए महाबाग है युद्धिस्थर तुम तीर्थ की बात जानना चाहते हो तो सुनो पुन्य करम करने वाले मुनिश्यों के लिए प्रियाग की यात्रा करना सर्वस्रेष्ट है युद्धिस्थर ने पूछा हे भगवन मैं यह सुनना चाहता हूं कि प्रियाग की यात्रा कैसे की जाती है वहां कैसा पुन्य होता है प्रियाग में जिन की मृत्य होत तथा जो वहां सनान और निवास करते हैं उन्हें किस फल की प्राप्ती होती है ये सब बातें बताईए मेरे मन में इन्हें सुनने के लिए बड़ी उतकंठा है महामुनी मारकंडेजी ने कहा हे वत्स पूर्वकाल में रिशियों और ब्रहमनों के मुह से जो कुछ मैंने सुना है वह प्रियाग का फल तुम्हें बताता हूँ प्रियाग से लेकर प्रतिस्थान पूर अर्थात जूसी तक धरम की हलद से लेकर वासु की हलद तक तथा कंबल और अश्वतर नागों के स्थान एवं वहु मूलिक नाम बाले नागों का स्थान यह सब प्रजापती का छेतर है जो तीनों लोकों में विख्यात है वहां सनान करने से मनुश्य स्वर्ग लोक में जाते हैं और जिनकी वहां मृत्यू होती है वे फिर जनम नहीं लेते प्रियाग में भगवान भ्रम्मा आदी देवता एकत्रित होकर प्राणियों की रक्षा करते हैं वहां और भी वहुत से तीर्थ हैं जो सवपापों को हरने वाले तथा कल्यान कारी हैं उनका कई सो वर्षों में भी वर्ण नहीं किया जा सकता स्व्यम इंदर विशेश रूप से प्रियाग तीर्थ की रक्षा करते हैं तथा भगवान विष्णु जी देवताओं के साथ प्रियाग के सर्व मान्य मंडल की रक्षा करते हैं हाथ में शूल लिये हुए भगवान महिश्वर जी प्रती दिन वहां के बट ब्रिक्ष अर्थात अक्षयवट की रक्षा करते हैं तदा देवता समूचे तीर्थ स्थान की रक्षा में रहते हैं वहस्थान सब पापों को हरने वाला और शुब है जो प्रियाग का समरण करता है उसके सारे पापनस्थ हो जाते हैं उस तीर्थ के दर्शन और नाम कीर्थन से तदा वहां की मिटी प्राप्त करने से भी मनुश्य पाप मुक्त हो जाता है हे महाराज प्रियाग में पाँच कुंड है जिनके बीच से होकर माता गंगा जी बहती है प्रियाग में परवेश करने वाले मनुश्य का पाप ततकाल नस्थ हो जाता है जो मनुश्य सहस्त्रो योजन दूर से भी माता गंगा जी के समरण करता है वह पापाचारी होने पर परम गती को प्राप्त होता है मनुश्य माता गंगा जी का नाम लेने से पाप मुक्त होता है दर्शन करने से कल्यान का दर्शन करता है तथा सनान करने और जल पीने से अपने कुल की साथ पीडियों को पवित्र कर देता है जो सत्यवादी क्रोध जई अहिंसा धरम स्थित धर्मा अनुगामी ततवग्य तथा गव और ब्रहमनों के हित में ततपर होकर माता गंगाजी माता यमुनाजी के बीच में सनान करता है वह सारे पापों से छोट जाता है तथा मन चित्ते समस्त भोगों को पूरण रूप से प्राप्त कर लेता है ततपस्चात समपूरण देवताओं से रक्षित प्रियाग में जाकर ब्रहम चर्या का पालन करते हुए एक मास तक निवास करें और देवताओं तथा पित्रों का तरपन करें इससे मनुश्य मनोवांचित पदार्थों को प्राप्त करता है हे लिदिस्ठर प्रियाग में साक्षात भगवान महिश्वर जी सदा निवास करते हैं वह परम पावन पीर्थ मनुश्यों के लिए दुरलब है हे राजिंद्र देवता दानव गंधर्व रिशी सिध और चारण वह सनान करके स्वर्ग लोक में जा सुख भोगते हैं प्रियाग में जाने वाला मनुश्या सब पापों से मुक्त हो जाता है इसमें तनिक भी संदेह नहीं है मनुश्या अपने देश में हो या बन में विदेश में हो या घर में जो प्रियाग का समरन करते हुए मृत्यू को प्राप्त होता है वह ब्रहम लोक में जाता है यह स्रिष्ट रिशियों का कथन है जो मन वानी तथा क्रिया द्वारा सत्य धर्म में स्थित हो माता गंगा युमना के बीच की भूमी में दान देता है वह सद गती को प्राप्त होता है जो अपने कारे के लिए या पित्र कारे के लिए अथवा देवता की पूजा के लिए प्रियाग में सुवरण मनी मोती अथवा धन्य का दान ग्रहन करता है उसका तीर्थ सेवन वियर्थ होता है वह जब तक दूसरे का द्रव्य भोगता है तब तक उसके तीर्थ सेवन का अथवा पवित्र मंदिरों में जाकर किसी से कुछ ग्रहन ना करें कोई भी निमित हो द्विज को प्रती ग्रह से साफदान रहना चाहिए प्रियाग में भूरी अथवा लाल रंग की गाएं के जो दूध देने वाली हो सींगों को सोने से और खुरूं को चांदी से मडा दें फिर उसके गले में वस्त्र लपेट कर शुवेत वस्त्र धारी शांत धर्मग्या वेदो के पारगामिंग तथा साधु शोत्रिय ब्रहमन को बुला कर माता गंगा माता युमना के संगम में यह गउं उसे विधी पूर्वक दान कर दें साथ ही बहु मुल्य वस्त्र तथा नाना परकार के रतन भी देने चाहिए इससे उस गउं के शरीर में जितने रूएं होते हैं उतने हजार वर्षों तक मनुश्य स्वर्ग लोक में पकिल्षित होता है वह उस पुन्य करम के परभाव से भ्यंकर नर्क का दर्शन नहीं करता लाख गउंओं की अपेक्षा वहां एक ही दूद देने वाली गउ देना उतम है वह एक ही पुत्र इस्त्री तथा भरत्यों तक का उद्धार कर देती हैं इसलिए सब दानों में गउदान ही सबसे बढ़कर है महापातक के कारण मिलने वाले धुर्गम विशम तथा भ्यंकर नर्क में गउ ही मनुश्य की रक्षा करती है इसलिए ब्रह्मन को गउदान करना चाहिए हे कुरूसरेष्ट जो देवताओं के द्वारा सेवित प्रियाग तीर्थ में बैल अथवा बैल गाड़ी पर चड़ कर जाता है वह प्रूश गउ का भ्यंकर क्रोध होने पर घोर नर्क में निवास करता है तथा उसके पितर उसका दिया जल तक नहीं गिरहन करते जो एश्वरे के लोव से अथवा मोहवश सवारी से तीर्थ यात्रा करता है उसके तीर्थ सेवन का कोई फल नहीं होता इसलिए सवारी को त्याग देना चाहिए जो माता गंगा माता यमना के बीच में रिशियों की बताई हुई विधी तथा अपनी समर्थ के अनुसार कन्यदान करता है वह उस करम के परभाव से यमराज तथा भ्यंकर नर्क को नहीं देखता जिस मनुश्य की अक्षय वट के नीचे मृत्य होती है वह सब लोकों को लांग कर रुद्र लोक में जाता है वहां रुद्र जी का आश्रय लेकर बारह सूर्य तपते हैं और सारे जगत को जला डालते हैं प्रन्तु बट की जड़ नहीं जला पाते जब सूर्य चंदर्मा और वायू का विनाश हो जाता है और सारा जगत एकारणव में मगन दिखाई देता है उस समय भगवान विश्णु जी यहीं अक्षवट पर शेयन करते हैं देवता दानव गंधर्व रिशी सिध और चारण सभी माता गंगा माता यमना के संगम में स्थित तीर्थ का सेवन करते हैं वहां ब्रह्मा आदी देवता दिशाय दिगपाल लोकपाल साध्य पित्तर सनत कुमार आदी पर महर रिशी अंगिरा आदी ब्रह्म रिशी नाग सुपरण अर्थात गरुड पक्षी नदियां समूंद्र परवत विद्यधर तथा साक्षात भगवान विश्णु जी निर्थ का नाम सुनने नाम लेने तथा वहां की मिट्टी का सपर्ष करने से भी मनुश्य पाप मुक्त हो जाता है जो वहां कठोर व्रत का पालन करते हुए संगम में सनान करता है वह राज सुय एवं आश्व मेध यग्यों के समान फल पाता है योग यूक्त विद्वान पुरुष को जिस गती की प्राप्ती होती है वह गती माता गंगाजी और यमना के संगम में मृत्यू को प्राप्त होने वाले प्राणियों की भी होती है इस परकार परम पद के साधन भूत प्रियाग तीर्थ का दर्शन करके यमना जी के दच्छन किनारे जहां कंबल और अश्वतर नागों के स्थान है जाना चाहिए वहां सनान और जल पान करने से मनुश्य सब पातकों से छुटकार पा जाता है वह परम बुद्धिमान महादेव जी का स्थान है वहां की यातरा करने से मनुश्य अपने कुल की दस पहले की और दस पीछे की पीडियों का उद्धार कर देता है जो मनुश्य वहां सनान करता है उसे अश्व मेध यग्या का फल मिलता है तथा वह परलैकाल तक स्वर्ग लोक में स्थान पाता है हे भारत माता गंगाजी के पूर्वतट पर तीनों लोकों में विख्यात समुंद्र कूप और प्रतिस्थान पूर अर्थात जूसी है यदि कोई ब्रह्मचरय का पालन करते हुए क्रोध को जीत कर तीन रात वहां निवास करता है तो वह सब पापों से शुद्ध होकर अश्व मेध यग्या का फल पाता है प्रतिस्थान से उत्तर और भगी रथी से पूर्व हंस पर पतन नामक तीर्थ है उसमें सनान करने मात्र से मनुश्य को अश्व मेध यग्या का फल प्राप्त होता है तथा जब तक सूर्य और चंदर्माजी की स्थिती है तब तक वह सवर्ग लोक में प्रतिस्थित होता है रमणिय अक्षबट के नीचे ब्रहम चारी जितेंद्रिय एवं योग युक्त होकर उपवास करने वाला मनुश्य ब्रहम ज्यान को प्राप्त होता है कोटी तीर्थ में जाकर जिनकी मृत्य होती है वह करोडों वर्ष तक स्वर्ग लोक में समानित होता है चारू वेदों के अध्यन से जो पुन्य होता है सत्य बोलने से जो फल होता है तथा अहिंसा के पालन से जो धरम होता है वह दस अश्व मेध घाट की यात्रा करने से ही प्राप्त हो जाता है माता गंगाजी में जहाँ कह्ँ भी सनान किया जाए वे कुरू छेतर के समान फल देने वाली है किन्तु जहाँ वे समूंदर से मिली है वहां उनका महात में कुरू छेतर से 10 गुणा है महा भागा माता गंगा जी जहां कहीं भी बहती है वहां बहुत से तीर्थ और तपस्वी रहते हैं उस स्थान को सिद्ध छेत्र समझना चाहिए इसमें अन्यथा विचार करने की आवश्यक्ता नहीं है माता गंगा जी पृत्वी पर मनुश्यों को पताल में नागों को और स्वर्ग में देवताओं को तारती है इसलिए वे त्रीपथ गा कहलाती है किसी भी जीव की हडियां जितने समय तक माता गंगाजी में रहती हैं उतने हजार वर्षों तक वह स्वर्ग लोक में सम्मानित होता है माता गंगा जी तीर्थ में स्रेष्ट तीर्थ नदियों में उत्तम नदी तथा संपूरण भूतों महापातकियों को भी मोक्ष देने वाली है माता गंगा जी सर्वत्र सुलब है केवल तीन स्थानों में वे दुरलब मानी गई है माता गंगा द्वार प्रियाग तथा गंगा सागर संगम में वहां सनान करके मनुश्य स्वर्ग को जाते हैं तथा जिनकी वहां मृत्य होती है वे फिर कभी जनम नहीं लेते जिनका चित पाप से दूशित है ऐसे समस्त प्राणियों और मनुश्यों की माता गंगा जी के सिवा अनियंत्र गती नहीं है माता गंगा जी के सिवा दूसरी कोई गती है ही नहीं भगवान शंकर जी के मस्तक से निकली हुई माता गंगा जी सब पापों को हरने वाली और शुब कारणी है वे पवित्रों को भी पवित्र करने वाली और मंगल मैपदार्थों के लिए भी मंगल कारणी है हे राजन पुन है प्रियाग का महात्मे सुनो जिसे सुनकर मनुश्य सब पापों से निस्संदेहे मुक्त हो जाता है माता गंगा जी के उत्तर तट पर मानस नामक तीर्थ है वहां तीन रात उपवास करने से समस्त कामनाय पूरण हो जाती है मनुश्य गव भूमी और सुवरण का दान करने से जिस फल को पाता है वह उस तीर्थ का बारंबार समरण करने से ही मिल जाता है जो गंगाजी में मृत्यू को प्राप्त होता है वह मृत्य व्यक्ति स्वर्ग में जाता है उसे नर्क नहीं देखना पड़ता माग मास में माता गंगाजी और माता यमुना जी के संगम पर 66,000 तीर्थों का समागम होता है विधी पूर्वक एक लाख गंगों का दान करने से जो फल मिलता है वह माग मास में प्रियाग के भीतर तीन दिन सनान करने से ही प्राप्त हो जाता है जो माता गंगाजी माता यमुना जी के बीच में पंच अगनी सेवन की साधना करता है वह किसी अंग से हीन नहीं होता उसका रोग दूर हो जाता है तथा उसकी पांचों ग्याने दरियाँ सवल रहती हैं इतना ही नहीं उस मनुश्य के शरीर में जितने रोम कूप होते हैं उतने ही हजार वर्षों तक वह स्वर्ग लोक में परतिस्ठित होता है यमना के उत्तर तठपर और प्रियाग के दच्छिन भाग में रिन परमोचन नामक तीर्थ है जो अत्यंत स्रेष्ट माना गिया है वहां एक रात निवास करने से मनुश्य समस्त रिनों से मुक्त हो जाता है उसे सूरे लोक की प्राप्ती होती है तधा वह सदा के लिए रिन से छूट जाता है प्रियाग का मंडल पांच योजन विस्तरित है उसमें परवेश करने वाले प्रुष को पगपग पर अश्व मेध यज्य का फल प्राप्त होता है जिस मनुश्य की वहां मृत्य होती है वह है अपनी पिछली साथ पेडियों को और आगे आने वाली चोदह पेडियों को ता कार देता है हे महाराज यह जानकर प्रियाग के प्रति सदा शर्धा रखनी चाहिए जिनका चित पाप से दूशित है वे पुरुष उस स्थान को देव निर्मित प्रियाग को नहीं पा सकती हे राजन अब मैं अत्यंत गोपनियर हैस्य की बात बताता हूं जो सब पापों क नाश करने वाली है सुनो जो प्रियाग में इंद्रिय सायम पूरुवक एक मास तक निवास करता है वह सब पापों से मुक्त हो जाता है ऐसा भगवान ब्रहमा जी का कथन है वहां रहने से मनुश्य पवित्र जितेंद्रिया अहिंसक और शर्धालू होकर सब पापूं से छूट जाता और परंपद को प्राप्त होता है वहां तीनों काल सनान और भिक्षा का आहार करना चाहिए इस परकार तीन महीनों तक परियाग का सेवन करने से वे मुक्त हो जाते हैं इसमें तनिक भी संदेह नहीं है तत्तव के ग्याता है युदिस्थर तुम्हारी परसनता के लिए मैंने इस धर्मा अनुसारी सनातन गुवह रहस्यकवर्नन किया है युदिस्थर बोले है धर्मात्मन आज मेरा जनम सफल हुआ आज मेरा कुल करतार्थ हो गया आज आपके दर्शन से मैं परसन हूँ अनुग्रिहीत हूँ तथा सब पातकों से मुक्त हो गया हूँ हे महामुने युमना में सनान करने से क्या पुन्य होता है कौन सा फल मिलता है ये सब बातें आप अपने परत्यक्ष अनुभव एवं शिरवन के अधार पर बताईए मारकंडे जी ने कहा हे राजन सूर्य कन्या युमना देवी तीनों लोकों में विख्यात है जिस हिमाल्य से माता गंगा जी पर कट हुई है उसी से युमना का भी आगमन हुआ है सहेस्तरो योजन दूर से भी नाम उचारण करने पर वे पापों का नाश कर देती है ये युदिस्थर युमना में नहाने जल पीने और उनके नाम का किर्टन करने से मनुष्य पुन्य का भागी होकर कल्यान का दर्शन करता है युमना में गोता लगाने और उनका जल पीने से कुल की साथ पीडियां पवित्र हो जाती है जिसकी वहां मृत्य होती है वह परंगती को प्राप्त होता है युमना के दच्छन के नारे विख्यात अगनी तीर्थ है उसके पस्चिम धरम राज का तीर्थ है जिसे हरवर तीर्थ भी कहते हैं वहां सनान करने से मनुष्य स्वर्ग में जाते हैं तथा जो वहां मृत्यू को प्राप्त होते हैं वे फिर जनम नहीं लेते इसी परकार युमना के दच्छन तट पर हजारों तीर्थ है अब मैं उत्तर तट के तीर्थों का वर्लन करता हूँ हे युदिस्ठर उत्तर में महात्मा सूरेजी का विरज नामक तीर्थ है जहां इंद्र आदी देवता प्रती दिन सद्ध्यों उपासन करते हैं देवता तथा विद्वान पुरुष उस तीर्थ का सेवन करते हैं तुम भी शर्धा पूर्वक दान में परवत्त होकर उस त तीर्थ में सनान करो। वहां और भी बहुत से तीर्थ हैं जो सब पापों को हरने वाले और शुब हैं। उनमें सनान करके मनुश्य स्वर्ग में जाते हैं। तथा जिनकी वहां मृत्यू होती हैं वह मोक्ष प्राप्त कर लेते हैं। माता गंगा जी, माता युमना जी दोनों ही समान फल देने वाली मानी गई हैं। केवल स्रेष्टता के कारण माता गंगा जी सर्वत्र पूजित होती हैं। हे कुंती नंदन, तुम भी इसी परकार सब तीर्थों में सनान करूं। इससे जीवन भर का पाप ततकाल नस्ट हो जाता हैं। जो मनुश्य सवेरे उठकर इस परसंग का पाठ्य शरवन करता हैं। वह भी सब पापों से मुक्त होकर स्वर्ग लोक को जाता है। युदिस्ठर बोले हे मुने मैंने ब्रह्मा जी के कहे हुए उन्य मैं पुरान का शरवन किया है। उसमें सैकडों हजारों और लाखों तीर्थों का वर्नन आया है। सभी तीर्थ उन्य जनक और पवित्र बताई गए हैं। तथा सब के द्वारा उत्तम गती को प्राप्ती बताई गई है। पृथिवी पर नेमी शारणे और अकाश में पुशकरतीर्थ पवित्र है। लोक में परियाग और कुरुचेतर दोनों को ही विशेश स्थान दिया गया है। आप उन सब को छोड़कर केवल एक की ही परशंसा क्यों कर रहे हैं। आप प्रियाग से परम दिव्यकती तथा मनोवांचित भोगों की प्राप्ती बताते हैं। थोड़े से अनुस्थान के द्वारा अधिक धरम की प्राप्ति बताते हुए प्रियाग की ही अधिक परशंसा क्यों कर रहे हैं यह मेरा संचय है इस संबंध में आपने जैसा देखा और सुना हो उसके अनुसार इस संचय का निवारण किजिए महामुनी मारकंडे जी ने कहा है राजन मैंने जैसे देखा और सुना है उसके अनुसार प्रियाग का महात में बतलाता हूँ सुनो परत्यक्ष रूप से प्रोक्ष तथा और जिस परकार संभव होगा मैं उसका वर्नण करूँगा शास्तर को परमान मानकर आत्मा का परमात्मा के साथ जो योग किया जाता है उस योग की परशंसा की जाती है हजारों जन्मों के पस्चात मुनुश्यों को उस योग की प्राप्ती होती है इसी परकार सहस्तरों योगों में योग की उपलबदी होती है ब्रहमनों को सब परकार के रतन दान करने से मानवों को योग की उपलब दी होती है प्रियाग में मृत्यू होने पर यह सब कुछ सबतह सुलब हो जाता है जैसे संपूरण भूतों में व्यापक ब्रहम की सरवत्र पूजा होती है उसी परकार संपूरण लोकों में विद्वा विद्वानों द्वारा प्रियाग पूजित होता है नेमिशारणाय कुषकर, गो तीर्थ, सिंधु सागर संगम, कुरुछेत्र, गया और गंगा सागर तथा और भी बहुत से तीर्थ एवं पवित्र परवत कुल मिलाकर 30 करोड 10 हजार तीर्थ प्रियाग में सदा निवास कर आते हैं, ऐसा विद्वानों का कथन है, वहां तीन अगनी कुंड हैं, जिनके बीच होकर माता गंगा जी प्रियाग से निकलती हैं, वे सब तीर्थों से युप्त हैं, वायू देवता ने देवलोक, भू लोक तथा अंतरिक्ष में साड़े तीन करोड तीर्थ बतलाए हैं माता गंगा जी को उन सब का सबरूप माना गया है, प्रियाग, प्रतिस्थान, पुर, अर्थात, जूसी, कंबल और अश्वतर नागों के स्थान तथा भोगवती ये प्रजापती की वेदियां हैं, हे गुदिस्थर, वहां देवता मूर्ती मान यग्य तथा तपस्वी र प्रिशी रहते और प्रियाग की पूजा करते हैं, प्रियाग का यह महात्मे धन्य है, यही स्वर्ग परदान करने वाला है, यही सेवन करने योग्य है, यही सुख रूप है, यही पुन्य मै है, यही सुंदर है, और यही परम उत्तम धर्मा अनुकूल एवं पावन है, य महारिशियों का गोपनिय रहस्य है जो सब पापों का नाश करने वाला है इस पर संग का पाठ करने वाला दुविज सब परकार के पापों से रहित हो जाता है हे कुरुनंदन तुम प्रियाग के तीर्थों में सनान करो हे राजन तुमने विधी पूर्वक प्रशन किया था इसलिए मैंने तुम से प्रियाग महात्मे का वर्नन किया है इसे सुनकर तुमने अपने समस्त पितरों और पितामहूं का उधार कर दिया युदिष्ठर बोले हे महामुने आपने प्रियाग महात्मे की यह सारी कथा सुनाई इसी परकार और सब बाते भी बताईए जिससे मेरा उधार हो सके महामुनी मारकंडे जी ने कहा हे राजन सुनो बताता हूं ब्रह्मा जी विष्णु जी तथा महादेव जी ये तीनों देवता सब के प्रभू और अविनाशी है भगवान ब्रह्मा जी इस संपूरण जगत की यहां के चरचर प्राणियों की स्रिष्टी करते हैं और परमेश्वर विष्णु जी उन सब का समस्त प्रजाओं का पालन करते हैं फिर जब कल्प का अंत उपस्तित होता है तब भगवान रुद्र जी संपूरण जगत का संघार करते हैं ये भगवान भ्रम्मा जी विष्णु जी और महा देव जी प्रियाग में सदा निवास करते हैं प्रियाग मंडल का विस्तार पांच होजन अर्थात बीस कोस है उप्युक्त देवता पाप कर्मों का निवारन करते हुए उस मंडल की रक्षा के लिए वहां मौजूद रहते हैं अतहे प्रियाग में किया हुआ थोड़ा सा भी पाप नर्क में गिराने वाला होता है सूत जी कहते हैं तद नंतर धरम पर विश्वास करने वाले समस्त पांडवों ने भाईयों सहित ब्रहमणों को नमस्कार करके गुरु जनों और देवताओं को तुरिक्त किया उसी समय भगवान वासुद देव जी भी वहां का पहुँचे फिर समस्त पांडवों ने मिलकर भगवान शीरी क्रिशन जी का पूजन किया तत पस्चात क्रिशन सहित सब महात्माओं ने धरम पुत्र युदिस्थर को सब राज्य पर अभिशिक्त किया इसके बाद भाईयों सहित धरमात्मा युदिस्थर ने ब्रामणों को बड़े बड़े दान दिये जो सवेरे उठकर इस परसंग का पाठ अथवा शिरवन करता है वह सब पापों से मुक्त होकर विशनु लोक में जाता है ततपस्चात भगवान वासुदेव जी बोले राजा है युदिस्थर मैं आपके सनहवश कुछ निवेदन करता हूँ आपको मेरी बात माननी चाहिए हे महराज आप प्रते दिन हमारे साथ प्रियाग का समरण करने से सवयम सनातन लोक को प्राप्त होगे जो मनुश्या प्रियाग को जाता अथवा वह निवास करता है वह सब पापों से शुद्ध होकर दिव्य लोक को जाता है जो किसी का दिया हुआ दान नहीं लेता संतुष्ट रहता है मन और इंद्रियों को सैयम में रखता पवित रहता और अहंकार का त्याग कर देता है उसी को तीर्थ का पूरा फल मिलता है हे राजिंद्र जो क्रोध हीन सत्यवादी दृड़ता पूरवक उत्तम व्रत का पालन करने वाला तथा संपूरण भूतों में आत्म भाव रखने वाला है वही तीर्थ के फल का उपभोग करता है रिशियों और देवताओं ने भी करमश है यग्यों का वर्नन किया है किन्तु हे महराज दृद्र मनुश्य है यग्य नहीं कर सकते यग्य में बहुत सा मगरी के अवशक्ता होती है नाना परकार की तैयारियं और समा रोख करने पड़ते हैं कहीं कोई धनवान मनुश्य ही भाती भाती के दरव्यों का उप्योग करके यग्य कर सकता है हे नरेश्वर जिसे विद्वान पुरुष दृद्र होने पर भी कर सके तथा जो पुन्य और फल में यग्य की समानता करता हो वह उपाए बताता हूं सुनिए हे भरत्सरेश्ट यहे रिश्यों का गोपनी रहस्य है तीर्थ यात्रा का पुन्य यग्यों से भी बढ़कर होता है एक खरब तीस करोड से भी अधिक तीर्थ माग मास में माता गंगा जी के भीतर आकर स्थित होते हैं अता है माग में माता गंगा सनान परम पुन्य का साधक होता है हे महराज अब आप नस्चिन्त होकर अकंटक राज्यव होगिए अब फिर अश्व मेध यग्य के समय मुझ से आपकी भेट होगी सारे बोलो भगवान शिरीक दिशन जी की चैरी सुवर्ग खंड अध्याय सतासी भगवान जी के भजन एवं नाम कीर्थन की महिमा इरिसया उचो हो भवता कतितम सरवं यदकिंचित प्रष्टमेवच इदानेम अपि प्रच्छाम एकंबद महामते अर्थात रिशियों ने कहा हे महामते हम लोगों ने जो कुछ पूछा था वह सब आपने कह सुनाया अब भी आप से एक प्रशन करते हैं उसका उत्तर दीजिये एते साम खलू तीर्था नाम सेवनाज्यत फलं भवेत सरवे साम किल कृत्वेकं कर्मतेन चलभ्यते अर्थात इन सभी तीर्थों के सेवन से जो फल होता है वही कौन सा एक करम करने से प्राप्त हो सकता है सरवग्या है सूत जी यदि ऐसा कोई करम हो तो उसे हमें बताईए सूत उबाज के करम योग किलप प्रोक्तो वरना नाम गुजपूर्वशह नाना बिधो महाभागास तत्रचैकं विसिस्यते अर्थात महाभाग हे महारिशीगण शास्त्रों में ब्रहमण आदिवरणों के लिए निश्चेही नाना परकार के करम योग का वरनन किया गया है प्रन्तु उसमें एक ही बात सबसे बढ़कर है कि हरे भक्त कृताएन मन साकर मनागिरा जितन तेन जितन तेन जितमेव नसंच यहाँ जिसने मन वाणी और क्रिया द्वारा शिरी हरी जी की भक्ती की है उसने बाजी मार ली उसने विजय प्राप्त कर ली उसकी निश्चेही जीत हो गई इसमें तनिक भी संदेह नहीं है हरी रेव समाराध्य हम सर्व देवे स्वरेश्वर हम हरी नाम महामंत्रेर नस्चेत पाप विसाचकम अर्थात संपूरण दिवेश्वरों के भी इश्वर भग्वान शिरी हरी जी की ही भली भाती अराधना करनी चाहिए हरी नाम रूपी महामंत्रों के द्वारा पाप रूपी पिशाचों का समूदाय नस्च हो जाता है हरे प्रदक्षणाम कृत्वा सकृत्दप्य मला सयाह सर्वतेर्थ समागाहियम लभंते यन्न संसयह अर्थात एक बार भी शिरी हरी जी की परदिक्षणा करके मनुश्य शुद्ध हो जाते हैं तथा सम्पूरण तीर्थों में सनान करने का जो फल होता है उसे प्राप्त कर लेते हैं इसमें तनिक भी संदह नहीं है कि प्रतिमाम चहरेर्द रिष्ट्वा सर्वतेर्थ फलम लभेत विष्णु नाम परम जब्त्वा सर्वमंत्र फलम लभेत अर्थात मनुश्य शिरी हरिजी की प्रतिमा का दर्शन करके सवतीर्थों का फल प्राप्त करता है तथा विष्णु जी के उत्तम नाम का जब करके सम्पूरण मंत्रों के जब का फल पा लेता है के वेष्णप्रसाद तुलसे आग्राह्य द्विज सत्तमा प्रचंडं विकरालंत यमस्यास्यम्च पस्यते अर्थात है दिजवरों भगवान शिरी विष्णु जी के परसाद सवरूप तुलसी दल को सुंग कर मनुष्य यम्राज के परचंड एवं विकरालं मुख का दर्शन नहीं करता किसक्रत प्रणामे क्रश्णस्य मातु तन्यम पिवेन नहीं हरे पादे मनो एसां तेभ्यो नित्यम नमो नमः अर्थात एक बार भी शिरी क्रिशन जी को प्रणाम करने वाला मनुष्य उन्हें माता के स्तनों का दूद नहीं पीता उसका दूसरा जनम नहीं होता जिन प्रूशों का चित शिरी हरी जी के चरणों में लगा है उन्हें प्रती दिन मेरा बारंबार नमस्कार है कि पुलकस स्वपचोवापे ये जान्ने मलेच जाता यह तेपि बंध्या महाभागा हारी पादैक सेवका हाँ अर्थात, पुलकस, चंडाल तथा और भी जो मलेच जाती के मनुश्य हैं वे भी यदी एक मात्र शिरी हरी जी के चरणों की सेवा में लगे हो तो बंधनिया और परमसो भाग्यशाली है किम पुनर ब्राम मनाह पुन्ल्या भक्ता राजर सयस्त था हरो भक्तिम विधायेव गर्व वासम न पस्यती अर्थात फिर जो पुन्य आत्मा ब्रहमन और राज दिशी भगवान जी के भक्त हो उनकी तो बात ही क्या है भगवान शिरी हरी जी की भक्ति करके ही मनुश्य गर्व वास का दुख नहीं देखता हरे रग्रे स्वने रुच्चे र न्रध्यांस्तन नाम क्रन रह पुनाति भुवनम विप्रा गंगादि सलेलम यथा अर्थात है ब्रामणों भगवान जी के सामने उच्च स्वर से उनके नामों का किर्टन करते हुए नित्य करने वाला मनुश्य माता गंगाजी आदी नदियों के जल की भाती समस्त संसार को पवित्र कर देता है अर्थात उस भगत के दर्शन और स्पर्ष से उसके साथ वार्त लाप करने से तथा उसके प्रती भक्ती भाव रखने से मनुश्य भ्हम हत्या आदी पापों से मुक्त हो जाता है इसमें तनिक भी संदेह नहीं है हरेह प्रदक्षनम क्रोवन नुच्चे सन्नाम क्रन्न रहं करतालाद संधानम सुस्वरम कल सद्धितम अर्थात जोशिरी हरिजी की परदिक्षना करते हुए करताल आदी बजाकर मधुर सुवर्त तथा मनोहर शब्दों में उनके नामों का किर्दन करता है उसने भ्हम हत्या आदी पापों को मानो ताली बजाकर भगा दिया कि हरी भक्ति कथा मुक्ता ख्याई काम स्रण याच्यह तस्या संदर्शना देव पूतो भवति मानवह अर्थात जो हरी भक्ति कथा रूपी मुक्ता मई अख्याई काका श्रवन करता है उसके दर्शन मात्र से मनुश्य पवित्र हो जाता है किम्पुनस्तस्य पापा नाम आसंका मुनि पुंगबा है तेर्था नाम चपरम तेर्थम क्रष्ण नाम महरसय है अर्थात हे मुनि वरो फिर उसके विशय में पापों की आशंका क्या रह सकती है हे महारिशियों भगवान शिरी कृष्ण जी का नाम सब तीर्थों में परमतीर्थ है तीर्थे कुरुबन्ति जगतें ग्रिहेतं क्रिष्ण नाम अवै अर्थात जिन्होंने भगवान शिरी कृष्ण जी का नाम को अपनाया है वे प्रिथवी को तीर्थ बना देते हैं इसलिए स्रेष्ट मुनी जन इससे बढ़कर पावन वस्तू और कुछ नहीं मानते के विष्ण प्रसाद निरमाल्यम भुक्वा ध्रत्वाच मस्तके विष्ण रेव भवेन मर्त्यों यमसोक विनासनह अर्थात शिरी विष्ण जी के परसाद भूत निरमाल्यम को खाकर और मस्तक पर धारण करके मनुश्य साक्षात विष्ण जी ही हो जाता है वह यम्राज से होने वाले शोक का नाश करने वाला होता है वह पूजन और नमसकार के योग्या शाक्षात शिरी हरी जी का ही सबरूप है इसमें तनिक भी संदेह नहीं है यही मंविष्ण अव्यक्तम देवं वापि महेश्वरम एकी भावेन पस्यंते नते सांपुन रुद्भवः अर्थात जो इन अव्यक्त विष्णू तथा भगवान महेश्वर जी को एक भाव से देखते हैं उनका पुनहें इस संसार में जनम नहीं होता कितसमादनां दिनिधनम देष्णू मात्मानम अभ्ययम हरम चैकम प्रपस्यत्भम पोजयत्भम तथे वहें अर्थात अतह हैं हे महारिशियों आप आदी अंत से रहित अभिनाशी परमात्मा शिरी विष्णू जी तथा महादेग जी को एक भाव से देखें तथा एक समझ कर ही उनका पूजन करें ये समानम प्रपस्यंते हरिम्बै देवतान तरं ये आंति नरकान घोरान नतांस्तो गण एधरहि अर्थात जो हरी और हर को समान भाव से नहीं देखते शिरी हरी को दूसरा देवता समस्ते हैं वे घोर नरक में पड़ते हैं उन्हें शिरी हरी अपने भगतों में नहीं गिनते कि मूर्खंबा पंडितंबा पे ब्रामनम के सवप्रियं स्वपाकंबा मोच यते नारायन स्वयं प्रभु हूँ अर्थात पंडित हो या मूरक ब्रामन हो या चंडाल यदी वह भगवान जी का प्यारा भक्त है तो स्वयं भगवान नरायन जी उसे संकटों से छुडाते हैं नारायनात परो नास्ते पाप रासिदवान लह कृत्वा पिपातकं घोरं क्रिष्ण नामना भिमुच्यते अर्थात भगवान शीरी नरायन जी से बढ़कर दूसरा कोई ऐसा नहीं है जो पाप पुंज रूपी बन को जलाने के लिए दावानल के समान हो भिहंकर पातक करके भी मुनुश्य भगवान शीरी क्रिष्ण जी नाम के उचारण से मुक्त हो जाता है कि स्वयम नारायनो देवह स्वम नामने जगताम गुरुह आत्मनो उव्य धिकाम सक्तिम स्थापयामा ससुब्रता है अर्थात उत्तम ब्रत का पालन करने वाले हैं महारिशियों जगत गुरु भगवान नरायनची ने स्व्यम ही अपने नाम में अपने से भी अधिक शक्ति स्थापित कर दी है अर्थात नामकीर्टन में परिशरम तो थोड़ा होता है किन्तु फल भारी से भारी प्राप्त होता है यह देखकर जो लोग इसकी महिमा के विशय में तर्क उपस्तित करते हैं वे अने को बार नर्क में पड़ते हैं तस्तमाध्धरो भक्तिमान स्याध्धरे नाम परायनहां पोजकम प्रष्टतो रक्षेन नामिनम भक्षसे प्रभू अर्थात इसलिए हरी नाम की शरण लेकर भगवान जी की भक्ति करनी चाहिए प्रभू अपने पुजारी को तो पीछे रखते हैं किन्तु नाम जब करने वाले को छाती से लगाए रहते हैं अर्थात हरी नाम रूपी महान बज्र पापों के पहाड को विद्रण करने वाला है जो भगवान जी की और आगे बढ़ते हो मनुश्यों के वे ही पैर सफल है अर्थात वे ही हाथ धन्य कहे गए हैं जो भगवान जी की पुजा में सलगन रहते हैं जो मस्तक भगवान जी के आगे जुकाता हो वही उत्तम अंग है किसाज हुआ या हरिम स्तोति तन मनस्तत पादन गमं ताने लोमाने चोच्यंते याने तन नामे चोथितम अर्थात जीव वही स्त्रेष्ट है जो भगवान शीरी हारी जी की स्तूति करती है मन भी वही अच्छा है जो उनके चरणों का अनुगमन चिंतन करता है तथा रोय भी वही सार्थक कहलाते है जो भगवान जी का नाम लेने पर खड़े हो जाते है इसी परकार आंसु वही सार्थक है जो भगवान जी की चर्चा के अवसर पर निकलते है अहो लोका अतितराम दैव दोसेन वंचिता है नाम उच्चारण मात्रेन मुक्तिदम्न भजन्तिवै अर्थात अहो संसार के लोग भाग्य दोश से अत्यन्त वंचित हो रहे हैं क्योंकि वे नाम उचारण मात्र से मुक्ति देने वाले भगवान जी का भजन नहीं करते किवंचितास्ते चकलुसा स्त्रेणाम संग प्रसंगत है प्रतिष्ठन्ति चलो माने एसानो क्रिष्ण सब्दने अर्थात इस्त्रियों के स्पर्ष एवं चर्चा से जिन्हें रोमांच हो आता है भगवान शेरी क्रिष्ण जी का नाम लेने पर नहीं वे मलीन तथा कल्यान से वंचित है ते मूरखां यक्रतात मानम पुत्रशोका दिविफवला रुधन्ते बहुलाला पैर नक्रिष्णाक्छर केर्टने अर्थात जो अजीत तेंदरिय पुरुष पुत्रशोक आदी से व्याकुल होकर अत्यंत विलाब करते हुए रोते हैं किन्तु भगवान शेरी क्रिष्ण जी के नाम के अक्षरों का कीर्टन करते हुए नहीं रोते वे मूरखा है कि जी हुआम लभ्भा पे लोके स्मिन क्रुष्ण नाम जपे नहीं लभ्भा पे मुक्ति सोपानम हेल एव चवन्तिते अर्थात जो इस लोक में जीव पाकर भी भगवान शेरी क्रिष्ण जी नाम का जप नहीं करते वे मौक्ष तक पहुचने के लिए सीड़ी पाकर भी अवहेलना वश नीचे गिरते हैं कितस्माद जत्नेन वैविष्णुम कर्मयोगेन मानवह कर्मयोगार चितो विष्णुम प्रसेदत्तेव नान्य था तेर्थाद अप्यधिकम तेर्थम बेश्णोर भजन मुच्यते अर्थात इसलिए मनुश्य को उचित है कि वह करमयोग के द्वारा भगवान शेरी विष्णुजी की यतन पूर्वक अराधना करे करमयोग से पूजित होने पर ही भगवान विष्णुजी परसन होते है अन्य था नहीं भगवान विष्णुजी का भजन तीर्थों से भी अधिक पावन तीर्थ कहा गया है अर्थात संपूरन तीर्थों में सनान करने उनका जल पीने और उनमें गोता लगाने से मनुष्य जिस फल को पाता है वह भगवान शिरी कृष्ण जी के सेवन से प्राप्त हो जाता है अर्थात भाग्यवान मनुष्य ही करमयोग के द्वारा शिरी हरी जी का पूजन करते है अतह है हे मुनियों आप लोग परम मंगल मै शिरी कृष्ण जी की अराधना करो सारे बोलो भगवान शिरी नरायन जी की जै स्वर्ग खंड अध्याई अठासी ब्रहमचारी के पालन करने योग्य नियम रिशियों ने पूछा हे सूत जी करम योग कैसे किया जाता है जिसके द्वारा अराधना करने पर भगवान विश्ण जी परसन्न होते हैं फे महाभाग आप वक्ताओं में स्रेष्ट हैं अतह हमें यह बात बताईए जिसके द्वारा मुमुक्षु पुरुष्ष्व के इश्वर भगवान शिरी हरी जी की अराधना कर सकें वह समस्त लोकों की रक्षा करने वाला धरम क्या वस्तु है उसका वर्नन कीजिए उसके शरवन की इच्छा से ये ब्रह्मन लोग आपके सामने बैठे हैं सूत जी बोले हे महारिशियों पूर्वकाल में अगनी के समानते जस्वी रिशियों ने सत्यवती के पुत्र व्यास जी से ऐसा ही प्रशन किया था उसके उत्तर में उन्हों ने जो कुछ कहा था उसे आप लोग सुनिये व्यास जी ने कहा हे रिशियों मैं सनातन करम योग का वर्नन करूँगा तुम सब लोग ध्यान दे कर सुनो करम योग ब्रह्मनों को अक्षय फल परदान करने वाला है पहली की बात है प्रजापती मनु ने शुरोता बनकर बैठे हुए रिशियों के समक्ष ब्रह्मनों के लाब के लिए वेद परसिद संपूरण विश्यों का उपदेश किया था वह उपदेश संपूरण पापों को हरने वाला पवित्र और मुनी समूदाई द्वारा सेवित है मैं उसी का वर्नन करता हूँ तुम लोग एकाग्रचित होकर शिरवन करूँ स्रेष्ट ब्रहमन को उचित है कि वह अपने ग्रह सुत्र में बताई हुई विधी के अनुसार गर्व या जनम से आठमे वर्ष में उपनैन होने के पस्चात वेदों का अध्यन अरंभ करे दंड मेखला यग्यो पवीत और हिंसा रहित काला मृग चरम धारन किये मुनी वे और गुरू का मुह जोहते हुए सदा उनके हित में शलगन रहे भगवान ब्रहमा जी ने पूर्व काल में यग्यो पवीत मनाने के लिए ही कपास उत्पन किया था ब्रहमनों के लिए तीन आवर्ति करके बनाया हुआ यग्यो पवीत शुद्ध माना गया है द्विज को सदा यगो पवीत धारण किये रहना चाहिए अपनी शिखा को सदा बांधे रखना चाहिए इसके विपरीत बिना यगो पवीत पहने और बिना शिखा बांधे जो करम किया जाता है वह विधी पूर्वक किया हुआ नहीं माना जाता वस्त्र रूई जैसा सफेद हो या गेरुआ फटा ना हो तभी उसे ओड़ना चाहिए तथा वही पहनने के योग्य माना गया है इनमें भी शुवेत वस्त्र अत्यंत उत्तम है उससे भी उत्तम और शुब अच्छन दान काला म्रिग चरम माना गया है जनव गले में डाल कर दाहिना हाथ उसके उपर कर लें और बाई बाहा अथवा कंधे पर उसे रखें तो वह उपवीत कहलाता है यग्यो पवीत को सदा इसी तरह रखना चाहिए कंठ में माला की भाती पहना हुआ जनव निवित कहा गया है हे ब्रहमणों बाई बाह बाहर निकाल कर दाहिनी बाह या कंधे पर रखे हुए जनव को प्राचीना वित अर्थात अप सब्य कहते हैं इसका पित्र कार्य अर्थात शराद तरपन आदी में उपयोग करना चाहिए हवन ग्रह में गउशाला में होम और जब के समय सवाध्याय में भोजन काल में ब्रहमणों के समीप रहने पर गुरु जनों तथा दोनों काल की संध्या की उपासना के समय तथा साधू पुरुशों से मिलने पर सदा उपवित के ढंग से ही जनव पहनना चाहिए यही सनातन विधी है ब्रहमण के लिए तीन आवर्ती की हुई मूझ की ही मेखला बनानी चाहिए मूझ ना मिलने पर कुश से भी मेखला बनाने का विधान है मेखला में गाठ एक या तीन होनी चाहिए द्विज बास अथवा पलाश का दंड धारन करे दंड उसके पैर से लेकर सिर के केश तक लंबा होना चाहिए अथवा किसी भी यग्योप योगी प्रिक्ष का दंड जो सुंदर और छिद्र आदी से रहित हो वह धारन कर सकता है द्विज सवेरे और साइकाल में एकागर चित होकर संध्योपासन करे जो काम लोब भै अथवा मोह वश संध्योपासन त्याग देता है वह गिर जाता है संध्या करने के पस्चात द्विज परसन चित होकर साइकाल और प्रतहकाल में अगनी होत्र करे फिर दुवारा सनान करके देवताओं रिशियों और पित्रों का तरपन करे इसके बाद पत्र पुष्प जो और जल आदी से देवताओं की पूजा करे प्रते दिन आयू और अरोग्या की सिद्धी के लिए तंद्रा और आलत से आदी का परित्याग करके मैं अमूक हूँ और आपको प्रणाम करता हूँ इस परकार अपने नाम गोत्र आदी का परिचाए देते हुए धरमतह अपने से बड़े पुरुशों को विधी पूर्वक प्रणाम करें और इस परकार गुरु जनों को नमस्कार करने का सभाव बना लें नमस्कार करने वाले ब्रहमन को बदले में आयुश्मान भवसोब में कहना चाहिए तथा उसके नाम के अंत में पुलताकार का उचारन करना चाहिए यदि नाम हलंत हो तो अंतिम हल के आदी का अक्षर पुलत बोलना चाहिए जो ब्रहमन प्रणाम के बदले उक्त रूप से आशिरवाद देने की विधी नहीं जानता वह विद्वान पुरुष के द्वारा प्रणाम करने के योग्य नहीं है जैसा शुद्र है वैसा ही वह भी है अपने दोनों हाथों को वीपरित दिशा में करके गुरु के चरणों का स्पर्ष करना उचित है अर्थात अपने बाएं हाथ से गुरु के बाएं चरण का और दाहिने हाथ से दाहिने चरण का स्पर्ष करना चाहिए शिशय जिन से लोकिक वेदिक तथा अध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त करता है उस गुरु देव को वह पहले प्रणाम करे जल भीक्षा फूल और समीधा इन्हें दूसरे दिन के लिए संगरह ना करे प्रते दिन जाकर अवश्यक्ता के अनुसार ले आए देवता के निमित किये जाने वाले कारियों में भी जो इस तरह के दूसरे दूसरे अवश्यक समान है उनका भी अन्य समय के लिए संगरह ना करे ब्रहमन से भेंट होने पर कुशल पूछे शत्रियों से अनामे वेश्य से शेम और शुदर से अरोग्य का प्रशन करे उपध्याय अर्थात गुरू पिता बड़े भाई राजा मामा ससुर नाना दादा वरण में अपने से स्रेष्ट व्यक्ति तथा पिता का भाई ये पुरुशों में गुरु माने गये हैं माता नानी गुरु पतनी भुवा मौसी सास दादी बड़ी बहन और दूद पिलाने वाली धाएं इन्हें इस्तरियों में गुरु माना गया है यह गुरु वरग माता और पिता के समंध से है ऐसा जानना चाहिए तथा मन वानी और शरीर की किरिया द्वारा इनके अनुकू पूल आचरन करना चाहिए गुरु जनों को देखते ही उठकर खड़ा हो जाएं और हाथ जोड कर प्रणाम करें इनके साथ एक आसन पर ना बैठें इनसे विवाद ना करें अपने जीवन की रक्षा के लिए भी गुरु जनों के साथ दुवेश पूर्वक बात चीत ना कर अन्य गुणों के द्वारा उचा उठा हुआ पुरुष भी गुरु जनों से दुवेश करने के कारण नीचे गिर जाता है समस्त गुरु जनों में भी पांच विशेश रूप से पूज्य हैं उन पांचों में भी पहले पिता, माता और अचार्य ये तीन सर्वस्रेष्ट उनमें भी माता सबसे अधिक सम्मान के योग्या है उत्पन करने वाला पिता, जनम देने वाली माता, विद्या का उपदेश देने वाला गुरु, बड़ा भाई और स्वामी ये पांच परम पूज्य गुरु माने गए हैं कल्यान कामी पुरुष को चाहिए कि अपने पूरण प्रयतन से अध्वा प्राण त्याग भी इन पांचों का विशेश रूप से सम्मान करें जब तक पिता और माता ये दोनों जीवित हों, तब तक सब कुछ छोड़कर पुत्र उनकी सेवा में सलगन रहे पिता माता यदी पुत्र के गुणों से भली भाती परसन हों, तो वह पुत्र उनकी सेवा रूप करम से ही संपूरण धर्मों का फल प्राप्त कर लेता है माता के समान देवता और पिता के समान गुरू दूसरा नहीं है, उनके किये हुए उपकारों का बदला भी किसी तरह नहीं हो सकता अतहे हैं मन वानी और क्रिया द्वारा सदा उन दोनों का प्रिया करना चाहिए उनकी आग्या के बिना दूसरे किसी धरम का आचरण ना करें परन्तु यह निशेद मोक्ष रूपी फल देने वाले नित्यनेमितिक करमों को छोड़ कर ही लागू होता है मोक्ष के सादन भूत नित्यनेमितिक करम अनिवार्य है उनका अनुस्थान होना ही चाहिए उनके लिए किसी की अनुमती लेना आवश्यक नहीं है यह धरम के सार तत्तव का उपदेश किया गया है यह मृत्यू के बाद भी अनन्त फल को देने वाला है उपदेशक गुरू की विधिवत अराधन करके उनकी आग्या से घर लोटने वाला शिश्या इस लोक में विध्य का फल भोगता है और मृत्यू के पस्चात स्वर्ग में जाता है जेस्ट भ्राता पिता के समान है जो मूरख उसका अपमान करता है वह उस पाप के कारण मृत्यू के बाद घोर नर्क में पड़ता है सत्य पुरुषों के मार्ख पर चलने वाले पुरुष को स्वामी का सद़ सम्मान करना चाहिए इस संसार में माता का अधिक उपकार है इसलिए उसका अधिक गोर्व माना किया है मामा चाचा ससुर रित्विज और गुरु जनों से मैं अमूक हूँ ऐसा कहकर बोलें और खड़ा होकर उनका स्वागत करें यग्य में देखशित पुरुष यदि अवस्था में अपने से छोटा हो तो भी उसे नाम लेकर नहीं बुलाना चाहिए धर्मग्य पुरुष को उचित है कि वह उससे भो और भवत अर्थात आप आदी कहकर बात करें ब्रहमन और शत्रिय आदी के द्वारा भी वह सदा सादर नमसकार के यूग्य और पूजनिय है उसे मस्तक जुका कर प्रणाम करना चाहिए शत्रिय आदी यदि ज्यान उत्तम करम एवं स्रेष्ट गुणों से युग्त होते हुए अनेक शास्तरों के विद्वान हो तो भी ब्रहमन के द्वारा नमसकार के यूग्य कदापी नहीं है ब्रहमन अन्य सभी वरणों के लोगों से स्वस्ती कह कर बोले यह शुरूती की आज्या है एक वरण के पुरुष को अपने समान वरण वालों को प्रणाम ही करना चाहिए समस्त वरणों के गुरू ब्रहमन है ब्रहमनों के गुरु अगनी है इस्तरी का एक मातर गुरू पती है और अतिती सब का गुरु है विद्या करम वय भाई बंधु और कुल यह पांच समान के कारण बताई गए हैं इन में पिछलों की अपेक्षा पहले उत्रोत्तर स्रेष्ट हैं। ब्रहमन आदी तीन वरणों में जहां इन पांचों में से अधिक एवं प्रवल गुण होते हैं वही सम्मान के योग्या समझा जाता है। दस्वी अर्थात दस वर्ष से उपर की अवस्था को प्राप्थ हुआ शुत्र भी समान के योग्या होता है। ब्रहमन इस्तरी राजा नेतरहिन वृद भार से पीडित मनुश्या रोगी तथा दुरवल को जाने के लिए मार्ग देना चाहिए। ब्रहमचारी प्रते दिन मन और इंद्रियों को सायम में रखते हुए सिस्ट पुरुषों के घरों से भीक्षा ले आए तथा गुरु को निवेदन कर दे। फिर गुरु उसमें से जितना भोजन के लिए दे उनकी आग्या के अनुसार उतना ही लेकर मोन भाव से भोजन कर रखते में उपनैन संसकार से यूपत स्रेष्ट भ्रहमण भवत हैं। शबद़ का पहले प्रयोग करके, अर्थात भवति भिक्षाम में दे़ी, कहकर भिक्षा मांगे। शत्रिय भ्रहमचारी वाक्य के बीच में और वेश्य अंत में भवत हैं। शबद का प्रयोग शत्रिय भिक्षाम भवती में देही और वैश्य भिक्षाम में देही भवती कहे। ब्रहमचारी सबसे पहले अपनी माता बहिन तथा मोसी से भिक्षा मांगे। अपने सजातिय लोगों के घरों में ही भिक्षा मांगे। अथवा सभी वरणों के घर से भीक्षा ले आए, भीक्षा के संबंध में दोनों ही परकार का विधान मिलता है, किन्तु पतीत आदी के घर से भीक्षा लाना वर्जित है, जिनके यहां विदा ध्यन और यग्यों की परमपरा बंद नहीं है, जो अपने करम के लिए सरवत्र परशंसित हैं, उन्हीं के घरों से जितेंद्र यभ्रमचारी प्रति दिन भीक्षा ले आए, गुरू के कुल में भीक्षा ना मांगे, अपने कुटुम्ब कुल और संबंधियों के यहां भी भीक्षा के लिए ना जाए, यदि दूसरे घर ना मिलें, तो यथा संभव अनुसार योग्य घर मिलना असंभव हो जाए, तो समूचे गाम में भीक्षा के लिए विचरण करे, उस समय मन को काबल में रखकर मोन रहे और इधर उधर द्रिष्टी ना डाले, इस परकार सरल भाव से अवशक्ता अनुसार भीक्षा का संग्रह करके भोजन करे, सदा ज इतेंद्रिया रहे, मौन रहकर एवं एकाग्रचित हो वरत का पालन करने वाला भ्रहमचारी प्रती दिन भीक्षा के अन से ही जीवन निर्वह करे, एक स्थान का अन ना खाए, भीक्षा से किया हुआ निर्वह भ्रहमचारी के लिए उपवास के समान माना गया है, में आकर अन की ग्रहना ना करे उसे देखकर हर्ष परकट करे मन में परसन्न हो और सब परकार से उसका अभिनंदन करे अधिक भोजन आरोग्या आयू और स्वर्ग लोक की प्राप्ती में हानी पहुचाने वाला है वह पुन्य का नाशक और लोकनिंदित है इसलिए उसका परि इसलिए उतरावी मुख होकर अथवा सूर्य की और मुह करके अन का भोजन करना उचित है उतरावी मुख होकर कदापी भोजन ना करे यह भोजन की सनातन विधी है भोजन के पस्चातं भी उसे दो बार आजमन करना चाहिए भोजन करके जल पीकर सो कर उठने पर और सनान करने पर गलियों में घूमने पर होट चाटने या स्पर्ष करने पर वस्त्र पहनने पर वीद्यमूत्र और मल का त्याग करने पर अनुचित बात कहने पर थूकने पर अध्यन्क आरंभ करने के समय खांसी तथा दम उठने पर चोराहे या शमशान भूमी में घूम कर लोटने पर तथा दोनों संध्याओं के समय स्रेष्ट द्विज आचमन किये होने पर भी फिर आचमन करें चंडालों और मलेचों के साथ बात करने पर इस्तरियों शुद्रों तथा जूटे मुव वाले पुरुशों से बारतलाप होने पर जूटे मुव वाले पुरुश अथवा जूटे भोजन को देख लेने पर तथा आशू या रक्त गिरने पर भी आचमन करना चाहिए अपने शरीर से इस्तरियों का स्पर्ष हो जाने पर अपने बालों तथा खिसक कर गिरे हुए वस्तर का स्पर्ष कर लेने पर धरम की दृष्टी से आचमन करना उचित है आचमन के लिए जल ऐसा होना चाहिए जो गरम नहों जिसमें फैन नहों तथा जो खारा नहों पवित्रता की इच्छा रखने वाला परुश सरवदा पूर्वा विमुख या उत्रा विमुख बैठकर ही आचमन करे उस समय सिर अथवा गले को ढखे रहे तथा बाल और चोटी को खुला रखे कहीं से आया हुआ पूरुश दोनों पैरों को धोई बिना पवित्र नहीं होता विद्वान पुरुश सीडी पर या जल में खड़ा होकर अथवा पगड़ी बांधे आचमन ना करे बरस्ती हुई धारा के जल से अथवा खड़ा होकर या हाथ से उलीचे हुए जल के द्वारा आचमन करना उचित नहीं है एक हाथ से दिये हुए जल के द्वारा अथवा बिना यग्यो पवित्र के भी आचमन करना निशिद है खड़ाओ पहने हुए अथवा घुटनों के बाहर हाथ करके भी आचमन नहीं करना चाहिए बोलते हसते किसी की ओर देखते तथा बिछोने पर लोटे हुए भी आचमन करना निशिद है जिस जल को अच्छी तरह देखा ना गया हो जिसमें फैन आदी हो जो शुद्र के द्वारा अथवा आपवित्र हातों से लाया गया हो तथा जो खारा हो ऐसे जल से भी आचमन कर लोट ना करें मन में दूसरी कोई बात ना सोचें हाथ से बिलोडे हुए जल के द्वारा भी आचमन करना निशित है ब्रह्मन उतने ही जल से आचमन करने पर पवित्र हो सकता है जो हिर्दय तक पहुँच सके छत्रिय कंठ तक पहुचने वाले आचमन के जल से शुद्ध होता है वैश्य जीवा से जल का अस्वाद पात्र कर लेने से पवित्र होता है और इस्त्री तथा शुद्र जल के स्पर्श मात्र से शुद्ध हो जाते हैं अंगूठे की जड के भीतर की रेखा में ब्रह्म तीर्थ बताया जाता है अंगूठे और तरजनी के बीच के भाग को पित्र तीर्थ कहते हैं कानी अंगली के मूल से पीछे का भाग प्रजापत्य तीर्थ कहलाता है उंगलियों का अगर भाग देव तीर्थ माना गिया है उसी को आर्ष तीर्थ भी कहते हैं अथवा उंगलियों के मूल भाग में देव और आर्ष तीर्थ तथा मद्य में आगने तीर्थ है उसी को सोमिक तीर्थ भी कहते हैं यह जानकर मनुश्य मोह में नहीं पड़ता ब्रहमन सदा ब्रहमतीर्थ से ही आजमन करें अधवा देवतीर्थ से आजमन की इच्छा रखें किन्तु पित्रतीर्थ से कदापी आजमन ना करें पहले मन और इंद्रियों को सईयम में रखकर ब्रहमतीर्थ से तीन बार आजमन करें फिर अंगूठे के मूल भाग से मुह को पोँचते हुए उसका सपर्ष करें ततपस्चात अंगूठे और अनामिका उगलियों से दोनों नेतरों का सपर्ष करें फिर तरजनी और अंगूठे के योग से नाक के दोनों छेद्रों का कनिस्था और अंगूठे के सयोग से दोनों कानों का संपूर्ण उंगलियों के योग से फिरदय का करतल से मस्तक का और अंगूठे से दोनों कंधों का सपर्ष करें द्विज तीन बार जो जल का आचमन करता है उससे ब्रह्मा विश्नु और महादेव जी तरिप्त होते हैं ऐसा हमारे सुनने में आया है मुख का परिमार्जन करने से माता गंगा और पाता यमना को तरिप्ति प्राप्त होती है दोनों नेत्रों के स्पर्ष से सूर्य और चंद्रमा परसन होते हैं नासीका के दोनों छिद्रों का स्पर्ष करने से आश्बनी कुमारों की तथा कानों के स्पर्ष से वायू और अगनी की तरिप्ति होती है हिरदय के स्पर्ष से संपूरण देवता प्रसन्न होते हैं और मस्तक के स्पर्ष से वह अधित्य प्रुष अर्थात अंतर्यामी प्रसन्न होते हैं मधूपर्क सौमरस पानफल मूल तथा गन्ना इन सब के खाने पीने से मनुजी ने दोष नहीं बताया है उससे मुह जूठा नहीं होता अन खाने या जल पीने के लिए परवत होने वाले मनुश्यों के हाथ में यदि कोई वस्तु हो तो उसे पृत्वी पर रखकर आचमन के पस्चात उस पर भी जल छिड़क देना चाहिए जिस जिस वस्तु को हाथ में लिये हुए मनुश्य अपना मुह जूठा करता है उसे यदि पृत्वी पर ना रखें तो वह स्व्यम भी आशुत ही रहे जाता है वस्त्र आदी के विशे में विकल्प है उसे पृत्वी पर रखा भी जा सकता है और नहीं भी उसका स्पर्ष करके आचमन करना चाहिए रात के समय जंगल में चोर और व्यागनों से भरे हुए रास्ते पर चलने वाला पृष द्रव्य हाथ में लिये हुए भी मल मुत्र का त्याग करके दूशित नहीं होता यदी दिन में शोच जाना हो तो जनेव को दाहिने कान पर चड़ा कर उत्रावी मुख हो मल मुत्र का त्याग करें यदी रात्री में जाना पड़े तो दखिन की और मुख करके बैठना चाहिए पृथवी को लकडी पत्ते मिट्टी धेले अथवा घास से ढखक कर तथा अपने मस्तक को भी वस्तर से अच्छंदित करके मल मुत्र का त्याग करना चाहिए किसी पेड की छाया में कूँए के पास नदी के किनारे गौशाला देव मंदिर तथा जल में रास्ते पर राखक पर अगनी में तथा शम्शान भूमी में भी मल मूत्र का त्याग नहीं करना चाहिए गोवर पर काट पर बहुत बड़े ब्रिक्ष पर तथा हरी भरी घास में भी मल मूत्र करना निशिद है खड़े होकर तथा नगन होकर भी मल मूत्र का त्याग नहीं करना चाहिए परवत मंडल में पुराने दिवाले में बावी पर तथा किसी भी गड़े में मल्क मूत्र का त्याग वर्जित है चलते चलते भी पकाना और पिशाव नहीं करना चाहिए भूसी कोईले तथा ठीकरे पर खेत में बिल में तीर्थ में चुराहे पर अथवा सडक पर बगीचे में जल के निकट उसर भूमी में तथा नगर के भीतर इन सभी स्थानों में मल्क मूत्र का त्याग मना है खड़ाओं या जूता पहन कर छाता लगा कर अंतरिक्ष में इस्तरी गुरु ब्रहमन गव देवता देवाल्य तथा जल की और मुह करके नचत्रों तथा ग्रैहों को देखते हुए अथवा उनकी और मुह करके तथा भगवान सूर्य चंदर्मा और अगनी की और द्रिष्टी करके भी कभी मल्मूत्र का त्याग नहीं करना चाहिए शोच आदी होने के पस्चात कहीं किनारे से लेप और दुगंद को मिटाने वाली मिट्टी लेकर आलत से रहित हो विशुद्ध एवं बाहर निकाले हुए जल से हाथ आदी की शुद्धी करें ब्रहमन को उचित है कि वह रेत मिली हुई अधवा की चड़ की मिट्टी ना ले देव मंदिर से उवं से घर की दिवार से और जल से भी मिट्टी ना ले तदनंतर हाथ पैर धोकर प्रति दिन पुर्वोक्त विधी से आच्मन करना चाहिए सारे वोलो भगवान चेरी नरायन जी की जै स्वर्ग खंड अध्याए नवासी ब्रहमचारी शिश्य के धरम महामुनी व्यास जी कहते हैं हे महारिशियों इस परकार दंड मेखला म्रिक चरम आदी से युक्त तथा शोचा चार से संपन ब्रहमचारी गुरु के मुह की ओर देखता रहे और जब वे भुलाए तभी उनके पास जाकर अध्यान करे सदा हाथ जोडे रहे सदाचारी और सयमी बने जब गुरु बैठने की आग्या दे तब उनके सामने बैठे गुरु की बात का शरवन और गुरु के साथ वार्त लाप ये दोनों कारे लेटे लेटे ना करे और भोजन करते समय भी ना करे उस समय ना तो खड़ा रहे और ना दूसरी और मुख ही फेरे गुरु के समीब शिश्य की चैया और आशन सदा नीचे रहने चाहिए जहां तक गुरु की दृष्टी पड़ती हो वहां तक मन माने आशन पर ना बैठे गुरु के प्रोक्ष में भी उनका नाम ना ले उनकी चाल उनकी बोली तथा उनकी चेस्ता का अनुकरण ना करे अथवा उनकी निंदा हो रही हो वहां कान मूंद लेने चाहिए अथवा वहां से अयंत्र हट जाना चाहिए दूर खड़ा होकर क्रोध में भरकर अथवा इस्तरी के समीब रहकर गुरु की पूजा ना करें गुरु की बातों का परती उत्तर ना दें यदि गुरु पास ही खड़े हो तो स्व्यम भी बैठा ना रहें गुरु के लिए सदा पानी का घड़ा कुश फूल और समीधा लाया करें प्रते दिन उनके आंगन में जाड़ू देकर उसे लीप पोत दें गुरु के उपभोग में आई हुई वस्तूओं पर उनकी शैया खड़ाओं जूते आसन तथा छाया आदी पर कभी पैर ना रखें गुरु के लिए दातन आदी ला दिया करें जो कुछ पराप्त हो उन्हें निवेदन कर दें उनसे पूछे बिना कहीं ना जाएं और सदा उनके प्रिया एवं हित में सलगन रहें गुरु के समीप कभी पैर ना फिलाएं उनके सामने जमबाई लेना हसना गला ढखना और अंगडाई लेना सदा के लिए छोड़ दें समया अनुसार गुरु से जब तक की वे पढ़ाने से उदासिन ना हो जाएं अध्यन करें गुरु के पास नीचे बैठें एकागर चित से उनकी सेवा में लगा रहें गुरु के आसन शैया और सवारी पर कभी न बैठें गुरु यदि दोड़ते हो तो उनके पीछे पीछे स्वयम भी दोड़ें वे चलते हो तो स्वयम भी पीछे पीछे जाएं बैल गाड़ी घोड़ा गाड़ी उट गाड़ी महल की अटारी पुश की चटाई शिलाख खंड तथा नाव पर गुरु के साथ शिश्य भी बैठ सकता है शिश्य को सदा जितेंदरिय, जीत आत्मा, क्रोध हीन और पवित्र रहना चाहिए वह सदा मधुर और हितकारी वचन बोले चंदन माला, स्वाद, शंगार, सीपी, प्राणियों की हिंसा, तेल की मालिश, सुर्मा, शर्वत आदी, पेच्छत्र धारन काम, लोब, भै, निद्रा, गाना बजाना, दूसरों को फटकारना, किसी पर लाच्छन लगाना, इस्तरी की ओर देखना, उसका स्पर्ष करना, दूसरे का घात करना, तथा चुगली खाना, इन दोशों का यतन पूर्वक्त परित्याग करें, जल से भरा हुआ घडा, फूल गोवर मिटी, और कुश, इन वस्तूओं का अवश्यक्ता के अनुसार संग्रह करें, तथा अन की भीक्षा लेने के लिए प्रति दिन जाएं, धी, नमक और बासी अन भ्रहमचारी के लिए वर्जित है, वह कभी नित्य ना देखे, सदा संगीत आदी से निस प्रह रहे, ना सूर्य की ओर देखे, ना दातन करे, उसके लिए इस्त्रियों के साथ एकांत में रहना, और शुद्र आदी के साथ वार्तलाप करना भी निश वह गुरू के उच्छंदिस्च और अशद और अन का स्विच्छा से उपयोग ना करे, ब्रहमण गुरू के परित्याग का किसी तरह विचार भी मन में ना लाए, यदि मोह या लोववश वह उन्हें त्याग दे तो पतीत हो जाता है, जिन से लोकिक, वेदिक तथा अध् अत्मिक ज्ञान प्राप्त किया जाता है, उन गुरू देव से कभी द्रोह ना करें, गुरू यदि घमंडी करतव्या को ना जानने वाला और कुर्मगामी हो तो मनु जी ने उसका त्याग करने का आदेश दिया है, गुरू के गुरू समीब आ जाए, तो उनके प्रती भी गुरू की ही भाती वरताव करना चाहिए, नमस्कार करने के पस्चात, जब वे गुरू जी आग्या दें, तब आकर अपने गुरू को प्रणाम करना चाहिए, जो विद्या गुरू हो, उनके प्रती भी यही वरताव करना चाहिए, जो योगी हो, जो आधरम से रूकने पर हित का उपदेश करने वाले हो उनके प्रती भी सदा गुरु जनोचित वर्ताव करना चाहिए गुरु के पुत्र गुरु की पतनी तथा गुरु के बंधु बांधों के साथ भी सदा अपने गुरु के समान ही वर्ताव करना उचित है इससे कल्यान होता है बालक अथवा तो गुरु के समान ही समान पाने का अधिकारी है किन्तु गुरु पुत्र के शरीर दवाने नहलाने उच्छिस्ट भोजन करने तथा चरण धोने आदी का कार्या ना करें। गुरु की इस्तरियों में जो उनके समान वरण की हो उनका गुरु की भाती समान करना चाहिए तथा जो समान वरण की ना हो उनका अभ्यूस थान और परणाम आदी के द्वारा ही सतकार करना चाहिए। गुरु पतनी के प्रती तेल लगाने नहलाने शरीत दवाने और केशो का शंगार करने आदी की सेवा ना करें। जदी गुरु की इस्तरी युवती हो तो उसका चरण सपर्श करके परणाम नहीं करना चाहिए। अपीतू मैं अमूक हूँ यह कहकर प्रित्वी पर ही मस्तक टेकना चाहिए। सत्य पुरुशों के धरम का निरंतर समरण करने वाले शिश्य को उचित है कि वह बाहर से आने पर प्रती दिन गुरु पतनी का चरण सपर्श एवं परणाम करें। मोसी मामी सास भुवा यह सब गुरु पतनी के समान हैं अतह गुरु पतनी की भाती इनका भी आदर करना चाहिए। अपने बड़े भायों की स्वरण इस्त्रियों का प्रती दिन चरण सपर्श करना उचित है। परदेश से आने पर अपने कुटुमबी और संबंधियों की सभी स्रेष्ट इस्त्रियों के चरणों में मस्तक जुकाना चाहिए। भुवा मोसी तथा बड़ी बेहन के साथ माता की ही भाती वर्ताव करना चाहिए। इन सब की अपेक्षा माता का गोर्व अधिक है जो इस परकार सदाचार से संपन अपने मन को वश में रखने वाला और दमभीन शिश्य हो। उसे प्रती दिन वेद धर्म शास्त्र और पुराणों का अध्यन कराना चाहिए। जब शिश्य साल भर तक गुरु कुल में निवास कर ले और उस समय तक गुरु उसे ज्ञान का उपदेश ना करे तो वह अपने पास रहने वाले शिश्य के सारे पापों को हर लेता है। अचारिय का पुत्र सेवा प्रायन ज्यान देने वाला धर्मात्मा पवित्र शक्ति शाली अन देने वाला पानी पिलाने वाला साधू पुरुश और अपना शिश्य। ये दस परकार के पुरुश धर्मतह पढ़ाने के योग्या हैं किर्तिग्या द्रोह न रखने वाला मेधावी गुरु बनाने वाला विश्वास पात्र और प्रियाए। ये छे परकार के द्विज बिधी पूर्वक अध्यन कराने के योग्या हैं शिश्य आजमन करके संयम शिल हो उत्रा भी मुख बैठकर प्रति दिन स्वाध्याई करें। गुरु के चरणों में प्रणाम करके उनका मुह जोहता रहे। जब गुरु कहे हे सोमय आओ पढ़ो तब उनके पास जाकर पाठ पढ़े। और जब वे कहे कि अब पाठ बंद करना चाहिए तब पाठ बंद कर दे। अगनी के पूर्व आधी दिशाओं में कुछ बिच्छाकर उनकी उपासना करें। तीन परणयामों से पवित्र होकर ब्रहमचारी ओमकार के जब का अधिकारी होता है। हे ब्रहमणों विप्रको अध्यन के आदि और अंत में भी विधी पूर्वक प्रणव का जब करना चाहिए। प्रती दिन पहले वेद को अंजली देकर उसका अध्यन करना चाहिए। वेद संपूरण भूतों के सनातन नेत्र हैं अतह प्रती दिन उनका अध्यन करें। अन्यधा वह ब्रहमण तब से गिर जाता है। जो नित्य प्रती रिंग वेद का अध्यन करता है वह दूद की आहूती से जो आयूर वेद का पाठ करता है। वह दही से जो सामवेद का अध्यन करता है वह घी की आहूतियों से तथा जो अत्रव वेद का पाठ करता है वह सदा मधू से देवताओं को त्रिप्त करता है। उन देवताओं के समीप नियम पूर्वक नित्य कर्म का आश्रह लें। बन में जो एकाग्रचित हो गाइतरी का जब करे प्रती दिन अधिक कम से कम दस बार गाइतरी देवी जी का जब करना चाहिए। यह जप यग्य कहा गया है। भगवान जी ने गाइतरी और वेदों को तराजू पर रख कर तोला था। एक और चारों वेद थे और एक और केवल गाइतरी मंत्र। दोनों का पलड़ा बरावर रहा। दिवीजों को चाहिए कि वह शरधालू एवं एकाग्र चेत होकर पहले ओंकार का और फिर व्याहतियों का उचारण करके गाइतरी का उचारण करे। पूर्व कल्प में भूव भूव और सुवह। ये तीन सनातन महव्याहतियां उत्पन हुई जो सब परकार के अमंगल का नाश करने वाली हैं। ये तीनों व्याहतियां करम शह, परधान पुरुष और काल का विश्णू, ब्रह्मा जी और महादेव जी का तथा सतव गुण, रजो गुण और तमो गुण का पर्तिक मानी गई है। पहले ओ, उसके बाद ब्रह्म तथा उसके पस्चात गाइतरी मंत्र, इन सब को मिलाकर यह महायोग नामक मंत्र बनता है, जो सार से भी सार बताया गया है, जो ब्रह्मचारी प्रते दिन इस वेद माता गाइतरी का अर्थ समझ कर जब करता है, वह परमगती को प्राप्त होत गाइतरी वेदों की जननी है, गाइतरी संपूरण संसार को पवित्र करने वाली है, गाइतरी से बढ़कर दूसरा कोई जपने योग्य मंत्र नहीं है, यह जानकर मनुश्य मुक्त हो जाता है, हे दिजवरो अशान श्रावन अथवा भादों की पूरणी मा को वेदों का उपाकरम बताया गया है अर्थात उक्त तीर्थ से वेदों का सवाध्याय प्रारंब किया जाता है जब तक सूर्य दच्छनी आयन के मार्ख पर चलते हैं तब तक अर्थात साड़े चार महीने प्रती दिन अवित्र स्थान में बैठकर भ्रमचारी एकागरता पूर्वक वेदों का सवाध्याय करें तद पस्चात द्विज उश्य नच्छत्र में घर के बाहर जाकर वेदों का उत्सर्ग सवाध्याय की समाप्ती करें शुकल पक्ष में प्रतेह काल और क्रिशन पक्ष में संध्या के समय वेदों का स्वाध्याय करना चाहिए वेदों का अध्यन अध्यापन प्रियतन पूर्वक अभ्यास करने वाले पुरुष को नीचे लिखे अनध्यायों के समय सदा ही अध्यन बंद रखना चाहिए यदि रात में ऐसी तेज हवा चले जिसकी संसनाहट कानों में गूझ उठे तथा दिन में धूल उड़ाने वाली आधी चलने लगे तो अनध्यन होता है यदि बिजली की चमक मेगों की गर्जना ब्रिष्टी तथा महान उलकापात हो तो प्रजापती मनु ने अकालिक अनध्यन बताया है ऐसे अफसरों पर उस समय से लेकर दूसरे दिन उसी समय तक अध्यन रोक देना चाहिए यदि अगनी होत्तर के लिए अगनी परजवलीत करने पर इन उत्पातों का उदे जान पड़े तो वर्षा काल में अना ध्याए समझना चाहिए तथा वर्षा से भिन रितू में यदि बादल दिख भी जाए तो अध्यन रोक देना चाहिए वर्षा रितू में और उस से भिन काल में भी यदि उत्पात सूचक शब्द भुकंप चंदर सूर्या आदी जोतिश मर्या ग्रेहों के उपदरब हों तो अकालिक उस समय से लेकर दूसरे समय उसी समय तक अना अध्याय समझना चाहिए यदि रते काल में हो मगनी प्रजुवलित होने पर बिजली की गड़गडा हट और मेक की गरजना सुनाई दे तो सयोजित अना ध्याय होता है अर्थात जोति सूर्य के रहने तक ही अध्यन बंद रहता है इसी परकार रात में भी अगनी प्रजुवलित होने के पस्चात यदि रक्त उत्पात हो तो दिन की ही भाती जोती ताराओं के दिखने तक अना ध्याय माना चाता है धरम की निपुरणता चाहने वाले पुरुशों के लिए गावों नगरों तथा दुरगंद पूरण स्थानों में सदा ही अना ध्याय रहता है गाव के भीतर मुर्दा रहने पर शुद्र की समीपता होने पर रोने का शब्द कान में पढ़ने पर तथा मुनुष्यों की भारी भीड रहने पर भी सदा ही अना ध्याय होता है जल में आधी रात के समय मलमूत्र का त्याग करते समय जूठा मुह रहने पर तथा श्राद का भोजन कर लेने पर मन से भी वेद का चिंतन नहीं करना चाहिए दिनों तक वेदों का अध्यन बंद रखें राजा के यहां सूतक जनान शोच हो या ग्रहन का सूतक लगा हो तो भी तीन दिनों तक वेद मंत्रों का उचारण ना करें एकोदिस्ट में समलित होने वाले विद्वान ब्रहमन के शरीर में जब तक श्राद के चंदन की सुगंध और लेप रहे तब तक वेद मंत्र का उचारण ना करें लेट कर पैर फेला कर घुटने मोड कर तथा शुद्र का श्राधन भोजन करके वेदा अध्यन ना करें कुहुरा पढ़ने पर वान का शब्द होने पर दोनों संध्याओं के समय अमावस्या चतुर दर्शी पूरणीमा तथा अस्टमी को भी वेदा अध्यन निशित हैं वेदों के उपा करम के पहले और उतसर्ग के बाद तीन रात तक अनध्याय माना गया है अस्टका तिथियों को एक दिन रात तथा रितु के अंत की रातरियों को रात भर अध्यन निशित है मार्गशीर्ष, पोश और मागमास के क्रिशन पक्ष में जो अस्टमी तिथियां आती हैं उन्हें विद्वान पुरुशों ने तीन अस्टकाओं के नाम से कहा है बहेडा, सेमल, महुआ, कचनार और कैथ इन ब्रिक्षों की चाय में कभी वेदा अध्यन नहीं करना चाहिए अपने सह पाठी, अथवा, साथ रहने वाले ब्रहमचारी या अचार्य की मृत्य हो जाने पर तीन रात तक अनध्याई माना गिया है ये अवसर वेद पाठे ब्रहमणों के लिए छीद्र रूप है अताय अनध्याई कहे गए हैं इन में अध्यन करने से राक्षस हिंसा करते हैं अताय इन अनध्याईों का त्याग कर देना चाहिए नित्यकरम में अनध्याई नहीं होता संध्योपासन होम के अंत में तथा अस्टका की आदेतितियों को वायू के चलते रहने पर भी सवाध्याई करना चाहिए वेदांगों इतिहास पुराणों तथा अन्य धर्म शास्तरों के लिए भी अनध्याई नहीं है इन सब को अनध्याई की कोटी से प्रिथिक समझना चाहिए यह मैंने ब्रह्मचरी के धर्म का संछेप से वर्नन किया है पूर्वकाल में भगवान ब्रह्माजी ने शुद्ध अन्तहकरण वाले रिशियों के सामने इन धर्म का प्रतिपादन किया था जो द्विज वेद का अध्यन ना करके दूसरे शास्त्रों में प्रिश्रम करता है वह मूड और वेद ब्रह्म माना गया है द्विजातियों को उससे बात नहीं करनी चाहिए द्विज को केवल वेदों के पाठ मातर से ही संतोष नहीं कर लेना चाहिए जो केवल पाठ मातर में लगा रह जाता है वह कीचड में फसी हुई गव की भाती कस्ट उठाता है जो विधी पूरवक वेद का अध्यन करके उसके अर्थ का विचार नहीं करता वह मूड एवं शुद्र के समान है वह सुपात्र नहीं होता यदि कोई सदा के लिए गुरु कुल में वास करना चाहे तो सदा उधित रहकर शरीर छूटने तक गुरु की सेवा करता रहे बन में जाकर विधीवत अगनी में होम करे तथा ब्रह्मनिस्ट एवं अन परनेर्भर रहकर योग युक्त हो सदा गायतरी का जप और शत्रूत्रिय तथा विशेष्त है उपनिशीदों का अभ्यास करता रहे विदाध्यन के विशे में जो यह परम प्राचीन विधी है इसका भली भाती मैंने आप लोगों से वर्नन किया है पूर्वकाल में स्रेष्ट महारिश्यू के पूछने पर दिव्यशक्ती संपन स्वायम भूम मनु ने इसका प्रतिपादन किया था सारे बोलो भगवान शीरी नराण जी की जै स्वर्ग खंड अध्याय नब्बे सनातक और घ्रस्त के धर्मों का वर्नन व्यास जी कहते हैं हे ब्रहमणों स्रेष्ट ब्रहमचारी अपनी शक्ती के अनुसार एक दो तीन अथवा चारू वेदो तथा विदांगों का अध्यन करके उनके अर्थ को भली भाती घृद्य गम करके ब्रहमचरय वरत की समाप्ती का सनान करे गुरू को दच्छिना रूप में धन देकर उनकी आग्याले सनान करना चाहिए वरत को पूरा करके मन को काबू में रखने वाला सामर्थ पुरुष सनातक होने के योग्य है वहे बांस की छड़ी अधो वस्तर तथा उत्रिय अर्थात चादर धारन करे एक जोड़ा यग्यों पवीत और जल से भरा हुआ कमंडलू धारन करे बाल और नख कटा कर सनान आदिस शुद्ध हो उसे चाता साफ पकड़ी खड़ाउं या जूता तथा सोने के कुंडल धारन करने चाहिए ब्रहमन सोने की माला के सिवा दूसरी कोई लाल रंग की माला ना धारन करे वह सदा शुवेत वस्तर पहने उत्तम गंद का सेवन करे और भेश भूशा ऐसी रखे जो देखने में प्रिया जान पड़े धन रहते हुए फटे और मेले वस्तर ना पहने अधिक लाल और दूसरे के पहने हुए वस्तर कुंडल माला जूता और खड़ाउं को अपने काम में ना लाए यग्यो पवीत आभुशन, कुश और कालाम्रिग चरम इन्हें अप सब्वे भाव से ना धारण करे अपने योग्य इस्तरी से विधी पूर्वक विवाह करे इस्तरी शुप गुणों से यूक्त, रूप वती, सुलक्षणा और योनी गत दोशों से रहित होनी चाहिए माता के गोतर में जिसका जनम ना हुआ हो, जो अपने गोतर में उत्पन ना हुई हो, तथा उत्तमशील और पवितरता से युक्त हो, ऐसी भार्या से व्रह्मन विवाह करे जब तक पुत्र का जनम ना हो तब तक केवल रितू काल में इस्तरी के साथ समागम करे इसके लिए शास्तरों में जो निशित दिन है उनका यतन पूर्वक त्याग करे शस्ती, अस्तमी, पूर्णीमा, द्वादशी तथा चतुरदर्शी ये तिथियां इस्तरी समागम के लिए निशित हैं उक्त नियमों का पालन करने से गरस्त भी सदा भहमचारी ही माना जाता है विवह काल की अगनी को सदा स्थापित रखें और उसमें अगनी देवता के निमित प्रती दिन हवन करें सना तक पुरुष इस पावन नियमों का सदा ही पालन करें अपने वरण और आश्रम के लिए विहित वेदोक्त करम का सदा आलस्य छोड़कर पालन करना चाहिए जो नहीं करता वह अत्यंत भ्यंकर नरकों में पड़ता है सदा सैयम शील रहकर वेदों का अभ्यास करें पंच महायग्यों का त्याग ना करें ग्रस्तो चित समस्त शुब्र कार्या और संध्यो पासन करता रहे अपने समान तथा अपने से बड़े पुरुशों के साथ मित्रता करें सदा ही भगवान जी की शरण में रहे देवताओं के दर्शन के लिए यात्रा करें तथा पतनी का पालन पोशन करता रहे विद्वान पुरुश लोगों में अपने किये हुए धरम की परसिद्धी ना करें तथा पाप को भी ना छिपाए संपूरन प्राणियों पर द्या करते हुए सदा अपने हित्य का साधन करें अपनी बया करम धन विद्या उत्तम कुल देश वानी और बुद्धी के अनुरूप आचरन करते हुए सदा विचरन करता रहे शुरूतियों और समरीतियों में जिसका विधान हो तथा साधु पुरुशों ने जिसका भली भाती सेवन किया हो उसी आचरन का पालन करे अन्यकारियों के लिए कदापी चेस्ता ना करे जिसका उसके पिता ने अनुसरन किया हो तथा जिसका पिता मोह ने किया हो उसी व्रत से वह भी सत्य पुरुशों के मार्ग पर चले उसका अनुसरन करने वाला पुरुश दोश का भागी नहीं होता प्रते दिन सवाध ध्याई करें सदा यग्यों पवीत धारण किये रहें तथा सरवदा सत्य बोलें क्रोध को जीतें और लोब मुंग का परित्याग कर दें गाइतरी का जप तथा कितरूं का शराद करने वाला ग्रस्त मुक्त हो जाता है माता पिता के हित में सलगन ब्रहमनों के कल्याण में तथपर दाता यागिक और वेद भक्त घरस्त ब्रहमन लोकों में परतिस्चित होता है सदा ही धर्म अर्थ एवं काम का सेवन करते हुए प्रती दिन देवताओं का पूजन करें वर्शुद भाव से उनके चरणों में मस्तक जुकाएं बली वैशब देव के द्वारा सब को अन्ड का भाग दें निरंतर शमा भाव रखें और सब परदया भाव बनाए रहें ऐसे पुरुष को ही घरस्त कहा गया है केवल घर में रहने से कोई घरस्त नहीं हो सकता शमा देया विज्ञान सत्य दम शम सदा अध्यातम चिंतन तथा ग्यान ये ब्रहमन के लच्छन है सरेष्ट ब्रहमनों को उचित है कि वह विशेष्ट है इन गुणों से कभी रहित ना हो अपनी शक्ती के अनुसार धरम का अनुस्थान करते हुए निंदित कर्मों को त्याग दे मोहरूपी की चड को धोकर परम उत्तम ज्यान योग को प्राप्त करके गरस्त पुरुष संसार बंधन से मुक्त हो जाता है इसमें अन्याथा विचार नहीं करना चाहिए निंदा, प्राजय, अक्षेप, हिंसा, बंधन और वद्ध को तथा दूसरों के करोध से उत्पन होने वाले दोशों को सह लेना शमा है अपने दुख में करुणा तथा दूसरों के दुख में सुहार्द सनेह पूरण सहानु भूती के होने को मुनियों ने दिया कहा है जो धरम का साक्षात साधन है, छेओं अंग चारों वेद, मिमासा, विस्तरित, न्याय शास्तर, पुराण और धरम शास्तर ये चोधह विद्याएं है इन चोधह विद्याओं को यद्धार्थ रूप से धारण करना इसी को विज्यान समझना चाहिए जिससे धरम की विद्याओं करें इसे भी विज्यान कहते हैं सत्य से मनुश्य लोग पर विजय पाता है वह सत्य ही परमपद है जो बात जैसे हुई हो उसे उसी रूप में कहने को मनिशी पुरुषों ने सत्य कहा है शरीर की उपरा ममता का नाम दम है बुद्धी की निर्मलता से शम सिद्ध होता है अक्षर अर्थात अविनाशी पद को अध्यातम समझना चाहिए जहां जाकर मनुश्य शोक में नहीं पढ़ता जिस विद्या से शट विद्ध एश्वर्य युक्त परम देवता साक्षात भगवान हिरिशी केश का ज्यान होता है उसे ज्यान का हग्या है जो विद्ध्वान ब्रहमन उस ज्यान में स्थित भगवत परायन सदाही क्रोध से दूर रहने वाला पवित्र तथा महायग्य के अनुस्थान में तत्पर रहने वाला है वह उस उत्तमपद को प्राप्त कर लीता है यह मनुश्य शरीर धरम का आश्रह है इसका यतन पूर्वक पालन करना चाहिए क्योंकि देह के बिना कोई भी प्रुष परम्पिता परमात्मा शिरी विश्णु जी का ज्यान नहीं प्राप्त कर सकता द्विज को चाहिए कि वह सदा नियम पूर्वक रहकर धरम अर्थ और काम के साधन में लगा रहे धरम हीन काम या अर्थ का कभी मन से चिंतन भी ना करे धरम पर चलने से कस्ट हो तो भी अधरम का आश्रण नहीं करना चाहिए क्योंकि धरम देवता साक्षात भगवान जी के सवरूप हैं वे ही सब प्राणियों की गती हैं द्विज सब भूतों का प्रिय करने वाला बने दूसरों के प्रती द्रोह भाव से किये जाने वाले करम में मन ना लगाए वेदों और देवताओं की निंदा ना करें तथा निंदा करने वालों के साथ निवास भी ना करें जो ब्रहमन प्रते दिन नियम पूर्वक रहकर पवित्रता के साथ इस धर्मा अध्यन को पढ़ता पढ़ाता अथवा सुनता है वह ब्रहम लोक में प्रतिश्चित होता है सारे बोलो भगवान शिरी नरांच जी की जय सुवर्ग खंड अध्याई 51 व्यवहारिक सिस्टा चार कवर्णन महामुनी व्यास जी कहते हैं हे ब्रहमणों किसी भी प्राणी की हिंसा ना करें कभी जूत ना बोले अहित करने वाला तथा अप्रिय वचन मुह से ना निकाले कभी चोरी ना करें किसी दूसरे की वस्तू चाहे वे तिन का साग मिटी या जल ही क्यों ना हो चुराने वाला मनुश्य नर्क में पड़ता है राजा से शुद्र से पतीत से तथा दूसरे किसी से भी दान ना ले यदि विद्वान ब्रहमन असमर्थ हो उसका दान लिये बिना काम ना चले तो भी उसे निंदित पुरुषों को तो त्याग ही देना चाहिए कभी याचक ना बने याचना करे भी तो एक ही पुरुष से दुबारा याचना ना करे इस परकार सदा या बारम बार मागने वाला याचक कभी कभी दुर्बुधी दाता का प्राण भी ले लेता है स्रेष्ट धुईज विशेष्त है देव संबंधी द्रव्य का अपहरण ना करे तथा ब्रहमन का धन तो कभी अपत्ती पढ़ने पर भी ना ले विश को विश नहीं कहते ब्रहमन और देवता का धन ही विश कहलाता है आता है सरवदा प्रेतन पूर्वक उस से बचा रहे हे दिविजो देव पूजा के लिए सदा एक हिस्थान से मालिक की आग्या लिए बिना फूल नहीं तोड़ने चाहिए विद्वान फुरुष केवल धरम कारे के लिए दूसरे के घांस लकडी फल और फूल ले सकता है किन्तु इन्हें सब के सामने दिखा कर ले जाना चाहिए जो इस परकार नहीं करता वह गिर जाता है हे वी प्रगण जो लोग वही मार्ग में हो और भूक से पीडित हो वे ही किसी खेत से मुठी भर तेल मूंग या जउँ आदी ले सकते हैं अन्यथा जो भूके एवं राही ना हो वे उन वस्तूओं को लेने के अधिकारी नहीं है यदि मर्यादा है तो वास्तम में अलिंगी है जिसने किसी आश्रम का चिन नहीं ग्रहन किया है वह भी यदि दिखावे के तोर पर आश्रम विशेश का चिन उसकी वेश भूशा धा करन करके जीवी का चलाता है तो वह वास्तविक लिंगी अर्थात आश्रम चिन धारी पुरुष के पाप ग्रहन करता है तथा त्रियंग योनी में जनम लेता है नीच पुरुष से याचना योनी संबंद सहवास और बात चीत करने वाला ध्विज गीर जाता है अतहे इन बातों से यतन पूर्वक दूर रहना चाहिए देव द्रोह और गुरु द्रोह ना करें देव द्रोह से भी गुरु द्रोह कोटी कोटी गुणा अधिक है तथा उस से भी करोड गुणा अधिक है दूसरे लोगों पर लाचन लगाना और इश्वर तथा परलोक पर अविश कुशित विचार क्रिया लोप वेदों के नापड़ने और ब्रह्मन का तिरस्कार करने से उत्तम कुल भी अधम हो जाते हैं। वहां निवास ना करें। शुद्र के राज्य में तथा पाकंडियों से घेरे हुए स्थान में भी ना रहें। नदियां प्रवाहित होती हैं। वहीं द्विज को निवास करना चाहिए। स्रेष्ट द्विज को उचित है कि नदी तट से आधी कोस की भूमी छोड़कर अन्यंत्र निवास ना करें। चंडालों के गाव के समीप नहीं रहना चाहिए। पतीत चंडाल पुलकस अर्थात निशाद से शुद्रा से उत्पन मूरक अभिमानी अंतजय तथा अंत्यवास आई। अर्थात निशाद की इस्तरी में चंडाल से उत्पन पुरुषों के साथ कभी निवास ना करें। एक शहियां पर सोना एक आसन पर स्थित होना एक पंक्ती में बैठना एक बरतन में खाना दूसरों के पके हुए अन्न को अपने अन्न में मिलाकर भोजन करना यग्य करना पढ़ाना विवह संबंद स्थापित करना साथ बैठकर भोजन करना साथ साथ पढ़ना और एक साथ यज्यकराना ये संक्रता का परसार करने वाले 11 संक्रय दोश बताए गए हैं समीप रहने से भी मनुश्यों के पाप एक दूसरे में फैल जाते हैं इसलिए पूरा प्रियतन करके संक्रय दोश से बचना चाहिए जो राख आदी से सीमा बना कर एक पंक्ती में बैठते और एक दूसरे का स्पर्ष नहीं करते उनमें संक्रता का दोश नहीं आता अगनी भसम जल विशेषत है द्वार खंबा तथा मार्ग इन छे से पंक्ती का भेद अर्थात प्रिथी करण होता है अकारण वैर ना करें विवाद से दूर रहें किसी की चुगली ना करें दूसरे के खेत में चर्ती होई गव का समाचार कदापी न कहें चुगल खोर के साथ ना रहें किसी को चुबने वाली बात ना कहें सूर्य मंडल का घेरा इंद्र धनुश वान से परकट हुए आग चंदर्मा तथा सोना इन सब की और विद्वान पुरुष दूसरे का ध्यान अकरशत ना करें बहुत से मनुश्यों तथा भाई बंध्मू के साथ विरोध ना करें जो बरताव अपने लिए प्रती कूल जान पड़े उसे दूसरों के लिए भी ना करें हे दुजवरो रज सवला इस्तरी अथवा आपवित्र मनुश्य के साथ बात चीत ना करें देवता गुरू और ब्रहमन के लिये किये जाने वाले दान में रुकावट ना डालें अपनी परशंसा ना करें तथा दूसरे की निंदा का त्याग कर दें वेद निंदा और वेद निंदा का यतन पूर्वक त्याग करें हे मुनिश्वरो जो दूविज देवताओं रिशियों अथवा वेदों की निंदा करता है शास्तरों में उसके उद्धार का कोई उपाय नहीं देखा गया है जो गुरू देवता वेद अथवा उसका विस्तार करने वाले इतिहास पूरान की निंदा करता है वह मनुश्य सो करोड कल्प से अधिक काल तक रोरव नर्क में पकाया जाता है जहां इनकी निंदा होती हो वहां चुप रहें कुछ भी उत्तर ना दें कान बंद करके वहां से चला जाएं निंदा करने वाले की और दिरिष्टा पात ना करें विद्वान पुरुष दूसरों की निंदा ना करें अच्छे पुरुषों के साथ कभी विवाद ना करें पापियों के पाप की चर्चा ना करें जिन पर जूटा कलंक लगाया जाता है उन मनुष्यों के रोने से जो आशु गिरते हैं वे मिथ्या कलंक लगाने वालों के पुत्रों और पश्मों का विनाश कर ढालते हैं ब्रहमहत्या, सुरापान, चोरी और गुरुपतनी गमन आदी पापों से शुद्ध होने का उपाय व्रिद पुरुषों ने देखा है किन्तु मिथ्या कलंक लगाने वाले मनुष्य की शुद्धी का कोई उपाय नहीं देखा गिया है बिना किसी नमित के सूर्य और चंदरमा को उदै काल में ना देखे उसी परकार अस्त होते हुए जल में प्रती बिम्बित मेग से ढके हुए अकाश के मध्य में स्थित छिपे हुए तथा दरपन आदी में छाय के रूप में द्रिष्टी गोचर होते हुए भगवान सूर्य चंदरमा जी को भी ना देखे नंगी इस्तरी और नंगे पुरुष्की और भी कभी द्रिष्टी पात ना करें मल मुत्र को ना देखें मैथुन में परवत पुरुष्की और द्रिष्टी ना ढालें विद्वान पुरुष्का पवित्र अवस्था में सूर्य चंदरमा पादी ग्रहों की और ना देखें उच्छिस्ट अवस्था में या कपड़े से अपने सारे बदन को ढख कर दूसरे से बात ना करें क्रोध में भरे हुए गुरू के मुख पर दृष्टी ना डाले तेल और जल में अपनी परचाई ना देखें भोजन समाप्त हो जाने पर जूटी पंक्ती की और दृष्टी पात ना करें बंधन से खुले हुए और मतवाले हाथी की और दृष्टी ना डालें पतनी के साथ भोजन ना करें भोजन करती छीकती जंबाही लेती और अपनी मोज से आसन पर बैठी हुई भार्या की और दृष्टी पात ना करें बुद्धिमान पुरुष्ट किसी शुब या अशुब वस्तु को ना तो लांगे और ना उस पर पैर ही रखे कभी करोद के अधिन नहीं होना चाहिए राग और द्वेश का त्याग करना चाहिए तथा लोव दंभ अवग्या दोश दर्शन ज्यान निंदा इर्शया मंद शोंक और मुह आदी दोशों को छोड़ देना चाहिए किसी को पीड़ा ना दे पुत्र और शिश्य को शिक्षा के लिए ताड़ना दे नीच पुरुशों की सेवा ना करें तथा कभी तरिशना में मन ना लगाए दिन्ता को यतन पूरवक त्याग दे विद्वान पुरुश किसी वसिष्ट व्यक्ती का अनादर ना करें नक से धर्ती ना कुरे दें गव को जवरदस्ती ना बिखाएं साथ साथ यात्रा करने वाले को कहीं ठेहने या भोजन करने के समय छोड़ ना दें नगन होकर जल में परवेश ना करें अगनी को ना लांगें मस्तक पर लांगने से बचे हुए तेल को शरीर में ना लगाएं सापों और हथियारों से खिलवार ना करें अपने इंद्रियो का स्पर्ष ना करें रोमा वलियों तथा गुप्त अंगों को भी ना छुएं असिस्ट मुनुश्य के साथ यात्रा ना करें हाथ पैर वाणी लेत्र शिशर उदर तथा कान आदी को चंचल ना होने दें अपने शरीर और नक आदी से बाजे का काम नाक लें अंजली से जल ना पियें पानी पर कभी पैर या हाथ से अघात ना करें इते मार कर कभी फल या मूल ना तोडें मलेचों की भाशा ना सीखें पैर से आसन ना खीचें बुद्धिमान प्रुष अकारण नक तोड़ना ताल ठोकना धर्ती पर रेखा खीचना या अंगों को मसलना आदी व्यर् का कार्य ना करें खाद्य पदार्त को गोद में लेकर ना खाएं व्यर्थ की चेस्ता ना करें नाच गान ना करें बाजे ना बजाएं दोनों हाथ सटाकर अपना सिर ना खुजलाएं जुआ ना खेलें दोडते हुए ना चलें पानी में पेशाब या पाखाना ना करें बगन होकर सनान ना करें चलते हुए ना पड़ें दातों से नख और रुए ना काटें सोए हुए को ना जगाएं सवेरे की धूप का सेवन ना करें चिता के धूए से बच कर रहें सूने घर में ना सोएं अकारण ना थूकें भुजाओं से तैर कर नदी पार ना करें, पैर से कभी पैर ना धोएं, पैरों को आग में ना तपाएं, कासी के बरतन में पैर ना धुलाएं, देवता, भ्रहमन, गव, वायू, अगनी, राजा, सूर्य तथा चंदर्मा की और पाव ना पसारें, अशुद्ध अवस्था में शेन, यात्रा, सवाध्याय, सनान, भोजन, तथा बाहर प्रस्थान ना करें, दोनों संध्याओं, तथा मध्या के समय, शेन, शोर, करम, सनान, वंटन, भोजन, तथा यात्रा ना करें, ब्रहमन, जूठे मूँ, गव, ब्रहमन, तथा अगनी का स्पर्ष ना करें, उन्हें पैर से कभी ना छेड़े तथा देवता की प्रतिमा के भी जूठे मुह सफर्ष ना करे अशुद अवस्था में अगनी होत्र तथा देवता और रिश्यू का कीर्टन ना करे अगाद जल में ना घुसे तथा अकारण ना दोडे बाएं हाथ से जल उठाकर या पानी में मुह लगाकर ना पिये आचमन किये बिना जल में ना उतरे पानी में विर्या ना छोडे आपवित्र तथा बिना लिपी हुई भूमी रक्त तथा भिश को लांग कर ना चले रज सबला इस तरी के साथ अथवा जल में मैथुन ना करे दिवालय या शमशान भूमी में स्थित ब्रिक्ष को ना काटे जल में ना थूके फड़ी राख थीकरे बाल काटे भूसी कोईले तथा कंडों पर कभी पैर ना रखे बुद्धिमान पुरुष ना तो अगनी को लांगे और ना कभी उसे नीचे रखे अगनी की ओर पैर ना करे तथा मुह से उसे कभी ना पूके बेड पर ना चड़े आ पवित रवस्था में किसी की ओर द्रिष्टी पात ना करे आग में आग ना डाले तथा उसे पानी डाल कर ना भुझाए अपने किसी सुहर्द की मृत्यू का समाचार सव्यम दूसरों को ना सुनाए माल बेचते समय बे मोल का भाव अपना जुटा मूल्य ना बतावे विद्वान को उचित है कि वह मुख के निश्वास से और आप वित्र अवस्था में अगनी को परजवलनित ना करे पहले की हुई परतिग्या भंग ना करे पश्वों पक्षियों तथा व्यागों को परस पर ना लड़ाए जल वायू और धूप आदी के द्वारा दूसरे को कस्ट ना पहुँचाए पहले अच्छे करम करवा कर बाद में घुरु जनों को धोका ना दे सवेरे और साइकाल को रक्षा के लिए घर के दर्वाजों को बंद कर दे विद्वान ब्रहमन को भोजन करते समय खड़ा होना और बात चीत करते समय हसना उचित नहीं है अपने द्वारा स्थापित अगनी को हाथ से ना छुए तथा धेर तक जल के भीतर ना रहे अगनी को पंखे से सूप से हाथ से अथवा मूह से ना फूके विद्वान पुरुष पराई इस्तरी से वारतलाप ना करे जो यग्य कराने योग्य नहीं है उसका यग्य ना कराएं ब्रहमन कभी अकेला ना चले और समुदाय से भी दूर रहे कभी देवालें को बाएं रख कर ना जाए वस्तरों को कूटे नहीं और देव मंदिर में सो भी ना चले रोगी शुद्र तथा पतीत मुनुश्य के साथ भी यात्रा करना मना है द्विज बिना जूते के ना चले जल आदी का परवंद किये बिना यात्रा ना करे मार्ग में चीता को बाएं करके ना जाए योगी सिध्धी वरत धारी सन्यासी देवाल्य धेवता तथ यागिक प्रुषों की कभी निंदा ना करे जान बूज कर गव तथा ब्रह्मन की चायां पर पैर ना रखे ज़ाडू की धूल से बचकर रहे सनान किया हुआ वस्त्र तथा घड़े से जलकता हुआ जल इन दोनों के सपर्ष से बचना चाहिए द्विज को उचित है कि वह अभख्षय वस्तू का भख्षण और नहीं पीने यूग्य वस्तू का पान ना करे सारे बोलो भगवान शिरी नरायन चेकी जय स्वर्ग खंड अध्याई बानवे गरस्त धरम में भख्षय अभख्षय का विचार और दान धरम का वर्नन महामुनी वेद व्यास जी कहते हैं हे द्विजवरों ब्रहमन को शुद्र का अन नहीं खाना चाहिए जो ब्रहमन अपत्तिकाल के बिना ही मोह वश या स्विच्छा से शुद्र अन भख्षण करता है वह मर कर शुद्र योनी में जनम लेता है जो द्विज छे मास तक सित अन का भोजन करता है वह जीते जी ही शुद्र के समान हो जाता है और मरने पर कुट्ता होता है हे मुनिश्वरों मनुश्य बरहमन शत्रिय वेश्य अथ्वा शुद्र जिसके अन को पेट में रख कर प्राण त्याग करता है उसी की योनी में जनम लेता है नट नाचने वाला चंडाल चमार समूदाय तथा वेश्य इन छेक अन का परित्याग करना चाहिए तेली धोबी चोर शराब बेचने वाला नाचने गाने वाले लुहार तथा मरना शोच से युक्त मनुश्य का अन भी त्याग देना चाहिए कुमहार चित्रकार सूद खोर पतीत दित्यपती सवीकार करने वाली इस्तरी के पुत्र अभिशाप गरस्त सुनार रंग मंच पर खेल दिखाकर जीवन निर्वाह करने वाले व्याध वंध्या रोगी चिकित्सिक अर्थात वेद या डाक्टर व्याभी चारणी इस्तरी हकीम नास्तिक देव निंदक सोमरस का विक्रे करने वाले इस्तरी के वशीभूत रहने वाले इस्तरी के उपपती को घर में रखने वाले पुरुष परित्यक्त किरपन जूठा खाने वाले महापापी शास्तरों से जीवी का चलाने वाले भैवीद तथा रोने वाले मनुश्य का अनभित्याज्य है ब्रहम द्वेशी और पाप में रूची रखने वाले का अन तथा रोगी का अन भी नहीं खाना चाहिए संतानहीन इस्त्री कृतिघन कारीगर और नाजीर तथा परिवेता बड़े भाई को अविवाहित छोड़कर अपना विवाह करने वाले का अन भी खाने योग्य नहीं है पुनर विवाहित इस्त्री तथा दिध्धीशू पती का अर्थात जो कामवषभाई की विद्वापतनी के साथ संभोग करता है उसे दिध्धूशी पती कहते हैं बड़ी बेहन के अविवाहित होने पर भी यदि छोटी बेहन विवाह कर ले तो बड़ी बेहन दिधूशी कहलाती है उसका पती दिधूशी पती है इन सबी का अन भी त्याज्य है अब हेलना अनादर तथा रोश पूर्वक मिला हुआ अन भी नहीं खाना चाहिए गुरू का अन भी यदि संसकार रहित हो तो वह भोजन करने योग्या नहीं है क्योंकि मनुश्य का सारा पाप अन मिस्थित होता है जो जिसका अन खाता है वह उसका पाप भोजन करता है आरधिक अर्थात किसान कुल मित्र अर्थात कुर्मी गोपाल अर्थात गवाला दस नाई और आत्म समर्पन करने वाला पुरूश इनका अन भोजन करने के योग्या है कुशी लव चारण और छेतर कर्मक अर्थात खेत में काम करने वाले इनका भी अन खान योग्या है विद्वान पुरूश इन्हें थोड़ी कीमत देकर इनका अन गरहन कर सकते हैं तेल में पकाई हुई वस्तू गोरस सत्तू तिल की खली और तेल ये वस्तूएं ध्विज्जातियों द्वारा शुद्र से ग्रहन करने योग्या है भाटा, कमल नाल, कुसुंब, प्याज, लहसुन, शुक्त और गोंद का त्याग करना चाहिए शात्रक तथा यंत्र से निकाले हुए आसव आदी का भी परित्याग करना उचित है गाजर मूली, कुमहडा, गूलर और लोकी खाने से द्विज गिर जाता है रात में तेल और दही का यतन पूरवक त्याग करना चाहिए दूद के साथ मठा और नमकीन अन नहीं मिलना चाहिए जिस अन के प्रती दूशित भावना हो गई हो जो दूस्ट प्रुशों के संपर्क में आ गया हो जिसे कुत्ते ने सुंग लिया हो जिस पर चंडाल रज सवला इस्त्री अथवा पतीतों के दृष्टी पढ़ गई हो जिसे गाए ने सुंग लिया हो जिसे कवे अथवा मुर्गे ने छू लिया हो जिसमें कीडे पढ़ गए हो जो मुनुश्यों द्वारा सुंगा अथवा कोडी से छू गया हो जिसे रज सवला व्यभी चारणी अथवा रोगणी स्त्री ने दिया हो ऐसे अन्न को त्याग देना चाहिए दूसरे का वस्तर भी त्याच्य है बिना बच्छडे की गाई का उंटनी का एक खुरवाले पशू घोडी आदी का भेड का तथा हतनी का दूद पीने योग्या नहीं है यह मनू का कथन है मास भक्षन ना करें गुई जातियों के लिए मदीरा किसी को देना स्व्यम उसे पीना उसका स्पर्ष करना तथा उसकी और देखना भी मना है पाप है उससे सदा दूर ही रहना चाहिए यदि सनातन मर्यादा है इसी लिए पूरण प्रियतन करके सरवदा मध्य का त्याग करें जो द्विज मध्य पान करता है वह दिविजो चित कर्मों से भरस्ट हो जाता है उससे बात भी नहीं करनी चाहिए अतहे ब्रहमन को सदा यतन पूरवक अभक्ष एवं अपय वस्तूओं का परित्याग करना उचित है यदि प्याग ना करके उक्त निशित वस्तूओं का सेवन करता है तो वह रोरव नर्क में जाता है अब मैं परम उत्तम दान धरम का वर्नन करूँगा इसे पूर्वकाल में भगवान ब्रहमा जी ने ब्रहमवादी रिश्यों को उपदेश किया था योग्या पात्र को शर्धा पूरवक धन अरपन करना दान कहलाता है उंकार के उचारण फूरवक किया हुआ दान भोग और मोक्ष रूपी फल पर दान करने वाला होता है दान तीन परकार का बतलाया जाता है नित्य नेमितिक और काम्याद एक चोथा परकार भी है जिसे विमल नाम दिया गया है विमल दान सब परकार के दानों में पर्म उत्तम है जिसका अपने उपर कोई उपकार न हो ऐसे ब्रहमन को फल की इच्छा ना रख कर प्रती दिन जो कुछ दिया जाता है वह नित्य दान है जो पापों की शांती के लिए विद्वानों के हाथ में अरपन किया जाता है उसे स्रेष्ट पुरुषों ने नेमितिक दान बताया है वह भी उत्तम दान है जो संतान विजय एश्वर्य और सुख की प्राप्ति के उदेश्य से दिया जाता है उसे धरम का विचार करने वाले रिश्यों ने काम मेदान कहा है तधा जो भगवान की परसनता के लिए धरम युक्त चित्र से ब्रहम वेता पुरुषों को कुछ अरपन किया जाता है वह कल्यान मैदान विमल अर्थात सात्विक माना गिया है सुयूग्य पातर के मिलने पर अपनी शक्ती के अनुसार दान अवश्य करना चाहिए कुटुम्ब को भोजन और वस्तर देने के बाद जो बच रहे उसी का दान करना चाहिए अन्यधा कुटुम्ब का भरण पोशन किये बिना जो कुछ दिया जाता है वह दान दान का फल देने वाला नहीं होता वेद पाठी उलीन विनित तपस्वी वरत प्रायन एवं दृद्र को भक्ति पूर्वक दान देना चाहिए जो अगनी होतरी ब्रहमन को भक्ति पूर्वक प्रित्वी का दान करता है वह उस परमधाम को प्राप्त होता है जहां जाकर जीव कभी शोक नहीं करता जो मुनुश्य वेद वेता ब्रहमन को गन्नों से भरी हुई तथा जों और ग्यों की खेती से लहला हाती हुई भूमी दान करता है वह फिर इस संसार में जनम नहीं लेता जो द्रिद्र ब्रहमन को गउ के चमडे बारम बार भूमी भी परदान करता है वह सब पापों से मुक्त हो जाता है भूमी दान से बढ़कर इस संसार में दूसरा कोई दान नहीं है केवल अन्न दान उसी की समानता करता है और विद्यदान उस से अधिक है जो शांत पवित्र और धर्मात्मा ब्रहमन को विधी पूर्वक विद्यदान करता है वह ब्रहम लोक में परतिश्चित होता है गरस्त ब्रहमन को अन्न दान करके मनुश्य उत्तमफल को पराप्त होता है गरस्त को अन ही देना चाहिए उसे देकर मानव परमगती को प्राप्त होता है विशाख की पूर्णी मा को विधी पूर्वक उपवास करके शांत पवित्र एवं एकाग्रचित होकर काले तिलों और विशेष्ट है मधू से साथ या पाँच ब्रहमणों की पूजा करें तथा इससे धरम राज परसन हो ऐसी भाव न करें जब मन में यह भाव स्थिर हो जाता है उसी शन मनुष्य के जीवन भर के लिए हुए पापनस्ट हो जाते हैं काले मिरिग चरम पर तिल, सोना, मधू और घी रखकर जो ब्रहमण को दान देता है वह सब पापों से तर जाता है जो विशेशता है वे शाख की पूरणी मा को धरम राज के उदेशय से ब्रहमणों को घी और अन सहित जल का घड़ा दान करता है वह भै से छुटकारा पा जाता है जो सुवरण और तिल सहित जल के पात्रों से साथ या पांच ब्रहमनों को त्रिप्त करता है वह ब्रहम हत्या से छूट जाता है माग मास के क्रिशन पक्ष में द्वादशी तीथी को उपवास करे और श्वेत वस्त्र धारन करके काले तिलों से अगनी में हवन करे तत्पस्चात एकाग्रचित हो ब्रहमनों को तीलों का ही दान करे इससे ध्विज जनम भरके किये हुए सब पापों को पार कर जाता है अमा वस्या आने पर देव दिवेश्वर भगवान शिरी विश्नुजी के उदेशय से जो कुछ भी बन पड़े तपस्वी बरहमनों को दान दे और सब का शासन करने वाले इंद्रियों के स्वामी भगवान शिरी विश्नुजी परसन हो यह भाव रखें ऐसा करने से साथ जन्वों का किया हुआ पाप ततकाल नस्ट हो जाता है जो कृषन पक्ष की चतुर दर्शी तिथी को सनान करके बरहमन के मुख में अन डालकर इस परकार भगवान शंकर जी की अराधना करता है उसका पुन्हे इस संसार में जनम नहीं होता विशेशत है क्रिशन पक्ष की अस्टमी तिथी को सनान करके चरण धोने आदी के द्वारा विधी पूर्वक पूजा करने के पश्चात धार्मिक ब्रहमन को मुझ पर महादेव जी परसन हो इस उदेशे से अपने द्रव्य दान करना चाहिए ऐसा करने वाला पुरुष सब पापों से मुप्त हो परमगती को प्राप्त होता है भक्त दिवीजों को उचित है कि वे क्रिशन पक्ष की चतुर दर्शी अस्टमी तथा विशेष्ट है अमावस्य के दिन भगवान महादेव जी की पूजा करी जो एकदशी को निरा आहार रहकर द्वादशी को प्राहमन के मुख में अन दे इस परकार पुर्शोतम की आर्चना करता है वह परमपद को प्राप्त होता है यह शुकल पक्ष की द्वादशी भगवान विश्णु जी की तिथी है इस दिन भगवान जनारदन जी की परियतन पूरवक अराधना करनी चाहिए भगवान शंकर जी अथवा विश्णु जी के उदेश्य से जो कुछ भी पवित्र ब्रहमन को दान दिया जाता है उसका अक्षय फल माना गया है जो मनुश्य जिस देवता की अराधना करना चाहे उसके उदेश्य से ब्रहमन का ही यतन पूरवक पूजन करें इससे वह उस देवता को संतूस्ट कर लेता है देवता सदा ब्रहमनों के शरीर का आश्राय लेकर ही रहते हैं ब्रहमनों के ना मिलने पर वे कहीं कहीं प्रतीमा आदी में भी पूजित होते हैं प्रतीमा आदी में बहुत यतन करने पर अभिस्ट फल की प्राप्ती होती है अतह सदा विशेश तह दिविजों में ही देवताओं का पूजन करना उचित है एश्वर्य चाहने वाला मनुश्य इंद्र की पूजा करे ब्रहम तेज और ज्यान चाहने वाला मनुश्य भगवान ब्रहमा जी की अराधना करे अरोग्या की अभिलाशा रखने वाला पुरुष भगवान सूर्य की धन की काम वाला मनुष्य अगनी की तथा कर्मों की सिद्धि चाहने वाला पुरुष गणेश जी की पूजा करें जो भग चाहता हो वह चंद्रमा की बल चाहने वाला वायू की तथा संपूरन संसार बंधन से छोटने की अभिलाशा रखने वाला मनुष्य यतन कूरुवक भगवान शिरी हरी जी की अराधना करें जो योग मोक्ष तथा इश्वरिय ग्यान तीनों की इच्छा रखता हो वह यतन करके देवताओं के स्वामी महादेव जी की अर्चना करें जो महान भोग तथा विविद परकार के ज्यान चाहते हैं वे भोगी पुरुष शिरी भूत नाथ महेश्वर तथा भगवान शिरी विश्नु जी की भी पूजा करते हैं जल देने वाले मुनुश्य की तृप्ती होती है अतह जल दान महत्व अधिक है तेल दान करने वाले को अनुकूल संतान और दीप देने वाले को उत्तम नेतर की प्राप्ती होती है भूमी दान करने वालों को सब कुछ सुलब होता है सुवरण दाता को दिर्ग आयू प्राप्त होती है ग्रह दान करने वाले को स्रेष्ट भवन और चांदी दान करने वाले को उत्तम रूप मिलता है वस्त्र दान करने वाला चंद्रमा के लोक में जाता है अश्व दान करने वाले को उत्तम सवारी मिलती है अन दाता को अभिस्ट संपत्ती और गव दान करने वाले को भगवान सूरे लोक की प्राप्ती होती है सवारी और शैया दान करने वाले पुरुष को पतनी बिलती है अभय दान करने वाले को एश्वर्य प्राप्त होता है धन्य दाता को सनातन सुख और भ्रहम अर्थात वेद दान करने वाले को शाश्वत भ्रहम लोक की प्राप्ती होती है जो वेद विद्या विस्ट्य ब्रहमनों को अपनी शक्ति के अनुसार अनाज देता है वह मृत्यू के पस्चात स्वर्ग का सुख भोगता है गउओं को अन देने से मनुश्य सब पापों से छुटकारा पा जाता है इंधन दान करता है जो रोगी के रोगों को शांत करने के लिए उसे औशद तेल और अहार परदान करता है वह रोगहीन सुखी और दीरगाई होता है जो छत्र और जूतेदान करता है वह नरकों के अंतरगत असी पत्रवन छूरे की धार से युक्त मार्ग तथा तीखे तप से बच जाता है संसार में जो जो वस्तू अत्यंत प्रियमानी गई है तथा जो मनुश्यों के घर में आपेख्षित है उसी को यदि आक्षे बनाने की इच्छा हो तो गुणवान ब्रहमन को उसका दान करना चाहिए अयन परिवर्तन के दिन विश्णूव अर्थात तुला और मेग की संक्रान्ती को जबकी दिन और रात बरावर होते हैं विश्णूव कहते हैं यह योग आने पर चंदर्मा और भगवान सूरे के ग्रहन में तथा सक्रान्ती आदी के अवसरों पर दिया हुआ दान अक्षे होता है प्रियाग आदी तीर्थों पुन्य मंदिरों नदियों तथा बनों में भी दान करके मनुश्य अक्षे फल का भागी होता है प्राणियों के लिए इस संसार में दान धरम से बढ़कर दूसरा कोई धरम नहीं है इसलिए दुविजातियों को चाहिए कि वे शोत्रिय ब्रहमन को अवश्य दान दें एश्वरय की इच्छा रखने वाले कुरुष स्वर्ग की प्राप्ति के लिए तथा मुमुक्षु प्रुष पापों की शांती के लिए प्रते दिन ब्रहमनों को दान देते रहें जो पापात्मा मानव गव ब्रहमन अगनी और देवता के लिए दी जाने वाली वस्तु को मोहवश रोक लेता है उसे पशु पक्षियों की योनी में जाना पड़ता है जो दरव्य का उपारजन करके ब्रहमनों और देवताओं का पूजन नहीं करता उसका सर्व सवचिन कर राजा उसे राज्य से बाहर निकाल दे जो अकाल के समय ब्रहमनों के मरते रहने पर भी अनादी का दान नहीं करता वह ब्रहमन निंदित है ऐसे ब्रहमन से दान नहीं लेना चाहिए तथा उसके साथ निवास भी नहीं करना चाहिए राजा को उचित है वह उसके शरीर में कोई चिन्ह अंकित करके उसे अपने राज्ये से बाहर कर दे हे द्विजुत्तमगन जो प्रह्मन सवाध धायशील विद्वान जितेंद्रिय तथा सत्य और सैयम से युप्त है उन्हें दान करना चाहिए जो समान पूर्वक देता और समान पूर्वक गरहन करता है वे दोनों स्वर्ग में जाते हैं इसके वीपरित आचरन करने पर उन्हें नर्थ में गिरना पड़ता है यदि अविद्वान प्रहमन चांदी सोना गव घोडा पृत्वी और तिल आदी का दान ग्रहन करे तो सूखे इंधन की भाती भसम हो जाता है स्रेष्ट ब्रहमन को उचित है कि वह उत्तम ब्रहमनों से धन लेने की इच्छा रखे शत्रिया और वेश्यों से भी वह धन ले सकता है किन्तू शुद्र से तो वह किसी परकार धन ना ले अपनी जीवी का व्रितिका को कम करने की ही इच्छा रखे धन भढ़ाने की चेश्टा ना करे धन के लोब में फसा हुआ ब्रहमन ब्रहम तब से ही भरस्त को जाता है संपूरण वेदों को पढ़कर और सब परकार के यग्यों के पुन्य पाकर भी ब्रहमन उस गती को नहीं पा सकता जिसे वह संतोष से पाल लेता है दान लेने की रूची ना रखे जीवन दिर्वाह के लिए जितना आवश्यक है उससे अधिक धन ग्रहन करने वाला ब्रहमन अधोगती को प्राप्त होता है जो संतोष नहीं धारन करता वह स्वर्ग लोक को पाने का अधिकारी नहीं है वह लोबवश पराणियों को उधिगन करता है चोर की जैसी स्तिती है वैसी ही उसकी भी है गुरु जनों और भ्रत्य जनों के उध्धार की इच्छा रखने वाला प्रोश देवताओं और आतितियों का तरपन करने के लिए सब और से प्रति ग्रह ले किन्तु उसे अपनी त्रिप्ति का साधन ना बनाए सवयम उसका उप्भोग ना करे इस परकार घरस्त प्रोश मन को वश में करके देवताओं और आतितियों का पूजन करता हुआ जितेंद्रिय भाव से दहे जो वह परमपद को प्राप्त होता है तद नंतर घरस्त प्रोश को उचित है कि पतनी को पुत्रों के हवाले कर दे और स्वयम बन में जाकर तत्तव का घ्यान पराप्त करके सदा इकागर चित हो उदासिन भाव से अकेला विचरे हे द्विजवरो यह ग्रस्तों का धरम है जिसका मैले आप लोगों से वर्णन किया है इसे जानकर नियम पूर्वक आचरण में लाएं और दूसरे द्विजों से भी इसका अनुस्ठान कराएं जो इस परकार ग्रस्त धरम के द्वारा निरंतर एक अनादी देव इश्वर क पूजन करता है वह संपूरण बुत योनियों का अतिक्रमन करके परमातमा जी को प्राप्त होता है फिर संसार में जनम नहीं लेता सारे बोलो भगवान शिरी नराण जी की जै स्वर्ग खंड अध्याई तिरान में वानप्रस्त आश्रम के धरम का वर्णन महामुनी व्यास जी कहते हैं हे दिजवरों इस परकार आयू के दो भाग वतीत होने तक ग्रस्त आश्रम में रहकर पतनी तथा अगनी सहित बानप्रस्त आश्रम में परवेश करें अथ्वा पतनी का भार पुत्रों पर रखकर या पुत्र के पुत्र को देख लेने के पस्चात जरा ज्रिन कलेवर को लेकर बन के लिए प्रस्तान करें उत्राइन का स्रेष्ट काल आने पर शुकल पक्ष के पूर्वा भाग में बन में जाएं और वहां नियमों का पालन करते हुए एकागर चित हो कर तपस्या करें प्रते दिन फल मूल का पवित्र आहार ग्रहन करें जैसा अपना आहार हो उसी से देवताओं और पित्रों का पूजन किया करें नित्य प्रते अतिति सत्कार करता रहे सनान करके देवताओं की पूजा करें घर से लाकर एकागर चित हो आठ ग्रास भोजन करें सदा जटा धारण किये रहे नख और रुएं ना काटे सर्वता स्वाध्याई किया करे अन्य समय में मोन रहे अगनी होत्र करता रहे तथा अपने आप उत्पन हुए भाती भाती के पदार्थों और शाक या मूल फल के द्वारा पंच महा यग्यों का अनुस्ठान करे सदा फटा पुराना वस्तर पहने तीनों समय सनान करे पवित्रता से रहे प्रती ग्रह ना लेकर संपूरण प्राणियों पर दिया करता रहे द्विज को चाहिए कि वह नियम पूर्वक दर्ष एवं पुरान मास नामक्यक्यों का अनुस्ठान करे रित्विस्टी आग्रियन तथा चातुरय मास व्रतों का भी आचरण करे करमशह उत्राइन और दच्छिनाइन यग्य करे बसंत और शरद रित्यों में उत्पन हुए पवित्र पदार्थों का स्वियम लाकर उनके द्वारा प्रोडाश और चारू बनाई और विधी पूर्वक प्रिथिक प्रिथिक देवताओं को अर्पन करे परमपवित्र जंगली अन द्वारा निर्मित हविश्य का देवताओं के निमित हवन करके स्वियम भी यग्य शेश अन का भोजन करे मद्य मास का त्याग करे जमीन पर उगा हुआ त्रिन गास तथा बहेडे के फल ना खाए हल से जोते हुए खेत का अन किसी के देने पर भी ना खाए कस्ट में पढ़ने पर भी ग्रामण फूलों और फलों का उपभोग ना करे शिरोत विधी के अनुसार सदा अगनी देव की उपासना अगनी होत्र करता रहे किसी भी पराणी से द्रोह ना करे निर्दवंद और निर्भाई रहे रात में कुछ भी ना खाए उस समय केवल परमपिता परमातमा जी के दिहान में सलगन रहे किंद्रियों को वश में करके क्रोध को काबू में रखे तत्तव ग्यान का चिंतन करे सदा भहम चर्य का पालन करता रहे अपनी पत्नी से भी संसर्ग ना करे जो पत्नी के साथ बन में जाकर कामना पूर्वक में थुन करता है उसका बन प्रास्ट वरत नस्ट हो जाता है तथा वह द्विज प्रियास्चित का भागी होता है वहां उससे जो बच्चा पैदा होता है वह द्विजातियों के स्पर्ष करने योग्य नहीं रहता उस बालक का वेदा ध्धन में अधिकार नहीं होता यही बात उसके वंच में होने वाले अन्य लोगों के लिए भी लागू होती है बान प्रस्ती को सदा भूमी पर शेयन करना और गायतरी के जप में तत पर रहना चाहिए वह सब भूतों की रक्षा में तत पर रहे तथा सत पुरुशों को सदा अन्न का भाग देता रहे उसे निंदा मिथ्या अपवाद अधिक निंद्रा और आलस्य का परित्याग करना चाहिए वह एक मातर अगनी का सेवन करे कोई घर बना कर ना रहे भूमी पर जल छिड़क कर बैठे जितेंद्रिया होकर मृगों के साथ विचरे और उन्ही के साथ निवास करे इकागरचित होकर पत्थर या कंकड पर सो रहे वानप्रस्त आश्रम के नियमों में स्थित होकर केवल फूल फल और मूल के द्वारा सदा जीवन निर्वाह करे वह भी तोड कर नहीं जो संभवत है पक कर अपने आप जड़ गई हो उन्ही का उपभोग करे पृत्वी पर लोटता रहे अथवा पंजों के बल पर दिन भर खड़ा रहे कभी धहर्य का त्याग ना करे गर्मी में पंच अगनी का सेवन करे वर्षा के समय खुले मेदान में रहे हे मंत रितु में भीगा वस्त्र पहने रहे इस परकार करम्शह अपनी तपस्या को बढ़ाता रहे तीनों समय सनान करके देवताओं और पित्रों का तरपन करे एक पैर से खड़ा रहे अथवा सदा सूरे की किरणों का पान करे पंच अगनी के धूम गर्मी अथवा सोम रस का पान करे शुकल पक्ष में जल और क्रिशन पक्ष में गोवर का पान करे अथवा सूखे पत्ते चवा कर रहे अथवा और किसी कलेश में वृती में सदा जीवन निर्वाह करे योगा अभ्यास में तत्पर रहे प्रते दिन रुद्रांस दिहाई का पाठ किया करे अथरव वेद का अध्यन और वेदांत का अभ्यास करे अलस्य छोड़ कर सदा यम नियमों का सेवन करे काला म्रिग चरम और उत्रिय वस्तर धारन करे शुएत यग्यों पवीत पहने अगनियों को अपने आत्मा में अरोपित करके ध्यान प्रायन हो जाए अथवा अगनी और ग्रह से रहित हो मुनी भाव से रहते हुए मोक्ष प्रायन हो जाए जात्रा के समय तपस्वी ब्रहमनों से ही भीक्षा ग्रहन करे अथवा बन में निवास करने वाले अन्य ग्रस्त दिवीजों से भी वह भीक्षा ले सकता ह। यह भी संभव ना हो तो वह गाव से ही आठ ग्रास लाकर भोजन करे और सदा बन में ही रहे दोनों में हाथ में अथवा टुकडे में लेकर खाए आतम ज्यान के लिए नाना परकार के उपनिशीदों का अभ्यास करे किसी विशेश मंत्र गायत्री मंत्र तथा रुद्रांष्ट दिहाई का जब करता रहे अथवा वह महा प्रस्थान आमरण यात्रा अरंभ करके निरंतर उपवास करे अथवा ब्रहम आरपन विधी से सारे बोलो भगवान शिरी नरायन जी की जै स्वर्ग खंड अध्याय चुरान में सन्यास आश्रम के धरम का वर्नन महामुनी व्यास जी कहते हैं इस परकार आयू के तीसरे भाग को वानप्रस्त आश्रम में वैतीत करके करमश है चतुर्त भाग को सन्यास के द्वारा बिता उस समय द्विज को उचित है कि वह अगनियों को अपने में स्थापित करके परिवार्जक सन्यासी हो जाए और योगा भ्यास में तत पर शांत तथा ब्रह्म विद्या प्रायन रहे जब मन में सब वस्तूओं की ओर से वेराग्या हो जाए उस समय सन्यास लेने की इच्छा करे इसके वीप्रित आचरन करने पर वह गिर जाता है राजा पत्य तथा अगनिय इस्टी का अनुस्थान करके मन की वासना धुल जाने पर जितेंद्रिय भाव से ब्रह्म आश्रम सन्यास में परवेश करे सन्यासी तीन परकार के बताए गए है कोई तो ज्ञान सन्यासी होते है कुछ वेद सन्यासी होते है तथा कुछ दूसरे करम सन्यासी होते है जो सब और से मुप्द, निर्दुवंद और निर्भय होकर आतमा में ही स्थित रहता है उसे ज्ञान सन्यासी कहा जाता है जो कामना और परिग्रह का त्याग करके मुप्ती की इच्छा से जितेंद्रिय होकर सदा वेद का ही अभ्यास करता रहता है वह है वेद सन्यासी कहलाता है जो द्विज अगनी को अपने में लीन करके सुवयम ब्रह्मा में समर्पित हो जाता है उसे महायग्य परायन करम सन्यासी जानना चाहिए इन तीनों में ग्यानी सबसे स्रेष्ट माना गया है उस विद्वान के लिए कोई करतव्य या आश्रम चिन आवश्यक नहीं रहता सन्यासी को ममता और भै से रहित शान्त एवं निर्द्वन्द होना चाहिए वे पत्ता खाकर रहे पुराना कोपिन पहने अथवा नंगा रहे उसे ज्ञान प्रायन होना चाहिए वह ब्रहमचरय का पालन करते हुए अहार को जीते और भोजन के लिए बस्ती से अन मांग लाया करे वह अध्यात्म तत्तव के चिंतन में अनुरक्त हो सब और से निर्पेक्ष रहे और भोग्य वस्त्यों का परित्याग कर दे केवल आत्मा को ही सहाइक बना कर आतम सुख के लिए इस संसार में विचरता रहे जीवन या मृत्यू किसी का अभीनंदन ना करे जैसे सेवक स्वामी के आदेश की परतिक्षा करता रहता है उसी परकार सन्यासी काल की ही परतिक्षा करे उसे कभी अध्यन परवचन अथवा श्रवन नहीं करना चाहिए इस परकार ज्यान प्रायन योगी ब्रह्म भाव का अधिकारी होता है विद्वान सन्यासी एक वस्तर धारन करे अत्वा केवल कोपिन धारन किये रहे सिर मूंडाए रहे या बाल बढ़ाए रखे त्री दंड धारन करे किसी वस्तू का संगरह न करे गेरुए रंग का वस्तर पहने और सदा ध्यान योग में तत्पर रहे गाम के समीप किसी ब्रिक्ष के नीचे अथवा दिवाल्य में रहे शत्रू और मित्र में तथा मान और अपमान में समान भाव रखे सदा भिक्षा से ही जीवन निर्वह करे कभी एक स्थान के अन् वश या और किसी कारण से एक जगह का अन खाने लगता है धर्म शास्त्रों में उसके उद्धारक का कोई उपाई नहीं देखा गया है सन्यासी का चित राग द्वेश से रहित होना चाहिए उसे मिट्टी के ढेले पत्थर और सुवरण को एक सा समझना चाहिए तथा प्रा सन्यासी भली भाती देख भाल कर आगे पैर रखे वस्तर से चान कर जल पिये सत्य से पवित्र हुए वानी बोले तथा मन से जो पवित्र जान पड़े उसी का आचरण करे सन्यासी को उचित है कि वह वर्षा काल के सिवा और किसी समय एक स्थान पर निवास ना करे सनान करके सोचा चार से संपन रहे सदा हाथ में कमंडलू लिये रहे ब्रहम चरय पालन में सलगन होकर सदा बन में ही निवास करे मोक्ष संबंदी शास्तरों के विचार में ततपर रहे ब्रहम सुत्र का ज्यान रखे और जितेंद्रिय भाव से रहे सन्यासी यदि दंभ एवं अहंकार से मुक्त निंदा और चुगली से रहित तधा आतम ज्यान के अनुकूल गुणों से युक्त हो तो वह मोक्ष प्राप्त कर लेता है यदि विधी पूर्वक सनान और आजमन करके पवित्र हो देवाल्य आदी में परणव नामक सनातन देवता का निरंतर जप करता रहे वह यग्यो पवीत धारी एवं शांत चित होकर हाथ में कुश धारन करके धुला हुआ गेरुआ वस्तर पहने सारे शरीर में भसम रमाए विधांत प्रतिपादित अधियग्य अधिदेविक तथा अध्यात्मिक ब्रह्म का एकाग्र भाव से चिंतन करे जो सदा वेद का ही अभ्यास करता है वह परम गती को प्राप्त होता है अहिंसा सत्य चोरी का अभाव ब्रह्म चर्य उत्तम तप शमा दिया और संतोश ये सन्यासी के विशेश व्रत है वह प्रती दिन सवा ध्याय तथा दोनों संधियाओं के समय गात्री का जब करे एकांत में बैठकर निरंतर परम पिता परमेश्वर जी का धिहान करता रहे सदा एक स्थान के अन्न का त्याग करे साथ ही काम करोध तथा संग्रह को भी त्याग दे वह एक या दो वस्तर पहन कर शिखा और यग्यो पवीत धारन किये हाथ में कमंडलू लिये रहे इस परकार प्रिदंड धारन करने वाला विद्वान सन्यासी परमपद को प्राप्त होता है सारे बोलो भगवान शिरी नरायन जी की जै स्वर्ग खंड अध्याय पिच्चानवे सन्यासी के नियम महामुनी व्यास जी कहते हैं हे द्विजवरो इस परकार आश्रम में निस्था रखने वाले तथा नियमित जीवन विताने वाले सन्यासीयों के लिए फल मूल अथवा भिच्चा से जीवन निर्वाह की बात कही गई उसे एक ही समय भिच्चा मांगनी चाहिए अधिक भिच्चा के संग्रह में आसक्त नहीं होना चाहिए क्योंकि भिच्चा में आसक्त होने वाला सन्यासी विश्यों में भी आसक्त हो जाता है साथ घरों तक भिक्षा के लिए जाए यदि उन में ना मिले तो फिर ना मागे भिक्षू को चाहिए कि वह एक बार भिक्षा का नाम लेकर चुप हो जाए और नीचे मुह किये एक द्वार पर उतनी ही देर तक खड़ा रहे जितनी देर में एक गाए दुही जाती है भिक्षा मिल जाने पर हाथ पैर धोकर विधी पूर्वक आजमन करे और पवित्र हो मोन भाव से भोजन करे पहले वह अन भवान सूर्या को दिखा ले फिर पूर्वा विमुक हो पांच बार प्राण अगनी होत्र करके अथात प्रणयाए स्वाहा अपानाए स्वाहा समानाए स्वाहा व्यानाए स्वाहा उदानाए स्वाहा इन मंत्रों से पांच ग्रास अन मुह में डाल कर इकाग्र चित हो आठ ग्रास अन भोजन करे भोजन के पस्चात आजमन करके भगवान भ्रम्मा जी एवं परमेश्वर जी का ध्यान करे तुम्भी लकडी मिट्टी तथा मांस इनी चारों के बने हुए पात्र सन्यासी के उपयोग में आते हैं ऐसा प्रजापती मनुजी का कथन है रात के पहले पहर में मध्यरात्री में तथा रात के पिछले पहर में विश्व की उत्पत्ती के कारण एवं विश्व नाम से परसिद्द इश्वर जी को अपने हिर्द्य कमल में स्थापित करके ध्यान संबंदी विशेश शलोकों एवं मंत्रों के द्वारा उनका इस परकार चिंतन करे परंपिता प्रमेश्वर जी संपूरण भूतों के आत्मा अज्ञान मैं अंधकार से परे विराजमान सब के अधार अव्यक्त सवरूप अनंद मैं जोती मैं अविनाशी प्राकर्ती और प्रुश से अतीत अकाश की भाती नि सीमा सब का शासन करने वाले तधा भ्रम रूप हैं तदनंतर प्रणव जब के पस्चात आत्मा को अकाश सब रूप परमात्मा जी में लीन करके उनका इस परकार ध्यान करें परमात्मन देव सब के इश्वर फिर्द्यकाश के बीच विराजमान समस्त भावों की उत्पत् आनन्द के एक मात्र अधार तथा पुरान पुरुष शिरी विश्णुजी हैं इस परकार ध्यान करने वाला पुरुष भवबंधन से मुक्त हो जाता है जो समस्त प्राणियों का जीवन है जहां जगत का लई होता है तथा मुमुक्षु पुरुष जिसे ब्रहम का सूशम अनन्द समस्ते है उस परम्व्यों के भीतर केवल अधित्य ज्यान सब रूप ब्रहम स्थित है जो अनन्द सत्य एवं इश्वर रूप है इस परकार ध्यान करके मौन हो जाएं यह सन्यासियों के लिए गोपनिय से भी अत्यंत गोपनिय ज्यान का वर्नन किया गया जो सदा इस ज्ञान में स्थित रहता है वह इसके द्वारा इश्वरिय योग का अनुभव करता है इसलिए सन्यासी को उचित है कि वह सदा ज्ञान के अभ्यास में ततपर हो और आत्म विद्या प्रायन होकर ब्रह्म का चिंतन करे जिससे भव वंधन से छुटकारा मिले पहले आत्मा को सब अर्थात दृष्य पदार्थों से प्रिथिक केवल अधित्य अनंद मैं अक्षर अविनाशी एवं ज्ञान सवरूप जान ले इसके बाद उसका ध्यान करे जिन से सम्पूरण भूतों की उत्पत्ती होती है जिनहें जानकर मनुश्य उन्हें इस संसार में जनम नहीं लेता वे परमपिता परमातमाजी इसलिए ईश्वर कहलाते हैं कि वे सबसे परेस्थित हैं सब के उपर अध्यक्ष रूप से विरा माजमान हैं उन्हीं के भीतर उस शास्वत कल्यान मई अविनाशी ब्रह्म का घ्यान होता है जो इस द्रिश्य जगत के रूप में परत्यक्ष और सबुरूपसे प्रोक्ष हैं वेही परमेश्वर देव हैं सन्यासिओं के जो ब्रत बताई गए हैं वैसे ही उनके भी व्रत हैं उन व्रतों में से एक एक का उलंगन करने पर भी प्रियास्चित करना पड़ता है सन्यासी यदि कामना पूर्वक इस्तरी के पास चला जाए तो एकागर चित होकर प्रियास चित करें उसे पवित्र होकर परणयाम पूरवक संतपन वृत करना चाहिए संतापन के बाद चित को एकागर करके शोच संतोष आदी नियमों का पालन करते हुए वह कृच्छन व्रत का अनुस्थान करें तदनंतर आश्रम में आकर पुन है आलस्य रहित हो भिक्षु रूप से विचरता रहे असत्य का प्रियोग कभी नहीं करना चाहिए क्योंकि यह जूट का परसंग बड़ा भ्यंकर होता है धरम की अभिलाशा रखने वाला सन्यासी यदि जूट बोल दे तो उसे उसके प्रयास्चित के लिए एक रात उपवास और सो प्रण्याम करने चाहिए बहुत बड़ी अपत्ती में पढ़ने पर भी सन्यासी को किसी दूसरे के यहां से चोरी नहीं करनी चाहिए समरितियों का कथन है कि चोरी से बढ़कर दूसरा कोई अधरम नहीं है हिंसा त्रिशना और याचना ये आतम ग्यान का नाश करने वाली है जिसे धन कहते हैं वह मुनुश्यों का ब्रहम प्राण ही है जो जिसके धन का अपहरन करता है वह मानों उसके प्राण ही हर लेता है ऐसा करके दूस्त आतमा पुरुष अचार भरस्त हो अपने व्रत से गिर जाता है यदि सन्यासी अकस्मात किसी जीव की हिंसा कर बैठे तो कर्चन अती कर्चन अथवा चंदरायन व्रत का अनुस्थान करे यदि भिक्षू का उसकी अपनी इंद्रियों की दुरवलता के कारण किसी इस्तरी को देखकर विर्यापात हो जाए तो उसे सोलह प्रण्याम करने चाहिए हे विद्वानों दिन में विर्यापात होने पर वह तीन रात का व्रत और सो प्राण्याम करे यदि वह एक स्थान का अन मधू नवीन शराध का अन तथा खाली नमक खाले तो उसकी शुद्धी के लिए प्रजापत्य व्रत बताया गया है सदा ध्यान में स्थित रहने वाले प्रूश के सारे पातक नस्ट हो जाते हैं इसलिए महेश्वर का चिंतन करते हुए सदा उन्ही के ध्यान में स्लग्न रहना चाहिए जो परम जियोती सब रूप भरम सब का आशरे अक्षर अव्याय अंतरात्मा तथा पार भरम है उन्ही को भगवान महेश्वर समझना चाहिए ये महादेवजी केवल परमशिव रूप है ये ही अक्षर अदेत एवं सनातन परमपद है वे देव सब परकाश सब रूप है ज्यान उनकी संग्या है वे ही आतम योग रूप तत्तव है उनमें सबकी महिमा परतिस्था होती है इसी लिए उन्हें महादेव कहा गया है जो महादेवजी के सिवा दूसरे किसी देवता को नहीं देखता अपने आतम सब रूप उन महादेवजी का ही अनुसरण करता है वह परमपद को प्राप्त होता है जो अपने को उन वियर्थ हो जाता है एक मात्र पार ब्रह्म ही जाने योग्य अविनाशी तत्व है वेही देवाधी देव महादेव जी है इस बात को जान लेने पर मनुश्य कभी बंधन में नहीं पड़ता इसलिए सन्यासी अपने मन को वश में करके नियम पूर्वक साधन में लगा रहे त हे ब्रह्मणों इस परकार मेंने आप लोगों से सन्यासीयों के कल्यान में आश्रम धरम का वर्नन किया इसे भगवान ब्रह्मा जी ने पूर्वकाल में उपदेश किया था सन्यास धरम से संबंद रखने वाला यह परम उत्तम कल्यान में ज्यान साक्षात स्व्यम्भू भ्रह्मा जी का बताया हुआ है अतहे पुत्र शिश्य तथा योगियों के सिवा दूसरे किसी को इसका उपदेश नहीं करना चाहिए हे दूजवरो इस परकार मैंने सन्यासियों के नियमों का विधान बताया है यह दूवेश्वर भ्रह्मा जी के संतोष का एक मात्र साधन है जो मन लगा कर प्रती दिन इन नियमों का पालन करते हैं उनका जनम अथवा मरण नहीं होता सारे बोलो भगवान शिरी नरायन जी की जय स्वर्ग खंड अध्याई 96 भगवान भक्ती की परशंसा इस्तरी संग की निन्दा भजन की महिमा ब्रहमन पुरान और माता गंगा जी की महत्ता जनम आदी के दुख तथा हरी भजन की अवश्यक्ता सूत जी कहते हैं हे ब्रहमनों पूर्व काल में अमित तेजस्वी व्यास जी ने इस परकार आच्रम धरम का वर्नन किया था इतना उपदेश करने के पस्चात उन सत्यवती नंदन भगवान व्यास जी ने समस्त मुनियों को भली भाती अश्वासन दिया और जैसे आए थे वैसे ही वे चले गए वहीं यह वर्न आश्रम धरम की विधी है जिसका मैंने आप लोगों से वर्नन किया है इस परकार वर्न धरम तथा आश्रम धरम का पालन करके ही मनुश्य भगवान विश्णु जी का प्रिया होता है अन्यथा नहीं हे दिजवरों अब इस विश्य में मैं आप लोगों को रहस्य की बात बताता हूँ सुनिए यहां वर्न और आश्रम से संबंद रखने वाले जो धरम बताई गए हैं वे सब हरी भक्ती की एक कला के अंच के अंच की भी समानता नहीं कर सकते कली युग में मनुश्यों के लिए इस मृत्ति लोक में एक मात्र हरी भक्ती ही साध्य है जो कली युग में भगवान नरायन जी का पूजन करता है वह धरंग के फल का भागी होता है अनेको नामों द्वारा जिन्हें पुकारा जाता है तथा जो इंद्रियों के नियता है उन परम शांत सनातन भगवान दामोदर को हिर्दय में स्थापित करके मनुश्य तीनों लोकों पर विजय पा जाता है जो द्विज हरी भक्ती रूपी अमरित का पान कर लेता है वह कल यूग का काल रूपी साप के डसने से फैले हुए पाप रूपी भ्यंकर विश्य से आत्म रक्षा करने के योग्य हो जाता है यदि मनुश्यों ने शिरी हरी जी के नाम का आश्रे ग्रहन कर लिया तो उन्हें अन्य मंतरों के जब की क्या अवश्यक्ता है जो अपने मस्तक पर शिरी विश्यु जी का चरणों दक धारण करता है उसे सनान से क्या लेना है जिसने अपने हिर्दय में शिरी हरी जी के चरण कमलों को स्थापित कर लिया है उसको यग्य से क्या प्रियोजन है जिन्होंने सभा में भगवान जी की लिलाओं का वर्नन किया है उन्हें दान की क्या अवश्यक्ता है जो शिरी हरी जी के गुणों का शिरवन करके बारंबार हर्शित होता है भगवान शिरी क्रिशन जी में चित लगाई रखने वाले उस भक्त पुरुष को वही गती प्राप्त होती है जो समाधी में आनंद का अनुभव करने वाले योगी को मिलती है पाखंडी और पाप सक्त पुरुष उस अनंद में बिघन डालने वाले बताई गए हैं नारिया तथा उनका अधिक संग करने वाले पुरुष भी हरी भक्त में बांदा पहुचाने वाले हैं इस्तरिया नेत्रों के कटाक्ष से जो संकेत करती हैं उसका उलंगन करना देवताओं के लिए भी कठिन होता है जिसने उस पर विजय पाली है वही संसार में भगवान जी का भक्त कहलाता है मूनी भी इस लोक में नारी के चरित्र पर लुभा कर्मत वाले हो उठते हैं ये ब्रहमनों जो लोग नारी की भक्ती का आश्रे लेते हैं उन्हें भगवान जी की भक्ती कैसे प्राप्त हो सकती है हे द्विजों बहुत सी राक्षसियां कमनी का बेश धारण करके इस संसार में विचरती रहती हैं वे सदा मुनुष्यों की बुद्धी एवं विवेक को अपना ग्रास बनाया करती है हे विप्रगण जब तक किसी सुंद्री इस्तरी के चंचल नेतरों का कटाक्ष जो संपूरण धर्मों का लोब करने वाला है मनुष्य के उपर नहीं पड़ता तभी तक उसकी विद्या कुछ करने में समर्थ होती है तभी तक उसे ज्ञान बना रहता है तभी तक सब शास्तरों को धारण करने वाली उसकी मेधा शक्ती निर्मल बनी रहती है तभी तक जब तप और तीर्थ सेवा बन पड़ती है तभी तक गुरू की सेवा संभव है और तभी तक इस संसार सागर से पार होने के साधन में मनुश्य का मन लगता है इतना ही नहीं बोध विवेक सतसंग की रूची तथा पुरानिक बातों को सुनने की लालसा भी तभी तक रहती है जो भगवान चरण बिंदों के मकरंदा का लेश मात्र भी पाकर अनंद मैं हो जाते हैं उनके उपर नारियों के चंचल कटाक्ष पात का परभाव नहीं खे द्विजों जिन्हों ने परतेक जनम में भगवान शीरी परिशी केस जी का सेवन किया है ब्रहम्णों को दान दिया है तथा अगनी में आवन किया है उन्हीं को उन उन विष्यों की ओर से विराग्य होता है इस तरियों में सोंद्रय नाम की वस्तु ही क्या है पीव मुत्र विस्टा रक्त तुचा मैदा हट्डी और मज्जा इन सब से युक्त जो ढाचा है उसी का नाम है शरीर भला इसमें सोंद्रय कहां से आया उप्युक्त वस्तुओं को प्रिथिक प्रिथिक करके यदि छू लिया जाए तो सनान करके ही मनुश्य शुद्ध होता है किन्तु हे भ्रामनो इन सभी वस्तुओं से युक्त जो अपवित्र शरीर है वह लोगों को सुंदर दिखाई देता है अहो यह मनुश्यों की अत्यंत दुर्दशा है जो दुर्वाग्य वस्त घटित हुई है पुरुष उभरे हुए कूचों से युक्त शरीर में इस्तुरी बुद्धी करके प्रवत होता है किन्तु कौन इस्तुरी है और कौन पुरुष विचार करने पर कुछ भी लिए साधु पुरुष को सब परकार से इस्तुरी के संग का परित्याग करना चाहिए भला इस्तुरी का आश्रय लेकर कौन पुरुष इस पृत्वी पर सिद्धी पा सका है कामनी और उसका संग करने वाले पुरुष का संग भी त्याग देना चाहिए उनके संग से अनवश इस्त्रियों पर लुभाई रहते हैं उन्हें देव ने ठग लिया है नारी की योनी साक्षात नर्क का कुंड है कामी पुरुशों को उसमें पकना पड़ता है क्योंकि जिस भूमी से उसका अभी भार्व हुआ है वही वह फिर रमन करता है अहो जहां से मल जनित मुत्र और रज बहता है वही मनुश्य रमन करता है उससे बढ़कर आपवित्र कोन होगा वहां अत्यंत कस्ट है फिर भी मनुश्य उसमें परवत होता है हे अहो यह देव की कैसी विडंबना है उस आपवित्र योनी में बारं बार रमन करना यह मनुश्यों की कितनी निरलज्जता है अतहे बुद्धिमान पुरुष को इस्तरी परसंग से होने वाले बहुत तेरे दोशों पर विचार करना चाहिए मैथुन से बलकी हानी होती है और उस से उसको अत्यंत निद्रा अर्थात आलत से आने लगती है फिर नीद से वे सुद्ध रहने वाले मनुश्य की आयू कम हो जाती है इसलिए बुद्धिमान पुरुष को उचित है कि वह नारी को अपनी मृत्यू के समान समझे और मन को प गोविंद जी के चरणों की सेवा इही लोक और परलोक में भी सुख देने वाली है उसे छोड़ कर कोन महामूरत पुरुष इस्त्री के चरणों का सेवन करेगा भगवान जनार्दन जी के चरणों की सेवा बोक्ष परदान करने वाली है तथा इस्त्रियों की योनी का सेव योनी के ही संकट में दालने वाला है योनी सेवी पुरुष को बार-बार योनी में ही गिरना पड़ता है यंत्र में कसे जाने वाले को जैसा कस्ट होता है वैसी ही यातना उसे भी भोगने पड़ती है प्रंतु फिर भी वह योनी की ही अभिलाशा करता है यह पुरुष की कैसी बिडम बना है इसे जानना चाहिए मैं अपने भुजाएं उपर उठा कर कहता हूँ मेरी उत्तम बात सुनो शिरी गोविंद जी में मन लगाओ यातना देने वाली योनी में नहीं जो इस्तरी की आसकती छोड़कर विचरता है वह मानव पगपग पर अश्व मेध यग्य का फल पाता है यदि देव योग से उत्तम कुल में उत्पन सती सादवी स्तरी से मनुश्य का विवा हो जाए तो उससे पुत्र का जनम होने के पस्चात फिर उसके साथ समागम ना करें ऐसे पुरुष पर भगवान जगदीश्वर संतुष्ट होते हैं इसमें तनिक भी संदेह नहीं है धर्मग्य पुरुष इस्तरी के संग को असत संग कहते हैं उसके रहते भगवान शिरी हरी जी में सुद्रड भक्ती नहीं होती इसलिए सब परकार के संगों का परित्याग करके भगवान जी की भक्ती ही करनी चाहिए मेरे विचार से इस संसार में शिरी हरी जी की भक्ती दुरलब है जिसकी भगवान जीन में भक्ती होती है जिससे भगवान पर सन्न होते हैं भगवान जी के संतूस्ट और त्रिप्त होने पर संतूस्ट एवं त्रिप्त होता है शिरी हरीजी की भक्ती के बिना मनुश्यों का जनम बेर्थ बताया गिया है जिनकी परसन्नता के लिए ब्रह्मा आदी देवता भी यजन करते हैं उन आदी अंत रहित भगवान शिरी नराण जी का भजन कोन नहीं करेगा जो अपने हिर्दय में शिरी जनारदन जी के युगल चरणों की स्थापना करता है उसकी माता परमसो भाग्य शालनी और पिता महापुन्य आत्मा है जगद्वंध हे जनारदन शरणागत वत्सल आदी कहकर जो मनुष्य भगवान जी को पुकारते हैं उनको नर्क में नहीं जाना परता विशेष्ट है ब्रहमणों का जो साक्षात भगवान के सब रूप हैं जो लोग यथा योग्य पूजन करते हैं उनके उपर भगवान पर संद होते हैं भगवान विश्णुजी ही ब्रहमणों के रूप में इस प्रित्वी पर विचरते हैं ब्रहमण के बिना क कोई भी करम सित नहीं होता जिन्होंने भक्ति पूर्वक भ्रहम्णों का चरणोदक पीकर उसे मस्तक पर चढ़ाया है उन्होंने अपने पित्रों को स्त्रिप्त कर दिया तथा आत्मा का भी उद्धार कर दिया जिन्होंने भ्रहम्णों के मुख में सम्मान पूर्वक मधुर अन अरपित ऄया है, उनके द्वारव साक्षात शीरी क्रिशन जी के ही मुख से वह अन दिया गया है। इसमें संदेह नहीं, कि साक्षात शीरी हरी जी ही उस अन को भोग लगाते हैं। ब्रहमनों के रहने से ही यह पृत्वी धन्यमानी गई हैं। उनके हाथ में जो कुछ दिया जाता है वे भगवान जी के हाथ में ही समर्पित होता है उनको नमस्कार करने से पापों का नाश होता है ब्रहमन की वंदना करने से मनुश्य ब्रहम हत्यादी पापों से मुक्त हो जाता है इसलिए ब्रहमन सत्य पुरुषों के लिए विश्नु बुद्धी से अराधना करने के योग्य है भूखे ब्रामन के मुख में यदि कुछ अन दिया जाए तो दाता मृत्यू के पस्चात परलोक में जाने पर क्रोड कल्पों तक अमृत की धारा से अभिशिक्त होता है ब्रामनों का मुख उसर और काटों से रहित बहुत बड़ा है वहाँ यदि कुछ बोया जाता है तो उसका कोटी कोटी गुणा अधिक फल प्राप्त होता है ब्रामन को गृत सहित भोजन देकर मनुश्य एक कल्प तक अनन्द का अनुभव करता है जो ब्रामन को संतुस्ट करने के लिए नाना परकार के सुन्दर में स्थान दान करता है उसे कोटी कल्पों तक महान भोग संपन लोक प्राप्त होते हैं ब्रामन को आगे करके ब्रामन के द्वारा ही कहीं कोई पुराण कथा प्रतिदिन शिरवण करना चाहिए पुराण बड़े बड़े पापों के बन को भसं करने के लिए महान दावनल के समान है पुरान सब तीर्थों की अपेक्षा स्रेष्ट तीर्थ बताया जाता है जिसके चतुरदाश का शिरवन करने से शिरी हरी जी परसन्न हो जाते हैं जैसे भगवान शिरी हरी जी संपूरण जगत को परकाश देने तथा सब को द्रिष्टी परदान करने के लिए भगवान सूर्य का सब रूप धारन करके विचरते हैं उसी परकार शिरी हरी जी ही अंतह करण में ज्यान का परकाश फिलाने के लिए पुराणों का रूप धारन करके जगत में विचरते हैं पुराण परम पावन शास्त्र है अता है यदि शीरी हरी जी की परसन्नता प्राप्त करने का मन हो तो मनुष्य को नरिंतर शीरी क्रिशन जी रूपे परमातमा जी के पुराण का श्रवन करना चाहिए विश्नु भक्त प्रूश को शांत भाव से सुनाना उचित है क्योंकि वह अत्यंत दुरलब है पुराण की कथा बड़ी निर्मल है तथा अंतह करन को निर्मल बनाने का उत्रिक्रिस्ट साधन है व्यास रूपधारी शीरी हरी जी ने विदार्थों का संग्रह करके पुराण की रचना की है अतह है उसके शरवन में त सुक्षात केशव का सब रूप है अतह विद्वान पुरुष पुराण सुन लेने पर विश्णु रूप हो जाता है एक तो ब्रहमन ही साक्षात शीरी हरी जी का रूप है दूसरे पुराण भी वैसा ही है अतहे उन दोनों का संग पाकर मनुश्य विश्णु clam रूप ही हो देता है भगवान केशब जी ही जल के रूप में इस भूमंडल का पाप से उधार कर रहे हैं यदि वैशनव पुरुष विश्णु जी के भजन की अभिलाशा रखता हो तो उसे माता गंगा जी के जल का निर्मल अभिशेक प्राप्त करना चाहिए क्योंकि वह अंतह करण को शुद्ध करने का उत्तम साधन है इस प्रित्वी पर भगवती माता गंगा जी विश्णु भक्ति परदान करने वाली बताई जाती है लोकों का उध्धार करने वाली माता गंगा जी वास्तम में शीरी विश्णु जी का ही सब रूप है बरहमनों में पुराणों में माता गंगाजी में गउओं में तथा पीपल के ब्रिक्षों में नरायन बुद्धी करके मुनुष्यों को उनके प्रती निश्काम भक्ती करनी चाहिए। तत्तवग्य पुरुषों ने इन्हें विश्णु जी का प्रत्यक्ष सबुरूप निश्चित किया है। विश्णु भक्ती की अभी लाशा रखने वाले पुरुषों को सदा इनकी पूजा करनी चाहिए। विश्णु जी में भक्ती कि ये बिना मनुश्यों का जनम निश्फल बताया जाता है। कल्युग काल ही जिसके भीतर जल राशी है जो पाप रूपी ग्रेहों से भरा हुआ है। विश्य असक्ती ही जिसमें भवर है दुरवोध ही फैन का काम देता है। महादुस्ट रूपी सर्फों के कारण जो अत्यंत भ्यानक परतीत होता है। उस दुस्तर भव सागर को हरी भक्ती की नोका पर बैठे हुए मनुश्य पार कर जाते हैं। इसलिए लोगों को हरी भक्ती की सिद्धियों के लिए परसन करना चाहिए। लोग बुरी बुरी बातों को सुनने में क्या सुख पाते हैं जो अध्भुद लीलाओं वाले शिरी हरी जी की लीला कथा में आसक्त नहीं होते। यदि मनुश्यों का मन विशय में ही आसक्त हो तो लोक में नाना परकार के विश्यों से मिश्रित उनकी विचित्र कथाओं का ही शरवन करना चाहिए। हे द्विजो यदी निवारण में ही मन रमता हो तो भी भगवान कथाओं को सुनना उचित है उन्हें अवहेलना पूर्वक सुनने पर भी शिरी हारीची संतुस्ट हो जाते हैं भगत वत्सल भगवान रिची केश यद्यपी निश्क्रिय हैं तथा पी उन्होंने श्रवन की इच्छा वाले भगतों का सित करने के लिए नाना परकार की लिलाएं की हैं सो बाजपय आदिक करम तथा दस हजार राजशुय यज्यों के अनुस्थान से भी भगवान उतनी सुगमता से नहीं मिलते जितनी सुगमता से भे भगती के द्वारा प्राप्त होते हैं जो हिर्दय से सेवन करने योग्या संतों के द्वारा बारंबार सेवित तथा भवसागर से पार होने के लिए सारवस्तु है शिरी हरी जी के उन चरणों का आश्रय लोग रे विशय लोलुप हे पामरो अरे हे निस्थुर मुनुश्यों क्यों सवयम अपने आपको रोरव नर्क में गीरा रहे हो यदि तुम अनान्यास ही दुखों के पार जाना चाहते हो तो गोविंद के चारू चरणों का सेवन किये बिना नहीं जा सकोगे भगवान शिरी कृषन जी के युगल चरण मोक्ष के हेतु है उनका भजन करो मनुश्य कहां से आया है और कहां पुन्हे उसे जाना है इस बात का विचार करके बुद्धिमान पुरुष धरम का संग्रह करे क्योंकि नाना परकार के नरकों में गिरने के पस्चात यदी पुन्हे उत्स्थान होता है तभी मनुश्य का जनम मिलता है वहां उसे गर्ब वास का अत्यंत दुखदाई कस्ट तो भोगना ही पड़ता है हे दिविजो फिर करम वश्य जीव यदी इस पृत्वी पर जनम लेता है तो वाल्य अवस्था आदी के अनेक दोशों से उसे पीड़ा सहनी पड़ती है पिर युवा अवस्था में पहुचने पर यदी दरिदर्ता हुई तो उससे बहुत कस्ट होता है भारी रोग से तथा अना वरिष्टी आदी आपत्तियों से भी कलेश उठाना पड़ता है व्रिदा अवस्था में मन के इधर उधर भग टकने से जो कस्ट उसे प्राप्त होता है उसका वर्नर नहीं हो सकता तदनंतर व्याधी के कारण समया अनुसार मनुश्य की मृत्य हो जाती है संसार में मृत्यू से बढ़कर दूसरे किसी दुख का अनुभव नहीं होता तदपस्चात जीव अपने करमवश यम लोक में प्रीडा भूगता है वहां अत्यंत दारून यातना भूग कर फिर संसार में जनम लेता है इस परकार वह बारम बार जनमता और मरता तथा मरता और जनमता रहता है जिसने भगवान शिरी गोविंद जी के चरणों की अराधना नहीं की है उसी की ऐसी दशा होती है गोविंद जी के चरणों की अराधना ना करने वाले मनुश्य की बिना कस्ट के मृत्यू नहीं होती तथा बिना कस्ट के उसे जीवन भी नहीं मिलता यदि घर में धन हो तो उसे रखने से क्या फल हुआ जिस समय यमराज के दूत आकर जीब को खीचते हैं उस समय धन क्या उस सब परकार के सुख देने वाला है दान सवर्ग की सीड़ी है दान सब पापों का नाश करने वाला है गोविंद जी का भक्ति पूर्वक किया हुआ भजन महान पुन्य की व्रिद्धी करने वाला है यदि मनुश्य में बल हो तो उसे व्यर्त ही नस्त ना करें आलस्य भगवान जी के सामने नित्य करें और गीत गाएं मनुश्य के पास जो कुछ हो उसे भगवान शिरी कृशन जी को समर्पित कर दें भगवान शिरी कृशन जी को समर्पित की हुई वस्तू कल्यान दायनिय होती है और किसी को दी हुई वस्तू केवल दुख देने वाली होती नेत्रों से शीरी हरी जी की ही प्रतीमा आदिक दर्शन्त था, कानों से भगवान शीरी क्रिशन जी के गुण और नामों का ही अहर निर्ष शिरावन करें, विद्ध्वान पुरुशों को अपनी जीवा से शीरी हरी जी के चरणोदक का अस्वादन करना चाहिए, नासीका से शीरी गोविंद जी के चरण विंदों पर चड़े हुए, शीरी तुलसी दल को सुंग कर तुवचा से हरी भक्ती का स्पर्श करता था, मन से भगवान जी के चरणों का ध्यान करके जीव करतार्थ हो जाता है, इसमें अन्यथा विचार करने की अवैश्यत्ता नही जी के चरण विद्वान पुरुष भगवान जी में ही मन लगाई और हिर्दे में उन्ही की भावना करे, ऐसा करने वाला मनुश्या अन्त में भगवान जी को ही प्राप्त होता है, इसमें कुछ विचार करने की अवश्यत्ता नहीं है, जो मन से भी निरंतर चिंतन करने पर भक्त को अपना पद परदान कर देते हैं, उन आदी अंतर रहित भगवान शिरी नरायन जी का कौन मनुश्या सेवन नहीं करेगा, जो शिरी विश्नु जी के चरण विंदों में निरंतर चित लगाई रहता है, भगवान जी की परसन्नता के लिए अपनी शक्ती के अनुसा कारदान किया करता है, तथा उन ही के युगल चरणों में प्रणाम करता, मन लगाता और अनुराग रखता है, वह इस मनुश्य लोक में निश्चे ही उज्य भाव को प्राप्त होता है, सारे बोलो भगवान शिरी नरायन जी की जै, स्वर्ग खंड, अध्याई 97, शिरी हरी शिरी सूत जी के पुराण में सबरूप का वर्नन तथा पद्म पुराण और स्वर्ग खंड का महत्में, शिरी सूत जी कहते हैं, हे बरहमनों, इस परकार संसार में जिन की महिमा समस्त लोकों का उद्धार करने वाली है, उन नाना रूपधारी परमेश्वर भगवान ग्रह पुराण भी है, पुराणों में पद्म पुराण का बहुत बड़ा महत्तव है, एक ब्रहम पुराण शिरी हरी जी का मस्तक है, करम दो पदम पुराण हिर्दय है, करम तेन विश्णु पुराण उनकी दाहिनी भुजा है, करम चार शिव पुराण उन महेश्वर जी क बाई भुजा है करम पांच शिरिमत भागवत को भगवान जी का उरु यूगल कहा गिया है करम छे नार्तिय पुराण नाभी है करम साथ मारकंडई पुराण दाहिनी तथा करम आठ अगनी पुराण बाया चरण है करम नो भविश्य पुराण महात्मा शिरि विश्नुजी का दाहिना घुटना है करम दस ब्रह्म बेवर्त पुराण को बाया घुटना बताया गया है करम ग्यारा लिंग पुराण दाहिना और करम बारा ब्रह पुराण बाया घुल्फ अर्थात गुट्थी है करम तेरा सकंद पुराण रोएं तथा करम चोदा वामन पुराण तवस्था माना गया है करम पंदरा कुरूम पुराण को पीठ तथा करम सोला मतस्य पुराण को मेदा कहा जाता है करम सतरा गरुन पुराण मज्जा बताया गया है और करम अठारा भर्मांड पुराण को अस्थी अर्थात हड़ी कहते है इसी फरकार पुरान विग्रह धारी सर्व व्यापक शिरी हरी जी का अविभार्भ हुआ है उनके हिर्द्य स्थान में पद्म पुराण है जिसे सुनकर मनुश्य अमरित पद मोक्ष सुख का उफभोग करता है यह पद्म पूरान साक्षात भगवान शिरी हरीजी का सब रूप है इसके एक अध्याय का भी पाठ करके मनुष्य सब पापों से मुक्त हो जाता है सुवर्ग खंड का श्रवन करके महापात की मनुश्य भी कैचुल से छूटे हुए सर्प की भाती समस्त पापों से मुख्त हो जाते हैं कितना ही बड़ा दुराचारी और सब धर्मों से वहिश्कृत क्यों ना हो सुवर्ग खंड का श्रवन करके वह पवित्र हो जाता है इसमें तनिक भी संदेह नहीं है हे दिविजों समस्त पुराणों को सुनकर मनुश्य जिस फल को प्राप्त करता है वह सब केवल पदम पुराण को सुनकर ही प्राप्त कर लेता है कैसी अद्भुद महिमा है समूचे पदम पुराण को सुनने से जिस फल की प्राप्ती होती है वही फल मनुश्य केवल स्वर्ग खंड को सुनकर प्राप्त कर लेता है माग मास में मनुश्य प्रती दिन प्रियाग में सनान करके जैसे पाप से मुक्त हो जाता है उसी परकार इस स्वर्ग खंड के श्रवन से भी वह पापों से छुटकारा पा जाता है जिस पुरुष ने भरी सभा में इस स्वर्ग खंड को सुना और सुनाया है उसने मानो समूची प्रित्वी दान में दे दी है निरंतर भगवान शिरी विश्नुजी के सहस्त्र नामों का पाठ किया है संपूरण वेदों का अध्यन तथा उसमें बताए हुए भिन भिन कुन्य कर्मों का अनुस्थान कर लिया है बहुत से अध्यापकों को वृती दे कर पढ़ाने के कारे में लगाया है बहवीत मनुश्य को अभैदान किया है गुणवान ग्यानी तथा धर्मात्मा पुरुष को आदर दिया है बरहमनों तथा गववों के लिए प्राणों का परित्याग किया है तथा उस बुद्धिमान ने उन भी बहुत तेरे उत्तम करम किये है तादपरिय यह की स्वर्ग खंड की शिरवण से उक्त सभी शुभ कर्मों का फल प्राप्त हो जाता है स्वर्ग खंड का पाठ करने से मनुष्य को नाना परकार के भोग प्राप्त होते हैं तथा वह तेजो मैशरीर धारण करके ब्रहम लोक में जाता और वही ज्यान पाकर मोक्ष को प्राप्त हो जाता है बुद्धिमान मनुष्य उत्तम प्रूशों के साथ निवास उत्तम तीर्थ में सनान उत्तम वार्तलाप तथा उत्तम शास्तर का शरवन करें उन शास्तरों में पद्म पूराण महाशास्तर है यह संपूरण वेदों का फल देने वाला है इसमें भी स्वर्ग खंड महान पु प्रणाम करो जदी कामना की उताल तरंगों को सुख पूर्वक पार करना चाहते हो तो एक मात्र शिरी हरी नाम का जिसकी कहीं तुलना नहीं है उचारन करो स्वर्ग खंड पूरण सारे बोलो भगवान शिरी नरायन जी की जै ओम शिरी परमात्माने नमह पताल खंड अध्याय अठानवे शेश जी का वात्सयायन मुनी से राम अश्व मेद की कथा आरंभ करना शिरी राम चंदर जी का लंका से आयोध्या के लिए विदा होना नरायनम नम स्कृत्या नरम चैव नरोत्तम देविम सर्स्वतिम व्यासम ततो जै मुदीरियत रिशी बोले महा भाग है सूत जी हमने अपने मुख से समूचे स्वर्ग खंड की मनोहर कथा सुनी हे आयुष्मन अब हम लोगों को शिरी राम चंदर जी का चरित्र सुनाईए सूत जी ने कहा हे महारिशी गण एक समय मुनिवर बत्स्यायन ने प्रित्वी को धारन करने वाले नागराज भगवान अनन्त से इस परम निर्मल कथा के विशय में प्रशन किया शिरी वात्सयायन बोले हे भगवन हे शेशनाग मैंने आपके मुक से संसार की स्रिष्टी और परले आदी के विशय की सब बाते सुनी भोगोल खगोल ग्रह तारे और नच्छत्र आदी की गतिक अर्नेणे महत तत्व आदी की स्रिष्टियों के तत्व का प्रिथिक प्रिथिक निरूपन तथा सूर्य वंची राजाओं के अदभुद चरित्र का भी मैंने श्रवन किया है किसी परसंग में आपने भगवान श्री रामचंदर जी की कथा का भी वर्नन किया है जो अनेकों महा पापों को दूर करने वाली है प्रंतु उन महा भाग श्री रामचंदर जी के आश्प मेध यग्य की कथा संशेफ से ही सुनने को मिली अत है अब मैं उसे आपके द्वारा विस्तार के साथ सुनना चाहता हूँ यह वही कथा है जो कहने सुनने तथा समरण करने से बड़े बड़े पातकों को भी नस्ट कर डालती है इतना ही नहीं वह मनोवांचित वस्तु को देने वाली तथा भक्तों के चित को परसन करने वाली है भगवान शेश जी ने कहा हे ब्रह्मन आप ब्रह्मन कुल में स्रेष्ट एवं धन्यवाद के पात्र हैं क्योंकि आपको ऐसी बुद्धी प्राप्त हुई है जो शिरी राम चंद्र जी के युगल चरणा विंदों का मकरंद पान करने के लिए लोलुप रहती है सभी रिशी महारिशी साधु पुरुशों के समागम को स्रेष्ट बतलाते हैं इसका कारण यही है कि सत्संग होने पर शिरी रगुनाथ जी की उस कथा के लिए अवसर मिलता है जो समस्त पापों का नाश करने वाली है देवता और असुर प्रणाम करते समय अपने मुक्टों को मनियों से जिन के चरणों की आरती उतारते हैं उन्ही भगवान शिरी रामचंदर जी का समरण करा कर आपने मुझ पर बहुत बड़ा अनुग्रह किया है जहां ब्रहमा आदी देवता भी मोहित होकर कुछ नहीं जान पाते उसी शिरी रगुनात कथा रूपी महसागर की थाह लगाने के लिए मेरे जैसे मशक समान तुछ जीवी की कितनी शक्ती है तथा भी मैं अपनी शक्ती के अनुसार आप से शिरी रामचंदर जी की कथा का वर्नन करूँगा क्योंकि अत्यंत विस्त्रित अकाश में भी पक्षी अपनी गमन शक्ती के अनुसार उड़ते ही है शिरी रगुनात जी का चरित्र करोडों शलोकों में वर्नित है जिनकी जैसे बुद्धी होती है वे वैसा ही उसका वर्नन करते है जैसे अगनी के संपर्क से सोना शुत्ध हो जाता है उसी परकार शिरी रगुनात जी की उत्तम कीर्ती मेरी बुद्धी को भी निर्मल बना देगी शिरी सूत जी कहते हैं हे महारिशियों मुनिवर वात्सियान से यू कहकर भगवान शेश ने ध्यानस्त हो अपनी आखें बंद कर ली और ग्यान द्रिस्टी के द्वारा उस लोकुत्तर कल्यान मै कथा का अवलोकन किया फिर तो अत्यंत हर्ष के कारण उनके शरीर में रोमांच हो आया और वे गदगदवानी से युक्त होकर दशरत नंदन शिरी रगुनाथ जी की विशद कथा का वर्नन करने लगे भगवान शेश बोले हे वात्स्यायन जी देवता और दानवों को दुख देने वाले लंकापती रावन के मारे जाने पर इंद्र आदी संपूरन देवताओं को बड़ा सुख मिला वे अनंद मगन होकर दास की भाती भगवान जी के चरणों में पढ़ गए और उनकी स्तूती करने लगे ततपस्चात भगवान शिरी रामचंदर जी धर्मात्मा भविशन को लंका के राज्य पर स्थापित करके माता सीता जी के साथ पुश्पक विमान पर आरूड हुए उनके साथ भाई लच्मन जी और सुग्रिप जी और हनुमान जी आदी भी विमान पर जा बैठे उस समय भगवान जी के विरहे के भैसे भविशन के मन में भी साथ जाने की उतकंठा हुई और उन्होंने अपने मंत्रियों के साथ शिरी रगुनात जी का अनुसरण किया इसके बाद लंका और अशोक वाटी का पर द्रिष्टी डालते हुए भगवान शिरी रामचंदर जी तुरंत ही आयोध्यपूरी की और प्रस्थित हुए साथ ही भगवान भ्रहमा जी आदि देवता भी अपने अपने विवानों पर बैठ कर यात्रा करने लगे उस समय भगवान शिरी रामचंदर जी कानों को सुप पहुँचाने वाली देव दुन्दू भीयों की मधुर धवनी सुनते तथा मार्ग में माता सीता जी को अनेको आश्रमों से युग्त तीर्थों मुनियों मुनी पुत्रों तथा पती वरता मुनी पतनियों का दर्शन कराते हुए चल रहे थे परम बुद्धिमान शिरी रगुनात जी ने पहले लचमन जी के साथ जिन जिन स्थानों पर निवास किया था वे सभी माता सीता जी को दिखाए इस परकार उन्हें मार्ग के स्थानों का दर्शन कराते हुए भगवान शिरी रामचंदर जी ने अपनी पुरी आयोध्या को देखा फिर उसके निकट नंदी ग्राम पर द्रिश्टी पात किया वहां भाई के वियोग जनित अनेको दुखमे चेन्हों को धारन करके धरम का पालन करते हुए राजा भरत निवास कर रहे थे उन दिनों वे जमीन में गड़ा खोद कर उसी में सोया करते थे भरमचरय के पालन पूर्वक मस्तक पर जटा और शरीर में बलकल वस्तर धारन किये रहते थे उनका शरीर अत्यंत दुर्वल हो गया था वे निरंतर भगवान शिरी राम चंदर जी की चर्चा करते हुए दुख से आतुर रहते थे अनके नाम पर तो वे जोंग भी नहीं ग्रहन करते थे तथा पानी भी बारम बार नहीं पीते थे जब भगवान सूर्य देव जी का उद्य होता तब वे उन्हें परणाम करके कहते जगत को नेतर परदान करने वाले भगवान है सूर्य जी आप देवताओं के स्वामी है मेरे महान पाप को हर लीजिए हाए मुझसे बढ़कर पापी कोन होगा मेरे ही कारण जगत पूजय शिरी राम चंदर जी को भी बन में जाना पड़ा सूकुमार शरीर वाली सीता जी से सेवित होकर वे इस समय बन में रहते हैं अहो जो सीता जी फूल की शैया पर पुश्पो की डंठल के स्पर्ष से भी व्याकुल हो उड़ती थी और जो कभी सूर्य की धूप में घर से बाहर नहीं निकली वे ही पती ब्रता जनक किशोरी आज मेरे कारण जंगल में भटक रही है जिनके उपर कभी राजाओं की भी दृष्टी नहीं पड़ी थी उन्हीं सीता जी को आज की रात लोग परत्यक्ष देखते हैं जो यहां मेठे मेठे पकवानों को भोजन के लिए अग रह करने पर भी नहीं खाना चाहती थी वे जान की आज जंगली फलों के लिए स्वयम याचना करती होगी इस परकार शिरी राम जी के प्रति भक्ती रखने वाले महराज भरत प्रति दिन प्रतहकाल सूर्य प्रस्थान के पस्चात उप्युक्त बाते कहां करते थे उनके दुख सुख में समान रूप से हाथ बाटने वाले शास्त्र चतुर नितिग्य और विद्वान मंत्री सब भरत जी को सांतवना देते हुए कुछ कहते तब वे उन्हें इस परकार उत्तर देते थे हे महात्मेगान मुझ भाग्य हिंसे आप लोग क्यों बातचित करते हैं मैं संसार के सब लोगों से अधम हूँ क्योंकि मेरे ही कारण मेरे बड़े भाई शिरी राम जी आज बन में जाकर कस्ट उठा रहे हैं मुझ अभागे के लिए अपने पापों के प्रियास्चित करने का यह अब सरप्राप्त हुआ है अतह मैं शिरी राम चंदर जी के चरणों का निरंतर आदर पूगरवक समरण करते हुए अपने दोशों का मारजन करूँगा इस जगत में माता सुमितरा जी भी धन्य है वे ही अपने पती से प्रेम करने वाली तथा वीर पुत्र की जननी है जिनके पुत्र लच्मन जी सदा शिरी राम चंदर जी के चरणों की सेवा में रहते हैं इस परकार ब्रहत्र वत्सल भरत जहां रहकर उच स्वर से विलाप किया करते थे उस नंदी गराम को भगवान शिरी राम चंदर जी ने देखा सारे वोलो भगवान शिरी राम चंदर जी की जैग पताल खंड अध्याई निन्यानवे भरत से मिलकर भगवान शिरी राम जी का अयोध्या के निकट आगमन शेश जी कहते हैं हे मुने नंदी गराम पर द्रिस्टी पढ़ते ही शिरी रगुनाथ जी का चित भरत को देखने की उतकंठा से विहल हो गया उन्हे धर्मात्माओं में अगर गणय भाई भरत की बारंबार याद आने लगी तब वे महावली वायू नंदन हनुमान ची से वोले हे वीर तुम मेरे भाई के पास जाओ उनका शरीर मेरे वियोग से शिन होकर जड़ी के समान दूबला पतला हो गया है और वे उसे किसी परकार हट पूर्वक धारन किये हुए हैं जो बलकन पहनते हैं मस्तक पर जटा धारन करते हैं जिनकी द्रिस्टी में प्राई इस्त्री माता और सुवरण मिट्टी के ढेले के समान है तथा जो प्रजा जनों को अपने पुत्रों की भाती सनेह द्रिस्टी से देखते हैं वे मेरी धर्मग्य भरहता भरत दुखी हैं उनका शरीर मेरे व्योग जनित दुख रूप अगनी की जवाला में दग्द हो रहा है अता है इस समय तुम तुरंत जाकर मेरे आगमन के संदेश रूपी जल की वर्षा से उन्हें शान्त करों उन्हें यह समाचार सुनाओ की सीता जी लच्मन जी सुगरीब जी आदी कपीश्वरों तथा भवीशन सहित राक्षसों की साथ ले तुमारे भाई शिरी राम पुश्पक विमान पर बैठकर सुख पूर्वक आर पहुंचे हैं इससे मेरा आगमन जानकर मेरे छोटे भाई भरत शिक्र ही परसन हो जाएंगे परम बुद्धिमान शिरी रगुवीर जी के ये वचन सुनकर पवन पुत्र हलुमान जी उनकी आग्या का पालन करते हुए भरत जी के न दिवास्थान नंदिग्राम को गए वहां पहुंचकर उन्होंने देखा भरत जी बूड़े मंत्रियों के साथ बैठे हैं और अपने पूज्य बहाता की वियोग से अत्यंत दुर्वल हो गए हैं उस समय उनका मन शीरी रगुनाथ जी के चरण विंदों के मकरंद में हुआ हुआ था और वे अपने वृत मंत्रियों से उन्ही की कथा वारता कह रहे थे वे ऐसे जान पड़ते थे मानो धरम के मूर्ती मान सवरूप हों अथवा विधाता ने मानो संपूरण सतव गुणों को इकत्रित करके उसी के द्वारा उनका निर्मान किया हूँ भरत जी को इस रूप में देखकर हलुमान जी ने उन्हें प्रणाम किया तथा भरत जी भी उन्हें देखते ही तुरंत हाथ जोड़कर खड़े हो गई और बोले आईए आपका स्वागत है शिरी राम चंदर जी की कुशल कहिए वे इस परकार कही रहे थे कि इतने में उनक की दाहिनी बहां फड़क उठी हिर्दे में शोक निकल गया और उनके मुख पर आनंद के आंसुओं की धारा बह चली उनकी ऐसी अवस्था देख बानर राज हलुमान जी ने कहा लच्मन सहित भगवान शिरी राम जी इस ग्राम के निकट आ गए है शिरी रगुनाथ जी के आगमन के संदेश ने भरत के शरीर परमानों अमरित छड़क दिया वे हार्ष में भरकर बोले शिरी राम जी का संदेश लाने वाले हे हलुमान जी मेरे पास ऐसी कोई वस्थू नहीं है जिसे यह प्रिय समाचार सुनाने के बदले मैं तुम्हें दे सकूं इस उपकार के का परण मैं जीवन भर आपका दास बना रहूंगा महरिशी वसिस्थ जी तथा वृद मंत्री भी अत्यंत हर्ष में भरकर अर्गे हाथ में लिए पवन पुत्र हलुमान जी के दिखाए हुए मार्ग से भगवान शिरी राम चंद्र जी के पास चल दिये भरत जी की दृष्टी दूर से आते हुए परम मनोरम भगवान शिरी राम जी पर पड़ी वे पुश्पक विमान के मध्य भाग में माता सीता जी और भाई लच्मन जी के साथ बैठे थे शिरी राम चंद्र जी ने भी जटा बलकन और कोपिन धारण किये हुए भरत को पैदल ही आते देखा साथ ही उनकी दृष्टी उन मंत्रियों पर भी पड़ी जिन्होंने भाई के वेश के समान ही वेश धारण कर रखा था उनके मस्तक पर भी जटा थी तथा वे भी निरंतर तपस्या से कलेश उठाने के कारण अत्यंत दुर्वल हो गए थे राजा भरत को इस अवस्था में देखकर शिरी रगुनाथ जी को बड़ी चिंता हुई वे कहने लगे अहो राजाओं के भी राजा महा बुद्धिमान महा राजा दस्षरत जी का यह पुत्र आज जटा और बलकन आदी तपस्वी का वेश धारण किये पैदल ही मेरे पास आ रहा है हे मित्रों मैं बन में गया था किन्तु मुझे भी ऐसा दुख नहीं उठाना पड़ा जैसा की मेरे वियोग के कारण इस भरत को भोगना पड़ रहा है हे अहो देखो तो सही प्राणों से भी बढ़कर प्यारा और हितेशी मेरा भाई भरत मुझे निकट आया सुनकर हर्ष में भरे हुए वृद मंत्रियों तथा महारिशी वसिस्त जी को साथ लेकर मुझे से मिलने के लिए आ रहा है इस परकार भगवान शिरी राम चंदर जी अकाश में स्थित पुश्पक विमान से उप्युक्त बाते कह रहे थे और भविशन हलुमान जी तथा लच्मन जी उनके प्रती आदर का भाव पर कट कर रहे थे निकट आने पर भगवान शिरी राम चंदर जी का हिर्दय विरह से कातर हो उठा और वे हे भेया हे भेया भरत तुम कहा हो इस परकार कहते तथा बारं बार हे भाई हे भाई हे भाई की रट लगाते हुए तुरंत ही विमान से उतर पड़े सहाई को सहित भगवान शिरी राम चंदर जी को भूमी पर उतरे देख भरत जी हर्ष के आंसु बहाते हुए उनके सामने दंड की भाती धरती पर पड़ गए शिरी रगुनात जी ने भी उन्हें दंड की भाती प्रित्वी पर पड़ा देख हर्ष पूरण द्रिस्टी से देखते हुए अपनी दोनों भुजाओं से उठा कर छाती से लगा लिया अरंभ में शिरी राम चंदर जी के बारं बार उठने पर भी भरत जी उठे नहीं अपितु अपने दोनों हातों से भगवान जी के चरण पकड़ कर फूट फूट कर रोते रहे भरत जी ने कहा बहा बाहु भगवान है शिरी राम जी मैं दुस्त दुराचारी और पापी हूँ मुझ पर किर्पा कीजिए आप द्या के सागर हैं अपनी द्या से ही मुझे अनुग्रेहित कीजिए हे भगवन जीने माता सीता जी के कोमल हातों का स्पर्ष भी कठोर जान पड़ता था आपके उन्ही चरणों को मेरे कारण बन में भटकना पड़ा युँ कहकर भरत जीने दीन भाव से आंसु बहाते हुए बारंबार शेरी रगुनात जी के चरणों का अलंगन किया और हर्ष से विहल होकर उनके सामने हाथ जोड़े खड़े हो गए करुणा सागर शेरी रगुनात जी ने अपने छोटे भाई को गले लगा कर परधान मंत्रियों को भी परणाम किया तथा सबसे आदर पूर्वक कुशल समचार पूछा इसके बाद भाई भारत के साथ वे पुश्पक विमान पर जा बैठे वहां भारत जी ने अपनी भात्र पतनी पती वरता सीता जी को देखा जो अत्री की भार्य अंसुया और अगस्त्य जी की पतनी लोपा मुद्रा की भाती जान पड़ती थी पती वरता जनक किशोरी का दर्शन करके भारत जी ने उन्हें सम्मान पूर्वक परणाम किया और कहा हे मा मैं महान मूरक हूँ मेरे द्वारा जो अपराध हो गया है उसे शमा करना क्योंकि आप जैसी पती वरताएं सब का भला करने वाली ही होती है परमस भाग्यवती जनक किशोरी ने भी अपने देवर भरत की और आदर कूरवक द्रिश्टी डाल कर उन्हें आशिरवाद दिया तथा उनका कुशल मंगल पूछा उस स्रेष्ट विमान पर आरुड होकर सब के सब अकाश में आ गए फिर एक ही शन में भगवान शिरी राम चंदर जी ने देखा कि पिता जी की राजधानी अयुध्य अब बिलकुल अपने निकट है बोलो भगवान शिरी राम चंदर जी की जै पताल खंड अध्याए सो भगवान शिरी राम जी का नगर परवेश माताओं से मिलना राज्य ग्रहन करना तथा राम राज्य की सुव विवस्था शेश जी कहते हैं अपनी राजधानी को देखकर भगवान शिरी राम चंदर जी को बड़ी परसन्नता हुई इधर भरत ने अपने मित्र एवं सचिव सुमुख को नागरिक उत्सब का परवंद करने के लिए नगर के भीतर भेजा भरत जी बोले नगर के सब ल घर में सजावट की जाएं सडके जाड़ बुहार कर साफ की जाएं और उन पर चंदन मिश्रित जल का छिड़काव करके उनके उपर फूल विछा दिये जाएं हर एक घर के आंगन में नाना परकार की धवा जाएं फहराई जाएं परकाश का परवंद हो और सर्वतों भद् आदी चित्र अंकितिये जाएं भगवान शिरी राम जी का आगमन सुनकर हर्श में भरे हुए लोग मेरे कथना अनुसार नगर की शोभा बढ़ाने वाली भाती भाती की रचना करें शेश जी कहते हैं भरत जी के ये वचन सुनकर मंत्र वेताओं में स्रेश्ट सुमुख न आयोध्यापूरी को अनेक परकार की सजावट एवं तोरणों से सुशोभित करने के लिए उसके भीतर परवेश किया नगर में जाकर उसने सब लोगों में शिरी राम जी के आगमन महुत्सब की घोशन करा दी लोगों ने जब सुना कि रगुनाथ जी आयोध्यापूरी के निकट आ गए हैं तब उने बड़ा हर्ष हुआ क्योंकि वे पहले भगवान जी के विरह से दुखी हो अपने सुख भोग का परित्याग कर चुके थे वेदिक ज्यान से संपन पवित्र ब्रहमन हाथों में कुश लिये धोती और चादर से सुसजित हो शिरी राम चंदर जी के पास गए जिन्होंने संगराम भूमी में अनेको वीरों पर विजय पाई थी वे धनुशिवान धारन करने वाले स्रेष्ट और सूर्मा शत्रिय भी उनके समीप गए धन धान्य से समरिद्ध वेश्य भी सुन्दर वस्त्र पहन कर महराज शिरी राम जी के निकट उपस्त हुए उस समय उनके हाथ सोने की मुद्राओं से सुशोभित हो रहे थे तथा वे शुद्र जो ब्रहमनों के भक्त अपने जातिय अचार से दिर्टा पूर्वक स्थित और धर्म करम का पालन करने वाले थे अयोध्या पूरी के स्वामी शिरी राम चंदर जी के पास गए व्यवसाई लोग जो अपने अपने करम में स्थित थे वे सब भी भेट में देने के लिए अपनी अपनी वस्तु लेकर महाराज शिरी राम जी के समीप गए इस परकार राजा भरत का संदेश पाकर अनंद की बाड में डूबे हुए पुर्ववासी नाना परकार के कोतुकों में परवत्त होकर अपने महाराज के निकट आई तदनंतर भगवान शिरी राम चंदर जी ने भी अपने अपने विमान पर बैठे हुए संपूरण देवताओं से घिर कर मनोहर रचना से सुशोभित अयोध्या पूरी में परवेश किया अकाश मार्ग से विचरन करने वाले वानर भी उचलते कूदते हुए शिरी रगुनात जी के पीछे पीछे उस उत्तम नगर में गए उस समय उन सब की प्रिथिक प्रिथिक शोभा हो रही थी कुछ दूर जाकर भगवान शिरी राम चंदर जी पुश्पक विमान से उतर गए और शिग्र ही शिरी सीता जी के साथ पाल की पर सवार हुए उस समय वे अपने सहाइक परिवार द्वारा चारों और से घिरे हुए थे जोर जोर से बजाए जाते हुए वीना पणव और भैरी आदी बाजों के द्वारा उनकी बड़ी शोभा हो रही थी सूत माघद और बंदी जन उनकी स्तूती कर रहे थे सब लोग कहते थे हे रगुनंदन आपकी जय हो सूर्य कुल भूशन है शिरी राम जी आपकी जय हो हे देव हे दशरत नंदन आपकी जय हो जगत के स्वामी हे शिरी रगुनाथ जी आपकी जय हो इस परकार हर्ष में भरे पुर्वासियों की कल्यान में बाते भगवान जी को सुनाई दे रही थी उनके दर्शन से सब लोगों के शरीर में रोमांच हो आया था जिससे वे बड़ी शोभा पा रहे थे करमशह आगे बढ़कर भगवान जी की सवारी गली और चोराहों से सुशोभित नगर के परधान मार्ग पर जा पहुंचे जहां चंदन में श्रित जल का छिड़काब हुआ था और सुन्दर फूल तथा पल्लब बिछे थे उस समय नगर की कुछ इस्तरियां खिड़की की सामने की छज्जों का सहारा लेकर भगवान जी की मनोहर शवी निहारती हुई आपस से कहने लगी पुरवासनी इस्तरियां बोली है सक्षियों बनवासनी भीलों की कन्याएं भी धन्य हो गई जिन्होंने अपने नील कमल के समान लोचनों द्वारा शिरी राम चंदर जी के मुखार बिंद का मकरंद पान किया है अपने सो भाग्य से इन कन्याओं ने महान अभु उदय प्राप्त किया है है अरी वीरोचित तेज से युक्त शिरी रगुनाथ जी के मुख की और तो देखो जो कमल की सुश्मा को लज्जित करने वाले सुन्दर नेत्रों से सुशोवित हो र जिनका दर्शन नहीं कर पाते वे ही आज हमारी आखों के सामने हैं अवश्य ही हम लोग अत्यंत बड़ भागनी हैं देखो इनके मुख पर कैसी सुन्दर मुस्कान है मस्तक पर किरिट शोभा पा रहा है ये लाल लाल होट बंदूक पुष्प की अरुन प्राभा को अपनी शोभा से त्रिस्कृत कर रहे हैं तथा इनकी उची नासी का मनोहर जान पड़ती है इस परकार अधिक प्रेम के कारण उप्यूप्त बाते कहने वाली अवद पूरी की रमनियां भगवान जी के दर्शंकर परसन्न होने लगी तदनंतर जिनका प्रेम बहुत बढ़ा हुआ था उन पुर्वासी मनुश्यों को अपने द्रिष्टी पाथ से संतुस्ट करके संपूरण जगत को मर्यादा का पाठ पढ़ाने वाले शिरी रगुनाथ जी ने माता के भवन में जाने का विचार किया वे राजाओं के राजा तथा अच्छी नीती का पालन करने वाले थे अतहे पालकी पर बैठे हुए ही सबसे पहले अपनी माता ककई के घर में गई ककई लज्जा के भार से दवी हुई थी अतहे भगवान शिरी राम जी को सामने देखकर भी वह कुछ न बोली बारम बार गहरी चिंता में डूबने लगी सूर्य वंश की पता का फहराने वाले शिरी राम जी ने माता को लज्जित देखकर उसे विनय युक्त वचनों द्वारा संतवना देते हुए कहा शिरी राम जी बोले हे मा मैंने बन में जाकर तुम्हारी आग्या का पूरण रूप से पालन किया है अब बताओ तुम्हारी आग्या से इस समय कौन सा कार्य करूँ शिरी राम जी की यह बात सुनकर भी माता ककैई अपने मुह को उपर न उखा सकी वह धीरे धीरे बोली बेटा हे राम तुम निश्पाप हो अब तुम अपने महल में जाओ माता का यह वचन सुनकर किर्पा निधान शिरी राम चंदर जी ने भी उन्हें नमस्कार किया और वहां से सुमित्रा के भावन में गए सुमित्रा का हिर्दय बड़ा उदार था उन्होंने अपने पुत्र लचमन सहित भगवान शिरी राम चंदर जी को उपस्तित देख आशिर्वाद देते हुए कहा हे बेटा तुम चिरन जीवी हो शिरी राम चंदर जी ने भी माता सुमित्रा जी के चरणों में प्रणाम करके बारम बार पर सन्नता पर कट करते हुए कहा हे मा लचमन जैसे पुत्र रतन को जनम देने के कारण तुम रतन गरवा हो बुद्धिमान लचमन ने जिस परकार हमारी सेवा की है जिस तरह उन्होंने मेरे कस्टों का निवारण किया है वैसा कार्या है और किसी ने कभी नहीं किया रावन ने सीता को हर लिया उसके बाद मैंने पुनह जो इन्हे प्राप्त किया है वह सब तुम लचमन का ही प्राकरम समझो यूं कहकर तथा माता सुमित्रा के दिये हुए आशिरवाद को शीरोधारे करके वे देवताओं के साथ अपनी माता को सल्या जी के महल में गए माता जी को अपने दर्शन के लिए उतकंठित तरथा हर्श मगन देख भगवान शीरी राम जी तुरंत ही पालकी से उतर पड़े और निकट पहुँच कर उन्होंने माता जी के चरणों को पकड़ लिया माता को सल्या जी का हिर्दया बेटे का मुँध देखने के लिए उतकंठा से विहिल हो रहा था उन्होंने अपने राम को बारंबार छाती से लगाया और बहुत परसन हुई उनके शरीर में रोमांच हो आया बाणी गदगद हो गई और नेतरों से आनंद के आंसू परवाहित होकर चरणों को भिगोने लगे विनैशील शिरी रगुनाथ जी ने देखा कि माता अत्यंत दुरवल हो गई है मुझे देखकर ही इन्हें कुछ कुछ हर्ष हुआ है उनकी इस अवस्था पर द्रिष्टी पात करके उन्होंने कहा शिरी राम जी बोले हे मां मैंने बहुत दिनों तक तुम्हारे चरणों की सेवा नहीं की है निश्चे ही मैं बड़ा भाग्याहिन हूँ तुम मेरे इस अपराद को शमा करना जो पुत्र अपने माता पिता की सेवा के लिए उस सुक नहीं रहते उन्हें रजवीरे से उत्पन हुआ कीडा ही समझना चाहिए क्या करूं पिताजी की आग्या से मैं दंड कारणे में चला गया था वहां से रावन सीता को हर लंका में ले गया था किन्तु तुम्हारी किरपास है उस राक्षश सराज को मार कर मैंने पुन है इन्हें प्राप्त किया है ये पती व्रता सीता भी तुम्हारे चरणों में पड़ी है इनका चित सदा तुम्हारे इन चरणों में ही लगा रहता है शिरी राम चंदर जी की बात सुनकर माता को सल्या जी ने अपने पैरों पर पड़ी हुई पती व्रता वहू सीता को आशिरवाद देते हुए कहा हे माननी सीते तुम चीर काल तक अपने पती की जीवन संगनी बनी रहो मेरी पवित्र सभाव वाली हे बहू तुम दो पुत्रों की जननी होकर अपने इस कुल को पवित्र करो हे बेटी दुख सुख में पती का साथ देने वाली तुम्हारी जैसी पती वरता इस्तरियां तीनों लोकों में कहीं भी दुख की भागनी नहीं होती यह सरवदा सत्य है हे विदेह कुमारी तुमने महात्मा राम के चरण कमलों का अनुसरण करके अपने ही द्वारा अपने कुल को पवित्र कर दिया सुंदर नेत्रों वाली शिरी रगुनात पतनी सीता जी से यू कहकर माता कुसल्या जी चुप हो गई हर्ष के कारण पुन है उनका सरवांग पुलंकित हो गया तदनंतर शिरी राम चंदर जी के भाई भरत ने उन्हें पिता जी का दिया हुआ अपना महान राज्य निवेदन कर दिया इससे मंत्रियों को बड़ी परसन्नता हुई उन्होंने मंत्र के जानने वाले जियोतिशियों को बुलाकर राज्य अभिशेक का महुरत उच्छा और उध्योग करके उनके बताए हुए उत्तम नच्छत्र से युक्त अच्छे दिन को शुब मुहूरत में बड़े हर्श के साथ राजा शिरी राम चंदर जी का अभिशेक कराया सुन्दर व्याग्र चरम के उपर सातो दीपों से युक्त प्रिथवी का नक्षा बनाकर राज अधीराज महाराज शिरी राम जी उस पर विराजमान हुए उसी दिन से साधु प्रूशों के हिर्दय में अनंद चागया सभी इस्तरियां पती के प्रती भक्ती रखती हुई पती वृत धरम के पालन में सलगन हो गई संसार के मनुश्य कभी मन से भी पाप का आचरण नहीं करते थे देवता देत्य नाग यक्ष असुर तथा बड़े बड़े सर्प ये सभी नियाय मार्क परस्थित होकर शिरी राम चंदर जी की आग्या को शिरो धार्य करने लगे सभी प्रोपकार में लगे रहते थे सब को अपने धरम के अनुस्थान में ही सुख और संतोष की प्राप्ती होती थी विद्या से ही सब का विनोध होता था दिन रात शुब कर्मों पर ही सब की द्रिश्टी रहती थी शिरी राम जी के राज्य में चोरी की तो कहीं चर्चा ही नहीं थी जोर से चलने वाली हवा भी रह चलते हुए पाथिकों के सूशम से सूशम वस्तर को भी नहीं उडाती थी किरपा निधान शिरी राम चंदर जी का सभाव बड़ा द्यालू था वे याचकों के लिए कुवेर थे सारे बोलो भगवान शिरी राम जी की जै पताल खंड अध्याए 101 देवताओं द्वारा शिरी राम जी की स्तूती शिरी राम जी का उन्हें वर्दान देना तथा राम राज्य का वर्णन शेश जी कहते हैं हे मुने जब शिरी राम चंदर जी का राज्य अभी शेक हो गया तो राक्षस राज रावन के वद्ध से परसन्न चित हुए देवताओं ने परणाम करके उनका इस परकार सत्वन किया देवता बोले देवताओं की पीड़ा दूर करने वाले दशरत नंदन हे शिरी राम आपकी जै हो आपके द्वारा जो राक्षस राज का विनाश हुआ है उस अद्भुद कथा का समस्त कवी जन उतकंठा पूर्वक वर्णन करेंगे हे भुगनेश्वर परले काल में आप संपूरन लोकों की परंपरा को लीला पूर्वक ग्रस लेते हैं हे प्रभु आप जनम और जरा आदी के दुखों से सदा मुक्त हैं प्रवल शक्ती संपन हे परमातमन आपकी जै हो आप हमारा उद्धार कीजिए उद्धार कीजिए धार्मिक पुरुषों के कुल रूपी समुंदर में परकट होने वाले अजर अमर और आयूत हे परमेश्वर आपकी जै हो हे भगवन आप देवताओं से स्रेष्ट हैं आपका नाम लेकर अनेको प्राणी पवित्र हो गए फिर जिन्होंने स्रेष्ट दुविजवंश में जनम ग्रहन करके उत्तम मानव शरीर को प्राप्त किया है उनका उद्धार होना कौन बड़ी बात है शिव और ब्रहम्मा जी भी जिनको मस्तक जुकाते हैं जो पवित्र यव आदी के चिन्हों से सुशोभित तथा मनो वांचित कामना एवं सम्रिध्धी देने वाले हैं उ उन आपके चरणों का हम निरंतर अपने हिर्दय में चिंतन करते रहें यही हमारी अभिलाशा है आप कामदेव की भी शोभा को तिरिस्कृत करने वाली मनोहर कांती धारन करते हैं परंपावन हे द्यमय यदि आप इस भूमंडल को अभेदान ना दे तो देवता कैसे सुख हो सकते हैं हे नाथ जब जब दानवी शक्तियां हमें दुख देने लगें तब तब आप इस प्रित्वी पर अवतार गिरहन करें हे विभो यद्यपी आप सबसे स्रेश्ट अपने भक्तों द्वारा पूजित अजन्मा तथा अविकारी हैं तथा पी अपनी माया का आश्र लेकर भिन भिन रूप में परकट होते हैं आपके सुंदर चरित्र अर्थात पवित्र लीलाएं मरने वाले प्राणियों के लिए अम्रित के समान दिव्य जीवन पर दान करने वाले हैं उनके श्रवन मात्र से समस्त पापों का नाश हो जाता है आपने अपनी इन लिलाओं से समस्त भूमंडल को व्याप्त कर रखा है तथा गुणों का गान करने वाले देवताओं द्वारा भी आपकी सूती की गई है जो सब के आदी है प्रंतु जिन का आदी कोई नह करने वाले हैं जिनके गले में हार और मस्तक पर किरिट शोभा पाता है जो काम देव की भी कांती को लज्जित करने वाले हैं साक्षात भगवान शिव जिनके चरण कमलों की सेवा में लगे रहते हैं तथा जिन्हों ने अपने शत्रु रावन का बलकूरवक वद्ध किया ह वे शिरी रगुनाथ जी सदा ही विजय हो ब्रह्मा आधी संपूरण देवताओं ने इस परकार स्तूती करके बिनिती भाव से शिरी रगुनाथ जी को बारंबार प्रणाम किया महा येशस्वी शिरी राम चंदर जी देवताओं की इस तूती से बहुत संतुस्ट हुए और उन्हें मस्तक जुका कर चरणों में पड़े देख बोले शिरी राम जी ने कहा हे देवताओं तुम लोग मुझसे कोई ऐसा वर मागो जो तुम्हे अत्यंत दुरलब हो तथा जिसे अब तक किसी देवताओं दानव यक्ष और राक्षस ने भी नहीं प्राप्त किया हो देवताओं बोले है स्वामिन आपने हम लोगों के इस शत्रू दश आनन का जो वद्ध किया है उसी से हमें सब उत्तम वर्दान प्राप्त हो गया अब हम यहीं चाहते हैं कि जब जब कोई असुर हम लोगों को कलेश पहुँचावे तब तब आप इसी तरह हमारे उस शत्रू का नाश किया करें वीरवर भगवान शिरी राम चंदर जी ने बहुत अच्छा कहकर देवताओं की प्राथना सविकार की और फिर इस परकार कहा शिरी राम ची बोले हे देवताओं तुम सब लोग आदर पूर्वक मेरा वचन सुनो तुम लोगोंने मेरे गुणों को ग्रंथित करके जो यह अदभुद इस्तोत्र बनाया है इसका जो मनुश्य प्रातहकाल तथा रात्री में एक बार प्रती दिन पाठ करेगा उसको कभी अपने शत्रूओं से प्राजित होने का भ्यंकर कस्ट नहीं भोगना पड़ेगा उसके घर में दरिद्दर्ता का प्रवेश नहीं होगा तथा उसे रोग नहीं सताएंगे इतना ही नहीं इसके पाठ से मनुश्यों के उलास पूरण हिर्दय में मेरे युगल चर जी चुप हो गए तथा संपूरण देवता अत्यंत परसन होकर अपने अपने लोक को चले गए इधर लोकनाथ शिरी राम चंदर जी अपने विद्द्वान भाईयों का पिता की भाती पालन करते हुए प्रजा को अपने पुत्र के समान मान कर सब का लालन पालन करने लगे उनके शासनकाल में जगत के मनुश्यों की कभी अकाल मुरित्यू नहीं होती थी किसी के घर में रोगादी का परकोप नहीं होता था ना कभी इरती अर्थात आविस्थी या सूखा पढ़ना या अधिक वर्षा के कारण बाड़ आना कभी दिखाई नहीं देती और ना शत् ही कोई भै होता ब्रिक्षों में सदा फल लगे रहते और प्रित्वी पर अधिक मात्रा में अनाज की उपज होती थी इस्तरियों का जीवन पुत्र पोत्र आदी परिवार से सनाथ रहता था उन्हें निरंतर अपने प्रियतम का संयोग जनित सुख मिलते रहने के कारण वि सीता शिरी रगुनाथ जी के चरण कमलों की कथा सुनने के लिए उस्सुक रहते थे उनकी वानी कभी पराई निंदा में नहीं परवत्त होती थी उनके मन में भी कभी पाप का संकल्प नहीं होता था सीता पती शिरी राम जी के मुख की और निहारते समय लोगों की आँखे स्थिर हो जाती वे एक टक नेतरों से उन्हें देखते रह जाते थे सब का हिर्दय निरंतर करुणा से भरा रहता था सदा इस्ट अर्थात यग्ययाग आदी और आपूरत अर्थात उए खुदवाने बगीचे लगवाने आदी के अनुस्थान करने वाले लोगों के द्वारा उस राज्य की जड़ और मजबूत होती थी समूचे रास्टर में सदा हरी भरी खेती लहराती रहती थी जहां सुगमता पूरुवक यात्रा की जा सके ऐसे छेतरों से वह देश भरा हुआ था उस राज्य का देश सुंदर और प्रजा उत्तम थी सब लोग स्वस्त रहते थे गववे अधिक थी और घास पात का अच्छा सुभीता था स्थान स्थान पर देव मंदिरों की श्रेणिया राम राज्य की शोभा बढ़ाती थी उस राज्य में सभी गाव भरे पूरे और धन संपत्ती से सुशोभित थे वाटी काओं में सुंदर सुंदर फूल शोभा पाते और ब्रिक्षों में स्वादि स्टफल लगते थे कमलों से भरे हुए तलाव वहां की भूमी का सुंदरय बढ़ा रहे थे राम राज्य में केवल नदी ही सदंभा अर्थात उत्तम जल वाली थी वहां की जनता कहीं भी सदंभा अर्थात दंब या पाकंड से युक्त नहीं दिखाई देती थी ब्रहमन शत्रिय आदी वरणों के कुल अर्थात समूदाए ही कुलीन अर्थात उत्तम कुल में उत्पन थे उनके धन नहीं कुलीन थे अर्थात उनके धन का कुत सित्मार्ग में लै उपयोग नहीं होता था उस राज्य की इस्त्रियों में ही विभर्म अर्थात हावभाव या विलास था विद्वानों में कहीं विभर्म अर्थात ब्रहाती या भूल का नाम भी नहीं था वहां की नदियां ही कुटील मार्ध से जाती थी प्रजा नहीं अर्थात प्रजा में कुटीलता का सर्वता अभाव था शिरी राम जी के राज्ये में केवल कृषन पक्ष की रात्री ही तम अर्थात अंधकार से युक्त थी मुनुश्यों में तम अर्थात अज्ञान या दुख नहीं था वहां की इस्तरियों में ही रज का सैयोग देखा जाता था धरम परधान मुनुश्यों में नहीं अर्थात मुनुश्यों में धरम की अधिक्तता होने के कारण सत्व गुण का ही उद्रेक होता था अर्थात रजोगुण का नहीं धन से वहां के मनुश्य ही अनध थे अर्थात मदांध होने से बचे थे उनका भोजन अनध अर्थात अनरहित नहीं था उस राज्य में केवल रथ ही अन्य अर्थात लोह रहित था राज करमचारियों में अन्य अर्थात अन्याय का अभाव नहीं था फरसे फावडे चंबर तथा शत्रों में ही दंड अर्थात डंडा देखा जाता था अनियंत्र कहीं भी क्रोद या बंधन जनित दंड देखने में नहीं आता था जलों में ही जड़ता अर्थात या जलतव की बात सुनी जाती थी मुनुश्यों में नहीं इस्तरी के मध्य भाग अर्थात कटी में ही दुरवलता अर्थात पतलापन थी अनियंत्र नहीं वहां अशोधियों में ही कुष्ट अर्थात कूट या उठ नामक दवा का योग देखा जाता था मुनुश्यों में कुष्ट अर्थात कोड का नाम भी नहीं था रतनों में ही वैद अर्थात छिद्र होता था मूर्तियों के हाथों में ही शूल अर्थात त्रशूल रहता था, प्रजा के शरीर में वैध या शूल का रोग नहीं था, रासानु भूती के समय सात्विक भाव के कारण ही शरीर में कंप होता था, भै के कारण कहीं किसी को कंप कपी होती हो, ऐसी बात नहीं देखी जाती थी राम राज्य में केवल हाथी ही मतवाले होते थे मुनुश्यों में कोई मतवाला नहीं था तरंगे जलाशियों में ही उठती थे किसी के मन में नहीं क्योंकि सब का मन स्थिर था दान अर्थात मद का त्याग केवल हाथीयों में ही दृष्टी गोचर होता था राजाओं में न काटे ही तीखे होते थे मुनुश्यों का सभाव नहीं केवल वाणों का ही गुणों से वियोग होता था अर्थात धनुश की डोरी को गुण कहते हैं छूटते समय वाण का उस से वियोग होता है मुनुश्यों का नहीं दृड बंधो उक्त अर्थात सुशीलस्ट परवंद रचना या कमल बंध आदी शलोकों की रचना केवल पुस्तकों में ही उपलब्द होती थी लोक में कोई सुदरड बंधन में बांधा या कैद किया ग्या हो ऐसी बात नहीं सुनी जाती थी प्रजा को सदा ही शिरी राम चंदर जी से लाड़ प्यार प्राप्त होता था अपने द्वारा ललित प्रजा का निरंतर लालन पालन करते हुए वे उस संपूरण देश की रक्षा करते थे सारे बोलो भगवान शिरी राम जी की जै स्वर्ग खंड अध्याए एकसो दो भगवान शिरी राम चंदर जी के दरवार में महामुनी अगस्त्य जी का आगमन उनके द्वारा रावन आदी के जनम तथा तपस्या का वर्नन और देवताओं की प्राथना से भगवान जी का अवतार लेना शेश जी कहते हैं एक बार एक नीच के मुक से शिरी सीता जी के अपमान की बात सुनकर धोबी के अक्षेप पूरण वचन से परभावित होकर शिरी रगुनाथ जी ने अपनी पतनी का परित्याग कर दिया इसके बाद वे सीता जी से रहित एक मात्र पृत्वी का जो उनके आदेश से ही सुरक्षित थी धर्मा अनुसार पालन करने लगे एक दिन महामती शिरी रामचंदर जी राज सभा में बैठे हुए थे इसी समय मुनियों में स्रेष्ट अगस्त्य रिशी जी जो बहुत बड़े महात्मा थे वहाँ पधारे समुंदर को सोख लेने वाले उन अदभुद महारिशियों को आया देख महाराज शिरी रामचंदर जी अरग्य लिये समपूरण सभा सदों तथा गुरु वसिस्ट जी के साथ उठकर खड़े हो गई फिर स्वागत सत्कार के द्वारा उन्हें समानित करके भगवान जी ने उनकी कुशल पूछी और जब वे सुख पूर्वक आसन पर बैठकर विश्राम कर चुके तो शिरी रगु नंदन जी ने उनसे वारतलाप आरंभ किया शिरी राम जी ने कहा महा भाग हे कुम्भज आपका स्वागत है हे तपो निधे निश्चेही आज आपके दर्शन से हम सब लोग कुटम्व सहित पवित्र हो गए इस भूमंडल पर कहीं कोई भी ऐसा प्राणी नहीं है जो आपकी तपस्या में बिघन डाल सके आपकी सह धर्मनी लोपा मुद्रा भी बड़ी सुभाग्य शालनी है जिनके पती व्रत्य धर्म के परभाव से सब कुछ शुब ही होता है हे मुनिश्वर आप धर्म के साक्षात विग्र है और करुणा के सागर है लोब तो आपको छुब भी नहीं गया है बताइए मैं आपका कौन सा कार्य करूँ हे महा मुने यद्यपी आपकी तपस्य के परभाव से ही सब कुछ सिद्ध हो जाता है आपके संकल्प मातर से ही बहुत कुछ हो सकता है तथा पी मुझ पर किरपा करके ही मेरे लिए कोई सेवा बतलाईए शेच जी कहते हैं हे मुने राजाओं के भी राजा परम बुद्धिमान जगत गुरु शिरी राम चंदर जी के ऐसा कहने पर महारिशी अगस्ते जी अत्यंत विनय युक्त वानी में बोले अगस्ते जी ने कहा हे स्वामिन आपका दर्शन देवताओं के लिए भी दुरलब है यही सोच कर मैं यहां आया हूँ हे राजा धिराज मुझे अपने दर्शन के लिए ही आया हूँ समझिये हे किर्पा निधे आपने रावन नामक असूर का जो समस्त लोकों के लिए कंटक रूप था बद कर डाला यह बहुत अच्छा हुआ अब देवगन सुखी और भमीशन राजा हुए यह बड़े सोभा अगय की बात है हे शिरी राम जी आज आपका दर्शन पाकर मेरे मन का खाली खजाना भर गया मेरे सारे पाप नस्त हो गए यूं कहकर महारिशी कुमभज चुप हो गए भगवान जी के दर्शन जनित अहलहाद से उनका चित विहल हो रहा था उस समय शिरी रगुनाथ जी न उन्हें इस परकार प्रशन किया हे मुने मैं आपसे कुछ बाते पूछ रहा हूं आप उन्हें विस्तार पूर्वक बतलावें देवताओं को पीड़ा देने वाला वह रावन जिसे मैंने मारा है कौन था तथा उस दुरा आत्मा का भाई कुम्भ करण भी कौन था उसकी ज बातों को विस्तार के साथ जानते हैं अतहें मुझे सब बताईए भगवान जी की ये बाते सुनकर तपो निदी कुम्बज रिशी ने इन सब का उत्तर देना अरंब किया हे राजन संपूरण जगत की स्रिष्टी करने वाले जो ब्रह्मा जी हैं उनके पुत्र महारिशी पु परवीन थे उनकी दो पत्निया थी जो बड़ी पती व्रता और सदाचारणी थी उनमें से एक का नाम मंदाकनी था और दूसरी केकसी नाम से परसिद्ध थी पहली इस्तरी मंदाकनी के गर्व से कुवेर का जनम हुआ जो लोकपाल के पद को प्राप्त हुए हैं उन्होंने भगवान शंकरजी के परसाद से लंकापुरी को अपना निवास थान बनाया था केकसी विद्युन माली नामक देत्ते की पुत्री थी उसके गर्व से रावन, कुम्ब करण तथा पुन्य आत्मा भविशन ये तीन महाबली पुत्र उत्पन हुए हैं महामते इनमें रावन और कुम्ब करण की बुद्धी अधरम में निपुरण हुई क्योंकि वे दोनों जिस गर्व से उत्पन हुए थे उसकी स्थापना संध्यकाल में हुई थी एक समय की बात है कुवेर परमशोभ्यमान पुश्पक विमान पर आरुण हो माता पिता का दर्शन करने के लिए उ महां जाकर वे अधिक काल तक माता पिता के चरणों में पड़े रहे उस समय उनका हिर्द्य हर्ष से विहल हो रहा था और संपूरण शरीर में रोमांच हो आया था वे बोले माता और है पिता जी आज का दिन मेरे लिए बहुत ही सुन्दर तथा महान सो भाग्या जनक फल को पर कट करने वाला है क्योंकि इस समय मुझे आपके इन यूगल चरणों का दर्शन विला है जो अत्यंत पुन्य परदान करने वाला है इस परकार स्तुति युक्त पदों से माता पिता का सत्वन करके कुवेर उन्हें अपने भवन को लोट गए रावन बड़ा बुद्धी विमान था उसने कुवेर को देखकर अपनी माता से पूछा हे मां ये कौन है जो मेरे पिताजी के चरणों की सेवा करके फिर लोट गए है इनका विमान जो वायू के समान वेगवान है इन्हें किस तपस्या से ऐसा विमान प्राप्त हुआ है शेश जी कहते हैं हे मुने रावन का बचन सुनकर उसकी माता रोश से विकल हो उठी और कुछ आँखें टेडी करके अनमनी होकर बेटे से बोली हे अरे मेरी बात सुन इसमें बहुत शिक्षा भरी हुई है जिनके विशे में तू पूछ रहा है वे मेरी सोत की कौक के रतन कुवेर यहां उपस्तित हुए थे जिन्होंने अपनी माता के विमल वंश को अपने जनम से और भी उजबल बना दिया है परंतु तू तो मेरे गर्व का कीड़ा है केवल अपना पेट भरने में ही लगा हुआ है खुवेर ने तपस्या से भगवान शंकर जी को संतुस्ट करके लंका का निवास मन के समान वेगशाली विमान तथा राज्य और संपतियां प्राप्त की है संसार में वही माता धन्य सुवाग्यवती तथा महान अभ्यूदय से सुशोभित होने वाली है जिसके पुत्र ने अपने गुणों से महापुरुशों का पद प्राप्त कर लिया हो रावन दुरा आत्माओं में सबसे स्रेष्ट था उसने अपनी माता के क्रोध पूरण वचन सुनकर तपस्या करने का निश्चय किया और उससे कहा रावन बोला हे मा कीडे की सी हस्ती रखने वाला वह कुवेर क्या चीज है उसकी थोड़ी सी तपस्या किस गिंती में है लंका की क्या विसात है तथा बहुत थोड़ी सेवकों वाला उसका राज्य भी किस काम का है यदि मैं अन जल निद्रा और किरिडा का सरवदा परित्याग करके भगवान भ्रमा जी को संतुस्ट करने वाली दुश्कर तपस्या के द्वारा संपूरन लोकों को अपने वश में ना कर लू तो मुझे पित्र लोक के विनाश का पाप लगे तपस्चात कुम्भ करन और भविशन ने भी तपस्या का निश्चय किया फिर रावन अपने भाईयों को साथ लेकर परवतिय बन में चला गया वहां उसने भगवान सूर्य जी की और उपर द्रिस्टी लगाई एक पैर से खड़ा होकर दस हजार वर्षों तक घोर तपस्या की कुम्भ करन ने भी बड़ा कठोर तप किया भविशन तो धर्मातमा थे अतहे उन्होंने उत्तम तपस्या का अनुस्थान किया तदनंतर देवाधी देव भगवान शिरी ब्रहमा जी ने परसन्न होकर रावन को बहुत बड़ा राज्य दिया और उसका सवरूप तीनों लोकों में परकाश्मान एवं सुंदर बना दिया जो देवता और दानव दोनों से सेवित था कुवेर की बुद्धी सदा धरम में ही लगी रहती थी रावन ने वर पाने के अनंतर अपने भाई कुवेर को बहुत सताया उनका विमान छीन लिया और उनकी लंका नगरी पर भी हठात अधिकार जमा लिया उसने समस्त लोकों को संताप पहुँचाया देवता स्वर्ग से भाग गए उस निशाचर ने ब्रहमन वंच का भी बिनाश किया और मुनियों को तो वह जड़ ही काटता फिरता था तब उसके अधिया चार से अत्यंत दुखी होकर इंदर आधि समस्त देवता भगवान भ्रहमा जी के पास गए तथा दंडवत परणाम करके उनकी स्तूती करने लगे जब सबने आदर पूरवक प्रिय वचनों दौरा उनका सत्वन किया तो भगवान भ्रहमा जी ने परसन्न होकर कहा हे देवगण मैं तुम्हारा कौन सा कारय करूँ तब देवताओं ने भगवान भ्रहमा जी से अपना अभी प्राय निवेदन किया रावन से प्राप्त होने वाले अपने कस्ट और प्राजय को वर्नन किया उनकी बाते सुनकर ब्रह्मा जी ने शण भर विचार किया फिर देवताओं को साथ लेकर वे के लाश परवत पर गए उस परवत के पास पहुंचकर इंद्र आदी देवता वहां की विचित्तरता देखकर मुगद हो गए और खड़े होकर उन्होंने भगवान शंकर जी की इस पर कारस्तुती की है भगवन आप भव अर्थात उतपादक शर्व अर्थात संगहारक तथा नील ग्रीव अर्थात कंथ में नील चिन धारन करने वाले आदी नाम से परसिद्ध हैं आपको नमस्कार है स्थूल और सूशम रूप धारन करने वाले आपको प्रणाम है तथा अनेको रूपों में परतीत होने वाले आपको नमस्कार है सव देवताओं के मुख से यह स्तूती युक्त वानी सुनकर भगवान शंकर जी ने नंदी से कहा देवताओं को मेरे पास बुला लाओ आग्या पाकर नंदी ने उसी समय देवताओं को बुलाया अन्तहपूर में पहुँचकर उन्होंने अस्चारय चकित द्रिस्टी से भगवान जी का दर्शन किया देवताओं के साथ परणाम करके भगवान भ्रम्मा जी भगवान शिपजी जी के सामने खड़े हो गए और उन दिवेश्वर से बोले शरणागत्वत्सलही महादेव आप देवताओं की अवस्था पर द्रिस्टी डालिए और इनके उपर किरपा कीजिए दूस्ट राक्षस रामन का वद्ध करने के लिए जो उध्योग हो सके वह कीजिए भगवान ब्रह्मा जी के देन्य और शोक से युक्तवचन सुनकर भगवान शंकर जी भी देवताओं के साथ भगवान शिरी विष्नुजी के स्थान पर आए वहाँ देवता नाग किन्नर और मुनी सब ने मिलकर भगवान जी किस्तुति की देवताओं के स्वामी हे माधव आपकी जय हो भक्त जनू का दुख दूर करने वाले हे परमेश्वर आपकी जय हो हे महादेव हम पर किरपा कीजिए और अपने इन सेवकों पर दृस्टी डालिए रुद्र आदी संपूरण देवताओं ने जब इस परकार उच्छ स्वर से सत्वन किया तो उनके वचन सुनकर देवाधी देव शिरी विश्णू जी ने देव समुदाई के दुख पर अच्छी तरह विचार किया तत्पस्चात वे मेग के समान गंभीर वानी से उनका शोक शांत करते हुए बोले भगवान भ्रम्मा रुद्र और इंद्र आदी हे देवताओं मैं आप लोगों के हित की बात बता रहा हूँ सुनिए रावन के दुआरा जो आपको भै प्राप्त हुआ है उसे मैं जानता हूँ अब अवतार धारन करके मैं उस भै का नाश करूँगा भूमंडल में एक आयोध्या नाम की पूरी है जो बड़े बड़े दान और यग्या आदी शुब कर्मों का अनुस्थान करने वाले सूर्य अवंशी राजाओं द्वारा सुरक्षित है वह अपनी रजत मई भूमी से सुशोभित हो रही है उस पूरी में दशरत नाम से परसिद एक राजा है जो इस समय दसो दिशाओं को जीत कर पृत्वी के राज्य का पालन कर रहे है यद्यपी वे राज्य लच्मी से संपन और शक्ति शाली है तथा पी अभी तक उन्हें कोई संतान नहीं है महान भल शाली राजा दशरत पुत्र प्राप्ती की इच्छा से मंदनिय रिश्य श्रेंग मुनी को प्राथना पूर्वक बुलावेंगे और उनके अचारय तब में विधी पूर्वक पुत्रेस्टी यग्य का अनुस्थान करेंगे तदनंतर मैं आप लोगों के हित के लिए राजा की तीन राणियों के गर्व से चार सवरूपों में परकट होंगा राजा भी पूर्व जनम में तपस्या करके मुझ से इस बात के लिए पराथना कर चुके है मेरे चारो सवरूप करमशह राम, भरत, लच्मन और शत्रुगन के नाम से परसिद्ध होंगे उस समय मैं रावन का बल, वाहन और जड़ मूल सहित संगहार कर डालूँगा आप लोग भी अपने अपने अंच से भालू और बानर के रूप में परकट होकर प्रिथिवी पर सर्वत्र विचरते रहिए इस परकार अकाश वानी करके भगवान मोन हो गए, उनका वचन सुनकर सब देवताओं का चित परसन हो गया परम्मेदावी देवा धी देव भगवान जी ने जैसा कहा था उसी के अनुसार देवताओं ने कार्य किया उन्होंने अपने अपने अंच से रिश और वानर का रूप धारन करके समूची प्रिथवी को भर दिया हे महाराज देवताओं का दुख दूर करने वाले जो महान देव शिरी विश्यू जी कहलाते हैं वे आप ही हैं आप ही मानब शरीर धारी भगवान हैं हे महामते ये भरत लच्मन और शत्रुगन आप ही अंच हैं आपने देवताओं को पीड़ा देने वाले दश अनन का वद्ध किया है उस देत्य की ब्रह्म राक्षस जाती थी उसी का आपके द्वारा वद्ध हुआ है हे नर्सरेश्ट आप जगत के उत्पत्ती स्थान और संपूरण विश्व के आत्मा है आपके राजा होने से देवता असूर और मुनुश्यों सहित समस्त संसार को सुप्राप्त हुआ है पाप के स्पर्ष से रहित है शिरी रगुनाथ जी आपने जो कुछ पूछा है वह सब मैंने बतला दिया सारे बोलो भगवान शिरी राम चंदर जी की जै पाताल खंड अध्याए एक सो तीन महामुने अगस्त जी का आश्व मेद यग्य की सलाह देकर आश्व की परिक्षा करना तथा यग्य के लिए आए हुए रिश्यों द्वारा धरम की चर्चा शिरी राम चंदर जी बोले है विप्रवर इश्वाकु वंच में उत्पन हुए किसी पुरुष के मुक से कभी ब्रहमनों ने कटू वचन तक नहीं सुना था किन्तु मैंने उनकी हत्यकर डाली वरण और आश्रम के भेद से भिन भिन धरमों के मूल है वेद और वेदों के मूल है ब्रहमन वंच ही वेदों की संपूरण शाखाओं को धारण करने वाला एक मातर ब्रिक्ष है ऐसे ब्रहमन कुल का मेरे द्वारा संगहार हुआ है ऐसी अवस्था में मैं क्या करूं जिससे मेरा कल्यान हो महमुनी अगस्त्य जी ने कहा हे राजन आप अंतर्यामी आत्मा एवं प्राकर्ती से परे साक्षात परमेश्वर हैं आप ही इस जगत के करता पालक और संगहारक हैं साक्षात गुणतीत परंपिता परमात्मा होते हुए भी आपने स्वेच्छा से सरगुण सबरूप धार शरावी भरम हत्यारा सोना चुराने वाला और महापापी अर्थात गुरु इस्त्री गामी ये सभी आपके नाम का उचारण करने मात्र से ततकाल पवित्र हो जाते हैं हे महामते ये जनक किशोरी भगवती माता सीता जी महा विद्या हैं जिनके समरण मात्र से मनुश्य मुक्त होकर सदगती प्राप्त कर लेंगे लोगों पर अनुग्रह करने वाले महावीर है शिरी राम जी जो राजा अश्वमेध यग्य का अनुस्ठान करता है वह सब पापों के पार हो जाता है राजा मनु, सागर, मरुत और नहुशनंदन ययाती ये आपके सभी पूर्वज यग्य करके परंपद को प्राप्त हुए हैं अतहे आप भी यग्य करिये परंप्सो भाग्य शाली शिरी रगुनाथ जी ने महारिशी अगस्त्य जी की बात सुनकर यग्य करने का ही विचार किया और उसकी विध्य पूछी शिरी रामचंदर जी बोले है महारिशे आश्व मेध्य यग्य में कैसा आश्व होना चाहिए उसके पूजन की विध्य क्या है किस परकार उसका अनुस्थान किया जा सकता है तथा उसके लिए किन किन शत्रूओं को जीतने की अवश्यक्ता है अगस्त्य जी ने कहा है रगुनंदन जिसका रंग माता गंगा जल के समान उजवल तथा शरीर सुन्दर हो जिसका कान श्याम मुख लाल और पूछ पीले रंग की हो तथा वे देखने में भी अच्छा जान पड़े वह उत्तम लच्छनों से लच्छित अश्व ही अश्व मेध में लेने योग्या बतलाया गया है वे शाख मास की पूरणी मा को आश्व की विधिवत पूजा करके एक ऐसा पत्र लिखें जिसमें अपने नाम और बल का उलेक हो वह पत्र गोडे के ललाट में बांध कर उसे सब छंद विचरने के लिए छोड़ देना चाहिए तथा बहुत से रक्षकों को तेनात करके उसकी सब और से प्रयतन पूरवक रक्षा करनी चाहिए यग्या का घोड़ा जहां जहां जाए उन सब स्थानों पर रक्षकों को भी जाना चाहिए जो कोई राजा अपने बल या प्राकरम के घमंड में आकर उस घोड़े को जवरदस्ती बांध ले उस से लड़ भिड़कर उस अश्व को बल पूरवक छीन लाना राक्षसों का करतव्य है जब तक अश्व लोट करना आ जाए तब तक यग्या करता को उत्तम विधी एवं नियमों का पालन करते हुए राजधानी में ही रहना चाहिए वह ब्रहम चर्य का पालन करे और मृग का सिंग हाथ में धारन किये रहे यग्या संबंधी वरत का पालन करने के साथ ही एक वर्ष तक दीनों अंधों और दुखियों को धन आदी देकर संतुस्ट करते रहना चाहिए हे महाराज बहुत सा अन्न और धन दान करना उचित है याचक जिस जिस वस्तु के लिए याचना करे बुद्धी मान दाता को उसे वही वही वस्तु देनी चाहिए इस परकार का कारे करते हुए यजमान का यग्य जब भली भाती पूरण हो जाता है तो वह सब पापू का नाश कर डालता है शत्रूओं का नाश करने वाले है रगुनाथ जी आप यह सब कुछ करने सब नियमों को पालने तथा अश्व का विधिवत पूजन करने में समर्थ है अतहे इस यग्य के द्वारा अपनी विशद कीर्थी का विस्तार करके दूसरे मुनुश्यों को भी पवित्र कीजिए अश्व शाला का निरिक्षन कीजिए और देखिए उसमें ऐसे उत्तम लच्छनों से संपन घोडे है या नहीं भगवान जी की बात सुनकर द्यालू महारिशी उठकर खड़े हो गए और यग्य के योग्या उत्तम घोडे को देखने के लिए चल दिये भगवान शिरी राम चंदर जी के साथ अश्व शाला में जाकर उन्होंने देखा वहां चित्र विचित्र शरीर वाले अनेको परकार के अश्व थे जो मन के समान वेगवान और अत्यंत बलवान परतीत होते थे उसमें उपर बताय हुए रंग के एक दो नहीं सैकडो घोडे थे जिनकी पूछ पीली और मुख लाल थे साथ ही वे सभी तरह के शुब लच्छनों से संपन्न दिखाई देते थे उन्हें देखकर महामुनी अगस्त जी बोले है रगुनन्दन आपके यहां अश्व मेद के योग्या बहुत से सुन्दर घोडे हैं अतहे आप विस्तार के साथ उस यग्य का अनुस्ठान कीजिए महाराज है शिरी राम जी आप महान सुभाग्य शाली हैं देवता और असुर सभी आपके चरणों पर मस्तक जुकाते हैं अतहे आपको इस यग्य का अनुस्ठान अवश्य करना चाहिए मुनी के इस वचन से उन्होंने यग्य के सभी मनोहर संभार एकतरित किये तत पस्चात महाराज शिरी राम जी मुनियों के साथ सरयू तट पर आए और सोने के हलों से चार योजन लंबी चोड़ी बहुत बड़ी भूमी को जोता इसके बाद उन प्रुशोतम ने यग्य के लिए अनेको मंडब बनवाई और योनी एवं मेखलास से जुक्त कुंडल का विधिवत निर्मान करके उसे अनेको रतनों से सुसजित एवं सब परकार की शोभा से संपन बनाया महान तपस्वी एवं परम सोभाग्य शाली मुनिवर वसिस्ट जी ने सब कार्य वेद शास्त्र की विधि के अनुसार संपन कराया उन्होंने अपने शिश्यों को महारिशियों के आशरमों पर भेज कर कहलाया कि रगुनाथ जी आश्वमेद यग्यकानुस्थान करने के लिए उधित हुए हैं अतहे आप सब लोग उसमें पधारें इस परकार अमंत्रित होकर वे सभी तपस्वी महारिशी भगवान शिरी राम चंदर जी के दर्शन के लिए अत्यंत उतकंठित होकर वहां आए नारद असीत परवत कपिल मुनी जातू करने अंगीरा अरस्टी शेन अत्री गोतम हरित यागवालक्य तथा सनवर्त आदी महात्मा भी भगवान शिरी राम जी के आश्वमेद यग्य में आए शिरी रगुनाथ जी ने बड़े अनन्द के साथ उठकर उनका स्वागत किया और उन्हें प्रणाम करके अरग्य तथा आसन आदी देकर उन सब की विधिवत पूजा की फिर गव और सुवरण निवेदन करके वे बोले हे महारिशियों मेरे बड़े भाग्या है जो आपके दर्शन हुए शेश जी कहते हैं हे ब्रह्मन इस परकार जब वहां बड़े बड़े रिश्यों का समूदाय एकत्रित हुआ तो उन में वरण और आशरम के अनुकूल धरम विश्यक चर्चा होने लगी वात्सयान जी ने उच्छा हे भगवन वहां धरम के संबंध में क्या क्या बाते हुई कौन सी अद्भुद बात बताई गई उन महात्माओं ने सब लोगों पर दिया करके किस विशय का वर्नान किया शेश जी ने कहा हे मुने महापुरूशों में स्रेष्ट दसरत नंदन जी भगवान शेरी राम जी ने सब मुनियों को एकत्रित देखकर उन से समस्त वरणों और आशरमों के धरम पूछे शेरी रगुनाथ जी के पूछने पर उन महारिशियों ने जिन जिन महान गुणकारी धरमों का वर्नान किया उन सब को मैं विधी पूर्वक बतलाऊंगा आप ध्यान देकर सुने रिशी बोले ब्रहमन को सदा यग्य करना और वेद पढ़ाना आदी कार्य करना चाहिए वह ब्रहम चर्य आशरम में वेदों का अध्यन पूरण करके इच्छा हो तो विरक्त हो जाए और यदि ऐसी इच्छा ना हो तो ग्रस्त आशरम में परवेश करे नीच पुरुषों की सेवा से जीवी का चलाना ब्रहमन के लिए सदा त्याज्य है वह आपत्ती में पढ़ने पर भी कभी सेवा वृती से जीवन निर्वाह ना करे संतान प्राप्ती की इच्छा से रितु काल में अपनी पतनी के साथ समागम करना उचित माना गया है दिन में इस्तरी के साथ संपर्क करना पुरुषों की आयू को नस्ट करने वाला है शराद का दिन और सभी पर्व इस्तरी समागम के लिए निशिद है आता है बुद्धीमान पुरुष को इनका त्याग करना चाहिए जो मोहवश उक्त समय भी इस्तरी के साथ संपर्क करता है वह उत्तम धरम से भरस्ट हो जाता है जो पुरुष केवल रितु काल में इस्तरी के साथ समागम करता है तथा अपनी ही पतनी में अनुराग रखता है पराई इस्तरी की और कुद्रिष्टी नहीं डालता उस उत्त सदा भ्रम्चरी ही समझना चाहिए इस्त्री के रज सवला होने से लेकर सोलह रात्रियां रितु कहलाती हैं उनमें पहली चार राते निंदित हैं अतहें उनमें इस्त्री के सपर्ष नहीं करना चाहिए शेश बारह रातों में से जो समसंख्या वाली अर्थात छटी और आठ्मी आदी राते हैं उनमें इस्त्री समागम करने से पुत्र की उत्पत्ती होती है तथा विशम संख्या वाली अर्थात पांच्मी साथ्मी आदी आरात्रियां कन्या की उत्पत्ती करने वाली है जिस दि चंद्रमा अपने लिए दूशित हो उस दिन को छोड़ करता था माघा और मूल नच्छत्र का भी परित्याग करके विशेश्त है पुलिंग नाम वाले श्रवन आदि नच्छत्रों में शुद्ध भाव से पतनी के साथ समागम करें इससे चारो पुर्शार्थों के सादक थोड़ी से भी कीमत लेकर कन्या को बेचने वाला पुरुश पापी माना गया है ब्रहमन के लिए व्यपार राजा की सेवा वेदा अध्यन का त्याग निंदित विवाहा और नित्यकरम का लोप ये दोश कुल को नीचे गिराने वाले हैं गरस्त आश्रम में रहने वाले प भूल अथवा फल आदी के द्वारा अतिथी का सतकार करना चाहिए आया हुआ अतिथी सतकार ना पाकर जिसके घर से निराश लोट जाता है वह गरस्त जीवन भर के कमाई हुए उन्य से शन भर में वन्चित हो जाता है गरस्त को उचित है कि वह बलीवेश्व देव करम के द्वारा देवताओं पित्रों तथा मनुश्यों को उनका भाग देकर शेश अन का भोजन करे वही उनके लिए अमरित है जो केवल अपना पेट भरने वाला है जो अपने ही लिए भोजन बनाता और खाता है वह पाप का ही भोजन करता है तेल में शस्टी और अस्ट्मी को तथा मास में सदा ही पाप का निवास है चतुर दर्शी को शोर करम तथा अमवस्य को इस्तरी समागम का त्याग करना चाहिए रज सवला वस्था में इस्तरी के संपर्क से दूर रहें पत्नी के साथ भोजन ना करें एक वस्त्र पहन कर तथा चटाई के आसन पर बैठ कर भोजन करना नशिद है। अपने में तेज की इच्छा रखने वाले स्रेष्ट प्रूश को भोजन करती हुई इस्तरी की और नहीं देखना चाहिए। मुह से आग को ना फूके, नंगी इस्तरी की और द्रिस्टी ना डाले, बच्छडे को दूद पिलाती हुई, गव को ना छेडे, दूसरे को इंद्र धनुश ना दिखावे, रात में दहीं खाना सर्वता निशिद है। आग में अपने पैर ना सेकें, उसमें कोई अपवित्र वस्तु ना डाले, किसी भी जीव की हिंसा तथा दोनों संध्याओं के समय भोजन ना करें। रातरी को खूब पेट भर के भोजन करना उचित नहीं है। पुरूशों को नाचने गाने और बजाने में आसकती नहीं रखनी चाहिए। कांसे के बरतन में पैर धुलाना नशिद है। दूसरे के पहने हुए कपड़े और जूते ना धारन करें। फूटे अथवा दूसरे के जूटे किये हुए बरतन में भोजन ना करें। भीगे पैर ना सोएं। हाथ और मुग के जूटे रहते हुए कहीं ना जाएं। सोते सोते ना खाएं। उस चिस्ट अवस्था में मस्तक का स्पर्ष ना करें। दूसरों के गुप्त भेद ना खोलें। इस परकार ग्रस्त धरम का समय पूरा करके बानप्रस्त आश्रम में परवेश करें। उस समय इच्छा हो तो विराग्य पूरुवक इस्तरी के साथ रहें। अथवा इस्तरी को सात ना रखकर उसे पुत्रों के अधिन सोंप दें। बानप्रस्त धरम का पूरण पालन करने के पस्चात विरक्त हो जाएं। सन्यास ले लें। हे वात्सियान जी उस समय महारिशियों ने उप्यूक्त परकार से अनेको धर्मों का वर्नन किया। तथा संपूरण जगत के महान हितेशी भगवान शिरी राम जी ने उन सब को ध्यान पूर्वक सुना। सारे बोलो भगवान शिरी राम चंदर जी की जय। पताल खंड अध्याए 104 यग्य संबंधी अश्व का छोड़ा जाना और शिरी राम जी का उसकी रक्षा के लिए शत्रुगहन को उपदेश करना। शेश जी कहते हैं हे मुने इस परकार भगवान शिरी राम जी रिशियों के मुख से कुछ काल तक धरम की व्याख्या सुनते रहे। इतने में बसंद का समय उपस्तित हुआ जबकी महापुरुशों के यग्यादी शुभ कर्मों का प्रारंब होता है। वह समय आया देख बुद्धिमान महारिशी वसिष्ट जी ने संपूरन जगत के समराडशीरी राम चंदर जी से यतोचित वानी में कहा। हे महाबाहु हे रगुनाथ जी अब आपके लिए वह समय आ गया है जबकी यग्या के लिए निश्चित किये हुए। अश्व की भली भाती पूजा करके उसे पृत्वी पर ब्रहमन करने के लिए छोड़ा जाए। इसके लिए सामगरी एकतरित हो अच्छे अच्छे ब्रहमन बुलाएं जाएं तथा स्वेम आप ही उन ब्रहमनों की यतोचित पूजा करें। दीनों अंधों और दुखियों का विधिवत सक्कार करके उन्हें रहने को स्थान दें और उनके मन में जिस वस्तू के पाने की इच्छा हो वही उन्हें दान करें। सुवरण मै सीता जी के साथ यग्य की दीक्षा लेकर उसके नियमों का पालन करें। पृतिवी पर सोवें भ्रहम चारी जहें तथा धन संबंधी भोगों का परित्याग करें। आपके कटी भाग में मेखला सुशोवित हो आप हरीना का सींग, मृग चरम तथा दंड धारन करें। तथा सब परकार के समान और द्रव्य एकत्रित करके यग्य का आरंभ करें। महारिशी वसिष्ट जी के ये उत्तम और ये थार्त वचन सुनकर परम बुद्धिमान शिरी राम चंदर जी ने लच्मन जी से अभी प्राय युक्त बात कही। शिरी राम जी बोले, हे लच्मन मेरी बात सुनो और सुनकर तुरंत उसका पालन करो। जाओ प्रियतन करके आश्व मेध यग्या के लिए उपयोगी आश्व ले आओ। शेश जी कहते हैं शिरी राम चंदर जी के वचन सुनकर शत्रू विजई लच्मन जी ने सैना पती से कहा हे वीर मैं तुम्हें एक अत्यंत प्रिय वचन सुना रहा हूं। सुनो शिरी रगुनाथ जी की आग्या के अनुसार शिग्र ही हाथी घोडे रथ तथा पैदल से युक्त चतुरंगणी सैना तैयार करो। जो काल की सैना का भी विनाश करने में समर्थ हो। महात्मा लच्मन जी का यह कथन सुनकर काल जीत नाम वाले सैना पती ने सैना को सुसजित किया। उस समय लच्मन जी के आदिशा नुसार सज कर आए हुए आश्व मेद यग्ये के आश्व की बड़ी शोभा हुई। एक सरेष्ट पुरुष ने उसकी बांग डोर पकड रखी थी, दस ध्रूबक अर्थात चिन विशेश उसकी शोभा बढ़ा रही थे, अपने छोटे छोटे गले में घुंगरु पहनाई गए थे, जो एक दूसरे से मिले नहीं थे। विस्तरित कंठ कोश में मनी सुषोवित थी, मुख की कांती भी बड़ी विशद थी, और उसके दोनों कान छोटे छोटे तथा काले थे, घांस के ग्रास से उसका मुह बड़ा सुहावना जान पड़ता था, और चमकीले रतनों से उसको सजाया गया था। इस परकार सजध हजकर मोतियों की मालाओं से सुषोवित हो वहर अश्व बाहर निकाला, उसके उपर श्वेत छटर तना हुआ था, दोनों और से दो सफेद चमबर उसकी शोभा बढ़ा रहे थे। सारांश यह है कि उस अश्व का सारा शरीर ही नाना परकार के शोभा साधनों से संपन्न था, जिस परकार देवता लोग सेवा के योग्या, शिरी हरी जी की सब और से सेवा करते हैं, उसी परकार बहुत से सैनिक, उस घोडे के आगे पीछे और बीच में रहकर उसकी रक्ष कर रहे थी, तदनंतर सैना पती काल जीत ने अपनी विशाल सैना को कूछ करने की आग्या दी, आग्या पाकर जन समूदाय से भरी हुई वह विशाल वाहिनी शत्रों से सूर्य को ओंट में करके अपनी छावनी से निकली, उस सैना के सभी स्रेष्ट वीर, शिरी रगुनाथ जी के यग्य के लिए सुसज्जित हो, गरजते तथा युद्ध के लिए उस्साह परकट करते हुए, बड़े हर्ष में भर कर चले, सभी सैनिक हाथों में धनुश पाश और खडंग धारन किये, सैनिक शिक्षा के अनुसार फूट गती से चलते हुए, बड़ी तेजी के सा महाराज शिरी राम चंदर जी के पास उपस्तित हुए, वह घोड़ा भी अकाश में उचलता, तथा पृत्वी को अपनी टाप से खोधता हुआ, धीरे धीरे यग्य चिन से युक्त मंडब के पास पहुँचा, घोड़े को आया देख, शिरी राम चंदर जी ने महारिशी वसिस्त जी को समयोजित कार्य कराने के लिए परेरित किया, महारिशी वसिस्त जी ने शिरी राम चंदर जी को स्वरण मैपतनी के साथ बुलाकर अनुस्थान अरंभ कराया, उस यग्य में वेद शास्तरों का विवेचन करने वाले बुद्धिमान महारिशी वसिस्त जी जो शिरी रगुनाथ जी के वंच के आदी गुरु थे अचार्य हुए तपो निधी अगस्त्य जी ने भगवान भ्हम्मा जी का करता करता वेशन रूप कार्य संभाला बाल में की मुनी अर्धव यर्यू बनाए गए और कणव द्वारपाल उस यग्य मंडप के आठ द्वार थे जो तोरण आदी से सुसज्जित होने के कारण बहुत सुंदर दिखाई देते थे फे वातस्यांजी उनमें से परतेक द्वार पर दो दो मंत्र वेता ब्रह्मन बिठाए गए थे पूर्व द्वार पर मुनि स्रेष्ट देवल और असीत थे दच्छिन द्वार पर तपस्या के भंढार महात्मक कश्यप और अत्री विराजमां थे पस्चिम द्वार पर स्रेष्ट महारिशी जातु करणे और जाजली की की उपस्तिती थी तथा उत्तर द्वार पर दुवित और एकत नाम के दो तपस्वी मुनि विराज रहे थे ये ब्रह्मन इस परकार द्वार की विधी पूरण करके महारिशी वसिष्ट जीने उस यग्य संबंधी स्रेश्ट अश्व का विधीवत पूजन अरंब किया फिर सुंदर्वस्त्र और आभुषणों से सुशोभित सुवासनी इस्तरियों ने वहां आकर हल्दी अक्षत और चंदनादी के द्वारा उस पूजि का धूप देकर उसकी आरती उतारी इस तरहें पूजा करने के पस्चात महारिशी वसिष्ट जीने अश्व के उजवल लालाट पर जो चंदन से चर्चित कुकुम आदी गंधों से युक्त तथा सब परकार की शोभाउं से संपन्न था एक चम चमाता हुआ पत्र बांध द या जो तपाए हुए सुवरण का बना था उस पत्र पर महारिशी ने दशरत नंदन शिरी रगुनाथ जी के बड़े हुए बल और परताप का इस परकारू लेख किया सूर्य वंच की पता का फहराने वाले महाराज दशरत बहुत बड़े धनुर दर हो गई हैं वे धनुष की दिक्षा देने वाले गुर्मों के भी गुरु थे उन्ही के पुत्र महाभाग शिरी राम चंदर जी इस समय रगु वंच के स्वामी हैं वे सब सूर्माओं के शिर अमनों की बताई हुई विधी के अनुसार अश्व मेध यग्य प्रारंब कर रहे हैं उन्होंने ही यह यग्य संबंधी अश्व जो समस्त अश्वों में स्रेष्ट तथा सभी वहनों में परधान है प्रित्वी पर ब्रहमन करने के लिए छोड़ा है शिरी राम जी के ही भा आथी घोडे और पैदलों की विशाल सैना भी है जिन राजाओं को अपने बल के घमंड में आकर ऐसा अभिमान होता हो की हम लोग ही सबसे बढ़कर शूर धनुर धर तथा परचंड बलवान हैं वे ही रतन की मालाओं से भिमोशित इस यग्य संबंधी अश्व को पकड़न का साहस करें वीर शत्रुगन उनके हाथ से इस अश्व को हटात छुडा लेंगे इस परकार शिरी राम चंदर जी की भुजाओं के प्राकरम से शोभा पाने वाले उनके प्रकर परताप का परिचय देते हुए महमुनिवसिस्ट जी ने और भी अने को बाते लिखी इसके ब दिया उसकी भू लोग तधा पताल में समान रूप से तीप्रगती थी तदनंतर शास्त धारियों में स्रेश्ट शिरी राम चंदर जी ने शत्रुगन को आग्या दी है सुमित्रनंदन यह अश्व अपनी इच्छा के अनुसार बिचरने वाला है तुम इसकी रक्षा के लि इस विशाल भू मंडल में विचरते हुए अश्व की तुम अपने वीरोचित गुणों से रक्षा करना जो सोय हों गिर गए हों जिनके वस्तर खुल गए हों और जो अत्यंत भैवीत होकर चरणों में पड़े हों उनको ना मारना साथ ही जो अपने प्राकरम की जोटी करते उन पुन्य आत्माओं पर भी हाथ ना उठाना है शक्रुगन यदि तुम रत पर रहो और तुम्हारे विपक्षी रत हीन हो जाएं तो उन्हें ना मारना यदि पुन्य चाहो तो जो शरणगत होकर कहें कि हम आप ही के हैं उनका भी तुम्हें वद्ध नहीं करना चाह ये जो योद्धा उन्मत मत वाले सोई हुए भागे हुए भैसे आतुर हुए तथा मैं आपका ही हूँ ऐसा कहने वाले मुनुश्यों को मारता है वह नीच गती को प्राप्त होता है कभी प्राइधन और प्राइद इस्त्री की और चित ना ले जाना नीचों का संग ना करना सभी अच्छे गुणों को अपनाई रहना बड़े बूडों के उपर पहले पर हार न करना पूजनिय पुरुषों की पूजा का उलंधन न हो इसके लिए सचेस्ट रहना तथा कभी द्याभाव का परित्याग न करना गव ब्रहमन तथा धरम प्रायन वैशनव को नमसकार करना इन्हें मस्तक जुका कर मनुश्य जहां कहीं जाता है वहीं उसे सफलता प्राप्त होती है हे महाबाहो भगवान शिरी विश्णुजी सब के इश्वर साक्षी तथा सर्वत्र व्यापक सवरूप दहरन करने वाले हैं जो उनके भक्त हैं वे भी उनहीं के रूप में सर्वत्र विचरते हैं जो लोग संपूरण भूतों के हिर्दय में स्थित रहने वाले महाबिश्णुजी का समरण करते हैं उन्हें साक्षत महाबिश्णुजी के समान ही समझना चाहिए जिनके लिए कोई अपना या प्राया नहीं है तथा जो अपने साथ शतुरता रखने वाले को भी बित्र ही मानते हैं वे वैशनव एक ही सण में पापी को पवित्र कर देते हैं जिनहें भाग्वत प्रीय है तथा जो ब्रहमनों से प्रेम करते हैं वे बैकोंट लोग से इस संसार को पवित्र करने के लिए यहां आए हैं जिनके मुक में भगवान जी का नाम हिर्द्य में सानातन शिरी विश्णु जी का ध्यान तथा उदर में उनी का परसाद है वे यदि जाती के चंडाल हो तो भी वैशनव ही है जिनहें बेद ही अत्यंत प्रिय हैं संसार के सुख नहीं तथा जो निरंतर अपने धरम का पालन करते रहते हैं उन से भेट होने पर त इनकी द्रिष्टी में शिव और विश्णु जी में तथा ब्रह्मा जी में और शंकर जी में भी कोई भेद नहीं है उनके चरणों की पवित्र धूली में अपने शीष चड़ाता हूं वह समस्त पापों का विनाश करने वाली है गोरी गंगा तथा महालच्मी इन तीनों मे जो भेद नहीं समस्ते उन सभी मुनुश्यों को स्वर्ग लोग से भूमी पर आई हुए देवता समझना चाहिए जो अपनी शक्ती के अनुसार भगवान जी की परसंधा के लिए शरणा गतों की रक्षा तथा बड़े बड़े दान किया करता है उसे वैशनवों में सर्व सरेष्ट समझो जिनका नाम महान पापों की राशी को ततकाल भसं कर देता है उन भगवान के यूगल चरणों में जिसकी भक्ती है वही वैशनव है जिनकी इंद्रियां वश में हैं और मन भगवान के चिंतन में लगा रहता है उनको नमस्कार करके मनुश्य अपने जनम से लेकर मृत्यू तक के संपूरण जीवन को पवित्र बना लेता है पराई इस्तरी को तलवार की धार समझ कर यदि तुम उनका परित्याग करोगे तो संसार में तुम्हें सुयश से सुशोवित ऐश्वरे की प्राप्ती होगी इस परकार मेरे आदेश का पालन करते हुए त कुम उत्तम योग के द्वारा प्राप्त होने वाले परमधाम को पास सकते हुए जिसकी सभी महात्माओं ने परशंसा की है सारे बोलो भगवान शिरी नरायन जी की जै पाताल खंड अध्याई 105 शत्रुघन और पुशकल आदी का सब से मिलकर सैना सहित घोडे के साथ जाना राजा सुमंद की कथा तथा सुमद के द्वारा शत्रुघन का सत्कार शेश जी कहते हैं हे मुने शत्रुघन को इस परकार आदेश देकर भगवान शिरी राम जी ने अन्य योद्धाओं की ओर देखते हुए पुन्हे मधुरवानी में कहा हे वीरों मेरे भाई शत्रुघन घोडे की रक्षा के लिए जा रहे हैं तुम लोगों में से कोई वीर इनके आदेश का पालन करते हुए पीछे की और से इनकी रक्षा करने के लिए जाएगा जो अपने मर्म भेदी अस्तर शस्तरों द्वारा सामने आए हुए सब वीरों को जीतने तथा भुमंडल में अपने सुयश को फिलाने में समर्थ हो वह मेरे हाथ पर रखा हुआ यह बीड़ा उठा ले शिरी रगुनाथ जी के ऐसा कहने पर भरत कुमार कुशकल ने आगे भढ़कर उनके कल कमल से वह बीड़ा उठा लिया और कहा है स्वामिन मैं जाता हूँ मैं ही कवच आदी के द्वारा सब और से सुरक्षित हो तलवार आदी शस्त्र तथा धनुश वान धारन करके अपने चाचा शत्रुगहन के प्रिष्ट भाग की रक्षा करूँगा इस समय आपका परताप ही समूची प्रिथ्वी पर विजय प्राप्त करेगा ये सब लोग तो केवल निमित मात्र हैं यदि देवता असुर और मनुश्य सहित सारी तिरलो की युद्ध के लिए उपस्तित हो जाए तो उसे भी मैं आपकी किरपा से रोकने में समर्थ हो सकता हूँ ये सब बाते कहने की अवश्यक्ता नहीं है मेरा प्राकरम देखकर प्रभू को सुवयम ही सब कुछ ग्यात हो जाएगा ऐसा कहते हुए भरत कुमार की बाते सुनकर भगवान शिरी राम जी ने उनकी परशंसा की तथा साधू साधू कहकर उनके कथन का अनुमोदन कि इसके बाद वानर वीरों में परधान हनुमान जी आदिस सब लोगों से कहा महावीर है हनुमान जी मेरी बात ध्यान देकर सुनो मैंने तुम्हारे ही परसाद से यह अकंट कराज्य पाया है हम लोगों ने मनुश्य होकर भी जो समुंदर को पार किया तथा सीता जी के साथ जो मेरा मिलाप हुआ यह सब कुछ मैं तुम्हारे ही बल का परभाव समस्ता हूं। मेरी आज्या से तुम भी सैना के रक्षक होकर जाओ मेरे भाई शत्रुगं की मेरी ही भाते तुम्हें रक्षा करने चाहिए। हे महामते जहां जहां भाई शत्रगन की बध्धी विचलित हो वहाँ वहाँ तुम इन्हें समझा बुझा कर करतव्यका ज्ञान कराना परमबुद्धिमान शिरी रामचंदर जी का यह स्रेष्ट वचन सुनकर हलुमान जी ने उनकी आग्या शिरोधारे की और जाने के लिए तैयार होकर परणाम किया तब महाराज ने जंबान को भी साथ जाने का आदेश दिया और कहा अंगद गव्य मयंद दधी मुख बानर राज सुग्रीव शत वली अक्षिक नील नल मनो वेग तथा अधी गंता आदी सभी बानर सैना के साथ जाने को तैयार हो जाएं सब लोग रथों तथा सुवरण मैं अभूशनों से भी मोशित अच्छे अच्छे घोडों पर सवार हो बक्तर और टोप से सजधजकर शिग्र यहां से यात्रा करें शेश जी कहते हैं तत पस्चात बल और प्राकरम से शोभा पाने वाले शिरी राम चंदर जी ने अपने उत्तम मंत्री सुमंत्र को बुला कर कहा हे मंत्री वर बताओ इस कारे में और किन किन लोगों की न्युक्ति करना चाहिए कोन कोन मनुश्य अश्व की रक्षा करने में समर्थ है उनका प्रशन सुनकर सुमंत्र बोले हे शिरी रगुनाथ जी सुनिये आपके यहां संपूरण शस्त्र और अस्त्र के ज्यान से निपूर्ण महान विद्वान धनुर धर तथा अच्छी परकारवानों का संधान करने वाले अनेको वीर उपस्तित हैं उनके नाम ये है परताप, ग्रिया, नील रतन, लच्मी निधी, निपूताप, उग्र, अश्व और शस्त्र वित ये सभी बड़े चड़े राजा चतुर रंगणी सैना के साथ कवच आदी से सुसजित होकर जाएं और आपके घोड़े की रक्षा करते हुए शत्रुगहन जी की आग्या शिरोधारय करें मंतरी की यह बात सुनकर शिरी राम चंदर जी को बड़ा हर्ष हुआ और उन्होंने उनके बताए हुए सभी योद्धाओं को जाने के लिए आदेश जिया शिरी रगुनाथ जी की आग्या पाकर उन्हें बड़ी परसन्नता हुई क्योंकि वे बहुत दिनों से युद्ध की इच्छा रखते थे और राण में उन्मत होकर लड़ने वाले थे शिरी सीतापती की प्रिर्णा से वे सभी राजा कवच आदी से सुसज्जित हो अस्त्र शस्त्र लेकर शत्रुघन के निवास स्थान पर गए तदनंतर रिशी की आग्या पाकर शिरी राम चंदर जी ने अचारे आदी सभी रित्वज महा रिशियों को शास्त्रुघ्त उत्तमदच्छिनाई देकर उनका विधिवत पूजन किया उस समय शिरी रगुनाथ जी के यग्या में सब और यही बात सुनाई देती थी देते जाओ देते जाओ खूब धन लुटाओ किसी से नहीं मत करो साथ ही समस्त भोग समगरियों से युप्त अनका दान करो अनका दान करो इस परकार वह्यज्य चल रहा था उसमें दच्छिना पाई हुए स्रेष्ट ब्रहम्णों की भरमार थी वहाँ सभी तरह के शुब कर्मों का अनुस्थान हो रहा था इधर शिरी राम चंदर जी के छोटे भाई शत्रुगन अपनी माता के पास जा उन्हें प्रणाम करके बोले कल्यान मैं हे मा मैं घोडे की रक्षा के लिए जा रहा हूं मुझे आग्या दो तुम्हारी किरपा से शत्रुगों को जीत कर विजय की शोभा से संपन्न हो अन्य महराजाओं तथा घोडे को साथ लेकर लोट आऊंगा माता बोली हे बेटा जाओ हे महावीर तुम्हारा मार्ग मंगल मै हो हे सुमंते तुम अपने समस्त शत्रुओं को जीत कर फिर यहां लोट आओ तुम्हारा भतीजा पुशकल धर्म यग्यों में स्रेश्ट है उसकी रक्षा करना हे बेटा तुम पुशकल के साथ साकुशल तोट कर आओगे तभी मुझे अधिक परसन्नता होगी अपनी माता की ऐसी बात सुनकर शत्रुओं ने उत्तर दिया हे मा मैं अपने श्रीत की भाती पुशकल की रक्षा करूंगा तथा जैसा मेरा नाम है उसके अनुसार शत्रुओं का नाश करके परसन्नता पूर्वक लो तुम्हारे इन युगल चरणों का समरण करके मैं कल्यान का ही भागी होँगा ऐसा कहकर वीर शत्रुओं वहां से चल दिये तथा यग्य मंडप से छोड़ा हुआ वह यग्य का अश्व अस्त्र शस्त्रों की विद्या में पर्विन संपूरण युद्धाउं द्वारा चा की और गया उसका वेग वायू के समान था जब वे चलने को उधित हुए तो उनकी दाहनी बाह फड़क उठी और उन्हें कल्यान तथा विजय की सूचना देने लगी उधर पुशकल अपने सुंदर एवं सम्रिधी शाली मैहल में गए और वहां अपनी पती ब्रता पतनी से मिले जो सुवामी के दर्शन के लिए उतकंठित थी और उन्हें देख कर हर्ष में भर गई थी उससे मिलकर फुशकल ने कहा हे भदरे मैं चाचा शत्रुगन का प्रिष्ट पोशक होकर रत पर सवार हो यग्या के घोडे की रक्षा के लिए जा रहा हूं इस कारे के लिए म तेरी समस्त माताओं का सतकार करना तथा चरण दवाना आदी सभी परकार की सेवाई करना उनके परतीक कारे में उनकी आग्या का पालन करने में आदर एवं उस्साह के साथ परवत होना यहां लोपा मुद्रा आदी जितनी पतिवरता देवियां आई हुई हैं वे सभी अप वारा उन में से किसी का अफमान ना हो जाए इसके लिए सदा साबधान रहना शेश जी कहते हैं पुशकल जब इस पर कारुप देश दे चुके तो उनकी पती वरता पतनी कांती मती ने पती की और प्रेम पूरण द्रिस्टी से देखा तथा अत्यंत विश्वस्त होकर मंद मं मुस्कुराती हुई वह गदगद वानी में बोली हे नाथ संग्राम में आपकी सर्वत्र विजय हो आपको चाचा शत्रुगंजी की आग्या का सर्वत्हा पालन करना चाहिए तथा जिस परकार भी घोड़े की रक्षा हो उसके लिए सच्चेस्ट रहना चाहिए हे स्वामि आप शत्रुओं पर विजय प्राप्त करके अपने स्रेष्ट कुल की शोभा बढ़ाईए हे महाबाहो जाईए इस यात्रा में आपका कल्यान हो यह है आपका धनुश जो उत्तम गुण अर्थात सुद्रड परतियंचा से सुशोभित है इसे शीक्र ही हाथ में लीजिए इ भाई से व्याकुल हो उठेगा हे वीर यह आपके दोनों तरकश है इन्हें भांद लीजिए जिससे युद्ध में आपको सुख मिले इसमें वैरियों को टुकडे टुकडे पर डालने वाले अनेक वान भरे हैं हे प्राणनाथ कामदेव के समान सुन्दर अपने शरीर पर यह सुद्रड कवच धारन कीजिए जो विद्धुत की प्रभा के समान अपने महान परकाश से अंधकार को दूर किये देता है प्रियतम अपने मस्तक पर यह मुकुट भी पहन लीजिए जो मन को लुभाने वाला है साथ ही मनियों और रतनों से विभोशित ये दो उजवल क कुंडल है इने कानों में धारण की जिए पुशकल ने कहा हे प्रिय तुम जैसा कहती हो वह सब मैं करूंगा वीर पतनी हे कांती मती तुम्हारी इच्छा के अनुसार मेरी उत्तमकीरती का विस्तार होगा ऐसा कहकर प्राकर्मी वीर पुशकल ने कांती मती के दिये हुए सुन्दर मुकुट धनुश और विशाल तरकश इन सभी वस्तुओं को ले लिया। उन सब को धारण करके वे वीरोचित शोभा से संपन्न दिखाई देने लगे। उस समय संपूरण अस्त्र शास्त्रों के ज्ञानस में पर्विण उत्तम योदा पुष्कल की शोभा बहुत बढ़ गई। पती वरता कांती मती ने अस्त्र शास्त्रों से शोभहमान अपने पती को वीर माला से भी मुशित किया। तथा कुकुम्प, अंगूर, कस्तूरी और चंदन आदी से उनकी पूजा करके अनेकों फूलों के हार पहनाए। जो गुटने तक लटक कर पुष्कल की कांती बढ़ा रहे थे, पूजन के पस्चात उन सती ने बारंबार पती की आरती उतारी, उसके बाद पुष्कल बोले, हे भामनी, अब मैं तुम्हारे सामने ही यात्रा करता हूँ, पतनी से ऐसा कहकर, वे सुन्दर रत पर आरूड हुए, और अपने पिता भरत तथा, स जाकर उन्होंने बड़ी परसन्नता के साथ, पिता और माता के चरणों में मस्तक जुकाया, फिर पिता और माता की आग्या लेकर, वे पुलकित शरीर से शत्रुगहन की सैना में गए, जो बड़े बड़े वीरों से सुशोभित थी, तदनंतर शत्रुगहन शिरी जी के महा यग्य संबंधी घोडे को आगे करके, अनेकों रथियों पैदल चलने वाले शूर वीरों अच्छे अच्छे घोडों और सवारों से घिर कर, बड़ी परसन्नता के साथ आगे बढ़े, वे घोडे के साथ साथ पंचाल कुरू, उत्तर कुरू और दश अन आदी द चड़े थे, ब्रामन करते रहे, शत्रु घंजी सब परकार की शोभा से संपन्न थे, उन्हें उन सभी देशों में शिरी राम चंदर जी के संपूरण सुयश की कथा सुनाई पड़ती थी, लोग कहते थे, शिरी रगुनाथ जी ने रामन नामक असूर को मार कर, अपने भक जनों की रक्षा की है, अब पुन है, आश्व मेध आधी पवित्र कारें का अनुस्थान आरंब करके, भगवान शिरी राम जी तरी भुबुन में अपने सुयश का विस्तार करते हुए, संपूरण लोकों की भैई से रक्षा करेंगे, इस तरह भगवान जी का यशोगान क लोगों पर संतुष्ट होकर, पुरुष स्रेष्ट शत्रुगहन जी उन्हें पुरुषकार के रूप में सुंदरहार, नाना परकार के रतन और बहु मुल्य वस्तर देते थे। शिरी रगुनाथ जी के एक सचिव थे, जिनका नाम था सुमती, वे संपूरण विद्याओं में परवेण और तेजस्वी थे, वे भी शत्रुगहन जी के अनुगामी होकर आई थे, महाधीर शत्रुगहन उनके साथ अनेको गावों और जनपदों में गई, किन्तु शिरी रगुनाथ जी के परताप से कोई भी उस घोडे का अपहरण ना कर सका, भिन भिन देशों के जो बहुत से राजे महाराजे थे, वे यद्यपी महान बल से विमुहुशित तथा चतुरंगणी स्याना से संपन्न थे, तथा पी मोती और मनियों सहित बहुत सी संपत्ती साथ ले, घोडे की रक्षा में आए, वे शत्रुगहन के चरणों में गिर जाते और बारंबार कहन लगते थे, हे रगुनंदन यह राज्य तथा पुत्र पशु और बांधवों सहित सारा धन भगवान शिरी राम जी का ही है, हमारा इसमें कुछ भी नहीं है, उनकी ऐसी बाते सुनकर विपक्षी वीरों का हनन करने वाले शत्रुगहन जी वहां अपनी आग्या घोशित कर देते और उन्हें साथ ले आगे की मार्ग पर बढ़ जाते थे, हे ब्रह्मन इस परकार करम्ष है, आगे आगे बढ़ते हुए शत्रुगंजी घोडे के साथ अही छत्रा नगरी के पास जा पहुँचे, जो नाना परकार के मुनुश्यों से भरी हुई थी, उसमें ब्रहम् अन्य अन्य दिवीजों का निवास था, अनेकों परकार के रतनों से वह पूरी सजाई गई थी, सोने और सफ्टीक मनी के बने हुए महल तथा गोपूर अर्थात फाटक उस नगरी की शोभा बढ़ा रहे थे, वहां के मनुश्यय सब परकार के भोग भोगने वाले तथा चार से सुशोवित थे, वहां वान संधान करने में चतुर वीर हाथों में धनुश लिये, उस पूरी के स्रेष्ट राजा समुन्द को परसन किया करते थे, शत्रुघन ने दूर से ही उस नगरी को देखा, उसके पास ही एक उद्धान था, जो उस नगर में सब से परशो भहमान दिखाई देता था, तमाल और ताल आदी के ब्रिक्ष उसकी सुश्मा को और भी बढ़ा रहे थे, यग्या का घोड़ा उस उपवन के बीच में घुस गया, तथा उसके पीछे पीछे वीर शत्रुघन भी, जिनके चरण कमलों की सेवा में अनेको धनुर धर शत्रिय मौजूद थे, उसमें जा पहुँचे, वहाँ जाने पर उन्हें एक देव मंदिर दिखाई दिया, जिसकी रचना अदभुद थी, वह केलास, शिखर के समान उचा और शोभा से संपन्न था, देवताओं के लिए भी वह सेव्य जान पड़ता था, उस सुंदर दि जो अच्छे वक्ता थे, उचा, शत्रुगन बोले, हे मंतरी वर, बताओ, यह क्या है, किस देवता का मंदिर है, किस देवता का यहाँ पूजन होता है, तथा वे देवता किस हे तु से यहाँ विराजमान है, मंतरी सब बातों के जानकार थे, उन्होंने शत्रुगन का गर्चित होकर सुनो मैं सब बातों का यथावत वर्णन करता हूं इसे तुम कामाक्ष देवी का उत्तम स्थान समझो यह जगत को एक मात्र कल्यान परदान करने वाला है पूर्वकाल में अही छत्रा नगरी के स्वामी राजा समुंद की प्राथना से भगवती कामाक्षा यह विराजमान हूई जो भक्तों का दुख दूर करती हुई उनकी समस्त कामनाओं को पूरण करती है विरा शीरोमणी है शत्रुगन तुम इने परणाम करो मंत्री के वचन तुनकर शत्रुगों को ताप देने वाले नर स्रेष्ट शत्रुघन ने भगवती कामाक्षा को प्रणाम किया और उनके परकट होने के संबंद की सब बाते पूछी है मंत्रीवर अही छत्रा के स्वामी राजा सुमद कौन है उन्होंने कौन सी तपस्य की है जिसके परभाव से ये संपूरण लोकों की जन जनी कामाक्षा देवी संतुस्ट होकर यहां विराज रही है सुमती ने कहा हेमकूट नाम से परसिद एक पवित्र परवत है जो संपूरण देवताओं से सशोवित रहा करता है वहां रिशी मुनियों से सेवित विमल नाम का एक तीरत है वहीं राजा सुमद ने तपस्य की थी उनके राज्य की सीमा पर रहने वाले संपूरण सामंत नरेशों ने जो वास्तव में शत्रू थे एक साथ मिलकर उनके राज्य पर चड़ाई की उस युद्ध में उनके पिता माता और प्रजा वर्ग के लोग भी शत्रू के हाथ हम से मारे गई तब सरवदा असहाई होकर राजा समुद तपस्य के लिए उपयोगी विमलतीर्थ में गई और वहां तीन वर्ष तक एक पैर से खड़ा हो मन ही मन जगदंबा का ध्यान करते रहे उस समय उनकी आँखें नासिका के अगर भाग पर जमी रहती थी इसके बाद तीन वर्षों तक उन्होंने सुखे पत्ते चवा कर अत्यंत उग्र तपस्या की जिसका अनुस्ठान दूसरे के लिए अत्यंत कठिन था तपस्यात पुनहें तीन वर्षों तक उन्होंने और भी कठोर नियम धारण किये जाड़े के दिनों में वे पानी में डूबे रहते गर्मी में पंच अगनी का सेवन करते और वर्षा काल में बादलों की और मुह की ये मैदान में खड़े रहते थे तदनंतर उन्हें तीन वर्षों तक वे धीर राजा अपने हिर्द्यांत वर्ती प्राण वायू को रोक कर केवल भवानी के ध्यान में सलगन रहे उस समय उन्हें जगदंबा जी के सिवा दूसरा कुछ दिखलाई नहीं देता था इस परकार जब बहरमा वर्षवतीत हो गया तो उनकी भारी तपस्या देखकर इंद्र ने मन ही मन उस पर विचार किया और भई के कारण वे उन से डह करने लगे उन्होंने अपसराओं के साथ कामदेव को जो ब्रहमा जी और इंद्र जी को भी प्रास्त करने के लिए उधित रहता था परिवार सहित बुलाकर इस परकार आग्या दी सके हे कामदेव तुम सब का मन मोहने वाले हो जाओ मेरा एक प्रिया कार्या करो जैसे भी हो सके राजा सुमूद की तपस्या में बिघन डालो कामदेव ने कहा हे देवराज मुझ सेवक के रहते हुए आप चिंता ना कीजिए हे आर्या मैं अभी सुमंद के पास जाता हूँ आप देवताओं की रक्षा कीजिए ऐसा कहकर कामदेव अपने सखा बसंत तथा अपसराओं के समूद को साथ लेकर हेम कूट परवत पर गया बसंत ने जाते ही वहां के सारे ब्रिक्षों को फल और फूलों से सुशोभित कर दिया उनकी डालियों पर कोयल कूकने तथा भमर गुंजार करने लगे दच्छन दिशा की ओर से ठंडी ठंडी हवा चलने लगी जिसमें कृत माला नदी के तीर पर खिले हुए लवंग कुस्मों की सुगंद आ रही थी इस परकार जब समूचे बन में बसंत की शोभा च्छा गई तो अब सराओं में सरेष्ट रंभा अपनी सक्षियों से घिर कर सुमंद के पास गई रंभा का सुवर्क किनरों के समान मनोहर था वह मिर्दंग और पणव आदी नाना परकार के बाजे बजाने में भी निपूर्ण थी राजा के समीब पहुँचकर उसने गाना अरंभ कर दिया महराज सुमंद ने जब वह मधुर गान सुना बसंत की मनोहारणी छटा देखी तथा मन को लुभाने वाली कोयल की मीठी तान सुनी तो चारों और द्रिश्ची दोडाई फिर सारा रहस से उनकी समझ में आ गया राजा को ध्यान से जगा देख फूलों का धनुश धारण करने वाले काम देव ने बड़ी फूर्ती दिखाई उसने उनके पीछे की और खड़ा होकर ततकाल अपने धनुश चड़ाह लिया इतने ही में एक अपसरा अपने नेत्र पल्वों को नचाती हुई राजा के दोनों चरण दवाने लगी दूसरी सामने खड़ी होकर कटाक्ष पात करने लगी तथा तीसरी शरीर की शंगर जनित चेस्ताइं अर्थात तरह तरह के हाव भाव परदशिक करने लगी इस परकार अपसराओं से घिर कर जितेंदरियों के शिरो मणी बुद्धिमान राजा सुमंद यूँ चिंता करने लगे ये सुंदरी अपसराओं मेरी तपस्या में बिघन डालने के लिए यहां आई हैं इन्हें इंदर ने भेजा है ये सब की सब उनकी आग्या के अनुसा भावाय करेंगी इस परकार चिंता से आकुल होकर धीर चित में धावी तथा वीर राजा सुमंद ने अपने हिर्दय में अच्छी तरह विचार किया इसके बाद वे देवांगनाओं से बोले है देवियों आप लोग मेरे हिर्दय मंदिर में विराजमान जगदम्बा जी क सब रूप हैं आप लोगों ने जिस सवर्गिय सुख की चर्चा की है वह अत्यंत तुछ और अनिश्चित है मैं भक्ति भाव से जिनकी अराधना में लगा हूं वे मेरी स्वामनी जगदंबा मुझे उत्तम वर्दान देगी जिनकी किरपा से सत्य लोक को पाकर भगवान भ्र ये भक्तों का दुख दूर करने वाली है भगवती की किरपा के समान नंदन बन अत्वा सुवरण मंडित मेरू घिरी क्या है और यह सुधा भी किस गिंती में है जो थोड़े से पुन्ने के द्वारा प्राप्त होने वाली और दानवों को दुख में डालने वाली है राजा का यह वचन सुनकर काम देव ने उन पर अनेकों वानों का प्रहार किया किन्तु वह उनकी कुछ भी हानी ना कर सका वे सुंदरी अपसराएं अपने कुटित कटाक्ष नुपूरों की जहनकार अलिंगन तथा चित्वन आदी के द्वारा उनके मन को मोह में न डाल सकी अंत म निराश होकर जैसे आई थी वैसे ही लोट गई और इंद्र से बोली राजा सुमंद की बुद्धी स्थिर है उन पर हमारा जादू नहीं चल सकता अपने प्रेतन के व्यर्थ होने की बात सुनकर इंद्र डर गई इधर जगदंबा जी ने महाराज सुमंद को जितेंद्र य उनकी कांती करोडो सूरियों के समान थी वे अपनी चार भुजाओं में धनुश वान अंकुष और पाश धारन किये हुए थी माता का दर्शन पाकर बुद्धिमान राजा को बड़ी परसन्नता हुई उन्होंने बारंबार मस्तक जुका कर भक्ती भावना से परकट हुए म माता दुर्गा को प्रणाम किया वे बारंबार राजा के शरीर पर अपने कोमल हाथ फेरती हुई हस रही थी महामती राजा सुमद्ध के शरीर में रोमांच हो आया उनके अंतह करण की व्रिती भक्ती भाव से उतकंठित हो गई और वे गदगद स्वर से माता की इस परकार स्तुती करने लगे हे देवी आपकी जय हो हे महा देवी भक्त जनसदा आपकी ही सेवा करते हैं भगवान ब्रह्मा और इंद्र आदी समस्त देवता आपके युगल चरणों की अराधना में लगे रहते हैं आप पाप के सपर्ष से रहित हो आप ही के परताप से अगनी पराणियों के भीतर और बाहरस्थित होकर सारे जगत का कल्यान करते हैं हे महा देवी देवता और असुर सभी आपके चरणों में नतमस्तक होते हैं आप ही विद्यत था आप ही भगवान विश्नुजी की महा माया हैं एक मात्र आप ही इस जगत को पवित्र करने वाली हैं आप ही अपनी शक्ती से इस संसार के स्रिष्टी और पालन करती हैं, जगत के जीवों को मोह में डालने वाली भी आप ही हैं, सब देवता आप ही से सिर्धी पाकर सुखी होते हैं, हे माते हे, आप दिया की स्वामनी, सब की वंदनिया तथा भक्तों पर सनेह रखने वाली हैं, मेरा पालन कीजिए, मैं आप के चरण कमलों का सेवक हूँ, मेरी रक्षा कीजिए, सुमती ने कहा, इस परकार की हुई स्तूती से संतुष्ट होकर, जगत माता का माक्षा, अपने भक्त सुमद से, जिन का शरीर तपस्या के कारण दुर्बल हो रहा था, बोली, हे बेटा, कोई उत्तम वर मांगो, माता का यह वचन सुनकर, राजा सुमद को बड़ा हर्श हुआ, और उन्होंने अपना खोया हुआ, अकंटक राज्य है, जगत माता भवानी जी के चरणों में अविचल भक्ती, तथा अंत में संसार सागर से पार उतरने वाली, मुक्ती का वर्दान मांगा, कामाक्षा ने कहा, हे सुमंद, तुम सर्वत्र अकंटक राज्य प्राप्त करो, और शत्रूं के द्वारा तुम्हारी कभी प्राजय ना हो, जिस समय महाय शस्वी, शिरी रगुनाथ जी, रावन को मार कर सब समगरियों से सुशोवित, आश्व मेध्य यज्य का अनुस्थान करेंगे, उस समय शत्रमों का दमन करने वाले, उनके महावीर भराता, शत्रू घन, वीर आदी से घिर कर, गोडे की रक्षा करते हुए, यहां आएंगे, तुम उन्हें अपना राज्य सम्रिधी और धन आदी सब कुछ सोप कर, उनके साथ प्रित्व पर ब्रहमन करोगे, तथा अंत में भगवान ब्रहमा जी इंद्र और शिव आदी से सेवित भगवान शिरी राम जी को प्रणाम करके, ऐसी मुक्ति प्राप्त करोगे, जो यम नियमों का साधन करने वाले योगियों के लिए भी दुरलब है, ऐसा कहकर देवता और असूरो से अभिवंदित कामाक्षा देवी वहां से अंतरधान हो गई, तथा सुमुद भी अपने शत्रूओं को मार कर अही छत्रा नगरी के राजा हुए वहीं, ये इस नगरी के स्वामी राजा सुमद है, यद्यपी ये सब परकार से सामर्थ तथा बल और वहनों से संपन है, त तथा पी तुम्हारे यग्य संबंद ही घोड़े को नहीं पकडेंगे, क्योंकि महा माया ने इस बात के लिए इनको भली भाती शिक्षा दी है, शेश जी कहते हैं, सुमित के मुख से राजा समुद का यह वरतांत सुनकर, महान यशस्वी बुद्धिमान और बलवान शत्र गंजी बड़े परसन हुए तथा सादू सादू कहकर उन्होंने अपना हर्ष पर कट किया, उधर अही छत्रा के स्वामी अपने सेवक गणों से घिरकर सुख पूर्वक राजसभा में विराजमान थे, वेद वेता ब्रहमन तथा धन धान्य से संपन्य वेश्य भी उनके प किसी ने आकर राजा से कहा, हे स्वामी ना जाने किस का घोड़ा नगर के पास आया है, जिसके ललाट में पत्र बंधा हुआ है, यह सुनकर राजा ने तुरंत ही एक अच्छे सेवक को भेजा और कहा, जाकर पता लगाओ, किस राजा का घोड़ा मेरे नगर के निकट आया ह सेवक ने जाकर सब बात का पता लगाया, और महान शत्रियों से सेवित राजा सूमद के पास आरंब से ही सारा वरतांत कह सुनाया, शिरी रगुनाथ जी का घोड़ा है, यह सुनकर बुद्धिमान राजा को चीर काल की पुरानी बात का समरण हो आया, और उन्होंने सब लो वे सब लोग अपने अपने घरों पर तोरण आदी मांगलिक वस्तूओं की रचना करें, इन सब बातों के लिए आग्या देकर स्व्यम राजा सूमद अपने पुत्र पोत्र और रानी आदी समस्त परिवार को साथ लेकर शत्रुघन के पास गए, शत्रुघन ने पुशकल आदी योध्धाओं तथा मंत्रियों के साथ देखा, वीर राजा सूमद आ रहे हैं, राजा ने आकर बड़ी परसनता के साथ शत्रुघन को परणाम किया, और कहा, हे प्रभो, आज मैं धन्या और करतार्थ हो गया, आपने यहां दर्शन देकर मेरा बड़ा सत्कार किया, म माता काम आक्षा देवी ने पूर्वकाल में जिस बात के लिए मुझ से कहा था, वह आज और इस समय पूरी हुई है, शिरी राम जी के छोटे भाई महाराज हे शत्रुघन जी, अब चल कर मेरी नगरी को देखिए, यहां के मनुश्यों को करतार्थ कीजिए, तथा मेरे समस कुल को पवित्र बनाईए, ऐसा कहकर राजा ने चंद्रमा के समान कांती वाले शुएत, गजराज पर शत्रुघन और महावीर पुषकल को चड़ाया, तथा पीछे स्वयम भी सवार हुए, फिर महाराज सुमद की आग्या से भैरी और पणब आदी बाजे बजने लगे, वीना आदी की मधूर धवनी होने लगी, तथा इन समस्त वांधियों की तुमूल धवनी चार और व्यापत हो गई, धीरे धीरे नगर में आकर सब लोगों ने शत्रुघन जी का अभिनंदन किया, उनकी बुद्धी के लिए शुभ कामना परकट की, तथा वे वीरों से सु लिए राज मंदिर में उतरे, उस समय सारा राज भवन तोरण आदी से सजाया गिया था, तथा स्व्यम राजा समुद्ध शत्रुघन जी को आगे करके चल रहे थे, महल में पहुंचकर उन्होंने परसन्नता पूर्वक अर्ग आदी के द्वारा शत्रुघन जी का पूजन किया और अपने सब कुछ भगवान शिरी राम जी की सेवा में अरपन कर दिया, सारे बोलो भगवान शिरी नराण जी की जयाए पाताल खंड अध्याय एक सो छे, शत्रुघन का राजा सुमद्ध को साथ लेकर आगे जाना और चियवन मुनी के आश्रम पर पहुंचकर सुम सुमती के मुख से उनकी कथा सुनना, चियवन जी का सुक कन्या से विवाह, शेश जी कहते हैं तदनंतर नर स्रेष्ट राजा सुमद्ध ने शिरी रगुनाथ जी की उत्तम कथा सुनने के लिए उस सुक होकर स्वागत सतकार से संतुस्ट हुए, शत्रुघन जी से वार्तल आप आरंभ किया, सुमत बोले, हे महामते, संपूरण लोकों के शिरो मनी, भगतों की रक्षा के लिए अवतार ग्रहन करने वाले, तथा मुझ पर निरंतर अनुग्रह रखने वाले, भगवान शिरी राम जी, आयोध्या में सुक पूर्वक तो विराज रहे हैं ना, ये लोग धन्य हैं, जो सदा अनंद मगन होकर, अपने नेत्र पूटों के द्वारा, शिरी रगुनाथ जी के मुखार बिंद का मकरंद पान करते रहे हैं, हे नर्सरेस्ट, अब मेरी कुल परंपरा तथा राज्य भूमी आदी, सब वस्तुएं पूरण सफल हो गई, दिया से द्रवित होने वाली माता कामाक्षा देवी ने पूर्व काल में मुझ पर बड़ी कूपा की थी, राजाओं में स्रेस्ट वीर सुमुद के ऐसा कहने पर, शत्रुधन ने शिरी रगुनाथ जी के गुणों को परकट करने वाली सब कथाएं कह सुनाई, वे तीन रातरी तक वहां ठहरे रहे, इसके बाद उन्होंने राजा के साथ वहां से जाने का विचार किया, उनका अभी प्राय जानकर सुमद ने शिग्र ही अपने पुत्र को राज्य पर अभी शिक्त कर दिया, तथा उन महा बुद्धिमान नरेश ने शत्रुधन के सेवकों को बहुत से वस शत्र रतन और नाना परकार के धन दिये, तपस्चात शत्रुधन ने धनुश धारन किये हुए राजा समुद को साथ लेकर अपने बहुअग्य मंत्रियों, पैदल योद्धाओं, हाथियों और अच्छे घोडे जुते हुए अने को रतों के साथ वहां से यातर अरंभ की, शिरी रगुनाथ जी के परताप का आश्रे लेकर, वे हस्ते हस्ते मार्ग तै करने लगे, पियोशनी नदी के तीर पर पहुँच कर, उन्होंने अपनी चाल तेज कर दी, तथा शत्रुधन पर परहार करने वाले समस्त योद्धा भी, पीछे पीछे उनका साथ देने लगे वे तपस्वी रिशियों के भाती भाती के आश्रम देखते तथा वहां शिरी रगुनाथ जी के गुणगान सुनते हुए यात्रा कर रहे थे, उस समय उन्हें चारों और मुनियों की यह कल्यान मैवानी सुनाई पड़ती थी, यह यग्या का आश्म चला जा रहा है, जो श शिरी शत्रुगन जी के द्वारा सब और से सुरक्षित है, भगवान जी का अनुसरण करने वाले वानर तथा भगवान भक्त भी उनकी रक्षा कर रहे हैं, जिनकी चित भृतियां भक्ती से निरंतर परभावित रहती हैं, उन महारिश्यों की प्रभोक्त बाते सुनकर, श एक विशुद आश्रम देखा, तो निरंतर होने वाली भेदों की धवनी से, उसको शिरवन करने वाले मनुश्यों का सारा मंगल नस्ट किये देता था, वहां का संपूरण अकाश अगनी होत्र के समय दी जाने वाली आहुती के धूम से पवित्र हो गया था, सरेस्ट मुनियों के द्वारा स्थापित किये हुए अनेको यग्य संबंधी यूप उस आश्रम को सुशोभित कर रहे थे, वहां सिह भी पालन करने योग्य गायों की रक्षा करते थे, चुहे अपने रहने के लिए बिल नहीं खोदते थे, क्योंकि वहां उन्हें बिलियो से भै नहीं था, साप सदा मोरों और नेवलों के साथ खेलते रहते थे, हाथी और सिह एक दूसरे के मित्र होकर उस आश्रम पर निवास करते थे, म्रिग वहां प्रेम पूर्वक चरते रहते थे, उन्हें किसी से भै नहीं था, गवों के थन, घडों के समान दिखाई देते थे, उनका विग्रह नंदनी की भाती, समपूरण कामनाओं को पूरण करने वाला था, और वे अपने खुरों से उठी हुई धूल के द्वारा, वहां की भूमी को पवित्र करती थी, हाथों में समीधा धारन करने वाले स्रेष्ट मुनिवरों ने, वहां की भूमी को धार् का अनुस्थान करने के योग्या बना रखा था उस आश्रम को देखकर शत्रु घंजी ने सब बातों को जानने वाले श्री राम मंत्री सुमिती से पूछा शत्रु घंजी बोले है सुमते यह सामने किस मुनी का आश्रम शोभा पा रहा है यहां सब जन्तु आपस का बैर करते हैं तथा यह मुनियों की मंडली से भी भरा पूरा दिखाई देता है मैं मुनी की वारता सुनूंगा तथा उनका वरतांत श्रवन करके अपने को पवित्र करूंगा महात्मा शत्रु घंजी यह उत्तम वचन सुनकर परम मेधावी श्री रगुनाथ जी के मंत्री सुम इसे महारशी चयवन जी का आश्रम समझो यह बड़े बड़े तपस्वियों से सुशोभित तथा वैरशुन्य जन्तुओं से भरा हुआ है मुनियों की पतनिया भी यहां निवास करती हैं महामुनी चयवन वे ही हैं जिन्होंने मनु पुत्र शिर्याती के महान यग्य में इंद्र का मान भंग किया और अश्वनी कुमारों को यग्य का भाग दिया था शत्रुगन ने पूछा है मंत्री वर महारशी चयवन जी ने कब अश्वनी कुमारों को देवताओं की पंगती में बिठा कर उन्हें यग्य का भाग अरपन किया था तथा देवराज इंद्र उस महायग्य में क्या किया था। सुम्ती ने कहा हे सुमित्रानंदन भगवान ब्रह्मा जी के वंच में महारिशी भ्रिगु बड़े विख्यात महात्मा हुए है। एक समे संध्या के समे समीधा लाने के लिए वे आश्रम से दूर चले गए थे। उसी समे दमन नाम का एक महावली राक्षस उनके यग्यका नाश करने के लिए आया। और उच स्वर से अत्यंत भ्यंकर वचन बोला कहा है वह अधम मुनी और कहा है उसकी पापरहित पतनी। वह रोश में भरकर जब बारम बार इस परकार कहने लगा तो अगनी देवता ने अपने उपर राक्षस से भै उपस्तित जानकर मुनी की पतनी को उसे दिखा दिया। वह सती सादवी नारी गर्ववती थी राक्षस ने उसे पकड लिया वेचारी अवला कुरीरी की भाती विलाब करने लगी। हे महारिशी भ्रिगू रक्षा करो हे पती देव बचाओ हे प्राणनाथ तपोनिधे मेरी रक्षा करो इस परकार वह आर्थ भाव से पुकार रही थी तथा पी राक्षस उसे लेकर आश्रम से बाहर चला गया और दुस्ट ताभरी बातों से महात्मा भ्रिगू की उस पती ब्रता पतनी को अपमानित करने लगा उस समय महान भैसे तरस्त होकर वह गर्भ मुनी पतनी के पेट से गिर गया उस नवजात शिशु के नित्र पर ज्वलित हो रहे थे मानो सती के शरीर से अगनी देव ही पर कट हुए है उसने राक्षस की और देखकर कहा हे दूस्ट अव तु यहां से ना जा अभी जल कर भसम हो जा सती के सपर्ष करने के कारण तेरा कल्यान न होगा बालक के इतना कहते ही वह राक्षस गिर पड़ा और तुरंत जल कर राख का धेर हो गया तब माता अपने बच्चे को गोद में लेकर उदास मन से आश्रम पर आई महारिशी भ्रिगु को जब मालुम हुआ कि यह सब अगनी देव की ही कर्तूत है तो वे क्रोध से व्याकुल हो उठे और शाप देते हुए बोले शत्रू को घर का भेद बतलाने वाले हे दुस्टात्मा तु सर्व भक्षी हो जा अर्थात पवित्र आपवित्र सभी वस्तूं का आहार कर यह शाप सुनकर अगनी देव को बड़ा दुख हुआ उन्होंने मुनी के चरण पकड़ लिये और कहा हे प्रभू तुम देया के सागर हो हे महामते मुझ पर अनुग्रह करो हे धार्मिक शिरूमने मैंने जूट बोलने के भाई से उस राक्षस को आपकी पतनी का पता बता दिया था इसलिए मुझ पर किरपा करो अगनी की प्राथना सुनकर तपस्वी मुनी देया से धर्वित हो गए और उन पर अनुग्रह करते हुए इस परकार बोले हे अगने तुम सर्व भक्षी होकर भी पवित्र ही रहोगे तद पस्चात परम मंगल मैं विपरवर भ्रिगुने सनान आदी से पवित्र हो हाथ में कुश लेकर गर्व से घिरे हुए अपने पुत्र का जात करम आदी संसकार किया उस समय संपूरण तपस्वियों ने गर्व से रहित होने के कारण उस बालक का नाम चयवन रख दिया भ्रिगु कुमार चयवन शुकल पक्ष की प्रतिपाद के चंदरमा की भाती धीरे दीरे बढ़ने लगे कुछ बढ़े हो जाने पर वे तपस्या करने के लिए जगत को पवित्र करने वाली नर्मदा नदी के तक पर गई वहाँ पहुँचकर उन्होंने दस हजार वर्षों तक तपस्या की उनके दोनों कंधों पर दीमकों ने मिट्टी के धेरी जमा कर दी और उस पर दो पलाश के ब्रिच उग आए हरिन उत्सुकता पूर्वक वहाँ आते और मुनी के शरीर में अपनी देहे रगड कर खुजली मिटाते थे किन्तु उनको इन सब बातों का कुछ भी ज्यान नहीं रहता था वे आविचल भाव से स्थेर रहते थे एक समय की बात है मनु के पुत्र राजा शर्याती तीर्थ यात्रा के लिए तैयार होकर परिवार सहित नर्मदा के तट पर गए उनके साथ बहुत बड़ी सैना थी महानदी नर्मदा में सनान करके उन्होंने देवता और पित्रों का तरपन किया तथा भगवान शिरी विश्णुजी की परसन्यता के लिए बरहमणों को नाना परकार के दान दिये राजा के एक कन्या थी जो तपाए हुए सोने के अभूशन पहन कर बड़ी सुंदरी दिखाई देती थी वह अपनी सक्यों के साथ बन में इधर उधर विचरने लगी वहां उसने महान बिरिक्षों से सुशोभित बलमीक अर्थात मिट्टी का धेर देखा जिसके भीतर एक ऐसा तीज दिख पड़ा जो निमेश और उनमेश से रहित था उसमें खुलने मिचने की क्रिया नहीं होती थी राज कन्या को तुहल वश उसके पास गई और शलाकाओं से दवा कर उसे फोड डाला फूटने पर उससे खोन निकलने लगा यह देख कर राज कुमारी को बड़ा खेद हुआ और वह दुख से कातर हो गई अपराद से दवी होने के कारण उसने माता और पिता को इस दुरगठना का हाल नहीं बताया वह भै से आतुर होकर सव्यम ही अपने लिए शोक करने लगी उस समय पृत्वी कापने लगी अकाश से उलका पात होने लगा सारी दिशाएं धुमिल हो गई तथा भगवान सूरे के चारो और घेरा पड़ गया राजा के कितने ही घोडे नस्ट हो गए बहुत तेरे हाथी मर गए धन और रतन का नाश हो गया तथा उनके साथ आई हुए लोगों में परस पर कलह होने लगा वह उत्पात देखकर राजा डर गए उनका मन कुछ उदिगन हो गया वे सब लोगों से पूछने लगे किसी ने मुनी का अपराद तो नहीं किया है परमपरा से उन्हें अपनी पुतरी की कर्तूत मालूम हो गई और वे अत्यंत दुखी होकर सैना और सवारियों सहित मुनी के पास गए भारी तपस्या में लगे हुए तपो निधी चेवन मुनी जी को देखकर राजा ने स्तूती के द्वारा उन्हें परसंद किया और कहा हे मुनीवर दिया कीजिए तब महा तपस्वी मुनी स्रेष्ट चेवन जी ने संतूस्ट होकर कहा हे महराज तुम्हें मालूम होना चाहिए कि यह सारा उत्पात तुम्हारी पुतरी का ही किया हुआ है तुम्हारी कन्या ने मेरी आँखे फोड़ डाली है इनसे बहुत खून गिरा है इस बात को जानते हुए भी उसने तुम से नहीं बताया है इसलिए अब तुम शास्त्रिय विधी के अनुसार मुझे उस कन्या का दान कर दो तब सारे उत्पातों की शांती हो जाएगी यह सुनकर राजा को बड़ा दुख हुआ और उन्होंने उत्तमकुल नई अवस्था सुन्दर रूप अच्छे सभाव तथा शुब लच्छनों से संपन अपनी प्यारी पुत्री उन अन्भे महारिशी को व्याह दी राजा ने कमल के समान नेत्रो वाली उस कन्या का जब दान कर दिया तो मुनी के क्रोध से परकट हुए सारे उत्पात ततकाल शांत हो गए इस परकार तपो निधी मुनीवर च्यावन जी को अपनी कन्या देकर राजा शिर्याती फिर अपनी राजधानी को लोट आए पुत्री पर दिया आने के कारण वे बहुत दुखी थे सारे बोलो भगवान शिरी नरायन जी की जय पाताल खंड अध्याए एक सो साथ सुकर्ण्या के द्वारा पती की सेवा च्यावन को योवन प्राप्ती उनके द्वारा अश्वनी कुमारों को यग्यभाग अरपन तथा महामुनी च्यावन जी का आयोध्य गमन सुम्ती ने कहा हे सुमित्रनंदन राजा श्रियाती के चले जाने के पस्चात महारिशी च्यावन जी पतनी रूप में प्राप्त हुए उनकी कन्या के साथ अपने आश्रम पर रहने लगे उसको पाकर उन्हें बड़ी परसन्नता हुई थी योगा भ्यास में परवत होने के कारण उनके सारे पाप धुल गई थे वह कन्या अपने स्रेष्ट पती की सेवा करने लगी यद्यपी वे नेत्रों से हीन थे और बुढ़ापे के कारण उनकी शारीरिक शक्ती जवाब दे चुकी थी तथापी वह उन्हें अपने अभिस्ट पूरण करने वाले कुल देवता के समान समझ कर उनकी सेवा करती थी जैसे शची इंद्र की सेवा में ततपर होकर परसन्नता प्राप्त करती है उसी परकार उस सुंदरी सती को अपने प्रियतम पती की सेवा में बड़ा अनंद आता था पती भी सधारण नहीं तपस्या के भंडार थे और उनका आश्रय अर्थात मनोभाव बहुत ही घंबेर था तो भी वह उनकी परतेक चेस्ता को जानती हर एक अभी प्राय को समझाती हुई सेवा में सलगन रहती थी वह सुंदर शरीर वाली राजकुमारी सभी शुब लच्छनों से संपन और कृशांगी थी तो भी फल मूल और जल का आहार करती हुई अपने स्वामी के चरणों की सेवा करती थी सदापती की आग्या पालन करने के लिए तैयार रहती और उनहीं के पूजन आदर सत्कार में समय बिताती थी संपूरन प्राणियों का हित साधन करने में उसका अनुराग था वह काम दंब द्वेश लोब भै और मद का परित्याग करके साबधानी के साथ उधित रहकर सरवदा चेवन मुनी को संतुस्ट रखने का यतन करती थी हे महाराज इस परकार वानी शरीर और क्रिया के द्वारा मुनी की सेवा करती हुई उस राज कुमारी ने एक हजार वर्ष वतीत कर दिये तथा अपनी कामनाओं को मन में ही रखा मुनी पर कभी परकट नहीं किया एक समय की बात है मुनी के आशरम पर देव बैद अश्वनी कुमार पधारे सुकन्या ने स्वागत के द्वारा उनका सम्मान करके उन दोनों का पूजन अर्थात अतिथ्य सत्कार किया शर्याती कुमारी सुकन्या के किये हुए पूजन तथा अर्ग्य पाद्या आदी से उन सुन्दर शरीर वाले अश्वनी कुमारों के मन में परसन्यता हुई उन्होंने सनेहवश उस सुन्दरी से कहा हे देवी तुम कोई वर मांगो उन दोनों देव वैदों को संतुष्ट देख बुद्धि मती नारियों में स्रेष्ट राज कुमारी सुकन्या ने उन से वर मांगने का विचार किया अपने पती के अभी प्राय को लच्छे करके उस ने कहा हे देवताओं यदि आप मुझ पर परसन्न हैं तो मेरे पती को नेत्र परदान कीजिए सुकन्या का ये मनोहर वचन सुनकर तथा उसके सतितब को देखकर उन स्रेष्ट वैदों ने कहा यदि तुम्हारे पती यग्य में हम लोगों को देवोचित भाग अरपन कर सकें तो हम इनके नेत्रों में स्पस्ट रूप से देखने की शक्ती पैदा कर सकते हैं चयमन जी ने भी उन तेजस्वी देवताओं को यग्य में भाग देने के लिए हामी भर दी तब वे दोनों आश्विनी कुमार अत्यंत परसन होकर महान तपस्वी चयमन जी से बोले हे मुने सिद्धों द्वारा तयार किये हुए इस कुंड में आप गोता लगावे ऐसा कहकर उन्होंने चयमन मुनी जी को जिनका श्रीर व्रिधा अवस्था का ग्रास बन चुका था तथा जिनकी नसनाडियं साफ दिखाई दे रही थी उस कुंड में परवेश कराया और स् भी उस में गोता लगाया तत्पस्चात उस कुंड में से तीन पुरुष परकट हुए जो अत्यंत सुंदर और नारियों का मन मोहने वाले थे उनका रूप एक ही समान था सोने के हार कुंडल तथा सुंदर वस्त्र तीनों के शरीर पर शोभा पा रहे थे सुंदर शरीर वाली सुकन्या उन तीनों को अत्यंत रूपवान और भगवान सूर्य के समान तेजस्वी देखकर अपने पती को पहचान न सकी तब वह साधवी दोनों अश्विनी कुमारों की शरण में गई सुकन्या के पाती वरत्य से संतुस्त होकर उन्होंने उसके पती को दिखा दिया और रिशी से विदा ले वे दोनों विमान पर बैठकर स्वर्ग को चले गई अब उन्हें इस बात की आशा हो गई थी कि जब मुनी यग्य करेंगे तो उसमें हम लोगों को भी अवश्य भाग देंगे तदनंतर किसी समय राजा श्रियाती के मन में यह इच्छा हुई कि मैं यग्य द्वारा देवताओं का पूजन करूं उस समय उन्होंने महारिशी चयवन जी को बुलाने के लिए अपने कई सेवक भेजे उनके बुलाने पर महातपस्वी विप्रवर चयवन वहां गए साथ में उनकी धरम पतनी सुकन्या भी थी जो मुनियों के समान अचार विचार का पालन करने में पक्की हो गई थी जब पतनी के साथ वे महारिशी राज भवन में पधारे तब महा यशस्वी राजा शर्याती ने देखा कि मेरी कन्या के पास एक सूर्य के समान तेजस्वी पुरुष खड़ा है सुकन्या ने पिता के चरणों में प्रणाम किया किन्तु शर्याती ने उसे आशिरवाद नहीं दिया वे कुछ आपरसन्न से होकर पुत्री से भोले हे अरी तुने यह क्या किया अपने पती महारिशी चेवन को जो सब लोगों के वंदनिय है धोका तो नहीं दे दिया क्या तुने उन्हें भुड़ा और अप्रिया जान कर छोड़ दिया और अब तु इस रह चलते जार पुरुष की सेवा कर रही है तेरा जनम तो स्रेश्ट पुरुषों के कुल में हुआ है फिर ऐसी उल्टी बुद्धी तुझे कैसे प्राप्त हुई ऐसा करके तु तो अपने पिता तथा पती दोनों के कुल को नर्क में ले जा रही है पिता के ऐसा कहने पर पवित्र मुस्कान वाली सुकन्या किंचित मुस्कुरा कर बोली हे पिता जी ये जार पुरुष नहीं आपके जमाता भ्रिगुनंदन महारिशी चयवन जी ही है इसके बाद उसने पती की नई अवस्था और सुंद्रे प्राप्ती का सारा समाचार पिता से कह सुनाया सुनकर राजा शर्याती को बड़ा विसमे हुआ और उन्होंने अत्यंत परसन होकर पुत्री को च्छाती से लगा लिया इसके बाद चयवन जी ने राजा से सुम याग का अनुस्थान कराया और सुम पान के अधिकारी ना होने पर भी दोनों अश्वनी कुमारों के लिए उन्होंने सुम का भाग निश्चित किया महारिशी तपोवल से संपन्न थे अतह उन्होंने अपने तेज से अश्वनी कुमारों को सुम रस का पान कराया अश्वनी कुमार बैद होने के कारण पंक्ती पावन देवताओं में नहीं गिने जाते थे उन्हें देवता अपनी पंक्ती में नहीं बिठाते थे परंतु उस दिन ब्रहमन स्रेष्ट चयवन जी ने उन्हें देव पंक्ती में बैठने का अधिकारी बनाया यह देखकर इंद्र को कुरोद आ गया और वे हात में बज्र लेकर उन्हें मारने को तयार हो गई बज्र धारी इंद्र को अपना वद्ध करने के लिए उधित देखत बुद्धिमान महारिशी चयवन जी ने एक बार हुंकार किया और उनकी भुजाओं को सतंबित कर दिया उस समय सब लोगों ने देखा इंद्र की भुजाएं जडवत हो गई है बाहिस तंबित हो जाने पर इंद्र की आँखें खुली और उन्होंने मुनी की स्तूती करते हुए कहा हे स्वामिन आप अश्वनी कुमारों को यग्य का भाग अरपन कीजिए मैं नहीं रोकता हे तात एक बार मैंने जो अपराद किया है उसको शमा कीजिए उनके ऐसा कहने पर दिया सागर महारिशी जी ने तुरंत करोध त्याग दिया और इंद्र की भुजाएं भी ततकाल ब लोगों का हिर्देविस्मय पूरवक कोतुल से भर गया वे ब्रहमनों के बल की जो देवता आदी के लिए भी दुरलव है साराहना करने लगे तदनंतर शत्रूओं को ताप देने वाले महाराज शिर्याती जी ने ब्रहमनों को बहुत सधन दिया और यग्य के अंत में आव भर्त सनान किया हे सुमित्रा नंदन तुमने मुझ से जो कुछ पूछा था वह सब मैंने कह सुनाया महरिशी चयवन जी तपस्या और योगबल से संपन्न है इन तपो मूर्ती महात्मा को प्रणाम करके तुम विजय का आशिर्वाद ग्रहन करू और भगवान शिरी राम च हारने के लिए प्राथना करो शेश जी कहते हैं शत्रुघन और सुम्ती में इस पर कारवारत लाप हो रहा था इतने ही में यग्या का घोड़ा आश्रम के पास जा पहुचा और उस महान आश्रम में घूम घूम कर मुख के अग्र भाग से दूब के अंकुर चरने लगा इसी बीच में शत्रुघन भी चयवन मुनी जी के शोबह मान आश्रम पर पहुच गए वहां जाकर उन्होंने सुकन्या के पास बैठे हुए महरिशी चयवन जी का दर्शन किया जो तपस्या के मूर्ती मान सबरूप से जान पढ़ते थे सुमित्रा कुमार ने अपना नाम बतलाते हुए मुनी जी के चरनों में प्रणाम किया और कहा हे मुने मैं शिरी रगुनाथ जी का भाई और इस अश्व का रक्षक शत्रुगन हूँ अपने महान पापों की शांती के लिए आपको नमस्कार करता हूँ यह वचन सुनकर मुनिवर चयवन जी ने कहा हे नर्स्रेस्ट हे शत्रुगन तुम्हारा कल्यान हो इस यग्य रूपी अश्व का पालन करने से संसार में तुम्हारे महान यश्व का विस्तार हुगा शत्रुगन जी से ऐसा कहकर महारिशी जी ने आश्रमवासी ब्रहमनों से कहा हे ब्रहम रिशियों यह अश्चरय की बात देखो जिनके नामों के समरण और कीतन आदी मनुश्य के लिए समस्त पापों का नाश कर देते हैं वे भगवान शिरी राम जी भी यग्य करने वाले ह महान पात की और परिस्तरी लपट पुरुष भी जिनका नाम समरण करके अनन्द पूर्वक परमगती को प्राप्त होते हैं जिनके चरण कमलों की धूली पड़ने से पत्थर की मूर्ती बनी हुई अहल्या तत्शन मनोहर रूप दहरन करके महारिशी गोतम जी की धरम पत्नी हो गई रण छेतर में जिनके मनोहारी रूप का दर्शन करके देत्यों ने उन्ही के निर्वीकार सवरूप को प्राप्त कर लिया तथा योगी जन समाधी में जिनका ध्यान करके योगा रूड अवस्था को पहुच गए और संसार के भैसे छुटकारा पाकर परम पत्त को प्राप्त हो गए वे ही शिरी रगुनाथ जी यग्य कर रहे है यह कैसी अद्भुद बात है मेरा धन्य भाग जो अब शिरी राम चंदर जी के उस सुन्दर मुख की जाकी करूँगा जिसके नेत्रों का प्रांत भाग मेग के जल की समानता करता है जिसकी नासी का मनोहर और वहे सुन्दर है तथा जो विनय से कुछ जुका हुआ है जीवह वही उत्तम है जो शिरी रगुनाथ जी के नामों का आदर के साथ कीरतन करती है जो इसके वीपरित आचरन करती है वह तो साप की जीव के समान है आज मुझे अपनी तफस्या का पवित्र फल प्राप्त हो गया अब मेरे सारे मनोरत पूरे हो गए क्योंकि ब्रह्मा आदी देवताओं को भी जिसका दर्शन दुरलब है भगवान शिरी राम जी के उसी मु उनके चरनों की रज से अपने शरीर को पवित्र करूंगा तथा उनकी अत्यंत विचित्र वारताओं का वर्नन करके अपनी रसना को पावन बनाऊंगा इस परकार की बाते करते करते भगवान शिरी राम जी के चरनों का समरन होने से महरिशी का प्रेम भाव जागरित हो से आंसों की धारा बैह चली वे मुनियों के सामने ती आशु पूरण कंठ से फुकारने लगे हे शिरी राम चंदर जी हे रगुनात हे धरम मूर्ते हे भक्तों पर दिया करने वाले हे परमेश्वर जी इस संसार से मेरा उद्धार कीजिए इतना कहते कहते महारिशी ध्यान मग उन्हें अपने प्राई का ज्यान ना रहा उस समय शत्रुघन ने मुनी से कहा हे स्वामिन आप हमारे स्रेष्ट यग्य को अपने चरणों की धूली से पवित्र कीजिए सब लोगों के द्वारा एक मात्र पूजित होने वाले महा बाहु शिरी रगुनाथ जी का भी बड़ सुभाग्य है कि वे आप जैसे महात्मा के अंतहकरण में निवास करते हैं शत्रुघन जी के ऐसा कहने पर मुनीवर चयवन जी आनंद मगन हो गए और अपने संपूरण आगरणियों को साथ ले परिवार सहित वहां से चल दिये उन्हें पैदल जाते देख और भगवान श शत्रुघन जी से विनय पूर्वक कहा है स्वामिन यदि आप कहें तो महा पुरुषों में स्रेष्ट इन शिरी राम भक्त महारिशी जी को मैं ही अपनी पूरी में पहुँचा दूँ वानर वीर के ये उत्तम वचन सुनकर शत्रुघन ने उन्हें आग्या दी है हलुमान जाये मुनी को पहुचा आये तब हलुमान जी ने मुनी को कटुंब सहित अपनी पीठ पर बिठा लिया और सरवत्र विचरने वाले भायू की भाती उन्हें शिग्र ही अयोध्या पहुचा दिया मुनी को आया देख भगवान शिरी राम जी बहुत परसन हुए और प्रेम से विहल होकर उन्होंने उनके लिए अर्ग्या पाद्या आदी अर्पन किया तद पस्चात वे बोले हे मुनी स्रेष्ट इस समय आपका दर्शन पाकर में धन्य हो गया आपने सब समागरियों सहित मेरे यग्य को पवित्र कर दिया भगवान जी का यह वचन सुनकर मुनिवर चयवन जी बहुत संतुस्ट हुए परमोद्रेक के कारण उनके शरीर में रोमांच हो आया वे बोले हे प्रभो आप ब्रहमनों पर प्रेम रखने वाले और धरम मार्ग के रक्षक हैं अतहे आपके द्वारा ब्रहमन का सम्मान होन उचित ही है सारे बोलो भगवान शिरी राम चंदर जी की जै पाताल खंड अध्याए 108 सुम्ती का शत्रुगन जी से निलाचन निवासी भगवान पुर्शोतम जी की महिमा का वर्नर करते हुए एक इतिहास सुनाना शेश जी कहते हैं हे मुने महरिशी चयवन जी के अचिंत निय तपवल को देखकर शत्रुगन जी ने विश्व बंदित ब्रहमा बल की बड़ी परसंसा की वे मन ही मन कहने लगे कहां तो विशुद अंतह करण वाले मुनियों को स्वतह प्राप्त होने वाली महान भोगों की सिध्धी और कहां तपवल से हीन मनुश्यों की भोगे च्छा इस परकार सोचते हुए शत्रुगन जी ने चयमन मुनी जी के आश्रम पर थोड़ी देर तक ठहर कर जल पिया और सुख एवं अराम का अनुभव किया उनका घोड़ा पुन्य सलीला प्योशनी नदी का जल पीकर आगे के मार्ग पर चल पड़ा सैनिकों ने जब उसे आश्रम से निकलते देखा तो वे भी उसके पीछे पीछे चल दिये कुछ लोग हाथी पर थे और कुछ लोग रतों पर कुछ घोडों पर सवार थे और कुछ लोग पैदल ही जा रहे थे शत्रुगहन जी ने भी मंत्री वर सुमिती के साथ घोडों से सुशोभित होने वाले रत पर बैठ कर बड़ी शीकृता के साथ यग्य संबंधी अश्व का अनुसरन किया वह घोड़ा आगे बढ़ता हुआ राजा विमल के रतना तट नामक नगर में जा पहुचा राजा ने जब अपने सेवक के मुह से सुना कि शीरी रगुनाथ जी का स्रेष्ट अश्व संपूरण योद्धाओं के साथ अपने नगर के निकट आया है तो वे शत्रुगहन जी के पास गए और उन्हें प्रणाम करके अपना रतन कोश धन और सारा राज्य सोपते हुए सामने खड़े होकर बोले मैं कौन सा कार्य करूं मेरे लिए क्या अग्या होती है शत्रुगहन जी ने भी उन्हें अपने चरणों में नतमस तक देख दोनों भुजाओं से उठा कर छाती से लगा लिया इसके बाद राजा विमल भी पुत्र को राज्य देकर अनेको धनुर्धर योद्धाओं सहित शत्रुगहन जी के साथ गए सब के मन और कानों को प्रिय लगने वाले भगवान शिरी राम चंदर जी का मधुर नाम सुनकर प्राय सभी राजा उस यग्य संबंधी घोडे को प्रणाम करते और बहु मूल्य रतन एवं धन भेट देते थे इस परकार अश्व के मारक पर जाते हुए शत्रुगहन ने एक बहुत उचा परवत देखा उसे देखकर उनका मन अस्चारय चकित हो गया आता है वे मंत्री सुंती से बोले है मंत्री वर यह कौन सा परवत है जो मेरे मन को विसमय में डाल रहा है इसके बड़े बड़े शिखर चांदी के समान चमक रहे हैं मारक में इस परवत की बड़ी शोभा हो रही है मुझे तो यह बड़ा अद्भुद जान पड़ता है क्या यहां देवताओं का निवास थान है या यह उनकी कृड़ स्थली है यह परवत अपनी सब परकार की शोभा से मेरे मन को मोहे लेता है शत्रुगहन जी का यह प्रशन सुनकर मंत्री सुम्ती जिन का चित सदा शिरी राम चंदर जी के चरणों में लगा रहता था बोले हे राजन हम लोगों के सामने यह नील परवत शोभा पा रहा है इसके चारों और फैले हुए बड़े बड़े शिखर सफ्टी कादी मनियों के समुह है आतैव वे बड़े मनोहर परतीत होते हैं पापी और परिस्तरी लंपट मनुश्य इस परवत को नहीं देख पाते जो नीच मनुश्य भगवान शिरी विश्मुजी के गुणों पर विश्वास या आदर नहीं करते सत्य पुरूशों द्वारा आचरण में लाए हुए श्रोत और समार्थ धर्मों को नहीं मानते तथा सदा अपने बोधिक तर्क के अधार पर ही विचार करते हैं उन्हें भी इस परवत का दर्शन नहीं होता नील और लह की विक्री करने वाले मनुश्य घी आदी बेचने वाला ब्रहमन तथा शरावी मनुश्य भी इसके दर्शन से बंचित रहते हैं जो पिता अपनी रूपवती कन्या का किसी कुलीन वर के साथ व्याह नहीं करता बलकि पाप से मोहित होकर धन के लोव से उसको बेच देता है उसे भी इसका दर्शन नहीं होता जो मनुश्य उत्तमकुल और शील से युक्त सती साधवी इस्तरी को कलंकित करता है तथा भाई बंधुों को ना देकर स्वयम ही मीठे पकवान उडाता है जो ब्रहमन का धन हडप लेने के लिए जाल साजी करता है रसोई में भेद करता है तथा जो दूशित विचार रखने के कारण केवल अपने लिए खिचडी या खीर बनाता है वह भी इस परवत को नहीं देख पाता हे महराज जो मद्यकाल में भूख से पीडित होकर आई हुए अतितियों का अपमान करते हैं दूसरों के साथ विश्वास घात करते रहते हैं तथा जो रगुनाथ जी के भजन से विमुख होते हैं उन्हें भी इस परवत का दर्शन नहीं होता यह स्रेष्ट परवत बड़ा ही पवित्र है पुरशोत्तम जी का निवास्थान होने से इसकी शोभा और भी बढ़ गई है अपने दर्शन से यह मनोहर शैल हम सब लोगों को पवित्र कर रहा है देवताओं के मुक्टों से जिन के चरणों की पूजा होती है जहां देवता अपने मुकुट मंडित मस्तक जुकाया करते हैं पुन्य आत्मा प्रुश ही जिन का दर्शन पाने के अधिकारी है वे पुन्य परदाता भगवान प्रशोत्तम जी इस परवत पर विराजमान है वेद की शुरूतियां नेती नेती कहकर निशेद की अवधी रूप से जिन क जानती हैं इंद्र आदी देवता भी जिन के चरणों की रज ढूंडा करते हैं फिर भी उन्हें सुगमता से प्राप्त नहीं होती तथा विद्वान पुरुश वेदांत आदी के महावाक्यों द्वारा जिन का बोध प्राप्त करते हैं वे ही शिरीमान पुर्शोतम इस मह परवत पर विराज रहे हैं जो इस नील गिरी पर चड़कर भगवान जी को नमस्कार करता और पुन्य करम आदी के द्वारा उनकी पूजा करके उनका परसाद ग्रहन करता है वह साक्षाद भगवान जी चतुर्भुज का सबरूप हो जाता है हे महराज इस विशे में जानकार लोग एक प्राचीन इतिहास कहा करते हैं उसको सुनो राजा रतन ग्रीव को अपने परिवार के साथ ही जो चार भुजा आदी भगवान जी का सारूप्य प्राप्त हुआ था उसी का इस उपाख्यान में वर्नन है ऐसा सो भग्या देवता और दानवों के लिए भी दुरलब है यह अस्चरे पूरण वर्तांत इस परकार है तीनों लोकों में परसिद जो कांजी नाम की नगरी है वह पूर्वकाल में बड़ी संपन अवस्था में थी वहां बहुत अधिक मुनुश्यों की अवादी थी सैना और सवारी सभी द्रि पूरी थी वहां ब्रहमनों चित छे कर्मों में निरंतर लगे रहने वाले स्रेष्ट ब्रहमन निवास करते थे जो सब प्राणियों के हित में सलग्न और भगवान शिरी राम चंदर जी के भजन के लिए सदा उतकंठित रहने वाले थे वहां के शत्रिय युद्ध में लोह लेने वाले थे वे संग्राम में कभी पीछे प्यार नहीं हटाते थे प्राई इस्त्री प्राई धन और परद्रोह से वे सदा दूर रहने वाले थे वेश्यभी व्याज खेती और वेपार आदी शुभ वृतियों से जीवी का चलाते हुए निरंतर शिरी रगुनाथ जी के चरण कमलों में अनुराग रखते थे शुद्र जाती के मनुश्य रात दिन अपने शरीर से बरहमनों की सेवा करते और जीवह से राम राम की रट लगाए रहते थे वहां नीच शरेणी के मनुश्यों में भी कोई ऐसा नहीं था जो मन से भी पाप करता हुए उस नगरी में दान दया दम और सत्य ये सदा विराजमान रहते थे कोई भी मनुश्य ऐसी बात नहीं बोलता था जो दूसरों को कस्ट पहुचाने वाली हुए वहां के लोग ना तो प्राइधन का लोब रखते और ना कभी पाप ही करते थे इस परकार राजा रतन ग्रीव प्रजा का पा राजा की आय के छटे अंश को कर के रूप में ग्रहन करते थे इससे अधिक कुछ नहीं लेते थे इस तरहें धरम पूर्वक प्रजा का पालन और सब परकार के भूगों का उपभोग करते हुए राजा के अनेकों वर्ष वतीत हो गए एक दिन उन्होंने अपनी धरम पतनी विशा लाक्षी से जो पती वरत्य धरम का पालन करने वाली पती वरता थी कहा है प्रिये अब अपने पुत्र प्रजा की रक्षा का भार संभालने वाले हो गए भगवान महा विश्नुजी के परसाद से मेरे पास किसी बात की कमी नहीं है अब मेरे मन में केवल एक ही अभि लाशा रह गई है वह यह है कि मैंने आज तक किसी परम कल्यान में उत्तम तीर्थ का सेवन नहीं किया जो मनुश्य जनम भर अपना पेट ही भरता रहता है भगवान जी की पूजा नहीं करता वह बैल माना गया है इसी लिए है कल्यानी मैं राज्य का भार पुत्र को सौप कर यात्रा के लिए चलना चाहता हूं ऐसा निश्चय करके उन्होंने संध्या काल में भगवान जी का ध्यान किया और आधी रात को सोते समय स्वपन में एक स्रेष्ट तपस्वी ब्रहमन को देखा फिर सवेरे उठकर उन्होंने संध्या आधी नित्य करम पूरे किये और सभा में जाकर मंत्री जनों के साथ वे सुख पूर्वक विराजमान हुए इतने में ही उन्हें एक दुर्वल शरीर वाले तपस्वी ब्रहमन दिखाई दिये जो जटा बलकल और कोपिन धारन किये हुए थे उनके हाथ में एक छड़ी थी तथा अनेकों तीर्थों के सेवन से उनका शरीर पवित्र हो गया था महा बाहु राजा रतन ग्रीव ने उन्हें देख मस्तक जुका कर प्रणाम किया और परसंद चित होकर अर्ग्यपाद्या आधी निवेदन किया जब ब्रहमन सुख पूर्वक आसन पर बैठकर विश्राम कर चुके तो राजा ने उनका परिचय जानकर इस परकार प्रशन किया हे स्वामिन आज आपके दर्शन से मेरे शरीर का समस्त पाप निर्वित हो गया वास्तब में महात्मा पुरुष देन दुखियों की रक्षा के लिए ही उनके घर जाते हैं हे ब्रहमन अब मैं बूड़ा हो गया हूँ इसलिए मुझे एक बात बताईए कोन सा देवता अथवा कोन ऐसा तीर्थ है जो घरववास के कस्ट से बचाने में समर्थ हो सकता है आप लोग समाधी और ध्यान में तत पर रहने वाले हैं अतहे सरवग्यों में स्रेष्ट है ब्रहम्मन ने कहा हे महराज आपने तीर्थ सेवन के विशय में जिग्यासा करते हुए जो यह प्रश्न किया है कि किस देवता की किरपा से गर्व वास के कस्ट का निवारण हो सकता है सो उसके विशय में बता रहा हूँ सुनिये भगवान शिरी राम चंदर जी की ही सेवा करने चाहिए क्योंकि वे ही संसार रूपी रोग का नाश करने वाले हैं वे ही भगवान प्रशोत्तम के नाम से परसिद्ध हैं उन्ही की पूजा करनी चाहिए मैंने सब पापों का शाय करने वाले अनेकों पुरियों और नदियों का दर्शन किया है आयोध्या, सरैयू, तापी, हरीद्वार, अवंती, विमला, कांजी, समुंद्र गामनी, नर्मदा, गोकरण और करोडों हत्याओं का भिनाश करने वाला हाटक तीर थे इन सब का दर्शन पाप को दूर करने वाला है मली का नाम से परसिद्ध महान परवत मनुश्यों को दर्शन मात्र से मोक्ष देने वाला है तथा वह पातकों का भी नाश करने वाला तीर्थ है उसका भी मैंने दर्शन किया है देवता और असुर दोनों जिसका सेवन करते हैं उस द्वारवती अर्थात द्वार का पूरी तीर्थ का भी मैंने दर्शन किया है वहां कल्यान में गोमती नाम की नदी बहती है जिसका जल साक्षात ब्रह्म सबरूप है उसमें शैन करना अर्थात डूबना लै कहलाता है और मृत्यू को प्रात होना मोच ऐसा शुरूती का वचन है उस पूरी में निवास करने वाले मनुश्यों पर कल्यूग कभी अपना परभाव नहीं डाल पाता जहां के पत्थर भी चक्र से चिन्दित होते हैं मनुश्य तो चक्र का चिन धारन करते ही हैं वहां के पशू पक्षी और कीट पतंग आदी सब के शरीर चक्र से अंकित होते हैं उस पूरी में समपूरण जगत के एक मात्र रक्षक भगवान त्रिविक्रम निवास करते हैं मुझे बड़े पुन्य के परभाव से उस द्वार का पूरी का दर्शन हुआ है साथ ही जो सब परकार की हत्याओं का दोश दूर करने वाला है तथा जहां महान पातकों का नाश करने वाला सियमंत पंचक नामक तीर्थ है उस कुरुछेत्र का भी मैंने दर्शन किया है इसके सिवा मैंने वारण नसी पूरी को भी देखा है जिसे भगवान विश्वनाथ जी ने अपना निवासस्थान बनाया है जहां भगवान शंकरजी मुमूर्शु पराणियों को तारक ब्रह्म के नाम से परसिद्ध राम मंत्र का उपदेश देते हैं जिसमें मरे हुए कीट पतंग ब्रंग पशु पक्षी आदी तथा असुर योनी के पराणी भी अपने अपने कर्मों के भोग और सीमित सुख का परित्याग करके दुख सुख से परे हो के लाश को प्राप्त हो जाते हैं तथा जहां मनी करणी का तीर्थ और उत्तरवाहिनी माता गंगा है जो पापियों का भी संसार बंधन काट देती है हे राजन इस परकार मैंने अनेकों तीर्थों का दर्शन किया है परन्तु नील गिरी पर भगवान प्रशोतम जी के समीप जो महान अस्चेरय की घटना देखी है वह अन्यंत्र कहीं भी द्रिष्टी गोचर नहीं हुई है परवत स्रेष्ट नील गिरी पर जो वर्तांत घटित हुआ था उसे सुनिये इस पर शर्धा और विश्वास करने वाले प्रुष सनातन ब्रह्म को प्राप्त होते हैं मैं सब तीर्थों में ब्रहमन करता हुआ नील गिरी पर गया जिसका आंगन सदा माता गंगा सागर के जल से धुलता रहता है वहां परवत के शिखर पर मुझे कुछ ऐसे भील दिखाई दिये जिन की चार भुजाएं थी और वे धनुष धारण किये हुए थे वे फल मूल का आहार करके वहां जीवन निर्वाह करते थे उस समय उन्हें देखकर मेरे मन में यह महान संदेह खड़ा हुआ कि यह धनुष वान धारण करने वाले जंगली मनुशिया चतुर भुज कैसे हो गए बैकुंथ लोक में निवास करने वाले जितेंद्र ये पुरुशों का जैसा सवरूप शास्तरों में देखा जाता है तथा जो ब्रह्मा जी आदी के लिए भी दुरलब है ऐसा सवरूप इन्हें कैसे प्राप्त हो गया भगवान विश्णुजी के निकट रहने वाले उनके पार्षदों के हाथ जिस परकार शंक चक्र गदा श्रंग धनुश तथा कमल से सुछोभित होते हैं तथा उनके शरीर पर जैसे बनमाला शोभा पाती है उसी परकार ये भील भी क्यों दिखाई दे रहे हैं इस परकार संदेह में पढ़ जाने पर मैंने उन से पूछा हे सज्जनों आप लोग कोन है और यह चतरभुच सवरूप आपको कैसे प्राप्त हुआ है मेरा प्रशन सुनकर वे लोग बहुत हसे और कहने लगे ये महाशे ब्रह्मन होकर भी यहां के पिंडदान की अदमुद महिमा नहीं जानते यह सुनकर मैंने कहा कैसा पिंडद और किसको दिया जाता है चतरभुच शरीर धारण करने वाले हे महात्माओं मुझे इसका रहस्य बताओ मेरी बात सुनकर उन महात्माओं ने जिस पर है उन्हें चतरभुच सबरूप के प्राप्ति हुई थी वह सारा वरतांत कह सुनाया की रात बोले हे ब्रह्मन हम लोगों का वरतांत सुनो हमारा एक बालक प्रती दिन जामुन आदी ब्रिक्षों के फल खाता और अन्य बालकों के साथ विचरा करता था एक दिन घूमता घामता वह यहां आया और शिश्यों के साथ ही इस परवत के मनोहर शेखर पर चड़ गया उपर जाकर उसने देखा एक अदभुद देव मंदिर है उसकी दिवार सोने की बनी हुई है उसमें गारुत मत आदी नाना परकार की मणिया जड़ी हुई है वह अपनी मनोहर कांती से भगवान सूर्य की भाती अंधकार का नाश कर रहा है उसे देखकर बालक को बड़ा विसमें हुआ और उसने मन ही मन सोचा यह क्या है किसका घर है जरा चल कर देखूं तो सही यह महात्माओं का कैसा स्थान है ऐसा विचार कर वह बड़ागी बालक मंदिर के भीतर घुस गया वहां जाकर उसने देवाधी देव परशोतम जी का दर्शन किया जिनके चरणों में देवता और असुर सभी मस्तक जुकाते हैं जिनका शिरी विग्रह किरिट हार कैयूर और ग्रेवियक अर्थात कंठा अत्यंत उजबल और मनोहर कुंडल दहारन करते हैं जिनके यूगल चरण कमलों पर तुलसी की सुगंद से मत्वाले हुए भवरे मन्डराया करते हैं शंक चक्र गदा और कमल आधी परिकर दिव्य शरीर धारन करके जिनके चरणों की अराधना करते हैं तथा नारद आदी देवरिशी जिन के शिरी विग्रह की सेवा में लगे रहते हैं ऐसे भगवान जी की उस बालक ने जाकी की वहां भगवान जी की उपासना में लगे हुए देवताओं में से कुछ लोग गाते थे, कुछ नाच रहे थे और कुछ लोग अद्भुद रूप से अटहास कर रहे वे सभी विश्व बंदित भगवान जी को रिजहने में ही लगे हुए थे भगवान जी को देखकर हमारा बालक उनके निकट चला गया। अपने अपने स्थान को चले गए उस बालक के सो भागय वश्व वहां भगवान जी को भोग लगाया हुआ भात अर्थात महापरसाद गीरा हुआ था जो मनुश्यों के लिए अलब है और देवताओं के लिए भी दुरलब है वही उसे मिल गया। उसको खाकर बालक ने भगवान के शिरिविग्रह का दर्शन किया। इससे उसे चतरभुज रूप की प्राप्ती हो गई और वह अत्यंत सुन्दर दिखाई देने लगा। चार भुजा आदी भगवान सारूपय को प्राप्त हो शंक चक्र आदी धारन किये। जब वह बालक घर आया तो हम लोगों ने बारंबार उसकी और देख कर पूछा। तुम्हारा यह अद्भुद सबरूप कैसे हो गया। तब बालक अपने अस्चारे युक्त वर्तांत का वर्नन करने लगा। मैं नील गिरी के शिखर पर गया था। वहां मैंने देवादी देव भगवान जी का दर्शन किया है। वही भगवान जी को भोग लगाया हुआ मनोहर परसाद भी मुझे मिल गया था। जिसके भख्षन करने मातर से इस समय मेरा ऐसा चतुरभुज सबरूप हो गया है। मैं स्व्यम ही अपने इस परिवर्तन पर विसमय मुगद हो रहा हूँ। बालक की बात सुनकर हम सब लोगों को बड़ा अश्चारया हुआ। और हमने भी इन परम दुरलव भगवान जी का दर्शन किया। साथ ही सब परकार के स्वाद से परिपूरण जो अन आदी का परसाद मिला। उसको भी खाया। उसके खाते ही भगवान जी की किरपा से हम सब लोग चार भुजा दाहरी हो गए। हे साधु स्रेष्ट तुम भी जाकर भगवान जी का दर्शन करो। वहाँ अन का परसाद गिरहन करके तुम भी चतर भुज हो जाओगे। हे विप्रवर तुमने हम लोगों से जो बात पूछी और जिसको कहने के लिए हमें आग्या दी थी वह सब भरतांत हम लोगों ने कह सुनाया। सारे बोलो भगवान शिरी नराण जी की जय पताल खंड अध्याय एक सो नो तीर्थ यात्रा की विधी राजा रतन ग्रीव की यात्रा तथा गंड की नदी एवं शाल गराम शीला की महिमा के परसंग में एक पुलकस की कथा। ब्रहमन कहते हैं हे राजन भीलों के ये अदभुद वचन सुनकर मुझे बड़ा अश्चारय हुआ। साथ ही मैं बहुत परसंड भी हुआ। पहले माता गंगा सागर संगम में सनान करके मैंने अपने शरीर को पवित्र किया। फिर मनियों और मनिक्यों से चित्रित नीला चल के शिखर पर चड़ गया। हे महाराज वहां जाकर मैंने देवता आदी से बंदित भगवान जी का दर्शन किया। और उन्हें प्रणाम करके करतार्थ हो गया। भगवान जी का परसाद ग्रेहन करने से मुझे शंक चक्र आदी चिन्नों से सुशोभित चत्रभुज सवरूप की प्राप्ती हुई। परशोतम जी के दर्शन से पुनह मुझ को गर्व में नहीं परवेश करना पड़ेगा। हे राजन तुम भी शिक्र ही निलाचल को जाओ और गर्व वास के दुख से छूट कर अपने आत्मा को करतार्थ करो। उन परम बुद्धिमान स्रेष्ट ब्रहमन के वचन सुनकर राजा रतन ग्रीव का सारा शरीर पुलंकित हो गया और उन्होंने मुनी से तीर्थ यात्रा की विधी पूछी। तब ब्रहमन ने कहा हे राजन तीर्थ यात्रा की उत्तम विधी का वर्नन आरंभ करता हूं सुनो। इससे देव दानव बंदित भगवान जी की प्राप्ति हो जाती है। मनुश्य के शरीर में जुरियां पड़ गई हों सिर के बाल पक गए हों अथवा वह अभी नोजवान हो। आई हुई मोत को कोई नहीं टाल सकता ऐसा समझ कर भगवान जी की शरण में जाना चाहिए। यह सारा परपंच नाशवान शरण भर रहने वाला तथा अत्यंत दुख देने वाला है। परंतु भगवान जी जनम मृत्यू और जरा तीनों ही अवस्थाओं से परे हैं। वे भक्ती देवी के परणव बल्लव और आयूत अर्थात अविनाशी हैं। ऐसा विचार कर भगवान जी का भजन करना उचित है। मनुश्य काम, क्रोध, भै, द्वेश, लोब और दंब से अथ्वा जिस किसी परकार से भी यदि भगवान जी का भजन करे तो उसे दुख नहीं भोगना पड़ता। भगवान जी का ज्यान होता है, पाप रहित, साधू संग करने से साधू वे ही है, जिनकी किरपा से मनुश्य संसार के दुख से छुटकारा पा जाते हैं। महाराज काम और लोब से रहित तथा वित राग साधू प्रुष जिस विश्य का उपदेश देते हैं, वह संसार बंधन की निर्वती करने वाला होता है। तीर्थों में शिरी राम चंदर जी के भजन करने में लगे हुए साधू प्रुष मिलते हैं, जिनका दर्शन मनुश्यों की पापा राशी को भसम करने के लिए अगनी का काम देता है। इसलिए संसार बंधन से डरे हुए मुनुश्यों को पवित्र जल वाले तीर्थों में जो सदा साधू महातमाओं के सहवास से सुशोवित रहते हैं, अवश्य जाना चाहिए। हे नरिप सरेष्ट यदि तीर्थों का विधी पूर्वक दर्शन किया जाए, तो वे पाप का नाश कर देते हैं। अब तीर्थ सेवन की विधी का श्रवन करो, पहले इस्तरी पुत्रादी कुटुम्ब को मिथ्य समझकर, उसकी और से अपने मन में विराग्य उपन करें, और मन ही मन भगवान जी का समरण करता रहे। तदनंतर राम राम की रट लगाते हुए, तीर्थ यात्रा अरंब करें। एक कोस जाने के पस्चात, वहां तीर्थ अर्थात, पवित्र जलाशे आदी में सनान करके शोर करा डाले। यात्रा की विधी जाने वाले पुरुष के लिए ऐसा करना नितांत अवश्यक है, तीर्थों की और जाते हुए, मनुश्यों के पाप उसके बालों पर हिस्थित रहते हैं। अतहे, उनका मुंडन अवश्य करावे, उसके बाद बिना गांठ का डंडा, कमंडलू और म्रिग चरम धारन करे, तथा लोब का त्याग करके तीर्थों पियोगी वेश बना ले। विधि पूर्वक यात्रा करने वाले, मनुश्यों को विशेश रूप से फल की प्राप्ती होती है। इसलिए पूर्व प्रियतन करके तीर्थ यात्रा की विधि का पालन करे। जिसके दोनों हाथ, दोनों पैर, तथा मन अपने वश में होते हैं, तथा जिसके भीतर, विध्या तपस्या और कीर्थी रहती है, वही तीर्थ के वास्त्विक फल का भागी होता है। हरे क्रिशन हरे क्रिशन भक्त वत्सल गोपते, शरणय भगवन विश्णों माम पाही बहुस रस्ते। जीवा से इस मंत्र का पाठ तथा मन से भगवान जी का समरण करते हुए, पैदल ही तीर्थ की यात्रा करनी चाहिए। तभी वह महान अभी उदय का साधक होता है, जो मनुश्य सवारी से यात्रा करता है, उसका फल सवारी ढोने वाले प्राणी के साथ बारंबार बारंबार बट जाता है। जूता पहन कर जाने वाले को चोथाई फल मिलता है और बैल गाड़ी पर जाने वाले प्रूशों को गोहत्या आदी का पाप लगता है। जो अनिच्छा से भी तीर्थ यात्रा करता है, उसे उसका आधा फल मिल जाता है, तथा पाप शय भी होता ही है, किन्तु विधी के साथ तीर्थ दर्शन करने से विशेश फल की प्राप्ती होती है। यह उपर बताया जा चुका है, इस परकार मैंने थोड़े ही में यह तीर्थ की विधी बताई है, इसका विस्तार नहीं किया है, इस विधी का आश्रे लेकर तुम प्रुशोतम का दर्शन करने के लिए जाओ। भगवान पर सन्न होकर तुम्हें अपनी भक्ती परदान करेंगे, जिससे एक हिशन में तुम्हारे संसार वंधन का नाश हो जाएगा। हे नर्सरेष्ट, तीर्थ यात्रा की यह विधी संपूरण पातकों का नाश करने वाली है, जो इसे सुनता है, वह अपने सारे भ्यंकर पापों से छुटकार अपा जाता है। सुम्ती कहते हैं, हे सुमित्रानंदन, ब्रहमन की यह बात सुनकर, राजा रतन गृव ने उनके चरणों में प्रणाम किया। उस समय प्रशोत्तम तीर्थ के दर्शन की उतकंठा से उनका चित विहल हो रहा था। राजा के मंत्री मंत्रग्यों में स्रेष्ट और अच्छे सभाव के थे। राजा ने समस्त पुर्वासियों को तीर्थ यात्रा की इच्छा से साथ ले जाने का विचार करते हुए अपने मंत्री को आग्या दी। हे अमत्या तुम नगर के सब लोगों को मेरा यह आदेश सुना दो की सब को भगवान परशोतम जी के चरणा विंदों का दर्शन करने के लिए चलना है। मेरे नगर में जो स्रेष्ट मनुश्य निवास करते हैं तथा जो लोग मेरी आग्या का पालन करने वाले हैं वे सब मेरे साथ ही यहां से निकलें। उन पुत्रों से तथा सदा अनीती में लगे रहने वाले बंधु बांधवों से क्या लेना है। जिन्होंने आज तक अपने नेत्रों से पुन्य अदायक परशोतम जी का दर्शन नहीं किया। जिनके पुत्र और पुत्र भगवान जी की शरण में नहीं गए उनकी वे संताने सुकरों के जुन्ड के समान है। मेरी हे प्रजाओं जो भगवान जी अपना नाम लेने मात्र से सब को पवित्र कर देने की शक्ती रखते हैं। उनके चरणों में शिग्र मस्तक जुकाओ। राजा का यह मनोहर वचन भगवान जी के गुणों से गुथा हुआ था। इसे सुनकर सत्यनाम वाले परधान मंत्री को बड़ा हर्श हुआ। उन्होंने हाथी पर बैठकर धिंडोरा पिटते हुए सारे नगर में घोशना कर दी। तीर्थ यात्रा की इच्छा से महराज जी ने जो आग्या दी थी उसके अनुसार सब प्राजा को यह आदेश दिया है पुर्वासियों। आप सब लोग महराज के साथ तुरंत नील गरी को चलें और सब पापों के हरने वाले परशोत्तम भगवान जी का दर्शन करें। ऐसा करके आप लोग समस्त संसार समुंद्र को अपने लिए गाएं की खुर के समान बना लें। साथ ही सब लोग अपने अपने शरीर को शंक, चक्र, आदी चिन्हों से विभूशित करें। इस परकार परधान सचिव ने जो शिरी रगुनात जी के चरणों का ध्यान करने के कारण अपने शोक संताप को दूर कर चुके थे। राजा रतन गृव के अदभुद आदेश की सर्वत्र घोशना करा दी। उसे सुनकर सारी प्रजा आनंद रस में निमगन हो गई। सबने परशोत्तम जी का दर्शन करके अपना उद्धार करने का निश्चय किया। पुर्वासी ब्रहमन सुन्दर वेश धारन करके राजा को आशिरवाद और वर्दान देते हुए शिश्यों के साथ नगर से बाहर निकले। शत्रिय वीर धनूश धारन करके चले और वेश्य नाना परकार की उपयोगी वस्तुएं लिये आगे बढ़े। शुद्र भी संसार सागर से उद्धार पाने की बात सोचकर पुलंकित हो रहे थी। धोबी चमार शहत बेचने वाले की रात मकान बनाने वाले कारेगिर दरजी पान बेचने वाले तवला बजाने वाले नाटक से जीवी का निभाने वाले नट आदी तेली बजाज पुराण की कथा सुनाने वाले सूत माघद तथा बंदी ये सभी हर्ष में भरकर राजधानी से बाहर निकले वेद वरिती से जीवी का चलाने वाले चिकिस्सक तथा भोजन बनाने और स्वादिस्ट रसों का ज्यान रखने वाले रसो ये भी महराज जी की परशंसा करते हुए पूरी से बाहर निकले राजा रतन गिरिव ने भी प्रतह काल संध्यो पासन आदी करके शुद्ध अंतह करण वाले ब्रहमन देवता को जो तपस्वियों में सरेष्ट थे अपने पास बुलाया और उनकी आग्या लेकर वे नगर से बाहर निकले आगे आगे राजा थे और पीछे पीछे पुर्वासी मनुश्या उस समय वे ताराओं से घिरे हुए चंदर्मा जी की भाती शोभपा रहे थे एक कोस जाने के बाद उन्होंने विधी के अनुसार मुंडन कराया और दंड कमंडलू तथा सुन्दर म्रग चरम धारण किये इस पर कारवे महा यशस्वी राजा उत्तम वेश से युक्त होकर भगवान जी के ध्यान में तक पर हो गई और उन्होंने अपने मन को काम क्रोधादी दोशों से रहित बना लिया उस समय भिन भिन भाजों को बजाने वाले लोग बारम बार दुन्दू भिया भैरी अनाक प्रणव शंक और विना आदी की धवनी फिला रहे थे सभी यात्री यही कहते हुए आगे बढ़ रहे थे कि समस्त दुखों को दूर करने वाले है द्वेश्वर आग की जै हो परशोत्तम नाम से परसित है परमेश्वर जी मुझे अपने सबरूप का दर्शन कराईए तदनंतर जब महाराज रतन ग्रीव सब लोगों के साथ यात्रा के लिए चल दिये तो मार्ग में उन्हें अनेकों स्थानों पर महान सुभाग्य शाली वैशनवों के द्वारा किया जाने वाला शिरी क्रिशन जी कीर्तन सुनाई पड़ा जगह जगह गोविंद जी का गुणगान हो रहा था भक्तों को शरण देने वाले हे परशोतम हे लश्मी पते आपकी जय हो कांची नरेश यात्रा के पत्मे अनेकों अभ्यूदै कारी तीर्थों का सेवन और दर्शन करते तथा तपस्वी ब्रहमन के मुक से उनकी महिमा भ रखने वाली अनेक उपरकार की विचित्र वाते सुनने से राजा का भली भाती मनोरंजन होता था और वे मार्ग के बीच बीच में अपने गायकों द्वारा महा विश्नुजी की महिमा का गान कराया करते थे महाराज रतन गरीव बड़े बुद्धिमान और जितेंद्रिय थे वे स्थान स्थान पर दीनों अंधों दुखियों तथा पंगों को उनकी इच्छा के अनुकूल दान देते रहते थे साथ आई हुए सब लोगों के सहित अनेकों तीर्थों में सनान करके वे अपने को निर्मल एवं भव्य बना रहे थे और भगवान जी का ध्यान करते हुए आगे बढ़ रहे थे जाते जाते महाराज जी ने अपने सामने एक ऐसी नदी देखी जो सब पापों को दूर करने वाली थी उसके भीतर के पत्थर अर्थात शाल गराम चक्र के चिन से अंकित थे वह मुनियों के हिर्दे की भाती स्वच दिखाई देती थी उस नदी के किनारे अनेकों महारिश्यों के समूदाई कई पंगतियों में बैठ कर उसे सुशोभित कर रहे थे उस सरीता का दर्शन करके महाराज ने धरम के ग्याता तपस्वी ब्रहमन से उसका परिचय पूछा क्योंकि वे अनेकों तीर्थों की विशेश महिमा के ग्यान में बड़े चड़े थे राजा ने प्रशन किया है स्वामिन महारिशी समूदाई के द्वारा सेवित यह पवित्र नदी कौन है जो अपने दर्शन से मेरे चित में अत्यंत अलहाद उत्पन कर रही है बुद्धिमान महाराज का यह वचन सुनकर विद्वान ब्रहमन ने उस तीर्थ का अदभुद महात्मे बतलाना आरंभ किया ब्रहमन ने कहा हे राजन यह गंड की नदी है इसे शाल गरामी और नराइनी भी कहते हैं देवता और असुर सभी इसका सेवन करते हैं इसके पावन जल की उताल तरंगे राशी राशी पातकों को भी भसम कर डालती है यह अपने दर्शन से मांचिक्स पर्ष से करम जनित तथा जल का पान करने से वानी द्वारा होने वाले पापों के समूदाय को दग्द करती है पूर्व काल में प्रजा पती भगवान ब्रह्मा जी ने सब प्रजा को विशेश पाप में लिख्त देखकर अपने गंग स्थल अर्थात गाल के जल की बूंदों से इस पापनाशनी नदी को उत्पन किया जो उत्तम लहरों से सुचोभित इस पुन्य सलीला नदी के जल का स्पर्श करते हैं वे मनुश्य पापी हो तो भी पुन हैं माता के गर्व में परवेश नहीं करते इसके भीतर से जो चक्र के चिन्हों त्वारा अलंकरित पत्थर पर कट होते हैं वे साक्षात भगवान जी के ही विग्ड़ हैं भगवान जी ही उनके रूप में प्रादु भूर्त होते हैं जो मनुश्य प्रति दिन चक्र के चिन से युक्त शाल ग्रामशीला का पूजन क वह फिर कभी माता के उदर में परवेश नहीं करता जो बुद्धिमान स्रेष्ट शाल ग्राम शीला का पूजन करता है उसको दंब और लोब से रहित एवं सदाचारी होना चाहिए पराई इस्त्री और पराई धन से मुग मोड कर यतन पूर्वक चक्र अंकित शाल ग्राम का पूजन करना चाहिए द्वारका में लिया हुआ चक्र का चिन्ह और गंड की नदी से उत्पन हुई शाल ग्राम की शिला ये दोनों मनुश्यों के सो जन्मों के पाप भी एक ही शन में हर लेते हैं हजारों पापों का आचरन करने वाला मनुश्य क्यों ना हो शाल ग्राम श मन शत्रिय वैश्य तथा वेदुक्त मार्ग परस्थित रहने वाला शुद्र ग्रहस्त भी शाल ग्राम की पूजा करके मोच्ष प्रार्त कर सकता है परन्तु इस तरी को कभी शाल ग्राम शिला का पूजन नहीं करना चाहिए विद्वा हो यह सुहागिन यदि वह स्वर्ग लोग एवं आत्म कल्यान की इच्छा रखती है तो शाल ग्राम शिला का स्पर्ष ना करे यदि मोहवश उसका स्पर्ष करती है तो अपने किये हुए पुन्य समुह का त्याग करके तुरंत नर्क में पढ़ती है कोई कितना ही पापाचारी और भ्रम हत्यारा क्यों नहो शा चरण अम्रत पी लेने पर परंगती को प्राप्त होता है भगवान जी को निवेदित तुलसी चंदन जल शंक घंटा चक्र शाल ग्राम शिला तामर पात्र शिरी विश्णु जी का नाम और उनका चरण अम्रत ये सभी वस्तुएं पावन है उपियुक्त नो वस्तुओं के साथ भगवान जी का चरण अम्रत पाप राशी को दग्द करने वाला है ऐसा संपूरन शास्तरों के अर्थ को जानने वाले शांत चित महारिशियों का कथन है हे राजन समस्त तीर्थों में सनान करने से तथा सब परकार के यग्जियों द्वारा भगवान जी का पूजन करने से जो अधुद पुन्य होता है वह भगवान जी के चरण अम्रत की एक एक बूंद में प्राप्त होता है चार छे आठ आदी समसंख्याओं में शाल गराम मूर्तियों की पूजा करने चाहिए परन्तु समसंख्या में दो शाल गरामों की पूजा उचित नहीं है इसी परकार विश्म संख्या में भी शाल गराम मूर्तियों की पूजा होती है किन्तु विशम में तीन शाल गरामों की नहीं द्वारका का चक्र तथा गंड की नदी के शाल गराम इन दोनों का यहां समागम हो वहां समुंदर गामनी माता गंगा जी की उपस्तिती मानी जाती है यदि शाल गराम शिलाएं रूखी हो तो वे पुरुशों को आयू लच्मी और उत्तम कीर्थी से वन्चित कर देती हैं अतहे जो चिकनी हो जिनका रूख मनोहर हो उन्ही का पूजन करना चाहिए वे लच्मी परदान करती है पुरुश को आयू की च्छा हो या धन की यदि वह शाल गराम शिला का पूजन करता है तो उसकी एह लोकिक और परलोकिक सभी कामने पूरण हो जाती है हे राजन जो मनुश्य बड़ा भाग्यावान होता है उसी के प्राणांत के समय जिवा पर भगवान जी का पवित्र नाम आता है और उसी की च्छाती पर तधा आसपास शाल गराम शिला मुजूद रहती है प्राणों के निकलते समय अपने विश्वास या भावना में ही यदी शाल गराम शिला की सफूरणा हो जाए तो उस जीव की निसंदेह मुक्ती हो जाती है पूर्वकाल में भगवान जी ने बुद्धिमान राजा अम्बरीश से कहा था कि ब्राहमन सन्यासी तथा चिकनी शाल गराम शिला ये तीन इस भूमंडल पर मेरे सबरूप हैं वह स्वयम तो करतार्थ होता ही है अपने पूर्वजों को भी शिक्र ही बैकुंठ में पहुचा देता है इस विशे में काम क्रोध से रहित वित राग महरिशीगन एक प्राचिन इतिहास का उधारन दिया करते हैं पूर्वकाल की बात है धरम शुन्य मगध देश में एक पुलकस जाती का मनुश्य रहता था जो लोगों में शवर के नाम से परसिद्ध था सदा अनेकों जीव जन्तूओं की हत्या करना और दूसरों का धन लूटना यही उसका काम था राग दुएश और काम करोद आदी दोश सरवदा उसमें भरे रहते थे एक दिन वह व्याध समस्त प्राणियों को भै पहुँचाता हुआ गूम रहा था उसके मन पर मोह चाया हुआ था इसलिए वह इस बात को नहीं जानता था कि उसका काल समीप आ पहुँचा है यमराज के भ्यंकर दूत हाथों में मुदगर और पाश लिये वहां पहुँचे उनके तांबे जैसे लाल लाल केश बड़े बड़े नक तथा लंबी लंबी दाड़े थी वे सभी काले कलूटे दिखाई देते थे तथा हाथों में लोहे की सांकले लिये हुए थे उन्हें देखते ही प्राणियों को मूर्चा आ जाती थी वहां पहुँच कर वे कहने लगे संपूरण जीवों को भै पहुँचाने वाले इस पापी को बांध लो तदनंतर सब यमदूत उसे लोहे के पाश से बांध कर बोले हे दुस्ट हे दुरात्मा तूने कभी मन से भी शुब करम नहीं किये इसी लिए हम तुझे रोरव नर्क में डालेंगे जनम से लेकर अब तक तूने कभी भगवान जी की सेवा नहीं की समस्त पापों को दूर करने वाले शिरी नरायन देव जी का कभी समरण नहीं किया अतह धरम राज की आग्या से हम तुझे बारं बार पीटते हुए लोह शंकू कुम्भी पाक अथवा अती रोरव नर्क में ले जाएंगे ऐसा कहकर यमदूत जियों ही उसे ले जाने को उधित हुए तियों ही महा विश्णू जी के चरण कमलों की सेवा करने वाले एक भक्त महात्मा वहां आ पहुँचे उन वैशनब महात्मा ने देखा कि यमदूत पाश, मुद्गुर और दंड आधी कठोर आयुत धारन किये हुए है तथा पुलकस को लोहे की सांकलों से बांध कर ले जाने को उधित है भग्वान भक्त महात्मा बड़े द्यालू थे उस समय पुलकस की अवस्था देखकर उनके हिर्दय में अत्यंत करुणा भर आई और उन्होंने मन ही मन इस परकार विचार किया यह पुलकस मेरे समीप रहकर अत्यंत कठोर यातना को प्राप्त ना हो इसलिए मैं अभी यमदूतों से इसको छुटकारा दिलाता हूं ऐसा सोचकर वे किरपालू मुनिश्वर हाथ में शालगराम शीला लेकर पुलकस के निकट गए और भगवान शालगराम जी का पवित्र चरण अमरित जिसमें तुलसी दल भी मिला हुआ था उसके मुख में डाल दिया और उसके कान में उन्होंने राम नाम का जप किया मस्तक पर तुलसी रखी और च्छाती पर महा विश्वर जी की शालगराम शीला रख कर कहा यातना देने वाले यमदूत यहां से चले जाओ शालगराम शीला का स्पर्ष इस पुलकस के महान पातकों को भसम कर डाले वैश्डम महात्मा के इतना कहते ही भगवान विश्वर जी के पार्षद जिनका सबरूप बड़ा अध्भुद था उस पुलकस के निकट आ पहुँचे शालगराम की शीला के स्पर्ष से उसके सारे पाप नस्त हो गई थे वे पार्षद पितामर धारन किये शंक चक्र गदा और पद्म से सुशोभित हो रहे थे उन्होंने आते ही उस दूसरह लोहपाश से पुलकस को मुक्त कर दिया उस महापापी को छुटकारा दिलाने के बाद वे यमदूतों से बोले तुम लोग किसकी आग्या का पालन करने वाले हो जो इस परकार अधरम कर रहे हो यह पुलकस तो वैशनव है इसने पूजनिय देह धारन कर रखा है फिर किसलिए तुमने इसे बंधन में डाला था उन की बात सुनकर यमदूत भोले यह पापी है हम लोग धरमराज की आग्या से इसे ले जाने को उधित हुए है इसने कभी मन से भी किसी प्राणी का उपकार नहीं किया है इसने जीव हिंसा जैसे बड़े बड़े पाप किये है तीर्थ यात्रियों को तो इसने अने को बार ल करने में ही लगा रहता था सभी तरहें के पाप इसने किये है अतहे हम लोग इस पापी को ले जाने के उदेश्य से ही यहां उपस्तित हुए है आप लोगोंने सहसा आकर क्यों इसे बंधन से मुक्त कर दिया विश्णु दूत बोले है यमदूतों ब्रहम हत्या आदी का पा जाने का शाल गराम शिला का स्पर्श सब को शन भर में जला डालता है जिसके कानों में अकस्मात भी राम नाम पड़ जाता है उसके सारे पापों को वह उसी परकार भसम कर डालता है जैसे आग की चिंगारी रुई को जिसके मस्तक पर तुलसी चाती पर शाल गराम की मनोहर शिला तथा मुख या कान में राम नाम हो वह ततकाल मुक्त हो जाता है इस पुलकस के मस्तक पर भी पहले से ही तुलसी रखी हुई है इसकी चाती पर शाल गराम की शिला है तथा अभी तुरंत ही इस को शिरी राम जी का नाम भी सुनाया गया है अतहे इसके पापों का समुह दगद हो गया और अब इसका शरीर पवित्र हो चुका है तुम लोगों को शालकराम शिला की महिमा का ठीक ठीक ज्यान नहीं है यह दर्शन स्पर्श अत्वा पूजन करने पर ततकाल ही सारे पापों को हर लेती है इतना कहकर भगवान विश्णु जी के पारशद चुप हो गए यमदूतों ने लोट कर यह अदभुद गठना धरमराज से कह सुनाई तथा शिरी रगुनाथ जी के भजन में लगे रहने वाले वेवैशनब महात्मा भी यह सोच कर की यह यमराज के पाच से मुक्त हो गया औ और अब परमपद को प्राप्त होगा बहुत परसन हुए इसी समय देव लोक से बड़ा ही मनोहर अत्यंत अदभुद और उजवल विमान आया तथा वह पुलकस उस पर आरुड हो बड़े बड़े पुन्यवानो द्वारा सेवित स्वर्ग लोक को चला गया वहां परचूर भोगों का उपभोग करके वह फिर इस प्रित्वी पर आया और काशी पूरी के भीतर एक शुद्ध ब्रहमन वंच में जनम लेकर उसने विश्वनाथ जी की आराधना की एवं अंत में परमपद को प्राप्त कर लिया वह पुलकस पापी था तो भी साधु संग के परभाव भगवान से शालगराम शीला का स्पर्श पाकर यम दूतों की भ्यंकर पीड़ा से मुक्त हो परमपद को पा गया हे राजन यह मैंने तुम्हें शालगराम शीला के पूजन की महिमा बतलाई है इसका शरवन करके मनुश्या सब पापों से छूट जाता और भोग तथा मोक् होता है सारे बोलो भगवान शिरी राम जी की जै पताल खंड अध्याए 110 राजा रतन ग्रीव जी का नील परवत पर भगवान जी का दर्शन करके रानी आदी के साथ बैक उंठ को जाना तथा शत्रुगहन जी का नील परवत पर पहुँचना